कि नमस्कार दोस्तों तो आज हम लोग बात करेंगे भारत के इत्यास के बारे में तो यह आपकी जो करनलर सामान ग्यान की वृक्ष आती है उसी को रिवीव कर रहे हैं में यानि कि उसी को देख रहे हैं ये आपकी लोसांट से थोड़ी टेटेल में दी गई है लोसेंट से काफी अच्छी वोक्स है तो आप लोग इसे परश्य जाने की खरीश सकते हैं और इसे देख सकते हैं इसे कवर करने के करेलियम से कवर हो सकता है क्योंकि इसके लिए आपको NCEIT पढ़ना जरूरी है और मैंली आपको NCEIT बिना कुछ नहीं उखड़ने वाला है तो अगर आप लोग मैंसे कोई तो NCEIT पढ़ने समय रहते हुए और हम लोग भी आपकी कवर कर रहे हैं NCEIT तो कप्छा चटवी से जो बारवी तक की हमारे लिए वुक्स जरूरी है उन सभी को हम लोग देख रहे हैं तो यह आपका भारत कहितिया आस हम लोग 3 पार्टों में लाएंगे ठीक है क्या 3 पार इस तरह की जो भी वंडे एक्जाम होते हैं उन्हें आप लोग अच्छे से दे पाएंगे और उनमें जो भी कुश्चेंस आते हैं उन्हें सॉल्व करने की स्तिती में होंगे तो पहले पार्ट में हम लोग देखेंगे भारत का इतियास जांगे उसके बाद देखेंगे भा भाटी या फिर हडपा सब्विता की बारे में जानेगे बैदिक सब्विता की बारे में जानेगे फिर उसकी बाद हम लोग महाजन पदों की बारे में जानेगे याद रखिए यह अच्छी वोक्स है और आप लोग इसे ले सकते हैं तो ले ले लें और इसे पढ़ें तो ब बाद हम लोग प्राचीन काल में पार्सीख इवं युनानी आकमड देखेंगे फिर आपका मौर समराजी देखेंगे फिर उसके बाद कोसाण बंस देखेंगे संगम योग देखेंगे फिर उसके बाद गुप्त समराजी को अब लोग कबर करेंगे तो आपका पुस से भूती बंस देखेंगे, उसके बाद राजपूत बंस देखेंगे, दच्छिन भारत के राजबंसों को हम लोग इसी पहले पार्ट में देख लेंगे, यह प्राचीन भारत जो होगा पूरा कबर किया जाये तो इसमें, पायट इसलिए बोलना हूँ, इसे हम प्राचीन भारत भी बोल सकते थे, क्योंकि इसमें आपने शुरू में जो चेप्टर देखा है, प्रमुक तितियां, इसमें आपकी आधुनिक भारत की भी तितियां सामिल की गए है, तो इसे तीन पार्ट में कहले लीजे सीरा, ठीक है, तो यह होगा आपका पहला पार् लोग पहला आपका चेप्टर सबसे पहले बात करेंगे, भारत का इतियास देखेंगे, उसके बाद भारत इतियास की महत्पून तितियां देखेंगे, चलिए तो पहला चेप्टर हम लोग देखते हैं, भारत का इतियास, भारत की इतियास को तीन भागों में बाटा गया ह एक प्रागटिहासिक काल आग इतिहासिक काल यह उत्तर पासाड काल उत्यासिक टीक है इसके बाद आपका जो प्रागटिधियासिक ग यह में वह कंड़े नहीं कॉनर पुरा पासाड काल इसका time कारिकाल लाही आज्यास से ऑर्ठ गई यार इसा पूर्व्थ यहां अप जाने चारजार इसा पूर्व्थ जड़ए पूर्व्थ से चारजार इसा पूर्व से संबंगत यहां आपको थीन पुइंट बता थे इसा पूर्व और इस भी बी सी और एडी आपने आता हुगा कही ज़गे तो इन दोने का मतलब यह है कि जैसे इसा पूर्व का मतलब इसा के जनम के पूर्व और इस भी का मतलब इसा जनम के बाद यानि कि इसा का जनम हुगा इस डेट को इसे 0 माल लीजे इसके इस तरब जाएंगे आप तो ईसापूर्व बढ़ते जाएंगे यानि कि 100, 200, 300, 400, 500 इस तरह से बढ़ जाएंगे और इस तरब आएंगे आप तो 1, 2, 3, 4 इस तरह से बढ़ते जाएंगे ठीक है? तो यह हो गए आपका इसापूर्व रही हो गए आपका इस भी इसे कहते हैं इसापूर्व को BC भी कहते हैं और इसे आपका AD कहते हैं इस भी को याद रखिए इसे अगर हम लोग आग हितिहासिक काल की बाग करें तो इसमें आपका सिंदुगाटी सब बढ़ता जो 2500 इसापूर्व से 1500 इसापूर्व रही है बैदिक सब बिता 1500 इसापूर्व से 600 इसापूर्व रही फिर आपका रगवेदिक काल आया 1500 इसापूर्व से 1000 इसापूर्व इनके बारे में हम लोग डेटेल में पढ़ेंगे आगे ठीक है उत्तरवैदिक काल 1000 इसाफूर्प से 600 इसाफूर्ट तर ठीक है उसके बाद इतिहासिक काल की अमलोग बात करें तो इसको आपको तीन भागों में बात देते हैं प्राचीन भारत का इतिहास यह आपका 600 इसाफूर्प से यानि कि 600 बीसी से सास्सो बारे एडी तक इसवी तक ठीक है पर मद्यकालीन भारत आपका सत्रेसो बारे इसवी यानि कि एडी से शत्रेसो साथ एडि तक इसवी तर ठीक है पर आधनिक भारत आपका यह सत्रेसो साथ इसवी से वड़ मांतर यानि कि हम लोग आधनिक भारत में जी रहे हैं तो पर आचीन बहारत की बात करें तो इसमें आपकी महा जनपत, जो छटी सदापदी इसापुर्व में रहे, पर आपका मगत समराज़ हुआ 600 इसा पूर के बीड, फिर आपका मॉल समराज़ हुआ, 323 इसापुर्व से 184 इसा फूर्व्ता। इसी समय आपके संगम काल चेर पांड चोल रहे हैं इसमें ठीक है फिर आपका मुरुत्तर काल 184 इसापूर्व से 319 इसबी तक याद रखिये 184 BC से 319 AD तर फिर आपका गुप्त समराज युगा 319 AD से 350 इसबी तर हर्ष बर्धन काल 606 इसबी से 647 इसबी तर फिर आपका पूर्मध्यकालीन ये आपका आठ वी सतावदी से 34 सतावदी तक रहा इसमें आप तर भारत दक्कन दक्षिट इसमें पाल हो गये सेन हो गये पितिहा、 राजपूर्ट, चोहान、 दिल्ली सल्तनत, चालुक, राजपूर्ट, चेर, चॉल, पांडव, पल्लाव उत्तर मद्यकालीन में तेरेवी सताबदी से अठारवी सताबदी, उत्तर भारत इसमें राजपूर, सिल्दी, सुल्टान, मुगल, दक्कन में आपके विजयनगर, बहमनी, मराथी, मराथा, दच्चिन भारत में पांडी, होई सब, तो इनके बारे में हम लोग जानेगे, ठी तक है, अब बात करते हैं हम लोग, भारत की कुछ मत्पूर, तितियां, वह क्या होता है कि कुछ्चन जन से डारेक्ट पूछ लिया जाता है आपको, भारत की हितियास की मत्पूर, तितियां, इसक्ती ऐन निकी BC की समय में, याना कि ईशा की पूरु के समय में कौन-कौन सी थी थी हैं, आपके लिए मत पूरु है 6000 ईशा पूरु है, यानि कि 6000 BC में आपका मेहरगड वोर्ज होम में भारत के प्राचीन तम किर्सी एवं पसुपालन के हाउसिस पाए गए जो आपका मेहरगड है और वोर्ज होम है, यहाँ के प्राचीन काल्ब में किर्सी एवं पसुपालन के हाउसिस पाए गए कि समय? 6000 ईशा पूरु में, यानि कि 6000 BC के समय 5000 से 4000 ईशा पूरु के भी, बाग और आदमगड के निकट भेड, बकरी, पालन के पितम आउसिस मिले अब आपसे पूछ लेगा कि भेडबकरी पालन के पितमाव से इस काम मिली थे तो बागोल और आदमगण में किस समय मिली थे 5000 इसा पूर्व से 4000 इसा पूर्व के बीच थरापकी 4000 इसा पूर्व से 3000 इसा पूर्व में किरसी इवं पसुपालक सबदाएं उत्पनोई 2350 से 1750 रेडियो कारवन तिथी के निलधारन के नुसार हडपा सबदा का समय विस्तार है यानि कि जो आपका हडपा समबदा था रेडियो तिथी कारवन तिथी के नुसार इसका समय था 2350 से 1750 के वीच फिर आपका वगा 1500 इसापूर में रिगवेदिक काल आया बहरत में आरेओं का आगमन हुए इस समय तो याद रटना 1500 इसापूर में आपका रिगवेदिक काल आया और इसी समय आपका भारत में आरेओं का आगमन हुए एकजार इसापूर में उत्तरबैदिक काल कहा जाता है से इस समय आर्यों का पूर्वी गंगा मैदान में बिस्तार हुआ नौसो पचास इसापूर में महाभारत युद्ध हुआ तो पूंचले अगर कि महाभारत युद्ध दिखा गुआ तो आप बता सकते हैं नौसो पचास इसापूर में ठीक है याद रखना है आर्सो पचास इसापूर में तेईस बे जो आपकी ती रख wokal प्रागत वर बरसे जो आपकी जानधरम की तेईस बे तीष्ट परोवश्युद्ध परकत वर इनका जनम हुआ आपका अ़ॉख का a는데 लूख कर बडल में ठीकर 600-550 ईसा बोल मैं आपके 16 महा जनपतों का उधाय हुआ और उपन इस्दों की रचना की गई इसी समय में आयों का दच्छन बिस्तार भी आपका 600-550 ईसा बोल के बीच हुआ है था फरे आपकी 540 जैन दरम के संस्थापक वर्दमान महावीर का जनब गवा कब 540 में इसापूर में ठीक है बर्दमान महावीर सहब जैन धरम के बास्तविक संस्थापक जो महावीर थे इनका जीवन का लाए आपका 540 से 466 इसापूर तक ठीक है 563 563 बौध धरम के संस्थापक महत्मा बौध का जनब हुआ याद रखना है इस तरह की डेटें आपकी वन्डे एकजाम में पूछता रहता है कभी कभी PCS में या सिविल सर्वेस में आपका क्रम से लगाने के लिए आ जाता है सूची में 563 इसापूर में आपका महत्मा बौध का जनब हुआ गौतम बौध का जीवन काल रहा है आपका 563 से 400 83 इसापूर तक ठीक 516 516 इसापूर के इरान के सासक डेरियस पित्थम का भारत पर पित्थम वेदेसी आकमर हुआ था याद रखना डेरियस पित्थम का 544 से 400 बारे का समय इसापूर का समय आपका हर एक बंस का रहा है इसमें आपके भी मिसार अजात सत्तू और ओदेन सामिल थे हैं ठीक हर एक बंस में आपके भी मिसार अजात सत्तू ओदेन सामिल थे 483 483 इसापूर में पित्थम बौध संगिती हुई यह आपकी राजग्रह में हुई थी जैन संगिती और बौध संगिती आपको याद रखना है क्योंकि इनसे भी आपकी अधिक्तल कुश्चन्स बनते हैं तो पहली बौध संगिती आपकी 483 इसापूर्म में हुई थी कहां राजग्रह में 412 से 344 इसापूर्म में यानि की बीसी में सिसुनांग बंस की स्थापना एवं विस्तार हुए इसका फिर आपकी 383 इसापूर्में दुतिय बौध संगिती हुई यह आपकी बैसाली में हुई थी 344 इसापूर्में मगद में नंदबंस क्की स्थापना हुई यह वही नद्बंस है जिनके घनानंद, महापदमनंद इनी से सम्मदित थे तो आपका 326 BC में सिकंदर का भारत पर आकमड हुआ और 323 इसापूर में आपका यानि की BC में सिकंदर की बेवी लौन में मित्ति हो गई 323 इसापूर में आपका चंदगुप्त मौरिका द्वारा मौरवंस की स्थापान की गई 305 सेलूकस का भारत पर आकमड हुआ 305 इसापूर में आपका सेलूकस का भारत पर आकमड हुआ फिर आपका 398 बिंदुसार सासक बना पहले आपका चंदगुत मौर सासक बना मौरवंस का फिर आपने मौरवंस में अंगला सासक हुआ आपका बिंदु सारो दोसो बातर से दोसो अरसट का समय इसापूर का समय असोग उसके भाईयों के वीच उत्तरादिकार कयोद हुआ इसका कोई प्रमाडिक हमारे पास नहीं है कि प्रमाड नहीं है कि यह हुगा था लेकिन इर्थिहासकार इसी से अंदाज लगाते हैं कि जो असोग था मौरवन्स का अंगला सा सक बिंदू सार के बात असोग बिंदू सार और असोग के बीच में आपका दोसो अनतर इसापूर के को राजगद्धी समाली आपकी असोग ने तो कुछ समय खाली रहा राजगद्धी तो यही सोच लेते हैं लोग इतिहासकार हमारे कि इस समय खाल लाहू गद्दी के लिए तुर याद रखना उत्तरादिकार के लिए यूद। फिर आपके आगे चलते हैं देखिए दोसो उनक्तर दोसो उनक्तर इसा पूर में यानि की बीसी में असोक सहासक बना फिर आपका 268 से 232 असोक का सहासन काल रहा 261 कलिंग यूद। इसी याद रखना 261 बीसी यानि की इसा पूर में आपका कलिंग यूद। हुआ यसी यूद्ध ने असोक को पूरी तरह से बदल दिया क्योंकि भयाना की यूद्ध था इसमें कई अधिकार था अपने अपने धर्म को मानने के लिए और असोक ने जो सिलालेक इस्थमलेक लिखवाए उनमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। दूसरे की धर्म की रक्षा करनी चाहिए उन्हें सम्मान देना चाहिए तभी हम लोगों को वो सम्मान देंगे। अगर आदमी किसी के दूसरे के धर्म पर कटाक्च करता है तो वो अपने बास्तों में अपने धर्म को हानी पहुंचाता है। माता-पिता, नौकर, पसुपक्ची, इनके खलाब हिंसा नहीं करनी चाहिए, यानि कि अच्छा भी हुआ रखना चाहिए, आँगे बात करेंगे हम लोग इसके बारे में, ठीक, फिर 257 इसापूर में, उखोगुप्त द्वारा असोग बौध धरम में दीख चेत हुआ, 257 इसापूर में, उखोगुप्त द्वारा असोग बौध धरम में दीख चेत हुआ, यानि कि असोग ने आप बौध धरम अपनाये, 259 इसापूर में, तितिये बौध संगिती हुई आपकी, 232 इसापूर में, यानि कि 232 में आपकी असोग क्यूमित्य हुई, और कुनाल सासक बना, 200 इसापूर में यूनानियों का भारत पाराक मन हुए, पर 185 बीसी में, अंतिमोर सासक वेह दरत की हत्या, संग बंस की स्थापना हुई है, ठीक है, अंतिमोर सासक की हत्या हुई, बेह दरत की, और संग बंस की स्थापना हुई, याद रखिए आपका जो पूँच सकता है कि अंतिमोर सासक कौन था, बेह दरत, याद रखना, फिर आपका 75 इसापूर में, कन बंस की स्थापना हुई, फिर आपका 30 इसापूर वियानी की 30 BC में सिमक द्वारा साथ वहन बंज की स्थापना वही है तो याद रखना साथ वहन बंज का संस्थापक कौन था सिमक 58 इसापूर में बिक्रम संबत का प्यारम हुआ वो जैन के सासक बिक्रमा दिख्त द्वारा इससे सुरूँ किया गया था है सकों पर विजय के उपलक्ष में अंठावन इसापूर से एक नया संबत बिक्रम संबत की नाम से करम हुआ था आपका पर आपका 22 इसापूर चोल पांड़ों करों सिव्यापारिक संबन बना तो यह सभी डेटें थी आपकी इसापूर से संबन दित यानि की बीसी से संबन दित अब हम लोग चलते हैं इस भी वर्स यानि की एडी ठीक है एक बार फ़र से आप लोग याद रखना कि जैसे आपका जनव होता है आज इसे जीरो मान लिजे ठीक है आपके जनम के पूर्व जो साल रहेंगे उसे इसा पूर्व कहा जाएगा ठीक है यानि की उसे बीसी कहा जाएगा जो आपके जनम के बाद रहेगा उसे इस भी यानि की एडी कहा जाएगा इसे अच्छे से याद रखेजे ठीक है चलिए तो हम लोग ECB की कुछ महत्पून तिथियों को देखते हैं जो हमारे लिए जरूरी है 14-15 ECB में रोमन संथ सैंट थोमस का भारत आग मन हुआ याद रखना 14-15 ECB में यानि की AD में रोमन संथ सैंट थोमस का भारत आग मन हुआ 20-46 AD में गौन्डो फ़र्नीस की समय भारत में संथ थोमस का आग मन हुआ 45 AD में कुसाणों का भारत में परवेश हुआ फिर 65 AD में यानि की 65 ECB में चेनी समराठ का बौद गरंतों के लिए भारत में पिती निदी बहेजना हुआ 77 ECB में पिलनी की पुस्तक Natural History लिखी गए याद रखना Natural History किसकी पुस्तक है पिलनी की 78 ECB में 78 ECB में कनिस्क द्वारा सक्संबत का प्यारम किया गया जिसे भारत सरकार द्वारा अभी भी पिरियोग में लाए जाता है 78 ECB ठीक है याद रखी 78 से 100 ECB में कनिस्क ककाल रहा है 86 से 128 गोत्मी पुत साथ करनी तथा वशिष्टी पुत पुल वामी के दिन साथ वहानों का पुनरुद्धान हुआ 130 से 150 ECB में पश्चेम भारत का महांसक चत्रव रोद दामन पिथम आया त्रयापका 225 ECB में वकातक बंसकी स्थापना हुई 226 ECB में परसिया में सासानियन बंसकी स्थापना हुई 250 ECB में साथ बहन समराज का विक्टन हुए 240 से 280 ECB में गुप्त बंसकी स्थापना हुई उस्तरी गुप्त ने सासक बना 220 से 319 ECB में घटोत कच सिंगासन रूर हुआ 319 से 320 ECB में चंदगुप्त पिथम द्वारा गुप्त बंसकी स्थापना की गई बास्तविक संस्थापक गुप्त बंसका किसे माना जाता है चंदगुप्त पिथम को लेकिन इसकी स्थापना गुप्त बंसकी स्थापना स्री गुप्त ने की थी ठीक है याद रुखी आँगे चलते हैं हम लोग 335 से 375 इस भी में संदगुप्त का काल रहा जैसे सैन बिजियों के कारण उसे भारत का नैपोलियन कहा जाता है पूछ लेता है आप से कि भारत का नैपोलियन किसे कहा जाता है संदगुप्त को याद रखना है ठीक है 360 इस भी में संदगुप्त के दरबार में स्री लंका का राजदूद आया जिस तरह से आज जराजदूद चुने जाते हैं निप्त किये जाते हैं अलग लग देशों में तो याद रखिए 360 यानि कि उससे पहले भी चले आ रहे हैं तो यह कोई नई बात नहीं है कि 375 इस भी में समुद्गिप समुद्गुप्त की मित्ती हो जाती है और राम गुप्त सासक बनता है गुप्त सासक ठीक है 380 से 415 इस भी में चंद गुप्त दुद्धिय का सासन काल आता है गुप्त राज्य का पश्चे में विस्तार तथा संस्कित साहित का चर्मुत कर्स इसी काल में होता है फिर आपका 399 से 414 इस भी भाहियान भारत आया 399 से 414 की भी आगे आपका 415 से 455 इस भी में कुमार गुप्त पिथम का सासन काल नालंदविस विद्याले की इस्थापन तो याद रखना नालंदविस विद्याले की स्थापना किसने की कुमार गुप्त ने याद रखिए क्योंकि ये भी आपका कई वार पूंच लेता है 455 से 416 इस भी तक इसकंद गुप्त का काल रहा है हूणों का पिथम आखमण इसकंद गुप्त के समय हुआ था 467 से 540 इस भी में गुप्त बंस का अवनती काल रहा 500 से 532 इस भी में तोर्माण और महर कुल के अधीन उत्तर भारत में हूणों का सासन हुआ 532 इस भी में यासो बर्धन द्वारा महर कुल की पराजय हुई 666 से 647 इस भी तक हर्ष का सासन का लाँ 609 इस भी में पुल केशन दूतिये सासक बना 609 में कौन सासक बना पुल केशन दूतिये 629 से 645 हैंसांग भारत में रहा 636 इस भी में सिंद पर पिथम अरब आकमड हुआ 636 में सिंद पर पिथम अरब आकमड हुआ आपका पर आपका 712 इस भी मोहमत बिन कासिम का भारत पर पिथम अरब आकमड हुआ राजय दाहरी की पराजय गई तो याद रखना 712 में राजा दाहिर की समय में ही मुहम्मद बिनकासिम का भारत पर विथम आरब आकमाड हुगा था 725 इस्वी में नागबट द्वारां पितिहार राज्य की स्थापना की गए नागबट द्वारां पितिहार राज्य की स्थापना 725 इस्वी में की गए 753 से 973 की बीच दक्कन की राष्ट कूट रहे राष्ट कूट बंस रहे 760 से 1142 इस्वी तक फूर्वी भारत की पाल सासक रहे 770 से 810 महान पाल सासक धरम पाल का काल रहा याद रखना धरम पाल ने बिक्रम सिला बिस्विध्याले की इस्थापना की थी इसे भी बहुत अच्छे से याद रखे बिक्रम सिला बिस्विध्याले की इस्थापना किस ने की थी धरम पाल ने साथ सो तेरासी सी दस्सो चत्तीस इसवी में राजिस्थान की वत्स राजद्वारां उत्ते भारत में गोडियर पितियार बंसकी इस्थापना की गई तथा उनका सासन का लाग। साथ सो अठासी से आठ सो पीस संकराचार तथा उनका अधुदवादी दर्सन रहां तो संकराचार का दर्सन का अधुदवादी तो संकराचार 788 से 820 की समय 835 से 885 इसवी में गुर्जर पितिहार बन्स ककाल ला अरब के व्यापारी सुलीमान का उनके राज में आगमन हुआ 836 इसवी में महर भोज सासक बना 836 इसवी में आपका महर भोज सासक बना 850 इसवी में बिजया ले द्वारा पांडेवों को पराजित का तंजवर पर अधिकार किया गये 859 इसवी में अरब यात्री सुलीमान ने भारत बितान्त लिखा 859 इसवी में अरब यात्री सुलीमान ने भारत बितान्त लिखा आंगे चलते हैं 860 860 इसवी में सुमात्रा इंडोनेसिया की राजा बलपुत द्वारा नालंदा में एक बहुत बिहार की स्थाफना की गए 831 से 1173 831 से 1173 की बीच तंजोर की साही चोल रहे 883 से 1026 पंजाब और कावल के हिंदू साही परिवार है 907, 907 चोल सासक परांतक पिथम का राजजवी से हुए 907 में 915 से 925 महान राष्ट कूट इंद तितिय के दर्वार में अरब यात्री अलमसूदी का आगमन हुए 916 से 1205 जिजाग वुक्ती के चंदेल चंदेलों द्वारा खजुराहो में मंदिरों का निर्माण कराए गया एक खजुराहो मंदिर आपकी मद्विदेश में है चतरपुर्ण जिली में ठीक है तो याद रखना खजुराहो मंदिरों का निर्माण आपके चंदेल लाजाओं ने करवाया था 950 से 1155 के मद्य भारत में तिपुरी के कल्चुरी रहे 973 से 1238 अनहिल वाड़ वाड़ा यानि की काठिया वाड़ के सोलन की गुजराती चालुकों का साचन काला 977 सोब계न का भारत पर आक्मड़पा 977 इस भी में सुबक्तिगीन का भारत पर आक्मड़पा क्या होता था की भारत में पहले अलग-लग राज जुबा करते थे जैसे महवा गुंदेल खंड पर आपके ए हो गये चंदेल हो गये गौालिया में इस तहरे से अलग-अलग जगे अलग-अलग अब जखिए गुजरात में आपकी चालक हो गए ठीक है नौसो पचासी से दस्सो चोदे राज-राज चूल का सासन काल रहा तंजोर की फिसिद सिभ अतबा बेहिद सुर्मंदीर का निर्मार हुआ तो याद रखना राज-राज चोलने करवाए था नौसो निन्यानबे इसभी में बगदाद के खली पादवारा महमूद गजनभी को सुतंद सासक की रूम में मानता दी गई एक हजार इसभी में महमूद गजनभी का भारत में काबूल पर पित्थम आकमर हुआ एक हजार से तेरह सो तेईस इसमें में वारंगल के काक्तिये बेतराज पित्थम संस्थापग प्रताप रोद्द देव अंतिम सासक रहा जो बंगा वारंगल के काक्तिय बंस था इसका पितम संस्थापक यानी की पितम सासक था बेतराज पितम और अंतिम था इसका प्रताब रुद्द्द देवो ठीक है फिर 1121 बेहंद की लड़ाई तथा जैपाल हिंदू साही सासक था आपका जैपाल की महमूद गजनवी से पराजे हुई बेहंद की लड़ाई में आपका जैपाल की हार हुई थी और महमूद गजनवी की बिजय हुगा था कि 1025 से 226 में महमूद गजनवी द्वारा सौमनात मंदिर की लूट की गए यह आपका गुजरात वाला सौमनात मंदिर है ठीक है पर आपका 1027 इस भी में महमूद गजनवी का अंतिम आत्मड़ हुए 1030 में महमूद गजनवी की मित्ती हुई और अलवर्णी का भारत पर आगमन हुए 1191 यह आपकी बहुती मत्मून युद्ध इन्हें याद रखिया ठीक है 1191 में तराइन का पिथम युद्ध हुए पिथवी राज द्वारा मुहम्मद गजनवी पराजित हुआ जो आपका तराइन का पित्हम हुए था यह आपका 1191 इस भी में हुआ था यह आपका पिथवी राज और मुहमद गजनवी की बीच हुआ था लेकिन इसमें आपका मुहम्मद गौरी हार गया फिर हुआ दूसरा तराइन का दुतिय यह उद्धुगा आपका 1192 में इसमें आपका मुहम्मद गौरी विजय हुआ और पितिवी राज की हार हुई कुत्वबुद्धीन एवग भारत का सुविदार निक्ट किया गया इसी साथ 1194 में इसवी में चंदावर का युद वोया उजयै चंद पराजित हुआ मुहम्मद गौरी से 1260 में मुहमद गौरी की मित्ति हो गई बारे तो याद रखिया तो याद रखना कुतब मीनार का निर्माड किस ने आरम किया था कुतब बुद्दीन एवक ने और दिल्ली सल्तनत का किस आपना किस ने की थी कुतब बुद्दीन एवक ने याद रखिए 1210 इस्वी में कुत्व बुद्धीन एवक की मित्ति हो जाती है और आराम साहें को परास्त कर इल्टुतमिस सासक बनता है इल्टुतमिस आपका दिल्ली सल्टनत का 1210 में सासक बनता है 1221 इस्वी में यानि केडी में चंगेज खा का भारत पर आकमर होता है 1236 इस्वी में रजिया सुल्तान गद्धी पर बैठती है रजिया सुल्तान गद्धी पर बैठती है 1236 में आगे चलते है 1240 इस्वी में रजिया सुल्तान की हत्या हो जाती है 1236 इस्वी में यानि कद्धी पर बैठती है 1240 में इसकी हत्या हो जाती है रजिया सुल्तान की पहली महिला सास सिक्याती है ठीक है 1265 इस्वी में ग्यासुद्दीन बल्बन गद्धी पर बैठता है 1265 में आपका ग्यासुद्दीन बल्बन गद्धी पर बैठता है 1289 इस्वी में बंगाल में तुगरिल खांका विद्रू होता है 1286 इस्वी में ग्यासुद्दीन बल्बन की मित्यू हो जाती है 1290 इस्थभी में खिलजी बंस की इस्थापना होती है जलाल उद्दीन खिलजी सासक बनता है यानि कि जो आपका खिलजी बंस था इसकी इस्थापना 1290 इस्थभी में होती है कौन करता है जलाल उद्दीन खिलजी 1296 से 1316 की बीच अलावदीन खिल्जी सासक बना तो याद रखना अलावदीन खिल्जी का सासन कब से कब तक रहा है 1296 से 1316 तक 1309 से 1313 मलिक कफूर कदखन अभियान होता है 1315 मलिक काफूर दक्कन से बापसी होती है 1320 इसवी में तोगलग बंस की इस्थापना होती है 1325 इसवी में आपका मुहमद बिन तोगलग सासक बनता है 1333 से 1342 इसवी में एबने बतूता की भारत यात्रा होती है 1336 इसवी में हरीहर एबन बुक्का द्वारा बिजय नेगर समराज की स्थापना की गई तो यह बहुत बार गोश्चन पूंचा गया है बिजय नेगर समराज की स्थापना किस ने की थी हरीहर एबन बुक्का ने कव 1336 इसवी में 1347 में बहमन साय द्वारा बहमनी राजी की स्थापना की गई कोई भी बंस हुआ करें तो उसका सबसे पहले स्थापना याद रखा करिएगा उसका संस्थापक याद रखा करिएगा और उसमें जो महान सासक हुआ उसे याद रखा करिएगा और अन्तिम जो सासक होता है उसे भी याद रखा करिएगा अधिकतर कुश्चन्स आपके इस भी में तैमूर लंग का भारत पर आकमण होता है वो दिल्ली पर कब चाह कर लीता है यानि कि दिल्ली पर अधिकार कर लीता है कि 1414 इसमी में दिल्ली में आपका स्थियद बंस की स्थापना होती है 1434-1459 तक दिल्ली में सियद बंस का सासन रहता है 1159 में आपका बहलू लोदी द्वारा लोदी बंस की स्थापना की गई 1455 इस भी में आपका संध कबीर का जनम होता है तो याद रखना संध कबीर का जनम कब हुआ 1455 में 1499 इस भी में सिक धरम की जो संस्थापक थी आपकी गुरू नानक दियो का पंजाब की तलबंडी में जनम हुआ आपको पॉइंट पखड़ना है उन्हें याद रखना है अब देखिए यहाँ आपकी दो तीन कुश्चेंस बन जाते हैं सिक धरम के संस्थापक कौन थे गुरू नानक दियो इनका जनम कब हुआ 1479 में कहा हुआ पंजाब की तलबंडी में तो यही तो पस आपको पॉइंट पकड़ना है उन्निकल जाना है प्रयापकी 1472 सेर साह सूरी का जनम होता है 1483 इसवी में जहरुद्दीन बाबर का फरगना में जनम होता है 1509 में किष्णे दियु राय सासक बनता है 1510 में गुआपर पुर्दगालियों का कपच्चा होता है याद रखिए सबसे पहले आपके पुर्दगाली आते हैं और सबसे बाद में जाते हैं 1961 में भारत छुड़ा पुर्दगाली होना है तो कभी पूछता हैगी सबसे अधिक समय तक कौन रहा याँ तो याद रखना पुर्दगाली है 1570 में इब्राहिम लोदी का राजवी सेख होता है वो 1519 में भारत में बावर का प्रिवेश्ट होता है 1520 इसबी में बावर का बीटा एवं स्याल कुड़ पर आकमड होता है यह आपको याद रखना है यह बहुत ही मत पून है और कई बार आपके क्रम में लगाने के लिए आ जाते हैं 1526, 27, 28, 1528 और 29 इन चार को आप किसी भी तरह से याद रख लीजे क्योंकि इनसे questions आपका बहुत बार पूंचा जा चुक है पानीपत का पितम यूद कव हुआ 1526 में किस-किस के बीच हुआ था बावर इबराहिम लोदी के मत इसमें कौन विजय हुआ बावर विजय हुआ और इबराहिम लोदी की पराजय हुए इसे यूद की साथ आपका मोगल समराज की स्थापना हो गई 1526 में 1527 में खानबा की लडाई हुथी देशिए खानबा की लडाई में बावर और राणा शांगा की बीच हुआ इसमें आपका राणा शांगा पराजय हुथा है पावर बिजय हुदा 1528 में आपकी चंदेरी कही उद्ध होता है इसमें आपका बावर और मैदनी राय की बीच होती है लड़ाई जिसमें आपका मैदनी राय पराजित होता है बावर बिजई होता है 1529 में घागरा का यूद्ध होता है यह बाबर और अफगानों की बीच होता है तो यह में भी आपका बाबरी विजय होता है तो पानी पत खानबा और चंदेरी और घागरा इतीनों योद्धों में आपका बाबरी बिजय होता है इसे एक ट्रिक है इसके लिए याद रख सकते हैं वैसे आप लोग याद रखी लेजे कोई फरक नहीं पड़ेगा पानी पी खाना खा घर चल घर पानी से पानी पत खाना से खाना चा से चनेरी और घर से घा से घागरा ठीक है तो इन चार को याद रखना पंदरे सु तीस इस भी में बाबर की मित्ति हो जाती है और बाबर की जगे आपका हुमायू का सिंगासन रोपन होता है यानि कि सिंगासन पर आपका हुमायू बैठत 1532 इस भी आती है गोश्वामित तुलसिदात जी का जनम होता है 1532 में आपका गोश्वामित तुलसिदात जी का जनम होता है रामचरित मानस 1549 इस भी 1549 इस भी चौसा की योद में सेरसाय सूरी द्वारा हुमायू की पराजय होती है यह योद भी आपका बहुत मत्पूर है 1549 इस भी यानि की एडी में आपका चौसा का योद होता है यह योद आपका सेरसाय सूरी और हुमायू की बीच होता है इसमें कौन बेजय होता है सेरसाय सूरी औ राजय होती है। ठीक है। आगे चलते हैं लोग। 1540 इसबी में सेरत्याय का दिल्ली पर अधिकार हो जाता है। 1542 इसबी में हुमायू के फुत अकवर का जनम होता है। तो पूछेगी अगर अकवर का जनम कब हुआ तो 1542 में 1555 इसबी में हुमायू का भारत पर पुना अधिकार हो जाता है। 1556 इसबी में पानीपत के दूतिय यूद में अकवर द्वारा हैमू की पराजय बेरमखा के सरक्चन में अकवर वासा बना पुर्दगालियों द्वारा पहला पेंटिंग पेस भारत पर पहुँचा। यह सबी घटना आपकी 1556 में होती है। पानीपत का पहला यूद कब हुआ? 1526 में। दूसरा कब हुआ? 1556 में। ठीक है? याद रखिए। 1562 इसबी में अकवर द्वारा दास्पिथा की समाप्ती हुए। यह भी आपका कईवा सिविल सर्विस में पूछ लेता है क्रम में लगाने के लिए। तो याद रखना इन सभी को। 1562 इसबी में क्या हुआ? दास्पिथा की समाप्ती अकवर द्वारा की गई। 1563 में तीर्थ यात्रा कर की समाप्ती 1564 में अकवर द्वारा जजिया कर की समाप्ती और 1565 में ताली कोटा या फिर राक्षसी तंगडी का युद्ध हुए विजय नगर समराज का अंध हो जाता है इसी। 1568 में अकवर की चितोड विजय होती है। 1579 में जहांगीर का जनम हो जाता है। 1571 में अकवर द्वारा फ座िपूर शिकरी का निर्माण होता है। 1523ila53 में गुघरात विजय होती है。 1774-76ora में अकवर द्वारा बिहार बंग्ल की विजय होती Old 1576 में हल्दी घाटी का यूद्ध होता है अक्वर द्वारा महाराण पिताफ पराजित होता है 1589 में अक्वर ने महज जर्णामा जारी किया 1562 में अक्वर द्वारा दीन एलाही की गोश्णा की गे तर 1620 में इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना होती है 1602 इस्वी में डच ब्यापारी कंपणी की स्थापना होती है 1600 में आपका इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना होती है 1602 में डच ब्यापारी कंपणी की स्थापना होती है और 1605 में अकबर की मित्ति हो जाती है और जहागीर का राज्यरोहन यानि की जहागीर सासक बनता है 1606 में जहागीर द्वारा गुरू अरजुन देव को फांसी ती गई तो यहाँ पूछ लेगा कि अरजुन देव को फांसी किस ने दी थी जहागीर द्वारा 1606 में 1610 ESB में पुलीकट में डच फेक्टरी इस्थापित की गए 1611 ESB में मुसली पतनम में पिथम अंगरेज फेक्टरी इस्थापित की 1611-2 में नूर जहां तता जहांगीर का भी वाह होता है 1615 यानि 1615-2 में टॉमस रो भारत आता है आपका 1622 में साह जहां का बिद्रू होता है 1627 में आपका जहांगीर की मित्ति हो जाती है और 1628 में साहे जहार मुगल समराथ बना बनता है फिर आता है 1631 से 1653 साहे जहार दोबारा ताजमहल का निर्माड यह वही ताजमहल है जो आज आथ लोग देखने जाते हैं ठीक है तो इसका निर्माड साहे जहार ने घरवाया था मुम्ताज महल के लिए यह आज कल के आशकों के लिए निसानी है लेकिन फिराल छोड़ी आज कल के आशकों को हर कोई राम बनना चाहा हर लड़की हो या कोई भी हर किसी को पते चाहिए राम जैसा लेकिन पत्नी सीता नी बननानी चाहेंगे इसी तरह सब लोगों को पत्नी चाहिए सीता की पर है लेकिन राम नहीं बन सकते तो इसी तरह है कि मुम्ताज जैसा कोई होना तो चाहिए तब तो विचारा कोई महनत करे खरीदे जमीन मविन बनवाने की तैयारी करे बताओ आप ही तो अपने आप में सुधार कीजिए पहले उसके बाद दूसरे से उम्मीद रखिए इसी में आपका फायदा होगा बनना कई साय जहां हुए और कई ममताज महल हुई और चल वसी ठीक? आज जो हम कर रहे हैं वो कल का इतियास है याद रखिए इतियास कुछी लोगों का याद रखा जाता है और लिखा जाता है तो आज जाप जो करना है उसे यसी करिए कि इतियास लिखा जाए फिर आपका 1636 आता है औरंग जेब कुदकन का सुविदार बनाए गया इस समय 1649 में अंगरेजों ने मद्रास में सैंट जोर्ज के ले की नियू रखी 1646 में सिवाजी का तोरण पर अधिकार किया गया यह पहला किला था जिनोंने सिवाजी ने जीता था तोरण 1648 में साह जहाद वारा साह जहनाबाद करने वाण सुरू किया गया 1656 में सिवाजी का जाबली पर अधिकार हुआ 1669 में सिवाजी द्वारा अपजल खान की हत्या दारासिको को मित्ति दंड दिया गया 1669 में सिवाजी द्वारा अपजल खान की हत्या हुई कि लिए उद्धारा सिकों को मित्य दन्य दिया गया आगे चलते हम लोग 1659 इस भी औरंगजेब सिंगासन नरून हुआ यानि कि औरंगजेब आपका 1659 में सासक बनता है कि 1664 में सेवाजी द्वारा सूरत की लूट की प्रांसेशी प्रांसेशी इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना हुई 1665 इसर ही और मोगलों के बीच पुरंदर खी सथी वी थी तो याद रखना पुरंदर के संदियर की सिवाजी और मंगलों की भी चुई थी ठीक है 1666 में साजहां की मित्व हो जाती है यानि की साजहां चलवसित्ते हैं 1670 में सिवाजी का सूरत पर दूसरा आकमड होता है 1674 में 1674 इसमी में सिवाजी का राइगर में राजविसेख होता है फ्रांसी सी यह द्वारा फॉंडी चेरी की स्थापना की जाती है 1674 में ही ठीक है आगे चलते हैं 1665 1675 1675 में औरंग येव द्वारा गुरू तेग बहादुर को मित्ति दन्ड गिया जाता है 1675 में औरंग येव द्वारा गुरू तेग बहादुर को मित्ति दन्ड देते हैं जहां गिरने किसे दिया था अर्जुन देव को 1689 में औरंग येव कि ने पुणा जजिया कर लगाया था जो आपका अकवर ने जजिया कर खतम किया था उसे 1689 में औरंग जी ने पुझा पुना लगा दिया 1680 में आपका सिवाजी की मित्ति हो जाती है 1680 में आपकी सिवाजी की मित्ति हो जाती है 1685 जाता है अंग्रेज कंपणी का मुख्याल है सूरज से हटा कर बंबई में स्थान नांत्रित कर दी जा जाता है 1685 में 1689 में औरंग जी द्वारा संभाजी की मित्ति दंड दिया जाता है और साहू को बंदी वना लिया जाता है 1698 में सूतानाटी, कलीकाता, गोविंदपूरी की जमीदारी इस्ट इंडिया कंपेणी को मिल जाती है 1707 इस्वी में औरंग जीप की मित्ति हो जाती है और साहू की मुक्ति हो जाती है यानि की साहू को छोड़ दिया जाता है बहादूर साहिब पिथम समराठ बना आपका औरंग जीप की बाद 1708 गुरु गोविन सिंग का नादीर में निधन हो जाता है ठीक है 1712 वहादूर साहिब पिथम की मित्ति होती है जहां दार साह सासक बनता है 1713 बालाजी विस्वनात पेशवा बने 1713 में बालाजी विस्वनात पेशवा बने आपके 1715 सेक्टनेता बंदा बहादूर को मित्ति उधन्ड ती आ जाता है 1717 फरुक्सिया द्वारा इस्ट इंडिया कंपनी को सोतंत ब्यापार का फरमान जारी किया जाता है 1720 सीशवी में वाजी राव पित्थम पेशवा बनते सियत बंदूरों का अंध होता है 1749 में ये दो डेटें भी याद रखना है बहुत ही मत्पूर है 1749 में नादिर साय द्वारा दिल्ली पर आक्मण किया जाता है कोहिनूर का हीरा और मैयु सिंगासन उसके कपची में हो जाता है नादिर साय दिल्ली से ले जाता है एक कोहिनूर का हीरा वही है जो चर्चित में चर्चा में बना रहता है आपने सुना होगा 1740 में अलिवर्दी खा बंगाल का नवाब बनता है 1742 में बंगाल पर मराटों का अभियान होता है डूपले फ्रांसी थी कबस्ती फ्वांडुचेरी का गवर्णर नियुक्त किया जाता है 1744 से 1748 पित्थम आंगल फ्रांसी सी कर्नाटा क्यूद होते हैं 1744 से 48 के विश्य पित्थम आपका आंगल फ्रांसी सी कर्नाटा क्यूद होता है 1747 में आपका एहमद साय अब्दाली का भारत पर आकमर होता है 1750 से 1754 दूसरा आंगल फ्रांसी सी करनाट अक्यून होता है 1759 में अरकार्ट पर अंग्रेजियों का अधिकार हो जाता है इस समय किलाईव रहता है अंग्रेजियों का गवन 1756 अली वर्दी खा की मित्ती हो जाती है सिराजुद्दौला बंगाल की गद्धी पर बैठता है बिलेक खॉल की घटना जो घटित होती है या आपकी सिराजुद्दौला की समय में ही होती है बिलेक खॉल की घटना इसमें क्या रहता है कि कई अंग्रेजों को एक काल कोटी में बंद कर दिया जाता है तो उसमें से आपकी अधिकतर चल वस्ते हैं राम को प्यारी हो जाते हैं इसे ही बिलेक हॉल की घटना कह देते हैं 1757 से 63 तीसरा आंगल फ्रांसी सी करना टके उद्द लड़ा जाता है 1757 यह आपकी लड़ाई में बहुत मात्पूर है यहीं से अंग्रेजों का वर्चस इस्थाफित हो जाता है भारत में 1757 के लड़ाई में स्तिराज़ द्वला अंग्रेजों द्वारा पराजित होता है मिर जापर बंगाल का नवाब बनता है 1758 में फ्रांसीसियों का फोर्ट सेंट डेविट पर कभज़ा हो जाता है 1760 में मिर कासिम बंगाल का नवाब बनता है और वांडीवास की यूद में अंग्रेजियों द्वारा फ्रांसिसियों का पराजय होता है वांडीवास का यूद आपका 1760 में होता है अंग्रेजियों और फ्रांसिसियों के बीच 1761 में पानिपत का तित्तिय तीसरा यूद होता है एहमद साय अबदाली द्वारा मराटों की पराजय होती है तो याद रखना है पानीपत का पहला यूद 1526 दूसरा 1556 तीसरा 1771 पानीपत का यूद इसलिए बूला जाता है यह से क्योंकि पानीपत हर्याणा में यूद हुए थे ठीक है आगे चलते हम लोग 1763 में आते हैं इस भी में मीर जापर पुना बंगाल का नवा बनता है 1764 इस भी में बक्सर का यूद होता है 1764 में बक्सर का यूद होता है 1765 इस भी में बंगाल में अंग्रेजों द्वारा द्विद्शासन की सुरुवात होती है 1765 से 65 में किलाइब की दूसरी गवर्नरी 65 से 1665 तक बंगाल बिहार उडिशा की दीबानगी कंपनी को मिल गई जैसी ही आपका बक्सर का यूद होता है इसमें अंग्रेजों की विजय हुई इसके बाद अंग्रेज एक तरह से भारत की मालिक बन बेटे 1767 से 69 पिथम आंगले में सूरी यूद लड़ा गया 1772 वारेन हैस्टिंग्स बंगाल का गवर्नर जनरल बना कंपनी द्वारां दुईद्शासन की समापती हुई 1773 वेटिस संसत द्वारा रेगूलेटिंग एक्ट पारित किया गया कंपनी पर वेटिस संसत का आंसीक ने इंटर्ण इस्थापित किया गया फिर आता है आपका 1774 रोहिला के युद्ध होता है वारेंग हेस्टिंग्स पिथम गवर्नर जनरल बनता है और कलकत्ता में उच्चितम न्यालय की स्थापना होती है 1775 सिभ्यासी पिथम आंगल मराठा युद्ध लड़ा जाता है 1777 इसभी में वीर कुमर सिंग का जनम होता है 1776 में पूरंदर की संदी अंग्रेजों और मराठों की बीच होती है 1780 से 84 की बीच दुतिय आंगल मैसूर युद्ध लड़ा जाता है 1784 में फीर्ट का इंडिया एक्ट पारित होता है एसियाटिक सोसाइटी और बंगल की स्थापना होती है 1784 में 1786 इसभी में लॉर्ड करनवालिस गवर्नर जनरल बनता है 1792 से 92 की बीच तीसरा आंगल मैसूर युद्ध लड़ा जाता है 1792 में रडजी सिंग गद्धी पर बैठते हैं 1793 में बंगाल में इस्थाई बंदुबस्त लागू पुता है 1797 से 1797 में स्री रंगपटनम में फ्रांसिसियों दारां जेकुब इन किलब की स्थापना की जाती है 1798 में लॉर्ड बेली जली बंगाल का गवर्नर जनरल बना याद रखिए 1799 में चौथा आंगल में सूर्य उद्र हुआ टीपू सुल्तान की मित्ति हो जाती है ठीक है सी ओद्वाइं 1801 फोर्ड फोर्ड बिलियम कॉलिज की स्थापना होती है आपकी 1801 में पिर आपकी एडेट 1802 इस भी 1802 इस भी को पेशवा के साथ बेसें की संदी हुई थी 1803 से 1806 इस भी की वीच आपका दूतिय आंगल मराठय उद्र लड़ा गया 1803 इस भी में आपका सूर्जी अर्जुन गाओं की संदी हुई 1806 इस भी में बिलोर का सैनिक बिद्रो हुई 1809 इस भी में आपका कंपनी और रडजी सिंग के बीच अमरसर की संदी पही थी 1809 AD में 1803 इस भी में आपका चाटर दिनी हम आया 1806 से 1804 से 1806 नेपाल के साथ युद्र तथा सभोली की संदी हुई 1807 इस भी में बारती भासा बांगला में पित्थम समाचारबत समाचारदरबन सपताहिक फिकासिद अश्टी की लड़ाई कोरे गाउं की सुरक्षा पेसवाब बाजी राव द्वादा आत्म सबरपड ये सभी घटना है आपकी 1808 इसमे में आई पेसवापत की समापती भी बाजी राव दुतिया को अंग्रेजों के पैंसन के रूम में विठोर में बेद दिया गया पिर आपके 1820 से 22 के बीच सर्थ हो मसमुन्रो मद्रास के गवर्नर वने 1821 में फूना में संस्कित कॉलेज की स्थापना की गई 1823 में मिर्टर एडम्स की कारवाद गवर्नर जनरल के रूम में निवक्ती लॉर्ड एम हर्ष्ट गवर्नर जनरल बने 1824 में बैरकपूर में सेनिक विद्रो हुआ 1824 में बैरकपूर में सेनिक विद्रो हुआ 1824 से 1826 के बीच फित्थम आंगल वर्माई उद लड़ा गया तो रोज के बाद 1826 में आपका यांडोग की संदी हुई 1828 में बिलियम बैंटिंग बंगाल के गवर्नर जनरल मने 1828 में राजा राम मुहन राय द्वारा ब्रह्मा समाज की इस्थापना की थी? राजा राम मुहन राय का 1828 में 1829 में बिलियम बैंटिंग द्वारा सती पिथा को गेर कानूनी गोसित किया गया यह राजा राम मुहन राय का ही प्रेतन था उनी की बदोलग सती पिथा की को गेर कानूनी गोसित किया गया ठीक है? बिलियम बैंटिंग द्वारा ये questions भी आपका कई बार पूच लिया गए 1830 में ठगी पिथा को समाप्त कर दिया गया 1831 में राजा राम मुहराय इंग्लेंड गए 1831 में राजा राम मुहराय इंग्लेंड गए 1833 भारतिय विधी आयुकठित किया गया 1833 में भारती विदी आयोगठित किया गया बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल कहलाने लगा कम्टिय का व्यापारी कदिकार समाप्त हो गया राजाराम मोहलाय की बिष्टल में मित्य हो गया तो याद रखना ये सबी घटना आपकी 1833 में ही होई 1835 चार्ल्स मैटकॉप द्वारा समाचार पत्रों पर से पितिवन की समाप्ती जो समाचार पत्रों पर आपका पितिवन लगा हुआ था इसे हटा दिया गया अंग्रेजी सरकारी भासा बनी और कत-कत था मेडिकल कॉलेज की इस्थापना वी 1835 लेज आगे चलते है 1838 कमपनी रजी सिंग तथा साह सूजा की बीच त्री दलिये संदी होई 1838 भी होई 1849 में रजी सिंग की मित्ती हुई 1849 से 42 में पित्थम अफगान युद लड़ा गये 1849 में आपका कलकत्ता में देश स्रिनी सभा की स्थापना की गई 1849 में आपकी कलकत्ता में देश स्रिनी सभा की स्थापना की गई 1843 में सिंद पर अग्रेजों का अधिकार दास पित्था परपितीवन लगाये गये 1845 में पित्थम आंग्ल सिख क्योट लड़ा गया अंग्रेजी कम्पनी तथा सिख राजा की बीच 1847 इसमी में रूर्की में पित्थम इंजिनीर कोलीज इस्थापित किया गया याद रगना 1847 में रूर्की में पित्थम इंजिनीरिंग कॉलेज की स्थापना कीकी 1847 में आपका लॉड डल होजी गवर्नर जनरल बना गोद लेने की पित्था पर इतीवन लगा लिया गोद लेने की पित्था ये का मतलब यहाँ है कि जैसे राणी लच्ची में बाई ओगे इनकी कोई निजी संथान नहीं थी तो क्या बागा के गोद लेने की पित्था का मतलब सीधा सा यह सा था राणी लच्ची में छोड़िये कि जिस राज में उसका अपना वारिस ना हो यानि कि बेटा कोई संथान ना हो तो उसे क्या होता था कि बहुत दूसरे बच्चे को गोद में ले सकते थे उसे अपना उत्रादीकार बना सकते थे इसी लिए आपके जब जहासी की राणी में जहासी में भी विद्रो हुआ इस तरह से आपका बेटोर कानपोर सतारा इस तरह से इसी समय विद्रो हुए थे आपके लाओ अठारेसु उर्टालीसी उननंचास दूसरे आंगल से क्यूत हुआ अठारेसु इंक्यावन कलकत्ता में वेटिस इंडियान एसोसियेसन की स्थावना कि गई 1852 दुतिये आगल बर्मायूत लड़ा गया 1852 इस भी में फ्रे आपका 1853 बंबई से थाने तक पहली रेलवी लाइन काउट घाटन हुआ कलकत्ता से आगरा तक पहली टेलीग्राव लाइन पहली बार आईसी एस परिक्षा कारम हुई इस अभी आपकी अपना है 1853 दल हो जी के समय हुई ठीव 1855 से 56 संताल बिद्रो हुआ और कलकत्ता में अंजू मन ए इसलामी की स्थापना हुई फिर आपका 1856 हिंदू बिद्वा पुनर बिद्वाया अधिनियम पारित का अबद को बेटी समराज्य में विलाए गया 1856 1857 कलकत्ता बंबई तथ मद्रास वे स्विध्याले की स्थापने भी भारत का पिथम सुतंता संग्राम हुआ भारत का पिथम सुतंता संग्राम का विद्रो हुआ इसके बारे में हम लोग बहुत डिटेल की साथ पढ़ेंगे आने यह आपका बहुत मध्थपूर रहता है वो कुशन सूचती रहते हैं इससे 1858 भारत का सासन कंपिनी से बेटे सरकार ने अपने हाथों में ले लिया 1808 बन में 1 नवंबर 1809 बन इस भी पो पिथम वायसराय लॉड केनिन ने इलावाद में एक दरबार का आयोजन किया जिसमें वायसराय ने महरानी विक्टोरिया द्वारा भारत सासन चलाने की विदीवयोत कोशना की तथा विक्टोरिया की ओर से एक गुसना पत पढ़कर सुनाया जिसे भारती सुतनता का मैगनकार्टा कहा जाता है 1869 बंगाल में नील विद्रोग हुआ आपका 1869 में 1869 में ही कागज की कन्रोट जारी हुआ गोद पिथा की समापती में ठीक है 1860 1860 में बज़ट की वेवस्था शुरूँगी आप लोग बज़ट सुनते हैं कि बज़ट पे श्तत्तु है ये पे था 1860 से शुरूँगी 1861 में भारती परिशयत अदीनियम भारित किया गया 1861 में भारती ये उचने आले अदीनियम 1861 के अंत्रगत कलकत्ता बंबई मद्रास में एक एक उचने आले की स्थापना की गया ये सब आपकी 1861 1862 में भारती ये दंड सहता लागू हुगा और उचने आले की स्थापना की गया 1863 में कलकत्ता में मुखनन इस्थापना पढ़ना कोलेज की स्थापना की गयी 1866 में इलावात उचने आले की स्थापना की गयी तो याद रखना आपका जो इलावात उचने आले है इसकी स्थापना 1866 में की गई थी 1872 में पिथम जन्गरना प्यार हुई एक बात हमेशा याद रखे 1872 और 1881 इन दो डेटों को याद रखना क्या होता है यह में बहुत कन्फियूज होते हैं पिथम जन्गरना को हुई 1872 को लौड मेव के काल में ठीक है और पिथम नेमिद जन्गरना को हुई 1881 में लौड रिपन के काल में तो पिथम जन्गरना सामन रूप से आपकी 1872 में प्यार हम हुई लेकिन नेमिद जो जन्गरना हुई 1881 में ठीक है, लॉड रिपन के समय, 1872 में ही आपके लॉड मेयो की हत्या हो जाती है, फिर 1874 में बिहार में अकाल बढ़ता है, 1875 में सियद अहमत खान द्वारा अलीगड में मुहमनन एंगलो ओरियेंटल कॉलिज की स्थापना की जाती है, प्रेंस और वेल्स की इथां भारती आत्रा होती है और आरे समाज की इस्थापना होती है, 1875 में, ठीक है? तो यह आपका 1876, 1876 में लॉड लिक्टन, लिक्टन का दिल्ली तरबाद महराणी वेक्टोरिया भारत की संभरागी घोसित की गई, 1876 में, 1878 इस भी में लिक्टन का वर्नाकूलर फ्रेश एक्टर के फारित हुआ, 1878 से असी की बीच दुतिये आनल अपना योद लड़ा गया, 1878 में अकाल आयोटी स्थापना की गी, तो आपका 1881 पिथम फैक्टरी अधिनिया पना, ठीक है? 1882 वर्नाकूलर फ्रेश एक्ट निस्थ हुआ, स्कूल सिक्चा के लिए हंटरायोग की निवक्ति की गी, तो हंटरायोग आपका 1882 में आया, 1883 इलवर्ड विल का विवाद, 1885 भारती राष्टी कॉंग्रेस की बंबी में इस्थापना में, जो भारती राष्टी कॉंग्रेस है, इसकी स्थापना की, 1885 में हुई, 1888 में, कर्नल बैक द्वारा, यूनाइटिड इंडियन फेटियाटिक एस्थापना की गी, तो याद रखना, यूनाइटिड इंडियन फेटियाटिक एस्थापना, 1888 में की गी, 18999 में फ्रेंस ऑब वेल्स की दूसरी भारत याद परा हुई, 1891 में, दूसरा फेक्टरी अदिनियम पारित किया गया, 1892 में बैटिड शंशंद्गारा भारती फरिशाद अदिनियम पारित किया गया, 1893 में, ऐनिवेसेंट का भारत आगमन होता है, ये वही एर्णीवेसेंट हैं जिन्होंने भारती राष्टी कॉंग्रिस की पित्थम महला ध्यक्ष थी ठीक है 1895 में बालगंगदर तिलक ने सिवाजी उत्सो मनाया 1897 में 1897 में भारतीय सिक्षा सिवा कवेटन किया गया तिलक को 18 माय की कैद हुई 1899 से 1905 लौड करजन वायसराय बना लौड करजन का समय कल क्या राय 1899 से 1909 1940 में भारतीय बिस्विध्यालेक्ट पारित हुआ पुरातत विभाग का गठन भी 1904 में ही फूल आगे चलते हैं 1905 1905 बंगाल का विभाजन इस दो डेटों इन्हें याद रखना आप लूग ठीक है क्या याद रखना है आपको बंगाल विभाजन किसके समय हुए करजन की समय ठीक है 1908 में गांदी जी को सत्या गया करने के लिए सबसे पहले जेल हुई फर 1909 में माले मिन्टोस दार आये गांदी जी ने हिंद स्वराज पुस्तक लिखी तो याद रखना हिंद स्वराज पुस्तक किसकी है गांदी जी भारतिये परिशर अंधीनियम पारित हुए ठीक है कब 1909 में याद रखना बंगाल विभाजन आपका 1905 में हुआ था किसके समय करजन के समय और बंगाल विभाजन रद कब हुआ 1911 में किसके समय हार्डिंग के समय बंगाल विभाजन रद हुआ यही पूंचा जाता है किसके समय हुआ था विभाजन और किसके समय विभाजन हुआ था ठीक है 1911 में ही आपका राज राजधानी कलकत्ता से दिल्ली इस्थानांतित करने की गोष्णा की है याद रखना 1911 में आपकी गोष्णा हुई थी राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली ले जाने की लेकिन 1912 में दिल्ली राजधानी बनाई याकी लॉड हार्डिंग परभम फिका गया 1912 में ही, ठीक है, चलते हैं आगी, 1913, 1913 में सैंट फ्रांसिस्को में गदर पाइटी का गर्ण किया है, रवेंदना टेगर गुसाहित का नोवल पुरोस्कार मिला, पित्थम भारती ये थे, जन्हें नोवल पुरोस्कार मिला था, 1913 में गीता अंजली के लिए, ठीक है, 1914 इसमी में तेल्यक मांडले जेल से रहा हुए, 1915 में, 1915 में गांधी दच्छड पीका से बहार लोटे, एनी वेंचेंट ने मदरास में हॉम रूल लिख कगठन किया, तो याद रटा, गांधी जी आपे कब बारत लोटे, 1915 में, कहां से दच्छड पीका से, 1916 में हॉम रूल लीख का गठन किया गया, कॉंग्रेस मुसलम लीख के बीच, लखनव समझवता हुए, 1917 में, 1917 इस्वी में, मौन्टग्यू चम्सपोर्ट सुधार हुआ, गांधी जी तवारा चंपारान सत्य आगया, फ्यारम किया गया, एनी वेंचेंट को बंदी बना लिया गया, पहला सत्य आगया आपका भारत में गांधी जी का चंपारान सत्य आगया ही, था, फिर आपका 1919, 1919 को ही आपका, जलिया वाला वाग नरसंगाय होता है, 1919 में, रोलेक टेक्ट पारित होता है, रवेंडना टेगोर द्वारा सरकी उपादी बापस लोटा दी जाती है, जलिया पहला वाग नरसंगाय की विरोधन, मॉन्टवू चैम्सपोर्ड सुधार अधिनियम पारित होता है, 1919 में, फिर आपका 1920 है, असेयो तता खिलापत आंदोलन का प्यारा मूता है, गांधी जी ने केसर एनन दिखी, उपादी लोटाई, और अखेल भारती है, ट्रेड उनियन के स्थापना की गई, 1920 में ही, ठीक है, फिर आपके बाद 1922 में आपका चोरी-चोरा कांड होता है, और आपका सही हुए अंदोलन को बापस ले लिया जाता है, ठीक है, तो 1922 में आपका चोरी-चोरा कांड होता है, 1923 में सो राजपारटी की स्थापना होती है, जब आपका सभी हुए आंदुलन इस्तगिति आने की रोग दिया जाता है तो कई नेताओं में रोज उत्पन होता है क्योंकि अच्छे चरम पर चलने के बाद गांदी जी से वाफस ले लेते हैं चोरी-चूरा कांड की तो सुराज पार्टी की इस्थापना की जाती है कि 1923 में मदन मोहन मालवी एक द्वारा इंडियन पार्टी का गठन किया गया 1924 में कानपुर सदेंट केस हुआ गांधी बैलगाओं कॉंग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए तो याद रखना है आपको कॉंग्रेस भारती राश्टी कोंग्रेस कि अध्यक्ष गां वेख गांध कॉंग्रेस अधिवेशन में ठीक है 1925 में अकिलवारतिय दलिद भर्ग के स्थापना की और कमिंश्ट पार्टी की स्थापना होई 1925 में 1926 में ट्रेड यूनेज अट पारित हुआ 1927 में साइमन कमिशन की नियुक्ति साइमन कोरिसर की निप्ती इसका विरोध इसलिए किया गया था क्योंकि इसमें कोई भी भारतिय सदस सावेल नहीं था आगी चलते है आगी क्या चलते है 1927 1927 अखिलवारतिय महला सब्मेडर की स्थापना की जाती है 1927 1928 1928 में हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपबलिकन पाइटी की स्थापना नहरूर रेपोर्ट आती है आपकी साइमन केमिशन भादत आया और लाला लाजपतराई की मित्ती होती है यह सभी घटना है आपकी 1928 में घटती है फिर आपका 1919 में 1919 में लावर कॉंगरेश अधिभेशन में नहरूद्वारा पूर्ट वराज का पिस्ताव पारिक किया जाता है और साइदा एक्ट पारिक किया जाता है 1919 में 1930 की अगर हम लोग बात करें तो सभी ने अयुग्यान दोलन प्यारम होता है और 26 जन्मरी को स्वाधीन ता दिवस के रूम में मनाने का आहान किया जाता है लंदन में पेथम गोल में सम्मेलन लंदन में पेथम गोल में सम्मेलन होता है तो याद रखना 26 जन्मरी 1950 को इसलिए आपका सम्मिदान पूर रूप से लागू किया जाता है इसलिए ये डेट चुनी गई थी ठीक है इसलिए आपका 26 जनवड़ी को गर्तक पर मनाया जाता है आगे आपका 1931 गांधी इर्विन फैक्ट होता है 1931 को दुतिये गोल में सम्मिलम में गांधी जी की भाग्यदारी होती है भगस सींग सुगदेव राजगुरु को फासी दी जाती है 1931 में तो याद रखना है दुतिये गोल सम्मिलम में ही गांधी जी ने कॉंग्रिस की तरप से भाग लिया था 1931 में 1932 आता है पर संपदाय एक अधिनी नेड़े की घोशना होती है पूरा समझोता होता है तथा देहरादून में राष्टिये सेना अकादमी की स्थापना होती है 1932 में अगर 1934 की हम लोग बात करें तो 1934 में कॉंग्रेस सोसलिस्ट पाइटी की पटना में इस्तापना होती है सबीने क्या अंधूल बापस लिया जाता है इसी समय बिहार में भूगम पाता है फैक्टरीज एक्ट लागू होता है रोयल एंडियन नेवी की स्थापना होती है इस अभी गटना है आपकी सन 1934 इस भी की 1934 एडी की फिराता है 1935 भारत सरकार अधिनियम 1935 पारित किया गया संगीन यालाय की स्थापना होती है फ्रांतिय सोसासन की शुरुआती है आपके भारतीय समिधान की अधिकतर परावान 1935 से लिए गया है यादर 1936 आता है समराट जोर्ज फाइब की मित्ति होती है एड़वर्ड एट का रज्जो रोहन होता है 1937 में नई चुनाव होती है तथा नवीन प्रांतिय सरकारे पंति 1938 में आपकी सुभास चंद बॉस कॉंगरेस के अधिर चुने जाते हैं फिर उसके बाद 1949 में दूतिय विश्यूद आरम होता है सुवाश्चेंद वास दुबारा कॉंग्रिस सद्य चुड़े जाटे बाद में त्यापद देते हैं गांदी जी के विरूत की पर ठीक है याद रखना आपका पिथम विशेवद 1924 से 1908 तक चला दूधिय विशेवद आपका 1949 से 1945 तक चला ठीक है 1940 में आपका जिन्ना द्वारा मुसलिवों के लिए पिथक देश की मांगी गई गांदी का व्यक्तिगत सत्यागय रही बने प्यक्तिगत सक्त्यागय में सक्त्यागय ही बने, 1941 में सुभाष्चेंद बहुस कलगत्ताग से बातकर जर्मनी पहुंचे, 1942 में अंग्रेजु भारत छोडो पिस्ताव पारिद किया गया, 1942 में आपका भारत छोड़ों अंगरेज पिस्ताव भारत किया गया 1943 में सुभाष्चंद बोस द्वारा सुतंद भारत की सरकार का गठन किया गया भारतिय राष्टिय सेना बनाईगे यह आपका 1943 में चलते हैं आगे हम लोग 1944 1944 में असम पर जापानी आकमड हुआ आजाद हिंद पहुँच मड़ीपुर के नजदी पहुची 1945 में आजाद हिंद पहुच परमुकद्मा हुआ लॉर्ड वेविल की गोशना आई फिर आपका 1946 की कुछ महत्पून गठना है हिने आप तो याद रखी 1940 में केबिनीट में सन बाहर रता है अंत्रिम सरकार के गठन होता है समीधान सबाकी पेतम बैठाक होती है 16 गस्त को मुसलिम लीग द्वारा सीधी का और रवाही दिसवस मनाया जाता है 2 सेप्टमबर को अंत्रिम सरकार गठित होती है 29 खाली एवन ट्वण टिपरा में 14 अक्टूबर को समपधायक दंगे होती है 25 अक्टूबर को बिहार में दंगे होती है 26 अक्टूबर को मुसलिम लीग का अंत्रिम सरकार में बिलाई होता है और 9 दिसमर को समीधान SBA का पेतम सस्त शुरू होता है तो ये सभी घटना है आपकी कभ होती है 1926 में ठीक है समिदान सभा के पिथम आज था यद्यक्ट आपके डॉक्टर सचिदा नंद सिंगा थे और ये इस था यद्यक्ट आपके डॉक्टर राजिन पे साथ याद रखा तो राती है 1947 क्या होता है 1947 में वेटिस पिधानमंत्री क्लिमेंट एटली द्वारा एटली द्वारा जून 1947 तक भारत छोड़ने का नेड़े लिया जाता है लॉर्ड माउंट बेटन द्वारा पंदर एगस्त 1947 को सत्य हस्तांतित किया जाना तै होता है और भारत पाक विवाजन पिस्ताव भारत होता है जवाहलाल लहरू पिधानमंत्री बंदियें भारत की पितन तो आप 15 एगस्त 1947 को आजाद हो जाते हैं फिर आपकी 1948 को क्या होता है महत्मा गांदी की दिल्ली में हत्या हो जाती है गोड से द्वारा गुली मार कर कर दी जाती है जिन्ना की मित्ति होती है भारती सेना द्वारा हैधराबाद की मुक्ती होती है फिर आपका 1950 बारती सम्मिधान लागू होता है राजयन पे साथ राष्टपटी चुने जाते हैं एक बात आप लोग हमें सह याद रखिए कि आपका सम्मिधान 26 नमबर 1949 को कुछ पराधानों के साल लागू हो गया था लेकिन पूर रूप से आपका सम्मिधान 26 जनमरी 1950 को लागू हुआ 1909 में पिथम पंजबर सी यह जिरागी सुरुआत हुई 1902 में पिथम आमचुनाओ राजसाव अलुक सबा के कब हुए 1902 में 1925 में चीन और भारत में के बीच पंच सील समझवता हुआ तो याद रख ना पंच सील समझवता चीन और भारत के वीच हुआ था 1905 में 1905 में अखिल भार्तिय कॉंग्रेस कुमेटी की आवडी चेंड़ी अधिवेशन में समाजवादी समाज का लक्ष सुईकार किया गया 1956 में जीवन बीमा का राष्टी इकर्ण किया गया 1957 में आपके दूसरे आम चुना हुए फिर आपके बाद 1908 में मापतोल की मैट्रिक पिडाली का प्यारम हुई ठीक है 1969 की बात करें तो भारत में दूर दर्शन की शुरुआत की गई 1960 में महराष्ट गुजरात राज्यों का गठण किया गया पहले मुंबई को आपका अलग करके महराष्ट गुजरात बना दियो है 1961 में गुआ को सुतन्त किया हुगा जो पुर्दगाली थी वो 1961 को आपका चुड़ की भारत गई 1962 में भारत पर चीन का आकमड होता है इसमें भारत की हार होती है 1962 में याद रखिए भारत चीन के बीच योद होता है 1963 में डॉक्टर राजित पर साथ की मित्ती हो जाती है 1964 में पंडित जवाहलाल नहरू की पित्ती हो जाती है 1963 में डॉक्टर राजित पर साथ की पित्ती हो जाती है और 1964 में पंडित जवालाल महरू की मित्ती हो जाती है। 1965 भारत पाकिस्तान के वीच योद्ध होता है। जब आपका 1962 में भारत की चीन के आतो हार हुई तो पाकिस्तान के मन में भी सवाल उटने लेगे कि भारत अब कम जोग हो गया। भारत भी पाकिस्तान भी भारत पर हामला कर देता है। लेकिन इसमें भारत की जीत होती है। पाकिस्तान पुरी तरह से हार जाता है। पर 1971 में भी होता है भारत पाकिस्तान के वीच योद्ध और आपका बंगलादेश नयाराज नयादेश बनकर उभरता है। 1966 में आपका तासगंद समझाता होता है पिधानमंती लाल बहादूर साथ तरीकी मित्ती हो जाती है तो याद रखना 1966 में आपका तासगंद का समझाता होता है तो ये थी आपकी कुछ मात्पूर तितियां जो आप्टी परीक्षात लिए बहुती मात्पूर रहेगी ठीक है अब चलते हैं अंगले टॉपिक पर हम लो इतिहास प्रगतिहासिक काल प्रगतिहासिक काल उस काल गोएते हैं जिसके लिए कोई लिखित सामगरी उपलंद नहीं है जिसमें मानों का जीवन अपिक चुके था पूर्टा सब नहीं था प्रगतिहासिक काल कहलाता है इससे आप लोग मानों के जीवन का सुरुवाती चर कहले लिए क्योंकि इस समय आपका कोई भी साक्ष नहीं था इसकी आधार पर लोग इसकी डेट या इसके वारे वह कुछ बता सके है इसकाल का इतिहास पुरातात्विक साध्रों से ज्यात होता है यारी कि पुराता अध्विक जो पत्तर रोजार इस तरह के विजलेए उससी से ज्यात होता है इस काल को तीर भागों में विवाजित किया गया है पूरा पासर काल आग्यास से आठ जार इसवा पुर्थर 8000 इस पूर्थर कोई 20 लाक एहां बता देता है कोई 10 लाक बताता है डेट 10 लाक से 8000 इस पूर्थर तो कोई डेट फिक्स रही है ठीक है मद्ध पासाड काल 8000 इसा पूर्व से 4000 इसा पूर्व दाव पासाड काल 4000 इसा पूर्व से 2500 इसा पूर्व दाट ठीक है फिराता है आपका आग इतियास इतियास का ऐसा काल जिसके लिए लेकन कला के प्रमार्टों है लेकर या तो आपोष्ट है यानि कि यह तो डा की बराबर है या फिर उनकी गूर लिपी है यानि कि वो जिसमें लिखे गए हैं उन्हें समझना कठन एसे काल को आग इतियास काल कहा जाता है यारी कि लिखित शाक्षो उपलब दें लिखित्हाई ने पढ़ा जाना कठनें इस काल कराकी इतिहास थी ल के लिए साहितcko इवा पुरातातुमिक साधर्णों का प्रियुक्य गया क्या जाता है कि इस काल के लिए 2500 इसापुर से श्यास इसापुरव के आना काकाल आता है जोसे इतियासी काल कहा जाते है इस काल के आपके तत्थवी उपलब दे और पड़ा भी जा सकता है अब बात करते हैं लोग प्राचीन भारती इतियास को जानने के सरोध कौन-कौन से हैं उन्हें देखते हैं प्राचीन भारती इतियास को देख सकते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं प्राचीन भारती इतियास को जानने के लिए पुरातात्विक सामग्रियां सरवाधी प्रमाडिक हैं जैसे आपकी पुरातात्विक सामग्रियों में क्या कहते हैं अभिलेक हो गए, मुत्राय हो गए, इसमारा के वंभवन हो गए, मोर्तिकला हो गए, चित्तकला हो गए, आउसेस हो गए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अविलेग की अविलेग पासार सिलाओं, इस्थमों तदन ताम पत्तों, दीवारों, मुद्राओं एवन पितिमाओं पर उत्खनित हैं सिधा सा कहने का मतलब है कि जो आपके अविलेग हैं ये आपके सिलाओं पर बने हुए इस्थमों पर, ताम पत्तों पर, दीवारों पर, मुद्राओं पर और पितिमाओं पर अभिलेखों के अध्यान को क्या कहते हैं इपीग्रापी अभिलेख होते हैं उनके अध्यान को आप लोग क्या कहेंगे इपीग्रापी अगर पूछे तो याग रखा है सरवादी प्राचीन पठनी है अभिलेग असोग के हैं जो फ्राक्तिक भासा में लखे गया है जो सबसे बहले पढ़ने यूग आपका भी लेग था वो असोग का था जो प्राक्रट भासा में लेखा गया था पूर्व हैदराबाद राच जमेश्तित मास्की एवं गुर्जरा या आपका दित्तिया मद्दपदेश में सिप्राप्त अभिलेखों में असोग के नाम का इस पर्ष्ट उलेख है उसे प्रया देवताओं का प्रिये यानि प्रिये दर्सी राजा कहा जाता है असोग के अधिकान सबले बरह्मी लिपी में है इसे बरह्मी लिपी को बाहें से दाएं लिखी जाती है जो दाएं से बाहें लिखा जाता है यादर कूं फश्चिमुत्र प्रांथ से प्राप्त उसके अविलेक यानि की असोग के अविलेक खरोष्टी लिपी में लिखे गए हैं जो दायें से वायें लिखी जाती है खरोष्टी लिपी आपकी दायें से वायें लिखी जाती है पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान से फ्राव्थ असोग की सलालेखों में युनानी एवं आमेक लिपियों का प्रेव किया गया है जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान से असोग की अविलेखों में लिए उनमें युनानी एवं अरमेक लिपियों का प्रेव किया गया है असोग के अवलेकों को पढ़ने में सरफितम जेम्स प्रेंसेब को 1837 में सफलता मिली ये आपका कई बार पूछ लिया कि असोग के अवलेकों को पढ़ने में सरफितम किसे सफलता भी थी तो ये थे आपके जेम्स प्रेंसेब 1837 में सरवादिक पिराचीन अभिलेग पचीस सो इसापूरू के हरप्पा कालीन है जो मोहरों पर भाव चित्रात्मक लिपी में अंके थे हैं जिनका प्रमाडिक पाट अभी तक संभव असंभव बना हुआ है यानि कीने पढ़ना असंभव भी भी है फिथम सरणी के अभिलेखों में अधिकारों और जनता के लिए जारी किये सामाजिक आर्थिक फिसासनिक राज्य देशों और नेड़ेओं की सूचना रहती थी जैसे असुक के अभिलेखों में अब सोचिए असुक का समय आपका दोस्तों उनत्र के करीब रहता है इसापूरू समझ रहे हैं यहां से सुरूम होता है आप सुचिए कि तब तब कुछ बता दिया गया था तब उतने राजा सोचते थे कि दूसरे ज़रे को नीचा नहीं दिखाना चाहिएं मावा इंसान ब्यक्ति और पसुपक्चियों के लिए ढ़या भ्राव रहने चाहिए हमारे दिमाग में हमारे उनके पिति अंसा में अच्चा भीवा रखेंगे तो हमारे धर्म को भी लाव होगा अगर हम किसी धर्म किसी के दूसरे के धर्म को नीचा दिखाते हैं तो वास्तों में हम अपने धर्म को ठोढ़ानी पहुंचाते हैं अब आज से बता आपका 299 इसा पूर्म में बता दिया गया था 2200-2300 साल पहले बाप सुची ठीक है और आज के इंसानों को देखिए धर्म धर्म पर ही आदे तुम्हेरे जा रहे हैं कट फिट रहे हैं मुझे लगता है धर्म इंसानिया से वाड़ा कोई धर्म नहीं है अगर आप में मानोता है इंसानियत है तो आप इंसान कहलाने लाइक है वर्ण नहीं है सिदी सिवाला क्योंकि वहां उपर आप लोग मानते हैं अगर कि उपर भगवान एक ही है तो कुछ तो उन्हें नेर्डर करता होगा कि नहीं करता होगा उसके लिए तो आप सब बरावर हैं कि नहीं हो तो हम कौम से हो दूसरे की जिन्दगी दूसरे के धरां को हानी पहुचाने बाले हम कौन होते हैं चलिए छोड़िये जो दिये अच्छा है उनका उन्हें जिस काम में सांती मिलती है वो कर रहे हैं आप को जिस काम में सांती मिले आप करिए दूतिय सेडी के वे अनुष्टाने अविलेक हैं जने बहुत जेन बेशनो ध्रम के जो मानने वाली थे उन्हों ने उतकीन यानि की बन भाया था तिक और तितिय सडी के वे अबलेखें जिसमें राजाओं की विजय पिसस्तियों का ख्यान तो है लेकिन उनके दोसों का उलेख नहीं किया गया है यानि कि CDC बात 13 सडी के अभी बेब लिखें जिनमें राजाओं की अच्छे आई आयं तो बताईएं यह लिख बुराई नहीं बताईएं सिदी थी आप से अगर आपकी अच्छाई बूची आए आपके बारे में पूचा जाए कि आपकी मताईए कि अच्छाई और बुराई क्या है तो आप अच्छाई ही हो सकता है कि हजार बता दें लेकिन बुराई नहीं बता सकतें क्योंकि अपनी बुराई दिखती ही नहीं है समझ हुए है तो इसी तरह बताएगा जिसने अपने अंदर की वराई देख लिए वह कुछ भी जो बनना चाहे जो हासल करना चाहे कर सकता है क्या है ऑब पहल होए एक वार तो आप देखें कि आप क्या हुआ है उसे पहचाने कहा है आपसे गलती हुए तैक रभекст में दोस्था कि अब दोस्तों करें यह पूँछ लेते हैं है यह आपके अभिलेख हैं उस्सासक एवं अभिलेख की बिसेस्ता हैं हाती गुफा अभिलेख तिती रहत अभिलेख है आपका हाती गुफा अभिलेख आपका तिती रहत अभिलेख है कलिंग राज खारवेल के समय का है जूनागड गेनार अभिलेख रोद्दामन के समय का है स सुदर्सन जील के बारे में जानकारी जूनागर अभलेक में मिलती है फ्रयाग का नासिक अभलेक गौतिमी वल्षरी तथा साथ वाहनों की उपलपतियां इसमें हैं फ्रयाग इस्थम अभलेक सम्वुद्धुगप्ति से सम्मंदिते इनकी दिख विज्यों की जानकारी यान मतलबा नरेश यसो वर्वन कि समयकार रेशम बुनकर की सेनियों की जानकारी मिलती है ग्वालियर अभलेक पितिहार नरेश पोच की समयकार मंदसोर अभलेक से सम्मंदित आपका लास्ट टाइम PCS MPPSC में पूचा गया था इसमें पूचा गया था कि किस अभलेक में रेशम मतलबा रेशम बुनकर की सेनियों की जानकारी मिलती है तो याद रखना मंदसोर ग्वालियर अभलेक पितिहार नरेश पोच से सम्मंदित हो गया वीत्री यवं जूनागर अभलेक इसकंद गुप्त हुडों पर विजय का विबरन मिलता है यानि कि इसकंद गुप्त से सम् कास डालता है बालगा टेवं कारले अभलेक साथ भाहनों की उपलग्दियों से सम्मंदिते अय उद्ध्या विलेक संगों की उपलग्दियों से सम्मंदिते भर्वुत अभलेक इस संग नरेश सब्द खुद होने से संगों द्वारा निर्वे थे तो आपका एरन अभलेक ह बानुगुप्त सती पिथा का पहला लेकी साप्चे MP में उठी है याद रखें आंगे चलते हैं हम लोग गयर राजकी विलेकों में हम लोग बात करें तो यमन राजदूत हैलियो डोरस का बेस नगर विदीसा सिप्राप्त गरुण स्तंबलेक विशेस रूप से उलेक निया है कि जिसमें जिससे दुदिय सब्दागती इसापूर के मत भारत में भागवत धरम विक्सित होने का प्रमाण मिलता है किससे गरुण स्तंबलेक से इसे किसने बनवाए था हैलियो डोरस नगर विदीसा में ठीक है भारत वर्स सब्द का सरपितम उल्ले हाती गुफा अविलेक में मिलता है भारत वर्स सब्द का उल्लेक सरपितम कहां मिलता है हाती गुफा अविलेक में दुरभीक सब्द का उल्ले सरपितम उल्ले सोह गोरा अविलेक में मिलता है आपका ठीक है एरन मद्धपिदेश सिप्राप्त वराय भगबान पर हूड राज तोर्माड का लेक अनकेट है भूमी अनुदान पत एफ रया तामे की चादरों पर उतकीन है इनमें राजां और सामन्तों द्वारा विक्चूों, ब्रहमडों, मंधिरों, बिहारों, जागीरदारों और अधिकारियों की दिये गए गाउं भूमियों और राजस्वी समंदी दानों का विवरन मिलता है है ठीक है भूमी अनुदान पत से जो भूमीदान पत्ते हैं इसमें प्राक्तिक संस्कित तमिल तेलवू भासाओं में लेखे गए हैं आपके प्राक्त संस्कित तमिल एवं तेलवू भासाओं में लेखे गए हैं आपके अब बिदेशी अभिलेखों की बात करें हम लो तो बिदेशों से प्राप्त अभिलेख जसे में मित्त वर्ण, इंद, ऐवं नासत्त नावक बैदिक देटाओं के नाम उत्करीन है, ठीक है, पर आपका मिस्स के तेलूल अमनों में मिट्टी की कुछ तक्तियां मिली हैं, जिन पर वेवी लॉनिया के कुछ सासकों के नाम उत्करीन हैं, जो इरान वा भारत के आरेयो आगर सासकों के नाम नामों जैसे हैं तो आपका पार्सी पॉलिल एवं बेहितून अभिलेकों से यात होता है कि इरानी सम्राठ द्वारा पिथम ने दारा पिथम ने सिंदू नदी घाटी पर अधिकार कर लिया था ठीक है अब हम बात करते हैं मुद्राओं के बारे में किसके मुद्राओं 206 इसा हुरूप से लेकर 302 तक के भारती इतिहास का ग्यान हमें मुख रूप से मुद्राओं की साहिता से ही प्राप्ट हो पाता है 220 से लेकर 380 तक का जो भारती इतिहास का ग्यान है वो मुख रूप से मुद्राओं की साहिता से प्राप्ट होता है इसके पूर्व के सिक्कों पर लेक नहीं है और उन पर जो चिन बने हैं उनका ठीक ग्यान नहीं है इसके पूर्ट जो सिक्के होते थे उस पर कोई लेक नहीं लिखे जाते दे वो जो चिन बनाया जाते उनका ठीक ठाक से भी भी घ्यान नहीं है अब आप कोई भी चिन बना दीजे ऐसा चिन बना दीजे इसी तरह चिन मासला देजे अब आपको थोड़ीं पता है आंगे चिन्नत होती लेकिन उन्हें पड़ा जाना मुश्कल है यह सिक्क्य क्या कहलाती थी आहट सिक्क्य कहलाती थी मुद्राओं का उप्योग दान दच्चिना क्राय विक्राय तथा बेतन मजदूरी के वक्तान में होता था साथ को अनुवती से ब्यापारी संदों यानि के सेन्यों ने भी अपने स turret सरकार है और जो यहां की ब्यापारी है उन्हें अगर सिक्क्य चलाने की अपने सिक्क्य बनाने की यन्मती दी दी जाए तो इसी थरह होगा सरवादीक मात्रा में मुद्राएं मुरुत्व काल की मिलती है जो सीशा में होती है आपकी सीशा पोटिंग तामा कांसे चांदी सोने से बनी होती है सरवाधिक मात्रा में मुद्राएं आपकी मुरुत्तव कालकी मिलती है जो सीशा 14 कामा कहां से 40 सोने की से मनी होती है कुशार सास को द्वारा जारी स्वड सिक्कों में सरवाधिक सुद्धता थी याद रखा जो कुसार सासक थी इन्होंने जो मुद्राय जारी की थी सौने की सौर्ड की वो सबसे सरवादी की सुद्धिता होती थी उन्हें वहीं जो आपके गुप्त सासक थी इन्होंने सबसे अधिक मात्रा में सौर्ड सिक्के जारी के अगर हम लोग सोड़ सिक्कों की सुद्धदा की बात करें तो कुसांड सासकों ने जारी किये ओगर मात्रा में सबसे जादा बात करें तो कुप्त सासकों ने जारी किये थे ठीक है दातु के टुकणों पर ठपपा मार कर बनाई गई बुद्ध कालीन आध मुद्राओं पर पेड मचली साढ़ हाती अरचंद आधिबस्तूओं की आकर्थी होती इनी से अब ग्यार होता है कि पेड मचली साढ़ हाती अरचंद की कितनी समय मानता थी मुद्राव से ततकाले इन आर्थिक दसा तता सम्मंदित राजाओं की समराज सीमा का भी ज्यान होता है कनिस्क के सिक्कों से उसका बौद धर्म का अनुवाई होना प्रमाडित मिलता है कनिस्क समुद्गुप्त के कुछ सिक्कों फर यूप बना है जबकि कुछ असुमेग मेद पराक्त्रमा सब्द उतकीन है जिसमें उसे बीडा बजाते हुए भी दिखाया गया है किसे समुद्गुप्त को इंडो इमनानी इंडो सीथियन सासकों के इतिहाज के प्रमुक सरोथ सिक्के ही है साथ वहन राजा साथ करणी की एक मुद्रा पर जलपूत उतकीन होने के से उसके द्वारा समुद्ध बिजाय कानुमान लगाये गया है समुद्ध को दूतिय की ब्रग से लिए चान्दी की मुद्राओं से उसके द्वारा पश्चिम भारत के सकों पर विजाय सूचित होती है कि अब बात करते हैं लोग आंगे इसमारक और भवन इसमारक और भवन उत्तर भारती मंदिरों की कला सेली नागर सेली कहलाती है जो आपके उत्तर भारत में जो मंदिर बने हुए इस नागर सेली की मंदिर कहलाती है और दच्छण भारत मंदिर जो दच्छण भारती मंदिर है यह आपकी देविड सेली में बने हुए है यानि कि देविड सेली कहलाती है जो दच्छण भारती मंदिरों की कला है जबकि दच्छणाबत के बे मंदिर जिन में नागर और देविड दोनों सेलियों का परियोग है उसे वेसर सेलि के बंदिर कहे जाते हैं याद रखना उत्तर में आपकी नागर सेलि दच्छण में आपकी देविड सेलि और जो दोनों सैलीओं के प्रयोग से बने हैं उन्हें बेसर सैली के मंदिर कहलाते हैं जावा के बोरो बुदूर मंदिर से यहां नभी सतापती में महायान बोद धर्म की लोक्रिता पेमाड़े होती है इसके बाद है आपका मूर्ति करा क्या है मूर्ति करा मंदिरों में हम लोग आंगे देखेंगे कौन सा मंदिर कहा है आपका खजराओ के मंदिर हो गए तो आपके जो तमिलाडू में है जगनात मंदिर हो गए इन सभी बार चर्चा करेंगे हम लोग आंगे बिस्ताज से मूर्ती कला में बात करें मूर्तिकला में जहां पे देशी प्रवाव देखे वहीं गुप्तकालीन मूर्तिकला में सवभाविक्ता परिलक्चित होती जबकि गुप्त उत्तरकाल में संकितिक्ता अधिक है भरूद बौद गया साची अमरावत्ति की मूर्थी कला में जन सामानी की जीवन की यथार्थ जाकी मिलती है चित्त कला की अगर हम लोग बात करें तो अजन्ता गुपा में उतकरीन, माता और सिसू तथा मर्डासन, राजकुमारी जैसे चित्तरों की सस्तोता सर्वकालिक है जिसमें गुप्तकालीन, कलात्मत, उतकालीन, जीवन की जलक मिलती है रयापका आउसेश पाकिस्तान में सोहन लदी गाटी में उतकनन द्वारा, पुराप्त पुस, पुरापसारेव के पत्तर के खुरदुरेक हत्यारों, औजारों से अनुमान लगाया ही गया है कि भारत में चाल लाग से दोलाग बर्स इसापूर मानों रहता था दस से चैजार बर्स पूर, इसापूर, वह करसी का पालन कपड़ा बुनना मिटी के बर्तन बनाना, पत्तर की चिकनेवाजार बनाना, सीख लिया था मानोंने गंगायामना के दुआब में पहले काले और लाल मेंदवान और फिर आपके चित्तित भूरे रंग के महरतबान पराप्त हूए मोहन जोदरों में 500 से अधिक मुहरें पराप्त हूए जो हडापा संस्किती के निवासियों के धार्मिट विश्वासों की और एंगित करती हूँ बसाड प्यारमिक बैसाली से 274 मिट्टी की महरें मिली हूई आप कौसामभी मैं ब्यापक इस्तर पर किये गए ओध्खननकार में ओध्यन का राज परसाथ तथा गोसीता राम नामक एक बिहार में लाव हुआ हुआ अत्रंजी खेड़ा आदी की खुदाईयों से ज्यात होता है कि देश में लोहे का प्रियोग इस सब हो एक हजार की लगवा आरम हो गया है यानि कि बैदिक काल की आरम में या आपका लोहे का प्रियोग होना प्यारम हुआ सबसे पहले आपका अत्रंजी खेड़ा से प्राप्त हुआ था ठीक रोमिल्या थापर के नुसाल लोहे का प्रियोग आठ सो इस सपूर में प्यारम हुआ यानि उत्तर प्यादिक काल में दच्षेण भारत में अरेक मेडू नामक किस्थल की खुदाई से रोमन सेखे दीप का टुकड़ा तथम वर्तन आदी मिले हैं जिसी यह कुष्ट हुआ क्या हुआ कि इसा की आरंबिक सताद्धियों में रोम तत्त दच्षेण भारत की मत घनिष्ट व्यापारिक संबंद था तो यह थी आपके पुरातात भी साक्ष अब चलते हैं हम लोग साहित तिक स्रोत्वा साहित तिक स्रोत्व को बताने से फैले एक बात बताते हैं आप जैन धरम जमाभी स्वामी चंद गुप्तमोर गहनानंद पदमनंद सब राजां को देखते हैं फिर आपको यह नहीं लगता है कि सायद हो सकता है हमें जीवन बताने के लिए सत्थ क्या है गलत क्या है इस सब को बताने के लिए इस सबी कहानी अच्छे से गड़ी लिखी ग दूसरी को महार कार्ट करते हैं यह तो गलत है आप यह सूचिए भगवार राम कभी आपने सबने सभाविक अगरवाल में रह रहे हैं आप तो तो रामाइड आप लोगों ने देखी होगी उसमें आपने देखा होगा की हर जगे भगवार मुस्च कराते हुए राम जी देखेंगे और शब्सक्तों की अगर हर्माण जी सलाइ दे रहे हैं तो बड़ी मुस्कराश के सुनती रहे हैं यार यह वो तो अपना कभी जीवन बदल सकते थे तुम्ही सूचो वो भगवार जब तुम्हें चला रहे हैं, इस धर्थी को चला रहे हैं, तो वो तो अपने जीवन को तो कभी भी कश्टों को हर सकते थे, हर सकते थे गे नहीं, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने जीवन जिया, कि आने वाला इंसान कुछ सीखे, रोस्तर ऐसे जीए, इतना ही उद्देश और खुछ भी उद्देश नहीं था, कि क्या गलत होता है, क्या सही होता है, क्या होता है, जिंदगी, जीना, सब कुछ जाने हैं, लेकिन हम लोग सब कुछ वोह जाते हैं। यहां तक छोड़िए मैं बता रहा हूं कि मैंने एक भागवत कता मैं जाकर देखा यग चल रहा था तो हुआ गउसाला का उत गातन हो रहा था तो सभी लोग वहां फोट्टू खिचवा रहे हैं गाय के साथ उसे चारा किला रहे हैं और मैंने बाहर देखा तो वही लोग कु आदमी दिखावे के लिए कुछ भी कर सकता है और 90-95 परसंट लोग बस दिखावे की जिन्दगी जी रहे हैं इसे जिन्दगी में खतम हो जाते हैं पत्वा यह नहीं चला हुए कि आखिर वह जीए किसी और मरें किसी तो एक सच्चाई में जीया करिए अब आप सच्चाई पर चलते हैं और सच्चाई में जीते हैं तो मौस्या आपको कभी डर नहीं लगेगा क्योंकि आज का का हम आप के आफम आज करें करेंगी कि अगर हम लोग साथिक सिरोध की बात करें तो धार्मिक साहित और लौकिक साहित उभिषक करें तो इसमें ब्रह्माड यह वेडिक साहद और दूसरा है व्रामधत्र या फिर आवेधिक साहद तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बेदिक साहद थी कि इसके अंतरकत बेद आती हैं कि उससे समंदित गिरंथ पुराण महाकाप इश्मिति आदी ठीक है भारत की सबसे प्राचीन बेद है प्राचीन गिंद क्या है बेद इसका साब्दिक अर्थ होता है ग्यान रेगवेद हो गया सामबेद हो गया यह जरुवेद अथरुवेद यही है ठीक है भारत का सबसे प्राचीन गिंद क्या है बेद इसका साब्दिक अर्थ क्या होता है ग्यान प्रमण परमपरा में सुरक् मतर में बेदव्यास नहीं ने बेदों को संक्लित कर दिया कि बेद कुल चार हैं कि रेगवेद सामवेद यह जुर्वेद और अथर्वेद सबसे पहले आपका रेगवेद 1500 से 1000 इसा पूप के वीच रहा है समय बारत की सरवादिक प्राचीन रचना रेगवेद यानि की तरक का अरत रेग का अरत का है छन्दों तथा चर्डों से मन्त उता है रेग रेगवेद मन्तों का एक संकलन सहिता है जिसे जिन्हें यकों की आउसर पर देवताओं की इस्तुति के लिए होत या फिर होता रेशियों द्वारा उच्छित किया जाता था तो रिगवेद की अनिक सहिताओं में से साकल, सहिता ही उपलब्द है सहिता का अरत होता है संगराय या फिर संकलन करना संपूर्ण सहिता में आपके 10 मंदल हैं वो आपके 1028 सूप्ट है रिगवेद में अगर हम लोग रिगवेद की साखाओं की बात करें तो इसमें आपकी 5 साखाओं हैं साकल, वासकल, अस्सो अलायन, सांख्यायन, और मांडूक रिगवेद की कुल मन्तों की बात करें तो रिच्याओं की संख्या लगवग आपकी 10600 है रिगवेद में इंद के लिए सबसे जाना आप सबसे कितनी बार 250 बार इंद का वाइडन किया है अगनी के लिए आपकी 200 रिच्याओं यानि की मंत्रों की राजना की गई है तो याद रखना है इंद के लिए सबसे दे, 250 रिगवेग का दो से सात्वा मंदल प्रमावडिक है उसे प्रक्षित माना जाता है बाद में जोड़े गए दसमे मंदल में पहली बार सूत्रों का उल्लेग किया गया है जिसे पूरु सूक्त की नाम से जाना जाता है तो याद रखना दसमे मंदल में आपका सूद्रों का उल्ले किया गया है देवता सौम का उल्ले नवे मंदल में किया गया है नवे मंदल में आपका सौम का उल्ले किया गया है लोग प्रिये गायती मंत सावत्री का उल्ले भी रगवेत में तीसरे मंदल में किया गया है गायत हो झाया है सिराथ का संगीत क्या लिए पर्फित करत हुता है इसलिए अपने संगीथ संगीत का इसमें करत होता है संगीत और गान इसमें यगों के अवसर पर गय जाने वाले मंत्रों का संग्रे किया गया है इन मंत्रों को गाने वाला उद्गाता कहलाता था कि सामबेद वेद के दो भाग है कौन को से आर्चिक और गान कि सामबेद के पिथम द्रिष्टा वेदव्यास के सिच जैमनी को माना जाता है सामबेद की पिर्मुक साखाओं की बात करें तो इसमें आपका कुर्थोमी है जैमनी है रानायनी है ठीक है कि सामबेद में आपकी कुल पंद्रह सो नंचास रचायों रचायें हैं जिसमें मात अठत्तर ही नहीं है और जो सेस हैं वो रेगवेश से लिए गई हैं सामबेद को भारती संगीत का जनक माना जाता है यह आपका जनरल नौलेच के लिए जरूरी है और कई वार आपका कुश्चन पूच लेता है कि भारती ये संगीत का जनक किसे बाना जाता है किस बेद को तो साम बेद को ठीक है चलिए अब हम लोग बात करते हैं यजुर बेद के बारे में तीसरा बेद हापका यजुर बेद यजुस सब्द का अर्थ होता है यक यजूरवेद सहिता में यगों को संपन कराने में सहाईक मंत्रों का संग्रह है जिसका उच्चारण अधरवियो नामक प्रोहित द्वारा किया था यग गद्द इमंपद्द दोनों सेलियों में है ये भी आपका question पूछ लेता है इसा कौनसा वेद है जो यग गद्द इमंपद्द दोनों सेलियों में होता है तो यजूरवेद यजूरवेद करमकार्नों पिधान वेद है इसके दो भागे हैं आपकी यजूरवेद की कितने भागे हैं दो किष्ण यजूरवेद सुक्ल यजूरवेद अगर हम लोग किष्ण यजुर्वेत की बात करें तो इसमें इसमें चंद वद्ध मन्त गद्धात्मक बात करें किष्ण यजुर्वेत की मुख साखाएं तेतीरिये, काठक, मेतराइनी तथा कपिष्ठल है अगर हम लोग सुकल यजवरवेद की बात करें तो इसमें केबल मन्ध ही है इसकी मुख साकाये हैं मद्यन दिन तथा कानु इसके सहताओं को वाजसने भी कह गया है क्योंकि वाजसने के पुद्ध यग वलक इसके दिरश्टा थे इसमें आपके 40 अध्या है कितने कुल 40 अध् अध्रविवेद अध्रव वेद उपयक्त तीनों सहताओं जहां परलोक संबंदी विश्यों परकृति पादन करती है वहीं अध्रविवेद सहता लोकिक फल्द प्यदान करने वाली है अध्रवा नामक रिशी इसके वित्म दुरेश्टा है अत्याहे इनी के नाम पर इसे अध्रविवेद कहा गया अध्रविवेद के दूसरी दृष्टा अंगी रस रिशी के नाम पर इसे अध्रवा गिड़ रस वेद भी कहा जाता है अध्रविवेद में उस समय की समाज का चित मिलता है जब आरेयों ने अनारेयों की अनेकदार्मिक विश्वासों को अपना लिया था अध्रविवेद की दो साका हैं पिप्पलाद दूसरी है सोनग इस सहता में कुल 20 कांड कितने 20 कांड 731 सूक्त और 5987 मंत्रों का संग रह इसमें लगबग आपकी बारेयों मंत रगवेद से उद्गरत हैं इसकी कुछ रचाय यग समंदी तथा ब्रह्मा विद्ध्या विश्यक होने की कारण इसे ब्रह्मा बेद भी कहा जाता है रगवेद को लेकिन इसकी अधिकास मंत लोकिक जीवन से समध्यत है जैसे आपके रोग निवारन तंतमंत जादू टोना स्राप वसीकरन असिवाद आसिरवाद इस्तुति प्राश्चित औस्दी अनुसंधान विफाय प्रेम राजकरम मात्भूमी महमत महत्मय आधि विवेग विश्यों से समंधित मन्त हैं इसमें सामन मनुस के विचारों व अन्देविश्यों अधीका बड़न आपका अथरविवेद से मिलता है तो आप लोग अथरविवेद से ठीजें ठीक है आँगे चलते हैं दो आयूर विवेद की सिद्दांत तो था विवार जगत की अनेक बाते हैं भी आपके अथरविवेद में सामें थे ठीक है अब बात करते हैं हम लोग व्रहमण गरंत के बारे में ब्रहमण गरंतों की रचना यग्यादी विधानों का पिति पादन और उनकी क्रिया को समझाने के लिए कि उपदेश से की गई थी इसकी स्तावन ब्रह्मा का ताप्दी करतुता है यक्ठ अताहा यक्डिये विस्यों के पिति पादर गरंथ आपके ब्रह्मण कहे गए गरंथ जहां इस्तूती पिधान है वहीं ब्रह्मण गरंथ बीदी पिधान है जो अधिकार्ण ता गद्ध में लिखे गए फिर उसके बाद है आपका अरन्यक इसकी रचना अरन्यक यानि की बनों में पढ़ाय जानिश के निर्मित होने के गारण इन्हें अरन्यक कहा गरंथ बनों का गरंथ इसमें आपका ग्यान इवन चिंतन की पिधानता दिगे इंदाशनेक रचनाओं से कलान तरफ है ओपनिसदों का विकास हुआ है तरह आपके ओपनिसद ओपनिसद कितने हैं आपके 108 ओपनिसदों को बेदानत भी कहा जाता है ओपनिसदों को क्या कहा जाता है बेदात भी कहा जाता है ओपनिसद मुक्षता ज्यानमार्गी रजनाए हैं इनका मुक्ष भीस है ब्रह्मा विद्ध्या का पिति पाधन ओपनिसद का साबदियकरत क्या होता है ओपसमीप यानि कि निष्ठापूर्वक सद बैठना रस ग्यान हितु गुरू के समी निश्ठा पुर्वक बैठना ही उपनिसद है वैसे जो मुक्तिक उपनिसद में 108 उपनिसदों क्वाहुलिक मिलता है लेकिन सरवाधिक प्राचीन और प्रमाडिक आपके बारे उपनिसद माने जाते हैं कौन-कौन से हैं आपके बारे दुख टैत्रिये एत्रे चंदोग बेहदारण सोईतासुर्व और कोस्तिकी संक्राचार ने आरंबिक दस उपनिसदों पर भास भी आपका लिखा है यह हैं आपके बारे उपनिसद जो मात्पूर है बारत के राष्टी ए आदर्सवाग सत्तमे उजयते मुंडो को अपनिसद से लिया गया है यह आपका कुश्चिंस कई बार बन चुका है बहुत ही मात्पूर है आप लोग जो भी करना हो रटना हो रट लीजिए तो याद रखना है याद रख लीजिए बहुत ही मात्पू कि ओपनिस्दों के विकास में गारगी और मैत्रिये के साध्यकालित तक ब्रमण चत्रिये और बैस्मनिस्रियों ने बौध्य के उतान दिया ओपनिस्दों में सर्वत्य सत्कुर्पोजने की सच्ची उतकंठा परिलक्षित होती है नची केता है यहम का संबाद कठोफ निस प्रिये ऐसं के स्क राम करम उल्ले मिलता है यह यह गीथा का निस्काम करम का उल्ले मिलता है अ। और यह 10 के आ यह ओपनिस्द में एक हम-ब्रमास का सेत्तान हो याग-वलक्त गार्यी के सम्याद कबढ़रन मिलता है फिरात के आते हैं बेदांग बेदों सहता के यहत को सलता से समझेने के लिए तथा बैदिक करमकार्णों के पितिवादर में सहार्तार्त सहार्तार्त बेदांग नामक नवीन सहत की रचना कीजिए इनकी संख्याप की छह कितनी? सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सिक्छा की बैदिक मंतरों के सुद्ध उचारन एवं सुद्ध स्वर्व क्रिया की विधियों की ज्यानार्थ लिकित साहित सिक्छा कहा जाता है बैदिक सिक्छा संबंदी प्राचिन्तम साहित इतिसाख है फ्रयाप का है कल्व सुद्ध यानि की जैसे करमकान कहते हैं क्या कहते हैं? करमकान कल्व नामक बैदान में छोटे छोटे बाक्यों में सुद्ध बना कर मत्पून बैदिक विधी बैदानों को पिस्तुत किया गया है सुद्ध गरंतों को ही कल्प कहा जाता है कल्प सूथ चार पिकार के हैं ठीक है फिर आपका ब्याकरण क्या है ब्याकरण सब्दों की मेमानसा करने हैं वाले सास्त ब्याकरण कहा जाता है जिसका संबंद भासा संबंदी नियों से होता है आपका ब्याकरण की सरफ्रितम सब्दों क्रमुक्रचना फानिने कृट अश्ठाद्याई पाचवीश सति पूर्व सति इसवापूर है जिसमें आठ अध्याई चालीस सरीचार सूप्धैंस में आश्ठाद्याई में किसकी यही पढ़नी की इस पूर्व चोत्री सतापदी में इसापूर्व चोत्री सतापदी में कात्यायन ने संस्कृत में पेवट्थ होने वाली नए सब्दों की व्याख्था के लिए वार्तिक लिखी थी इसापूर्व दुतिय सताबदी में पतंजली ने पाड़नी के सुत्रों में परमहावास लेखा फ्रयाव का निरुक्त भासा विग्यान किलश्ट बैदिक सब्दों के संकलन नि घंटू की व्याख्याईतु यास्क ने निरुक्त की रचना की जो भासा साथ का पित्थम गिरंद माना जाता है फ्रयाव का चंद बैदिक मंत पुराच चंदवद्ध हैं चंदों के नाम सहता सहताओं यह ब्रह्मण गिरंदों में मिलते हैं चंद सास्त प्रगल मुन्नी का ग्रंद चंद सूत उलब्ध है फ्रयाव का जेवतिस सोब मूर्थ में याग्जित अनुष्ठान करने के लिए गरहों तथा नक्षत्तों का अध्यन करके सही समय ग्याद करने की विथी हैं जेवतिस की उत्पति की सरफ प्राचीन अच्ना मगद मुनी के कृत वेदांग जिवतिस है जेवतिस के सबसे प्राचींतम आचार मगदमुनी है जिवतिस में आपके कुल 44 सिलोक हैं कितने 44 संधिस्त है विदांग जीतिस की रेड़ वेड यो येजुर्वेड से संब्धित गुरंफ है संधिस्तें आचार जीतिस एबं याजुस जीतिस मरुति ее इस census बेडों की सरीर रचना वेडों की सरीरी रचना की दरश्टि मैं वेड का पाद, हान, आकय, आकय, कान, आक तथा मुख, क्रबस, चंद, कल्ब, जोतिस, निरूब, सिक्छा तथा ब्याकरन कहला ते हैं। फ़र आपका पुरान क्या है पुराण। पुरान का साथ्दीकरत होता है प्राचीन, अक्यान। पुराणों में मत्स से पुराण सबसे आपका प्राचीन है याकिनी कि जो आपका मत्स से पुराण है इस सबसे पुराना है पांचवी से चौतरी सदावदी सपूर में पुराण गरंद अस्तित में आचुके थे मुख पुराणों की संख्या आपकी अठार है कितने हैं पुराण आपकी अठार है कौन गोज से मद्ज मारकंडे भविस भागवत ब्रमड ब्रह्मा वेप वर्थ ब्रह्मा वामन वराय विश्नु वायू अगनी नारत पदम लिंग गरोण पुराण के राचीन सासकों के वंसाबलियों पाते हैं विश्नु पुराण का संब्ध मौरवद से इन्हें याद रखना है विश्नु पुराण का संब्ध किस बंद से मौरवद से मत्स पुराण का सम्मंद आपके साथ बंस से और वायू पुराण का सम्मंद गुप्त बंस से इनके संगलन करता महर्सी लोम हर्स अत्वा उनके पुत्त उग्र स्रवा माने जाते हैं पुरान आपकी सर लेवंग बेवारिक भासा में लिखी गए हैं जो जन्ता की गरंद्थे जिन में प्राचीन ग्यान बिग्यान पसु पक्षी वनस्पति बिग्यान आयोविद आयोविद इत्यादी का विहद वाइडन मिलता है फिर है आपकी इस्मितिया या फिर धरमसास्त धरमसूत्य साहिद के कलांतर में इस्मिति गरंद्थों का विकास होने के कारणे ने धरमसास्त की संग्या बीद दी जाती है इसा फोरुप दुतिय सताब्दी से लिकर फोरु मद्यकाल तक विभिन इस्मिती गरंथों की रचना की गई तो सुरुमात्वीज की दुतिय इसा फोरुप से ठीक, कुछ प्रमोक इस्मितियों के नाम निम लेके थे, कौन-कौन से मनु इस्मिति, यागवलक इस्मिति, विष्णु इस्मिति, कात्यायन इस्मिति, व्यस्पति इस्मिति, परासर इस्मिति, गौतम इस्मिति, वसिष्ट इस्मिति, नारद इस्मिति, देवल इस्मिति, आधि इनमें आपका मनु इश्मिती, सुंग काल, ईसा पूर्व दुतिर, सती, सरवादी, प्राचीन, तथा प्रमाडिक, सेस आपकी गुप्तकालीन, यानि ये पांची भी सती, इस भी में लिखी गई है तो याद रखना मनु इश्मिती सबसे पुरानी है, सुंग काल की समय की है, बिश्णु इश्मिती के अतरिक्त सेस्मितिया, सिलोखों में लिखी गई है, इनकी भासा लौकिक संस्कित है मनु इश्मिती के पिसिद वासकार, मेगा, तिथी, गोविन राज, कुलू, भट, और याग वलक्त इश्मिती के टीका कार, आपके विश्णु रूप, विज्ञानिसोर, मेताक्षरा, अफराक, इत्यादिया, इश्मितियों में विविन वर्डों, राजाओं, और पदा पारिकारियों के नियम भी दे गए हैं, यहाँ का कल्ब सूत दिया गया है, इसे भी देख लिजे, इसापूर्ण 600 से 300 इसवी की मद रचित, यानि कि 623 से 380 की बीच मद रचित, स्रोथ सूत, बेदों में बढ़ेत यग भागों का क्रमबद विवरन, उसकाल की परंपराओ तथा धार में करोडियों का ग्यान, रचित के दो सूत, असुलायन, सांक्यायन, और याजूर्वेद में कात्यायन, आप इस्तम्द, हिरन केसी, बौधायन, भार्दुआज, मानों तथा बेखानस, सामवेद में लाट्यायन, द्रहनायन, आर्सिये, और अर्थर विवेद म आपका पेतान है, फिर आपका ग्रह सूत, इसमें ग्रह सूत में ग्रह स्थारम, ग्रह स्थारम से, सम्मन्दी धार्मे कनुष्ठान, करतब, प्रम, ग्रह सूत, सांक्यायन, अस्वलायन, बौधायन, आपस्थम, हिरन किती, भारदवाज, पार्सकर, गोबिल, खादिल, कोशिक, धरम सूत की बात करें, तो वर्ण धरम, राजा की करतब, प्राश्चित, बिधान, न्यालयन की स्थापना, कराधान, नियोगनियम, तो था ग्रह स्थ, करतबों का बिरन, तरमो के धरम सूत की ब बात करें, तो वरिष्षिष्ट, मानो, आविस्तम, बोधायन, गोतम, धरम सूत्र से ही कलांतर में, इश्मिती गरंतों का विकास हुए है, और आपका सुल्व सूत, सुल्व का पात्वर है नापने की डोडी, इनमें यग्रिय वेदियों को नापने स्थान चैन, और निर् सड़ दर्सन, श्रे भारती दर्सन का निर्माड हुआ है, जिसमें आप आत्मा जीव जगत, ब्रह्मा इत्यादी को बिविन पेकार से समझाने का प्रियास किया गया है, भारती दर्सन की प्यवर्तकों की बात करें हम लोग, तो भारती दर्सन की प्यवर्तक है, यह आपकी दर्सन हो गए यह आपके पिवर्तक हो सांक इसके पिवर्तक है कपिल नयाय की आपके गोतम योग की आपके पतंजली विशेशिक की आपके करनाद पूर मेमानसा की आपके जैमिनी उत्तर मेमानसा की बादरायन ठीक है यह आपके भारती दर्सन और उनके पिवर्तक है अब हम हम लोग बात करते हैं बौध्ध साहित की त्री पिटक सबसे पहले तो आपको बौध्धरम के त्री पिटक के बारे में याद रखने हैं कौन-कौन से बीनाय पिटक सूथ पिटक और अभीधम पिटक गौतम बौध्ध की मित्यु के बाद उनकी सिक्छाओं को बिभन बौध संक्तियों में संक्लित कर तीन पिटकों पिटारियों में विवाजित किया गया है याद रखे, बहुत धर्म को हम लोग आँगे, बहुत के बारे में जानेगे, जैनों के बारे में जानेगे, वहाँ बहुत के जीवन से समधित, सभी वक्षों को हम लोग देखने की कौसिस करेंगे, अभी यहाँ आप लोग एक तरह से समझ लिए, इसमें आपका बिनय पिट जसके निंबने पिटक को सीधा समतलवे समधि जो बहुत जाय समधियो, पाति-मुक्ख, पिति-मूच, इसमें अनुसासन समंदी विधानों और उनके उलगन पर किये जाने वाले फ्राय शिष्टों का संकलन किया गया है प्रयापका सूत्रा भिग भिंगडम डग इसमें पाति मुक्र के नेमों पर भास पिस्तुत किये गए इसके दो भाग है महावी बंडग तथा विख्खुनी विवंडग पिथम में बहुत विख्चुओं दूतियं में विख्चुडियों हेतु बिधी एवं निसीद परड़िच है प्रयापका खंद्रक इसमें संगिय जीवन संबंदी विधी निसीदों का विश्तित बाइड़न है जिसमें आपका महावक और चुल वक नामक दो भाग है प्रयापका परिवारिसम है ठीक प्रयाता है आपका सूत्विटक इसमें बहुत धर्म की सिद्धान तथा उपदे अब डिसों का संग्रह है इसमें आपके पांच ने काये हैं दीक ने काये मच्चिम निकाये सहयुक्त निकाये अगुंतर निकाये और खुद्धक निकाये पितम चार में बहुत की अब देशों यानि की वारताला रूम में दिये गएं पांच वाब का पद्धातमत कर कि अदेरी घरि एदेर गाथा ओन ऊंद थेरी गाथा के जातका दी जातकों में बहुत की पूर्व जन्मों की कहानिया संगे थे हैं ते पर यह आपका अभीध्य में पिटा यह पिशन उत्तर किरम में है इसमें दार्थ्नेक सिध्धानतों का संग्र है इसमें साथ करन्ते बिभंग दातु कथा फुगल्पन चिती कथावस्तू यमक और पठ्ठान ठीक है अब इधम में पिटक सबसे बात की रचना है जो आपकी कुसाड काल में हुई थी चौथी बहुत संगिती में संगलित की गई है तरी बिटकों के अतरिक्त पाली भासा में निमलिकित अन बहुत गरंतों में नांसेंकित, मिलिंद पनो तथा संगली अनुसरूतियां दीफवंस एवं महावंस और लेकनी है स्री लंका या फिर संगल का इतियास जिसे आप लोग अच लंका श्री लंका बोलते हैं उसे पहले सिलोन या फिर संगल कहा जाता है संस्कित बहुत गरंतों की बात करें तो संस्कित बहुत लेकों में सरवादित मत्पूर नाम कभी एवं नाटक का अस्गोष का है किसका अस्गोष का सरवास्तिवादी संपताय कि चन तक अस्गोष कनिस्क पिथम सतीजवी की राजसवा में थे उनकी तीन पिसिद्ध रचना है कौन-कौन से बुद्ध चरित संद्रानंद और सारी पुद्ध भिकरण ठीक है इससे आपके क्वष्चन्स बन सकते हैं कि बुद्ध चरित किसकी रचना है या पूछ लेकि फिर अस्तवोस की कौन-कौन सी रचना है तो इस तरह से आपकी questions बन सकते हैं इसमें पितम रोज दो रचना है आपकी महाकाब्बें और अंतिम जो रचना है ये आपकी नाटक गरंथ है अगर हम लोग जैन सायत की बात करें तो जैन सायत को आगम कहा जाता है जिसमें आपकी बारे अंग, बारे उपांग, दस पिक्रिण, छेच छेद सूत, पांच मूल सूत, अन्वियोग सूत, नंदी सूत की गरंड़ना की जाती है आपके इनकी रचना महावीर स्वामी की मित्यू के बाद विविन संगीतियों में इसा पूर्व चोत्री सती से चटी सती इसवी के मद्ध हुई अगर हम लोग बात करें इसमें बारांगों की तो कौन कौसे हैं पहला है आचारंग सूत, फरे दूसरा सूर कडंग, कंडग, सूत, सूत किर्टांग फर तीसरा स्थावंग, इस्थानांग, फरे आपको समयवायंग, सूत, भगवती सूत, या आपका महत्पून है, भगवती सूत नव धम कहा, सूत, वास, वास, गदसाव सूत, अंत, अंत, गड़दसाव किस तरह की नाव है इसमें? चली आपको याद रखना है, वस थोड़े अडूत, रो, वाईव, दसाव, तरह आपका पठ, हावा, गर, डाय, पिस्न ब्याकरन, विवाग, सूयम, तरह दिट्टी, वाय, द्रिश्टी बात अगर हम लोग बारा उपांग की बात करें इसमें, तो बारा उपांग है आपकी, और पातिक राजविस्नी है, जीवा, जीवा भीगम, पिजापन्ना, जंबू दूई, प्रगप्ती, चंद प्रगप्ती, सूर पेवरित, निर्यावली, कल्पा, कल्पाव संति का, चुलिका, विश्नी दसा, यह आपके उपांग में बारे, तो यह आपके पिकीड की बात करें, पिकीड, तो इसमें दस आपके पिकीड कौन कौन से, चतुर सरण, आतुर पित्याख्यान, भत्ती परिग्या, संस्थार, तंदुर वितालिक, चंद विध्यक, गड़ी विध कैसीड्या, देविन्स्ताओ, विरिस्ताओ, महापित्याख्यान। यह आपके पिकीड हो गए, अगर हम लोग मूल सूत की बात करें, तो इसमें जयन धर्म के उपदेश, भिक्चुम की करतब, विहार जीवन पति, नियंग, आदी का बर्डन है इनकी संख्या चार है उत्तराध्यन, सडा वसेक, दस्विकाली, फिन नीप्ती या फिर पाच्चिक सूत अगर हम लोग बात करें आंगे नंती सूत या इवं अनुवियो द्वार की ये जैनियों के सुतंत गिरंद तथा विस्त कोस है उप्युक्त सभी ग जैनों के लिए हैं दिगंबर संपदाय के मतावलं भी इने पिरमाडिक नहीं मानते हैं तो एक एवल आखके स्तोतंबर संपदाय के जैन ही इने मानते हैं ठीक है सुतंबर अनुश्रोतियों के अमसार महावीर की मित्तिव 140 वर्स बाद वल्लिभी में देवली चमाप्च सैबन की अध्यक्षता में एक सभा हुई जिसमें धार्मिक सायत को संक्लिक किया गया इसके बाद आपका पाठली पुत्स दवा में कुछ गरंतों का संक्लिक हुआ था दिगंबर मतालम्मी भद्धवाहू की सिक्षाओं को ही पिर्माडिक मानते हैं यह दिगंबर संपदाय है यह मतालम्मी भद्धवाहू की सिक्षाओं को ही पिर्माडिक मानते हैं अगर हम लोग बात करें लौकिक साहित की धर्मित्तर इसमें आपका रामाइड क्या है रामाइड सबसे पहले बात करते है बालिमी की किर्थ महाकाब रामाइड में मूलता 6,000 इस लोग थी जो आपकी सबसे पहले रामाइड लिखी गई उसमें आपकी 6,000 इस लोग थी जो कल कांतर में बारहे हजार हुए और फिर आपके 24,000 हुए यानि कि वरतमार में कितने हैं 24 इससे चतुरविस्ती सहित्थी सहिता भी कहा जाता है रावट को इसकी संभवता रचना संभवता इसा पूर पांच भी सती में आरम हुई है किसने वालमी की सहाब ने टीक इसकी पांच इसा की वारवी सती में सामने आई कुल मिलाकर इसकी रचना महावारत के बाद की गई पितीत होती है रामाईड की रचना महावारत के बाद की गई पितीत होती है या साथ कान्नों में बेवक्त आपकी रामाईड बालकांड, आयोध्याकांड, अरेननकांड, सुंदरकांड, किसकिंदाकांड, योध्यकांड, उत्तराकांड, क्यादिकांस वागों को तेच्छित माना जाता है ठीक है? इस साथकार्णों को याद रख़ा है अब के बार हम बात करते हैं महावारत की बारे में बेदव्यास ने लिखाया से बेदव्यास किर्थ महावारत महाकाब संभावता दस्वी सदी इसापूर से चौतिस सदी इस्वी तक की इस्तिती का आवास देता है पहले इसमें मात अठासी सो यानि की आठाजार आठसो से लोग थे और इसका नाम जह सेटा यानि की विजह संबन्दी गिरन कहा जाता था इसे बात में इस लोगों की संख्या बढ़कर 24,000 हो गए और 24,000 हो जाने पर यह भारत नाम से पेसे दुए क्योंकि इसमें बैदिक जन भारत के बंसल्यों की कथा है और भारत के नाम पर ही आपका भारत का नाम पढ़ा था कलांतर में एक लाग स्लोग हो गए और यह सहता सत्साहिस्तुरी सहता यानि की महा भारत कहलाने लगा इसमें कतोब कता हैं बर्डन और उपदेशन मूल कता कौर्वों पांडवों की यूद की है जो उत्तर बैदिक काल की हो सकती है वाड नांस का सम्बंद बैदुत्तर काल से तथा उपदेशा आत्मक अंस का सम्बंद मौर्युक्तर और गुपत्त काल से हो सकता है इस पर डेटों का क्या रहता है, कि खुझ पिरमाड़े तिखी नहीं है. जो भी इतिहास का रहा है, उन्होंने अपने अपने साथ से डेटों को बताया. जिस तरह रहरे से आपकी खोज हुई, कहीं कारवन डेटिंग से, कहीं आपकी जीबास्म के द्वारा कोच की गई, उसी इसाब से डेट को रहधारन किया गया महा भारत में आपके 18 परव हैं, कौन कौन से हैं परव, आदी परव, सभा परव, वन परव, विराट परव, उद्दोग परव, भीशम परव, दुरोड औरव, कन्न परव, सल्ल परव, सैप्तिक परव, इस्तिरी परव, सांती परव, अनुसासन परव, अस्मेग्ड परव, आश्रमवासी परव, मौसल परव, महापिस्थानिक परव, सुरुगारूहन परव, ये आपकी महाभारत में 18 परव हैं, याद रखें इस तरह से आपका रहमायड और महार भारत हैं, इसे अच्छे से याद रखा करिए, क्योंकि आप भारत में रहें, तो कर्वी इंटर्वी में पूच ले, या फिर सामान जानकारी के लिए आपको कोई भी questions पूच ले, इसके इलावा हरी वंस, इसका विशिष्ट, परिशिष्ट, खिल परवे, जिसमें आपका क्रिष्ण बंस की कथा वह एड़े थे, किसकी किष्ण बाद की है, फिर आपका अर्थ सास्त, क्या है कॉटल की ऑड़े अर्थ सास्त, महतपून मौरकाली विदी करनाः थे, तो अर्थ सास्त किसकी किती है, कॉटल की, ठीक है, कॉटल को विश्णुगुप्त या फिर चाड़क की नाम से भी जाना जाता है, वापो जो चन्दुप्त मौर का गुरू था, किसका चंदगुप्त मौर का गुरू था कोटिल के बारे मैं सोचता हूँ कि एक अलग से कलास ले ली जाए पूरी कभी, मौटिवेशनल क्योंकि इसलिए कोटिल ने देखिए एक कोटिल ने किस तरह से गुरू का मत्त हो सकता है चंदगुप्त मौरी को नीचे से उठा कर कहा पहुचा दिया बहुत कुछ सीखने को मिलता है कोटिल से चलिए देखते हांगे जो भी होगा अर्थ सास्त पंदरह अधिकरणों में भी वाजित है जिसमें आपका दुतिये उतितिये सरवादिक प्राचीन है इस ग्रन्थ को वर्तमान स्वरूफ इसवी सन के आरम में दिया गया लेकिन इसमें प्राचीन तों अंस मौरिकाली समाज और अर्थ तंद पर पिकाष डालते है इसे प्राचीन वार्तिय राजितन्थ और अर्थ बिवस्ता के अध्यन की महत्पूर्ण सामगरी उपलब्द होती है फरे बात करते हैं पिरमुक संस्कित साहित्तों की पिरमुक संस्कित साहित कालीदास सेव मतालम्बी कालीदास गोप्त संब्राट चंद गोप्त दूतिय के दरवावी कवी थे कालीदास द्वारा बिरिचित साथ पद नाट गरंप को फरमाडिकता सुबित है इनके नाटक नेम लिखे थे, कौन कौन से हैं, काली दास के पद्ध और गद्ध, गरंत, रित्व संधार या काली दास की पिथम काबर रचना है, जो छह सर्वों, छह रित्वों का एक खंड काब है, ग्रिस्म बर्सा, सरद हैवंध से सिर्फ, एवं वसंद, तो याद रखना रित्व संधार किसकी रचना है, काली दास की, यह आपके पूछ लेता है कि रित्व संधार किसकी रचना है, या फिर दे देगा तीन ओप्सन, इसमें से चार ओप्सन, इसमें से तीन गलत दे देगा, और इनमें पूछेगा कि काली दास की कौन सी रचना है, या पूछ ले सिंगार की फ्रेयाप का कुमार संभव सत्रे सर्गों का महाकब जिसमें सिवेवं पार्वती की पुत कुमार यानि की कार्थी के जनम की कथा वर्डी थे फ्रेयाप का रगू वंस उन्नीस सर्गों में विभक्त महाकब जिसमें राजा दिलीप से लिकर अगनी वर्ड तक चालीस इच्छाकू बंसी राजाओं की चरित चित्रम प्राव का मालवी का विकागनी मित पांच अंकों में बटी कालीदास की पितम नाट अरचना जिसमें संग राजा अगनी मित और मालवी काग की पेनकता वर्ड थे फरे आपकी विक्त क्रमों वर्सी है कालिदास का दुतिय नाट गरन थे पाच अंकों में पूरो रवा एवं और वर्सी की पेणय कथा वह एडे थे इसमें फरे आपका अभीज्ञान सकुंतलम कालिदास की सर्वोत किष्ट नाट रचना साथ अंकों में हस्तनापूर की राजा, दुसेंत, उकन्र रिसी की पालिता, पुत्री, संगुत, सकुंतला की सहयोवेवं वियूप, सिंगार का वर्डन की आगरेस में तो ये सबी थी आपकी कालिदास से सम्दित उनकी रचना है ठीक है? अब बात करते हैं भारवी अठारे सर्गों में विभाजित, कीर्तारुजिन नियम, नामक महाकाब की रचेता हैं आपके भारवी माग, 675 इसवी, महाकाब, सिसुपाल बत की रचेता हैं आपके माग सरी हरस्त, बारेवी सती, गढ़, गहडवाल, जैचंद, निश्दियव में चरेत, महाकाब, खंड-खंड, खंड, खात, आदुएत का पेड़न की रचना कारियां फिरें आपके भास ये इसापूर भी पांच भी से चौती सदी तक रहे कालीदास के पूरवरती फिथम नाटक का रहे तेरे नाटकों के फिडेता हैं इसमें आपके पहला है सफनवास वदिता फ्रेया उरूभंग भग फ्रेया आपकी पित्तीमिका अभी से एक पंचराद मध्यम ब्यायों दूद घटोत करणभार दूदवाक वालचरित दरित चारूदत अभी उमारक पितिग्या योगधारन प्रायन तो यह सब ही आपके भास के नाटक हैं फिर आपकी विसाका दत्त साहब यह आपके गुप्त कालीन कभी हैं विसाका दत्त साहब की रचना हैं तो आपको इन्हें याद रखना है क्योंकि इनसे अधिकतर कुष्टेंस पूच लेते हैं सूद रखने ही अपनी रचनाओं का पात राच परिवार के स्थान पर समारच के मद्यमबर्ग के लोगों को बनाया था फर्याप के हर्सवर्धन हर्सवर्धन का समय रहा है 606 से 647 इसवी इनके तीन नाटक हैं रतनावली फुरिये दरिशी का नागादन नागा नंद का लेकप एक इसके रचना हैं आपके हर्सवर्धन साहब की फिर आपके बाब आगे चलते हैं फिर आपके भाव भूती साहब इस साथ सो इसवी यसवर्वन कर्नोज की समरें इनके तीन नाटक हैं मालती मादाओ उत्तरामचरित महवीर चरित तो याद रखिए कई बार बूच लेता है उत्तरामचरित किसकी रेचना है तो या आपकी भाव भूती भी फिर उसके बाद हैं आपकी राज सीखर कर्नोज की पिति हायर आजाओ महंदबाल महंदबाल कब से कब तक रहें 890 से 980 तथा मही बाल 910 से 940 इसवी के बीच रहे कि राज सभा में निवास करने वाले पिसे संस्कित कभी नाटक का रहे हैं कौन राज से कल चार नाटक एक अलंकार सास्त का फिडायनों ने किया है बाल रामाईड बाल भारत पिचंट पान्व बिद्दिस साल भंजी का करपूर मंजरी और कावित में माज़ा यह सबी आपके रास सेक साहब की रचना है ठीक है फिर बात कर लेते हैं गद्य साहित की इसमें आपके बाढबट हरस काल की समय रहे बाढबट पिचिसाब की रचना है हरिश्चलित कादमबरी ठीक है इनकी दो रचना है दंडी फलाउनर श्रिंग बर्मन की समय के रहे हैं 690 से 925 है इस वी की बीच इनकी रचना है दाप काब्यादर्स दसकुमार चरित अरंती सुंद्री कथा यह आपकी दंडी दंडी की रचना है ठीक है अब हम लोग बात करते हैं इतिहासिक साहित की इतिहासिक साहित पदमगुप्त परीमल यह आपका परीमार सासक मुंझ की समय करहा है 992 से 999 इस वी की बीच इनकी रचना है नौस सह सांग सांग चरित विलहर एक कल्याडी के चालुक की विक्क्यमादित स्थिक्स की समय रहा है 1026 से 1127 की बीच इनकी रचना है विक्क्रमाग देवचरित ठीक है विलहर की पर आपका कल्याड कल्याड ने अपने प्रमुक गरंथ राश्ट तरंगनी की रचना कस्मी नरेश जैसीं के काल में की थी जिसमें आठ तरंगों में कस्मीर का बारवी सती तक का इतिहास बढ़े थे तो याद रखना पूंच लेता है यह रचना कई वाल पूंच ली गई बहुत ही मत्मूर कुश्चेंस बनता है राश्ट तरंगनी किस की रचना है कलहड की जो आपकी राश्ट तरंगनी है इस संस्कृत बाता में बासा में इतिहासिक घठनाव क्रमबद रूप से फिर्श्टूत करने का प्रयास किया गया है किसमें राश्ट तरंगनी में फिर आते हैं आपके हमचंद बारवी सती में कुमार पाल चरित इनकी रचना है प्रयापके नैचंद सूरी है इनकी नैचंद सूरी की रचना है हमीर का प्रयापके जयानक पितिवी राज विजय जैने की रचना प्रयापके वागपती राज वागपती राज इनके रचना है गौण बाहू गौण बाहू संध्याकार नंदी इनकी रचना है राम पाल च से क्योंकि इनसे questions पूंचे जाते हैं वह यह आपको रखने पड़ेंगे यहां समझने लाइख कुछ भी नहीं है फ्रयाप की गुणन ने पिसिद रचना है इनकी वेहत कथा पिसाची भासा में साथवान नरेस हाल इथम दुतिय सदीक्या दरवारी तभी थापका बुणान में फ्रयाप का च्यमिन इसकी रचना है वेहत कथा मंजरी सौमदेव की रचना है कथा सरिति सागा फ्रयाप का विश्णो सर्मा इसकी रच संकला विशनु सर्मा की रचना का क्या नाप है पंच्टा फिर है आपके नाराय भट इनकी रचना है हितोप्त देश जो संस्के सिक्षक का पितम गरत्य अमर सींग इनकी रचना है अमरकोस सब्दकोस इन्हें आपको अच्छे से पढ़ लेना है अगर हम लोग विदेसी यात पात्रियों एवं सिक्षकों यानि कि लेक्षकों के विवरण से भी हमें भारतिय इतियास के जानने में सहायता मिलती है जिन में अनेक यूनानी रोमन अर्वी-चीनी यात्री आपके भारत आये हुए तो इन्वे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यूनानी रॉमन लेक्षिकों के बारे में यानि की यूनानी या त्रियों के बारे में भारतिय स्रोथ से सिकंदर के आखमड यानि की 325 इसापूर की कोई जानकारी नहीं मिलती है भारतिय सिरोत से सिकंदर के आने का यानि की आखमर करने का कोई उल्लेक नहीं है भारतिय सिरोतों से इसके लिए हमें यूनानी सिरोतों पर ही आशरत रहना पड़ता है यानि कि सीधा से कहने का मतलब है कि हमें इसते पताप चलता है कि आपका सिकंदर भारत आया था यूनानी रोमन का सहारा लेना पड़ता है तभी हम बता सकते हैं कि सिकंदर आया हुगत सिकंदर महान के आकमर के समय एक समकानी भारतिय राजा सेंडो कोटस कोटस का नाम यूनानी लेकों में इस्टरोवो एवं जस्टिन ने किया है बिलियम जॉंस ने जिसकी वहचांग चंदगुप्त मौर से मिलती है वह आपको पता हुगा जब आपका सिकंदर आयत उस समय आपका चंदगुप्त मौर उसके समकाली नहीं था उसके बाद ही चंदगुप्त मौर का सासन गड़त एरियन तथा फिलू टार्क ने उसे एंडो कोटस था फिलार्कस ने सेंडो कोटस के नाम से उलिकित किया इसे चंदगुप्त मौर को इस्टेवो डायोडोरस पिलेनी एरियन नामा युनानी बिद्वान किलासी कल लेखा के रूम में जाने जाते है ट्रेसियस इरानी राजबेल जिसने मात इरानी अभी अधिकारियों से ही भारत वेसे ज्ञान प्याप्त करने करके अपना ब्यवण लिखा रयाब का हेरो डोटस कौन है हेरो डोटस इतिहास का पिता कहा जाते सी याद रखिए अगर पूचिए आप से इतिहास का पिता किसी कहा जाते है तो हेरो, हेरो डोटस इतिहास का पिता कहलाने वाले हेरो डोटस के ने अपने गरंथ हिस्टोरिका में पाचवी सतापती इसापूर की भारत फारस सम्मंदि का बर्डन अनों सिरुतिया क्यादार कीया है फ्रयाब का नियारकस अने सिक्किट्ट सिकंदर के साथ भारत आने वाले इन लेखकों के विवरण और अधिक पिर्माडिक है जिनका उद्देश अपने देशवाचियों को भारती है भारतीयों के विशे में बता रहा था मैगस्तनीच बहुत मात्पून है मैगस्तनीच सेलुकस निकेटर का के राजदूद के रूम में चंदगुप्त मौरी की दरबार में 14 वर्सों तक रहा जिस तरह से आप लोगों के राजदूद निव्त किये जाते हैं देशों में उसी तरह सेलुकस निकेटर ने अपना साल तक उसने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर यूविन समाज एवं संस्किति के बारे में लखा लेकिन इंडिका आप उपलब्द नहीं है इसके संबंद में जानकारी उत्तरकालीन यूनानी लेप उत्दरन के रूम में प्राप्त होती है तो आपको याद रखना है इं इंडिका में आपका मौर यूविन समाज एवं संस्किति के बारे में बढ़न मिलता है याद रखी डाइमेकस सीरियाई राजा अंतियोकस के राद्दूत के रूम में बिंदूसार के दर्बार में रहापका डाइमेकस डाइवनिसियस मिसनरेट टालमी फिला डेलफस के राद्दूत के रूम में असुक के दरबार में आयद था ए ठीगा चंद गुप्त मौर फे बिंदूसार फिर असुक तीनों एकीवंस के सासर थी टालमी की जियोग्राफी और फेरिफिलस ओफ दा इरीथियन सी जियोग्राफी लगबग एक सुपचास इसे भी आसपास लिखी गई थी जिसमें प्याड़ाचीन भारतिये भूगोड और वाडिज का बाइडन मिलता है तक फेरिफिलस का आग्यात लेकत अस्ती से एक सोपंद्रह इस थी कि मद्ध हिंद महासागर की आत्रपड आया था जिसने बंदर गाहाओं और व्यापारिक बस्तूंगों का वेवर्ण दिया है इस पुस्तक में पुस्तक नैचूरल हिस्टोरिका इसा की पिथम सदी में या लेटिन वासा में आपकी जिसमें भारत इटली के मद्ध होने बाले ब्यापार तथा भारतिये पसूओं एवं बनस्पतियों बनस्पति नो खनिच का वेवरण इसमें मिलता है तो याद रखिए अभी से नहीं फिराचीन काल से ही आपका विदेसों से व्यापार होता ना है विदेसी संबंद रहें कोई नई बात नहीं अगी फिलने ने रॉम से भारत के आने वाले धन के लिए दुख पिगट किया है फिराते हैं आपके चीनी लेकर भारत आने वाले अधिकास चीनी यात्री बहुत तीर थिस्थानों तथा बहुत धर्म के विशय में ग्यान पर राप्त करने आये थे इनमें आपके प्रमक कौन कोन है भायान या चीनी यात्री गुफ्त नरेश चंद गुफ्त दुथी है यानि कि जैसे हम लोग विक्या विक्रमादेती भी बोलते हैं उसके समय आये था है यानि कि 375 से 414 चारसो पंद्रे इसमी के मत्र ठीक है भायान तीन सो निन्यार्वे से 414 तक उसने भारत की बिविन्ने स्तारों का बने भढ़ किया भायान ने उसने गुफ्त कालीन उसने गुफ्त कालीन भारत की समाजिक आर्ति और आर्तिक इस्तिति धार्मिक इस्तिति का विवरण दिया है फिर आपका हैंसांग कन्योज की सासक हर्ष वरधन यानि कि 606 से 647 के इस जासनकाल में भारत आया यह आपका 16 वर्सों तक बिविन्द स्थानों की यात्रा की और 6 वर्स तक नालंदा विस्विध्याले में रहेकर इसने सिक्षा पराप्त की तो हम लोग पीछे पर चुके हैं आपको बताना है नालंदा विस्विध्याले की स्थापना किस ने की थी अगर आपने अच्छे से सुनाओगा तो आप इसका कुश्चन्स का अंसर देपाएंगा ठीक हैं सांग उसका वियात्र विवन्द सी यू की नाम से पिसिद्याप का हैं सांग का जो हर्स कालीन भारत की स्थेथी जानने के लिए मत उन सरोत हैं फ्रयाप का हीली इसके द्वारा हैं सांग की जीमनी से ही भी हर्स कालीन इतियाज की बातें ग्यात होती हैं फिर आपका इत्सिंग साथवी सिदाप्ती एंत में भारत आने वाली चीनी यात्री ने नालंदा और विक्रम से लाविस्विद्या ले तथा अपने समय की भारत की स्थिति का बर्डन किया है इसने फिर आपका मातवान लिन हर्स के पूर्व अभियान का बेवर्ण इसने दिया है चावु जूक हुआ चोले इतियास का बेवर्ण इस्तुत करता है फिर आपका अर्वी लेकर अलवर्णी अभू रियान तहकीक एहिंद अलवर्णी इसे याद रखना इसकी रचनत तहकीक ए के हिंद यानि की किताबूल हिंद अर्थत भारत की खोच कानून अलमसूदी महमूद गजनभी के आकमण यानि की इसभी में नौभी सदी इसभी में भारत आने वाले अर्वी यात्री सुलीमान ने पितिहार और पाल राजाओं की विशे में जानकरी यानि की लिखा है सुलीमान ने ठीक है उसने बाल समराज को रोहिमा धरम या धरमपाल कहा और अलमसूदी या आपका 915 से 916 की मद्राद बगदास से आने वाले अलमसूदी ने पितिहार राजाओं का वर्डन किया है उपयोक्त लेककों के तरिक तिब्बती बौध लेकक तारानाथ बारवी सदी के गरंतों कंगूर तंगियूर सेवी भारती एतियास के पर फिकास पड़ता है बेनन इटली कपसिद यात्री मारकोपोलो तेरेवी सतापदी के अंत में फांड राजी की यात्रा पर आये था इसलिए उसका यात्रा विवरन मूलता दच्छन वारत से ही संबन्दी था तो याद रखना मारकोपोलो आपका इटली का यात्री था तो यह थे आपके प्रमुक स्रोत भारती इतियास को जानने के प्रमुक स्तरोत अब चलते हैं हम लोग अंगले टॉपिक पर बात करते हैं फ्रक्तियासिक काल के बारे में ठीक है बारत में पासाण काली सब्वता की कोच का कारे सरप्रतम 1863 में आरम हुआ जब भारतीय पुरातत सर्विक्षिन विभाग की विद्वान रौवर्ट वुर्स फोट ने पल्लवारम यानि की मद्रास से पूरुप पासाण काली इंडॉप करन यानि की पत्थर के हाथ की कुलाडी पुराप्त की तो भारत में पासाण काली सब्वता की कोच का सुर्विक से जाता है 1863 में यह आरम करने वाले थी आपके रौवर्ट वुर्स फोट इन्होंने पल्लवारम से यानि की मद्रास से पूरुप पासाण काली इंडॉप करन यानि की पत्थर के हाथ की एक कुलाडी पुराप्त की थी इन्होंने ठीव है वैटिस भूविज्ञानिक और पुरातात्य विद्रोवर्ट वुस फोट ने भारती संस्थान जीयोलोजीकल सर्वेय ओप इंडिया के लिए भारत में इतिहास पूर्विस्थानों का भूविज्ञान समंदी सर्विक्शन किया जैसे भारत के इतिहास पूर्व अ अनुसंदान की रूम में 1935 कब 1935 इस भी में डी टेरा तता पीटर्सन याद रखना इस दो नावगों डी टेरा पीटर्सन की नेतत्त में वाली एल केंब्रिज अभियांदल ने सिवाली पहाड़ियों की तलहटी में इस्तित पोद्वार की फठारी वाग का व्यापक सर्वेचन किया विद्वाना को विशार है कि सब्विता का उदे और विकास अत्ती निवतन काल यानि कि पिलाई टो सीन एज में हुआ था किसका प्रगितियासिक काल का लेकिन क्या होता है कि पत्रों से ही जाना जा सकता है इसी तरह के वाचार पासार से ही इसकी पारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि इस समय कि कोई लिखित जानकारी नमारे पास उपलब्द नहीं है इसलिए अलग-अलग जो इतिहा कार्यकारी के अनुषार 400 करोड वर्स पुरानी पितवी की । चार अवस्ताओं में से चौतरी और अंतम अवस्ता के दो भागें अतीनिव तन और अगज़तन ओलतीं थैंग Allocene का अपने अतीनिवतन 10 लाकड़ से 10,000 वर्स फूर और अग्यतान यूग को आज सिद्ध सजार बर्स पूर आरम माना जाता है अगर आपको और डेटेल के साथ समझना है उनके तो आप एंस इयाटी पड़ सकते हैं कि हम लोग उसमें आपको अब डेटेल के साथ बहुल इत्ती साधार्ण सब्दों में समझा रहे हैं इस वुक्स को रिवू करना यानि की देखने का मतलब सरफ इतना है कि वंडे एकजाम आपके उत्ते हैं तो आपको पॉइंट से मतलब रहता है आपकी कुछ दुनिया की कहानी से मतलब नहीं रहता है तो अगर आपका मन है डेटेल में पड़ने का तो एंस इयाटी देख लें जो हमारे लेक्चर लिए गये हम लोगों उसमें आपका इतिहास को बड़े नॉर् आपकार एवं खाद्र संग्रय युग कहा जाता है पुरा पासाड काल कुछ बारत में मानों की प्राचीनतम अस्तित्त का संकीत दुतिये हेमावर्तन क्लेसियन काल की परतों से ब्राब पत्त्रों के उक्करणों से मिलता है जिसका काल आपका 25 लाग इसापूर बताए गया यानि कि हम लोग विश्वास के साथ नहीं कर सकते हैं लेकिन एक लगवक डेट है 25 लाग इसापूर में मानों को स्थत्त आ गया था इस धरती पार ठीक है छेती करना आग जलाना कभ्यान नहीं था अभी ये नए नए आय हुए थे तो आप ही सोचिए इसे उस बच्चे की तरह ली सकते हैं जो अभी पैदा हुआ हूँ वो क्या जानेगा करके जैसे ही वो आगे बढ़ता जाएगा अपने उपायत नुम्रत जाएगा बे सिकार द्वारा जानवर की मास और ऐसे फल फलों कंद मूल खाद संग रहे पर जीवन बितीत करते थे जो जंगलों में उपर जाते थे यानि कि जो उन्हें आसानी से उपलब्द हो जाते थे उन्हीं का आर लेते थे हो पुरापासाड एपको मानोग द्वारा भ्योगत होने वाले हत्यारों के सवरूफ और जलवाईव में होने वाले परिवतनों के आदार पर इसे आपका तीन भागों में बांटा जा सकता है कि इसके हत्यारों के सवरूफ और जलवाईव के आदार पर पूर्ख पुरापासाड एउँ आपका पच्चीस लाग से एक लाग इसापूर मद्द पुरापासाड एउँ एक लाग से चालीस हजार इसापूर उत्तर पुरापासाड एउँ चालीस हजार इसापूर से दस हजार इसापूर ठीक है इस तरह से इसे बाठ सकते हैं और याद रखिए कोई स्थाई डेटे नहीं है कई बुक्सों में बदलते रहते हैं कई में आपका पच्चीस लाग से दस लाग दिया गया है दस लाग से पचास लाग पचास से चालीस इस तरह से बदलती रहते हैं तो एवी कुश्चेंस आपके कम ही पूच जाएंगे इनसे ठीक है क्योंकि वो भी जानते हैं इस्टूडेंट की क्या पिर ओल्डम रहते हैं पूर्व पूरापासाणियों अधिकांस हिमयों आरंबिक पूरापासाणियों में ही बितीत हुआ है इसका बेमाड कुलाडी हस्त को ठाल हैंड एक्स विदायनी किलीवर वो गंडा सा खंड़क का प्रियों होता है बारत में प्राप्त हुई प्रस्तर कुलाडियां फ्रया यह सी पस्ट्यमेशिया यहो एवां अफीका से प्राफ्त कुलाडियों जैसी ही है निमने पुरा पासाड़ेओ निमने पुरा पासाड़ेओ के अधी संक इस्थग सिंदु नदी की सायक सोनन सोहन नदी की घाटी संप्रेथी पाकिस्तान के बंजापरांथ में पाए जाते हैं इसे सोहन घाटी सब पता भी कहते हैं या यानिकि सोहन संस्किती क्योंकि सबसे पहले इसके पिमाड आपके सोहन नदी घाटी के पास ही मिले थे पहली बार सोहन से सम्बंदी साक्ष मिलने के कारण इसे सोहन संस्किती की संगिया भी दे दी जाती है आगे चलते हैं अनेक इस्तल आपके कस्मीर तथार के मरूस्तल डिड़वाना चित में भी मिलें इसके निमने पुरा पासंड कालीन हत्यार मीड़ापूर जिले की बेलंघाटी उत्तर बदेस में आपकी वह बल में मदपदेस न थीए याद रखना नहीं कछ लेटायए कर वाद मद्पुरा पासाड काल ये आपके निम्नपुरा पासाड काल ये इस तल हो गए पूछ लेता है कई बार कि ये कौन सा इस तल है मद्पुरा पासाड काल ये आप निम्नपुरा पासाड काल प्रिष में प्रिष्तर सलकों से निर्मित विविन पिकार के फलक बेदनी चेदनी खुरजणी आदी कप्रियों और रखता है जो संपूरा भारत में पाई गए याद रखिए पहले मानो जैसे आप एक बच्चा पैदा मुझता है ठीक है नॉर्मल ले ले लिए तो वो कैसे चलना पहले गोटनों की बच चलना सीखेगा फिर वो बढ़ता जाएगा फिर उसे इसकरता जाएगा और एक दिन वो खड़ा होकर चलने लगा इसी तरह मानो की थी पहले लग्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक्यक् आपके नदवदा नदी के किनारे अनेक इस्थानों पर यत्तुमगदा नदी के दच्छिडवर्ती इस्थानों पर भी पाए गया है तरहे आपका उत्तर पुरा पासाड़िव इस योग में आद्विता कम हो गई थी और जलबाईव आपे प्ठ्या के गरम हो जाने से हेमयोग की अंतिमवश्था आरम हो चुकी इस योग में आद्वनिक पैरू के मानों होमो सीपियन्स का अभी अभी वहार हुआ यानि कि जो आद्वनिक मानों है इस तरह कमानों कब आया उत्तर पुरा पासाड़िव में देखने में मिला इस योग के प्रिश्थर फलक कुलाडियां आंद करनाटक महराख्ट केंदी अमध्य पिदिस और दच्चन उत्तर पिदिस पूर्विहार बर्टमाजार केंदी की पठारी चित्रों में पाया जाए गुजरात की टिब्मों के ऊपरी तलों पर एक उच्च पुरा पासाड़ी भन्दार भी मिला है जिसमें सलक फलक तक्षनिया खुरुचनिया समले थे तो यह थापका पुरा पासाड़ का अब चलते हैं हम लोग मध्य पासाड़ काल के बारे में जानते हैं मध्य पासाड़ कल सिकार एबं पसुपानन योग भी बोला जाता है से यह आपका 9000 इसापुर्व से 4000 इसापुर्व के बीच मध्य पासाड़ कालीन मानव सिकार करके मचली पकड़कर तथा जंगली कंद मूल का संग्रयकर उस्ते से अपना पेट भरते थे जो आपके मध्य पासाड़ कालीन मानव थे यह आपके सिकार करके मचली पकड़कर तथा जंगली कंद मूल का संग्रयकर उस्सी से अपना पेट यानि की जीवन यापन करते थे इस योग की पिस्तर उकरणोंक में परिसकार आया और उनका आखार भी छोटा हुई यानि की इन्होंने प्रगिती की और अजारों में भी प्रगिती हुई इस मद्वर्ती काल को उत्तर पासाण एव या फिर मैसोलेथिक एज भी कहा जाता है यान रगड़ा मद्वासाण कालीन इस्थल आपके राजिस्थान दच्छिण दच्छडी उत्तर पिदेश मद्वाप पूरी भारत तथा किष्णा नदी की दच्छिण में वह उत्तायाद से पाए गए यहां पर मानोबस्ती यहां पर मानोबस्ती 5000 बसों तक रही है मद्वाप पिदिस में आपका आदमगड राजिस्थान का बागोर पसुपालन का प्राचिंता प्रमार पिस्तुत करते हैं जिसका समय 56000 इसा पूरू हो सकता है आप लोहोंने अभी तक पड़ा याद रखे कह नहीं भी आपको यह नहीं मिलेगा कि आदीमानोब यानि कि इनमानोब ने पसुपालन यानि कि पसुपालन के साब कहां से मिलते हैं आदमगड इस्तान से जो मद्विदिस में है और बागोर जो आपका राजिस्थान में और इतियासकार इसकी डेट बताते हैं 5000 इसापूर के बीच है ठीकस लगभव मदपासान कालीन महाधया दहा यह उत्तरपिदेश के प्यताब गर्जलिम है यहां से बड़ी मात्रा में हड़ी एवं सिंग निर्वित उखन प्राप्त हुए यानि कि आप लोग हड़ी यानि कि जार्मरों के हड़ी और सिंग से उखन बनाने ल होगि अब इंसान अन्यूत का उत्वादन करने लगाता है यह आपका 10,000 से 1000 इसापूर के बीच रहा 7000 से सब्सक्राइब विश्व के संदर्म में 9500 का आरम है 9000 इसापूर में आरम होता है विश्व के संदर्म में लेकिन भारत के संदर्म में 7000 से टीक लेकिन बलुचिस्तान के मेहरगर में एक ऐसी प्राचीन भारती वस्ती मिली है यह आपका मेहरगर कहा है पाकिस्तान में वर्थमान में पाकिस्तान में जहां से 7000 इसापूर बताये गया इसका समय इस एक के लोग पॉलिसदार पासाण हत्यारों का प्रेउक करते थे वेवेसे इसका रूप से पत्थर की कुलाणियां प्रेउक करते जो देश के पहाडी चित्रों में बड़ी मात्रा में पाए गये हैं नव पासाण युक के निवासियों को सबसे पहले अनग अन उगाने का स्रय किसे जाता है तो याद रखे नव पासाण युक के व्यक्तियों को किरसी कार की पिक्रिया में पत्तर की गुदालों नुकिले पासाण डंडों से जमीन दोते हैं क्योंकि आज की तरह इस समय हलका प्रियोग नहीं होता था वोना हिए आपका लोहा का उपेव होता था क्योंकि लोहा की अभी तक कोछ नहीं होई थी इसलिए लोग पासाण से यानि की पत्तरों के डंडों बोजारों से खिति किया करते थे पॉलिस दार पासाण अत्यारों के अत्रिक्त बे सूक्ष पासाण फल्मों का भी प्रयूग करते थे बे मिट्टी और सरकंडे से निर्मित गोलाकार और आयताकार घरों में निवास करने लगे यानि कि वो अब निवास इस्थाई रहने लगे याद रखिए जब लोग जैसे आप कहीं खेती करते हैं तो वहां आपको रहना तो पड़ेगा उसकी देखवाल करने पड़ेगी सचाई के लिए चलिए सचाई की विवस्था पहले अलग टाइप की थी लेकिन वहां आपको पशू पसुनों से रखवाली करने पड़ेगी जानबरों से तो आप उहां इस्थाई मकार बना लेंगे वही रहने लगे तो क्या हुआ कि इन्होंने खेती करना सुरूं की पसु पालना सुरूं किया तू deux-coug पहलन के लिए और खेत्य को रखाने लिए एक इस्थाई निवास यारी कि घरों का निवास खंचना बनाना पर देने में उपकरणों का भी प्रियूग करते थे लोग दोसर मितबार्णों का प्रियूग करते थे यहां कपरों में पालतु कुत्ते भी अपने मालिकों के सब्सक्राइब जाते थे कपरों में पालतु कुत्ते को भी दपनाया जाता था अपने मालिक के साथ यह भुर्जाहों में पाई गया यह पिता भारत के अत्रिक अन्य कहीं नहीं पाई गया कौन सी पिता पालतु कुत्ते को मालिक के साथ दपना रिखी ठीक है इतना लगाओ आप समझ सकते हैं कि उस सम भी सामाजिक इस्तितियां होती होगी यानि कि भावनाय लोगों में होती होगी ठीक है इस काल के लोग किर्सी के तरिक पसुपालन भी करते थे यानि कि किर्सी पलस पसुपालन दोनों करते यह लोग आपके भेड बैल वक्री पालते थे समय क्या बैल भेड वक्री पालते थे मेहरगड के नौपासाड योग मेहरगड के नौपासाड योग गया हो जोग और रूई उपजाते थे पसल में जबकि इलावाद के पास चापा लोग आने का प्रमाड भी मिला है तो अगर आप से पूछे कि सबसे पहली किस की खेती की कौन-कौन से पसल की तो आपको याद रखना गयमों और जोग नौपासाड काली इन अनएक इस्थाई निवासियों कुपकेसी कार के लिए अनाज रखने तथा पकाने खाने और पीने के लिए बरतनों की आवस्ता महसूस होई अत्तहा कुम्बकारी तरफ्पितम इसी यूंग में परिलप्चित होती है याद रखिए जो इनके लिए जरूरत बनती गई यह अपना खोच करते रहे यानि की बनाना शुरू करते रहे पसू पालने की नहीं आवस्ता पड़ी तो पसू पाला इन्होंने फिर खेती करने क की आवच सकता पड़ी तो इन्होंने खेती करनी शुरू की उसके बाद निवास की यादी की घर बनाने की जरूरत पड़ी तो वह भी किया उसके बाद खाना पकाने के लिए बरतनों की जरूरत पड़ी तो यादी की कुमार कारी पिथा भी इन्होंने शुरू की यहां आरम में हांस से मिद्वान निर्मित होते थे भारत में मिट्टी के अधिकांस वर्तन चाक पर बंदने लगे अब इसमें पॉलिस युक्त काला मिद्वान दूसन मिद्वान और मंदवण मिद्वान समले थे आपका नवपासाण इवीन सिल्ट कुलाडियां वसूले चैनी आदी उकन उडिसा उडिसा छोटा नांगपुर जारगंड के पाड़ी छेत्रों में भी पाए गए कलांतर में मानों को लोहे का ज्यान हो गया था तो उसने चरम उन्नम्ति का माड़ भी विसत्त किया लोहे के फल से युक्त हलों के कारण मैदानी इलाकों में बनों कुकाट कर खेत बनाना गहरी जुताई करने संभव हो गया था जिसमें अधिसेस उत्वादन होने लगा नगरिय जीवन का आरभ हो चपाता कई लोग अभी भी मानते हैं कि आपका उत्तर वैदिक्काल के लग कि जो भी अलग-अलग सबकी अलग-अलग विचार है अब आपने जो आपके हाथ लगाया आपने अपने हिसाब से तितिनर्दारियन कर दी कोई किसी जिसको जिसने साब से लगा इसे अपने हिसाब से सब लोग बताते रहें चली अब हम बात करते हैं ताम पासान काल के बारे में नवपासान यूग का आरम होते होते धातूं का प्रयोग आरम हो गया जिस समय आपका धातूं का प्रयोग प्यारम हुआ उसे ही आप लोग ताम पासान के नाम से जानते हैं पत्तर के साथ साथ पहली धादू के रूम में तामबे के योग करन का भी प्रयोग होने लगा तो आप से कभी जनरल नोलेज में या फिर कहीं पेपर एंटर्वीव में पूछे कि सबसे पहले मानो द्वारा उप्योग की जाने वाले धादू कौन सी थी तो आप पेज़े जग बोल दीजे तामबे तामा तीगा ताम पासाड युग को चाल कोलिथिक युग भी कहा जातू याद रख ताम पासाड का निन लोग मुखता ग्रामीड समधाय के थे और देश के ऐसे भागू में फैले थे जहां पाहाडी जमीन और नदियां थे बारत मीज विप आविवस्था अवस्था से सर्वत्य इस्तलाप के दर्चनपूर राजिस्थान पश्चिमी मद्यपिदेश पश्चिमी महराष्ट और दर्चनपूर भारत में पाएगे कौन ताम पासाड लोग राजिस्थान में आहार और गिलुंड के उत्खनन हुआ जो बनास गाटी के सूखे भागों में इस सित्थ है पता है आपको अगर आप लोग एक बार पॉइंट अपकरना सीख गए कहीं से भी और आपको मालूच चल जाएगी आपको जरूरी क्या है लूसेंट आप लोग पढ़ते हैं बेचिजक लेकिन कई लोग पूछते हैं कि आकर बढ़ा कैसे जाए मुझे याद बना रहे हैं तो कभी भी कुछ भी हुगा करें कोई किताब अफला बलाते हैं तो उसे एक बार नॉर्मल पढ़ लिया करेंगा क्या करिएगा नॉर्मल पढ़ लिया करेंगा पूरा दिमाग लगा के ठीक है उसमें रटी है या कुछ पहली बार मतों जैसे ही आप एक बार पढ़ लेंग क्या 40-50 परशेंट आपका लूसेंट या कोई भी रुक्सों कबर हो जाएगी उसके बाद कुछ ऐसे टम्स बत्ती हैं अनिस सब्दे जो हमें रटना ही पड़ता है तो ने रट लीजे आपकी कंप्लीट हुए तो इस तरह से आप लोग पढ़ा करिए पश्चिमी मद्यपदे मिद्भांडों में उत्क्रेश्ट मतलब सर्वुत्तम मान गया है मालवासे पश्चिमी महराष्ट के जोरवे नेवासा एवं देमाबाद एहमदनगर चंदरोली सौनगाओं च्छामगाओं फिरकास और नासित में विस्तित उत्खनन किये यह सभी इस्थल जोरवे संस्कि जोरवे एहमदनगर जिले में गोदारवदी नदी की साखाव फिवरा नदी के वायतत पर अवस्तित थे इस सवस्था के अनेक इस्तल पूरवी भारत बिंदचेत पश्मी बंगाल यानिकी भीर भूमी बिहार चिराद सौनपूर ताराडी पूरवी उप्तरपिदिस रेव इस्तान की बनास गाटी के सुस्क चेत्रों में पढ़ते हैं आज संस्किति कालकाल समयानी की समर्पियेड रहा है इसका कि एकीस सो इसापूर से पंद्रह सो इसापूर यानि की बीसी ठीक है आँगी देखते हैं हम लोग गिलुंड इसका इस्थानिय के अंदर जहां तामे के टुकरे ही मिलते हैं ताम पासाट इपके लोग गाए भेड बकरी सुगर और भैस पालते थे यानिकि इन जार्वनों को पालते थे यह लोग हिरन का सिकार करते थे उन्ट के उसेज भी आपके तामबासाइद काल से मिले हुई हैं यह सबस्त नहीं होता है कि गोडे से परिछिप थे या नहीं कई लोग बताते हैं कि गोडे आपके इस समय पाले जाने लेगे थे लेकिन इसका कोई साथ नहीं है कई जगह मेड मिट्ट यानि की मिट्टी की मूर्थियां मिली हुई है इस तर वे गयों चंप चावल बाजरा मसूर उदर मूंग मटर रागी अस अलसी तथा कबास उगाते थे बे मचली पकड़ने के काटे यानि की बंसी का ब्रयूप करते थे याद रखिए आज से मचली का सिकार अभी से नहीं हो रहा है तापासाड काल से हो रहा है वे अपना घर गीली मिटी थोपकर बनाते थे आहार की लोग पत्थर से बने घरों में रहते थे आहार की लोग यानि की सबस्यांगी निकल रहा रही थे पत्त्रों का भी बेयोक करने लगी थे घर बना में बे त्यामी का सिल्व करम पत्तर की कारिवी करते हैं बेबत्तर के मन के या फिर गुठिकाएं भी बनाते थे थे वश्टने नमार से भी विश्व परिजित हो गई थे लोग मेड़तक को अस्थी कलस में रखकर अपने घर के फ़र्ज के नीचे उत्तर दच्छरते सामें गापते थे अस्थी कलक का यह मतलब है कि किसी वर्तन ऐसे में मेड़तक के सरीर को किसी ऐसे वर्तन में रखकर या कोई भी कह लीजिए आप लोग नहांचा उसे रखकर अपने फर्ष के नीचे उत्तरद अच्छन दिशा में गारते थे यानिकि उसे नीचे धर्ती में दपनाते थे ताम पासाणिये लोग मात देवी की पूजा करते थे अनेक कच्ची मिट्टी की नगन पुतलियां भी इस समय पूजी जाती थे बस्तिया चोटी और बड़ी भी होती थी इस सब्विता की खुदाई से पराप्त ताम बस्तु में तीर के नौब बर्चे के फल बंसियां स्लेल्ट सेल्ट कंगन चेनी आ दिया यहां गौरिक यानिकि गहरिक में दभान ओसी पी भी बनाए गया यही एक लाल अनुलेपित भान है जो अकसर काले रंग से रंगा होता है और प्रया कलस की आकाल में होता है तिथी किरम की दिरिश्टी सिभारत में ताम बस्तियों की अड़ेक सिंखलाएं है आंगे बात करते हम लोग कुछ प्राख खडपी है कुछ हडपा कालीन है कुछ हडपत्तर है यानि कि कुछ हडपा से पहले की हैं कुछ हडपा कालीन है कुछ हडपा की बात की हैं को राजी स्थान का काली बंगा हर्याणा का बनवाली प्रा खड़ पी ये तामपासाड़ी अवस्था है या हरवासे पहली कोट दीजी काय था कि संस्किती हरवा कालीन है । टेक?. ऐसा पितीत होता है कि ताम पासाड युग के कुछ किल्सक समधाय सिंदू के बार वाले मैदानों की वर बड़े कांसे की कातकनी की ग्यात किया और बिर्णगरों की इस थापना में सफल भी हुए ताम पासाणिये संस्कितियां बारे सो ईसापूर्व तक बनी रहे हैं इसके विलुप्त होने का कारण बारे सो ईसापूर्व के बाल से बरसा की मात्रा में कमी आना माना जाता है ताम पासाण संस्कितियों के खतम होने का कारण क्या माना जाता है बरसा की मात्रा में कमी है जलोड मिट्टी वाले मैदानों और घने जंगलों वाले इलाकी को छोड़कर फुर्या समूची देश में ताम पासार्ण संस्कितियां पराप्त हुई इस योग में लोगों ने पहाड़ियों से कम दूरी पर तथा नदी तटों पर घर बनाए यानि कि इस समय भी आदमी आपके सभज़दार हो गए थे पानी की विवस्ता उपजाओ जमीन देखते थे वे लगू पासार्ण उपकरणों के साथ तांबी के उपकरण भी परियोगत करते थे एएअ बेद्चाग पर्मने काले लाद मृद्भानों का प्रेयो करते थे उनकी प्राद का सवस्था से लगता है कि उन्होंने सरपितर चितित मृदभानों का प्रेयों किया, बेश पकाने, खाने पीने और सामाल रखने के लिए इन मृदभानों का प्रेयों करते थे लोटा थाली दोनों के द्वारण पेवत होता था ताप पासाण काल में पसुपालन गायवेड बक्री सुवर्भेस हिरन उट है काईथा मालवा और एरन मद्ध भारत उनकी सबसे पुरानी बस्तिया है उन्होंने ही सरप इताम बड़े बड़े गाउं बसाई ताप पासाणिये लोग पसुपालन का सदुपियो नहीं कर सके बेविस्तत किर्शी भी ना कर सके हल और फावडा ना होने के इसे विकेबल जूमकेती करते थे जूमकेती को आप इसलिए ले सकते है इस तरह से इससे इस्थानांतिये वी किर्सी कहती है जिसे आपने एक जगर केती की ठीक है? बनों को साप करकर आपने वहां खेती की उसे काट कर आप लोग उसे उसी तरह छोड़ देते हैं उस धर्टी को तरह आप लोग आगी बढ़ जाते हैं फिर दूसरी जगए आप लोगोंने बंसाप किये वहां खेती कि इस तरह से फिर तीसरी जगए तो यह होती है आपकी जूम खेती और याद रखिए आपकी जन्जातियों में अधिक पाई जाती है अभी भी होती है कई जगए कासे के उक्करणों के प्रियुक से क्रीट, मिस, मैसुपाट, पोटामिया, सिंदू, मेघाटी भी प्राचिनतम सब्दाओं के विकास में साहता मिली है ताम पासाड़ी हैं लोग लिखने की कला नहीं जानते थे ना ही वे नगरों में रहते थे जबकि कासे गविन लोग नग जबरवासी हो गये थे ताम पासाड़ी हैं गेरिक मेर्दभान बाले लोग हडपा बासियों के समसामरी थे और बेज जिस छेत में रहते थे वह भी हडपा हडपाईयों के छेत से बहुत दूर नहीं था नवदातुली मद्विदेश का एक महत्मूर ताम पासाड़ी पुराइस्तल है जो इंदोर की निकट इस्तित है कहां इंदोर की निकट यहां से मिट्टी बास हूस के बने चौकोर एवं बिंटा का घर मिले हैं यहां के मिदभान लाल काले रंकी हैं जिन पर यागिती अरी रद उत्कीन है ठीक है तो इस आपका ताम पासाड़ का अब चलते हैं आगे हम लोग सिंदू घाटी और हब हड़ा सब्रतापन इसका समय पीड़ मतलब समय काल रहा है पचीस सो इसा बूद ते सत्रे सो पचास इसा बूद याद रखी इसमें भी आपकी डेटें अलग- इत्याद मैं ठीर सिंदू घाटी सब्रता इससे अदी भी जाता है कि सिंदू नदी घाटी के पास सबसे पहले इसम्हट रपा यानि कि सब्रता की खोज की थी झालपा Monte सेंदाव सब्रता आथ इतिहासि कालिभी सब्रता है थी कि हड़ापपा संस्किति को कास कांस यूगीन सब इधा भी आप कहते हैं हड़ापपा के लोग तामे में 10 मिलाकर कासा बनाना की भी दी सिफर्ची थे आप समझ सकते हैं कि जिस तरह से आज आप लोग जेवर या पहनने के जो भी आपकी चीजह होती सौने की इसे बनाने के लिए तामे को भी मिलाकर बनाते हैं अगर आप लोग सुद्र सौने का में से इस समय लोग कासा बनाने में भी की विदी सीख चुके थे आप समझ ये ताम पासाडी पेश्ट भूमी पर सिंदु घाटी नामक बिक्सित सब्वता का अभिभाव हुआ जिसका केंद भालती है ओग महादीप के पर्ष्चमौत तर भाग में था हड़पा टीली का सर बितम को लेक कब किया गया 1826 इसभी में चार्ज मैं संद्वारा हूँ कि आंगे चलते हैं लेकिन एक प्राची उननस सब्वता का रहस्त उद्गाटन 1856 में कराची और लाहोर के बीच रेल पटली बिचाने के दौरान जब जोन ब्रंटन और विलियम बेंटन नाम कंग्रेज्व ने दौप्राची नगरों यानि कि हडपा मोहन जोद्रों का पत्तन लगा है याद रखिए जब आपकी टेरेन के यहां पटली विचाई जा रही थी उस समय यहां से कुछ एटें विलीजते रही तो उस समय एक मोहन जोद्रों और हडपा सब्वता की ब पढ़ा क्योंकि 1921 में पाकिस्तान की पंजाब परांत में इस्तित हडपा मौंट गुमरी जिला पाकिस्तान नामकिस्तल पर इस सरपिथम दयाराम इस नाम को याद रखिए दयानाम साहिरणी उमादाव सवरू बस्त के नेतत्त में उत्खनन कार्व हुए इसमें आपका द रपा सब्दा की खूल किस ने की थी तो आप बता सकते हैं दयाराम साहिनी ने 1921 में इस प्राचीन सब्दा की दूसरे स्थल की बात करें लोग तो मुहन जोदरों कौन सा मुहन जोदरों मुहन जोदरों को मेट्टकों का टीला भी कहा जाता है इसका उत्खनम 1922 में राकल लास बनर जी के नेतत में आरम जो बरतमान पाकिस्तान की संद परांग की लरकाना जे ले में स्थेते नहीं यह दोनों इस्थलापके पाकिस्तान में हैं उक्त दोनों इस्थलों पर सेवत उत्खनम कारी के बश्चाद भारतिय पुरातत्त्त विभाग के तत्काली महानेदेसर सर जौन मारसल लाई 1924 में सिंदू सब्विता यानि का सीकुईन सब्विता नामे की एक उन्नत नगरिये विवस्ता किये खोज का विधिवर्द वो कि बाद में जे एप मैंके ने 1927 इसमें से 1931 इसमी तक जी एप डेल्स ने 1963 में मोह जोड़ों में उत्खनन कारी किया कि तो इन्हें आप लोग पढ़ लें अगर याद नहीं रहता है कोई बात नहीं क्योंकि इतनी अधिक देटें होती है इतियास में याद रप्पाना मुस्किल होता है तो जो चल्चा में रहती हैं मतलब आपको पेपर का मतलब यह है कि जब आप किसी भी परीक्षा की चार से 5 minimum क्या यहां साम्ड़ यूच कर रहा हैं minimum minimum मिनिमम मीनिमम क्या से पांच साल के कुष्चेस पेपर जो हो चुकिए उसके old questions paper उठा कर एक बाल लगा लिया करीगे उससे क्या होता है आपको पता चल जाता है कि किस topic पर कितना ध्यान दिया जा रहा है इसमें और आप लोग test series भी जोईन कर सकते हों अच्छी रहती है जिससे हमें आपनी उखाद पता चलती है म enseken फिलढ़ने हड़प भा महँण जोदोर्रों को एक स्म्राज की जुडबा रात दानियां बताएं को इक जुडबा रात गांट माल जाता गुड़न और भिव चुबधरपूर में बलूच्चिस्तान गुजरात राजिस्तान अर्याण पश्च में उत्तर पदेश जम्मू और ऊत्री अफगानिस्तान तक भीष्टित था कि यह होता था कि आपका जो अभी पांकिस्तान है अफगानिस्तान है और भारत है इन इस्तों को मिला कर भारती और महादीब बोला जाता था यह भी हड़ापा सब इता की लगभग एक हजार इस्तलों के बारे में जानकारी पराप्त हो चुकी है लेकिन इन में से केबल चैग को ही नगर माना जाता है हड़ापा मोहन जोदरू सिंध हड़ापा मोहन जोदरू सिंध और संद्ध के बाद आपका संद्ध का चनियु देड़ो गुजराग का लोथल उत्तरी राजिस्थान का काली बंगा हर्याडा के हिसाल जिले में स्थिप बनवाली यह कुष्ट्यन से भी आपका कई बार पहुच लिया है तो इससे भी आप लोग अच्चे से याद रखें कौन सा कुष्ट्यन तिरवोजाकर हडपा संस्किती का समुचा चितफल 12,99620 किलोमीटर था कितना 12,99620 किलोमीटर था कितना 12,99620 किलोमीटर था जो तत्कालीन मिर्श्रिवं वहसो पोटामिया चितफल से कापी अधेख था ठीक है सिंदु सब्धा कविस्तार भारत पाकिस्तान में लगवग 500 इस्थलों पर पाए गया ये था वेस्तार मांदा नौर्थ में यानि की उत्तर में मांदा कस्मीर इस्थ में आपका आलम गिरपूर उत्तरपदीश साउथ में आपका धायमाबाद महराष्ट और वेस्ट में सूथ कामगे दूर पाकिस्तान काली बंगा और बनबाली में हडपा पूर और हडपा काली इन संस्कितियों का प्रमाड मिला है जहां बिना पकी इंडो के चबूतरों सड़कों तथा नालियों के उसे हडपा यूगीन है क्या है हडपा यूगीन है सूथ कांगे दूर किस तरह की सब्द मिलती है आपको सुनने में सूथ कांगे दूर और सुरकोददा जैसे यह समुद्र तटिये नगरों में भी इस सब्दा के उन्नात रोख के दरसन मिलती है जहां नगर दुरुप प्राप्त होते हैं गुजरात के काठियावार प्रायदीप में इस्तित रहंपूर रोजडी नामक के स्थलों में इस सब्दा की उत्तरावस्था का संकीत मिलता है मैं देखने के अगर हम लोग पिथम नगर नेउजन की बात करें और इसकी पिथम न की सर्वोत क्रिष्ट बिसिस्ता इसका नगर नेउजन है क्या है नगर नेउजन है हडपा और मोहन जोड़ुग दोने ही नगरों के अपने दुरुग थे जहां संबाउता सासक बर्ग के सदस रहते थे पितिक नगर में दुरुग के बाहर निचलिस्तर पर इंटों की मकान कि अबाला नगर वसाता तो यहां समझ सकते हैं जो आपके दो याणि की अच्छे मकाम थे यहां के सासकों भरक के लिए कि इसी तरह से आप ले सकते हैं कि आज भी क्या होता है कि जो बड़े लोग होते हैं वो अच्छे घरों में रखते हैं और जो मजदूर वोते हैं उनकी स्क्रेटी आप लोग समझ सकते हैं के अलेक्जेंडर कनिंगम कुभार्तिय। पुरातत्य का विभाग का जनक माने जाता है। में पुरातत्य। सरविखण कभी होता है उत्खनन यानि कि इतिहास के बारे सकाक। जंकरी युटाना, और फिर्खनन का एक करवाता रहता है। तो याद रखना अलिकजेंडर कनिंगम को भारतिय पुरातत्य विभाग का जनक माना जाते हैं भारतिय पुरातत्य सर्विक्षन संस्किती मंतर आले कि अधीन एक विभाग है इसमें इस तरह से आपके कुश्ża है स्कूच लेते हैं अब देखिया आपको सिंदु घाटी का सब्दा का काल ने धरण अब इस तरह से आपकी अलगलग टेटें बताई आते हैं रेडियू कारवन दिथी ये आपकी 2500 इसापूरु से 1700 इसापूरु माने जाते हैं इसे ही उप्युक्त दिथी माना जाता है यानि कि सही डीपी अगवाल के अनुसार सिंदु सब्दा का काल 2350 इसापूरु से 1700 इसापूरु माना जाता है मेड मुद्राव के आधार यानि कि मिट्टी की मुद्राव के आधार पर सिंदु सब्दा का काल 2500 इसापूरु से 1800 इसापूरु माना जाता है मारसल महुदर की अनुसार ने सिंदू सब्धा का काल 2250 इसापूर से 2754 इसापूर मारा है हीलर की अनुसार सिंदू सब्धा का काल 1500 इसापूर मारा है हडपा संस्किति के अध्यान के साथ चार्ल्स मेस्ट्सन, कनिंगम, एम, भीलर, माधों सुरूप, वद्स, आधी जोड़े थे स्थिंदू सब्वेदा के उत्धान के चर्मुत करस्काल 2100 इसाफूर मानगाता है अब हम लोग बात कर लेते हैं पिरमुक्त बस्तु हैं उनके उत्धादन यानि की प्राप्ति के इस्तर तामबा यापका बलुष्चिस्तान, राजिस्तान, दच्छन भारत और अफगानिस्तान से प्राप्त होता था टेन, बंगाल अफगानिस्तान, इराज से चांदी, अजमे दच्छन भारत अफगानिस्तान, इराण, लाजवर्द, बद, खज, खसान, उत्तरपूर्वी अफगानिस्तान, मैसोपोटामियां इस मैसोपोटामियां भी इसी समय की एक सब्विता थी, हडपा सब्विता के समकाले में सोना, मैसूर, कंदाल, अफगानिस्तान, इसपेटिक, पामीर, कस्मीर, भारत, जमोनिया, महराष्ट, संख कौणी, दच्छिवारा, सवराष्ट, गोमेद, सवराष्ट, सेलखडी, वलुचिस्तान, राजिस्तान, सीसा, इरान, अफगानिस्तान, राजिस्तान, हरित, नील नेलमड़ी महराफ्ट टिप अब यहां लोग कुछ मत पुनों पॉइंट डॉल देख लेके हैं हड़ाप्पा संस्कीति के पतन के कार्म आप भी जानते हैं कि इंसान बोल जाता है अपनी ओखात क्यांकि अगर उसका उध्भा हुगा है तो पतन होना है लेकिन इस पतन और उध्भाव के बीच आप क्या करते हैं यह निर्वार करता है आप आप ही सोचिए एक बात को अपनी जिन्दगी बदल नहीं सकते थे तुम ही सोचिए मैं नहीं बोल रहा हूं कुछ ही बदल सकते थे लिकिन फिर भी उन्होंने जिन्दगी दी देखिए वनवास चले जाते हैं पर उसके बाद होना मित्यता करते हैं उसके बाद सीता कहरण हो जाता है उसके बाद जो उनके पास खड़ार हो उतनी हो से पहले तो वह भी भरत ले आते हैं सीता कहरण हो जाता है तो वह क्या-क्या करना पड़ता है पूरी जिन्दगी उनकी कष्टों से भरी रहे हैं समझ समझें और यह लेकिन क्या हो रहा है मुझे लगता है 80-80% और 90% लोग बस दिखावे की जिन्दगी जी रहे हैं और अपने आपको इसी गलत प्रैमी में जीते जीते मर जाते हैं कि उनसे समझदार कोई नहीं तो आप ने देखा होगा सरी डाम को कि जगह वह सलाय लेते थे भीवी सन हो फिर चाहे भर्मान जी से हो लचमर से हो तो वह मुस्कराते रहते थे और वह पूछते थे कि वह अपकी सलाय क्या है इस पर और फिर उसके बाद इस तरह से पूछते रहते थे तो तो समझते हैं कि किस लिए उन्होंने सब तुम्हारे कि लिए किया है कि तुम उन परिचनों पर चल सुगों लेकर हम क्या करते हैं कि चलिए ठीज है जब तक मुनुत की मुई में नहीं चले जाते हैं तब तक हमाई जिन्दगी का आसा ही बताने जल्दा है कि आकिर किसलिए जन्म लिया है इसमें आप लोग पतन के कारण देखते संख्ति का पतन हुए जलवाय परिवद्वद्न आर्लिले इस्टीन और ए ए एन गोस इनोंने हड़ाप तेन परिवद्न कि यु आर केनेडी इन्होंने माना है कि प्राक्टिक काब्दा की कारण आपकी ःडपपा संस्किती का पत्न हुआ, भूकम राइक्स डैल्स इन्होंने pentru एक्षरेफेश, इन्होंने क्या माना है कि भूकम के कारण इस सब्विता का पतन बन पारिस्तित की आसंतुलन फियर सर्विस ने इसे हड़पा संस्किती के पतन का कारण मारा है आरियों का आकमड आर मार्टीमर ही वियर इन्होंने आरियों के आकमड को हड़पा सब्विता यानि संस्किती का के पतन का कारण मारा बाहे आकमल इसमें आपके गार्डन चाइल्ड है इस्टुवर्ट पिगटवी बाड की द्वारा मेकी राव मालसर इन्होंने हड़ापा संस्किती के पतन के कारण माना है बाड को कि बाड़ के द्वारा हड़पा संस्किती का पतन हो गए फिर उसके बाद आगे चलते हैं हम लोग इखा थम महा देवन एक भारतिय पूरा लेक सास्त्री और भूत पूर्पूर्प्स लोकसीवक हैं जो सिंधी गाटी सब्विता कि पूरा लेक सास्ती पर अपनी सुविग्य और तमिल ब्रमी अब लेकों का सबस्ता अर्थ निकालने के लिए जाने जाते हैं सेंदावासी दसमलों पेडाली का राधारित बांटों का प्रियोग करते थे बांट मतला यही केजी पेजी ठीक है जो आप किलोगराम मतलते हैं इसी तरह के बांट होते हैं खुदाइब मे सोले गुड़कों में बांट बांट होते हैं सोले चौंसाट एकसवसाट तीन सबीज शेसो चालीज इस तरह से ठीक है सिंदू सबीता में इंटों का अनुपात चार अनुपाते दो अनुपाते एक था तैरा कोटा कौपिव हडपा काल की मुद्राओं का निर्वान में मुख रूप से किया गया था सेंदवासियों का जीवन मुख वेवसाय किर्सी काली था यानि कि सिंदू सबीता या हना यानि कि हड़ापा सबीता की समय मुख वेवसाय क्या था किर्सी सिंदू गाटी सब विदा के विशर में जानकारी कम प्राप्त हुए क्योंकि उसकाल की लिपी आज तक पढ़ी नहीं जा सकी क्या है लिपी नहीं पढ़ी जा सकी इसके लिपी भाव चित्रात्मक है यानि कि भाव ब्यक्त करती हैं लिखने से पढ़ नहीं सकते हैं आज की तरह आप लोग इसे पढ़ नहीं सकते हैं सिंदू गाटी की लोगों द्वारं प्रेयोग में लाए जाने वाले बरतन चाक पर बने होते थे अब आज सोचिए कि आज आपका इतियास लिखा जा रहा है हिंदी में उस समय आज से आगे चलते हैं हम लोग पतली गर्दन बाले बड़े आकर के घड़े तथा लाल रंग के बरतनों पर काले रंग की चितकारी हड़ापा के बरतनों की मुक्ष विसेश्टा है इस तरह कि पुष्चा साथ के फीजियस आईएस में बनते हैं पूछ लेगा कि अरपा की बरतनों की मुक्ष विसेश्टा क्या थी तो उसमें आपका कथन देदेगा पतली गर्दन बाले बड़े आकर के घड़े दूसरा कथन देदेगा की लाल रंग के बरतनों पर काले रंग का चितकारी किया गया था इस तरह से पूछेगा कि कौन सही तो दोनों कतन सही हैं सिंदू सब्धा से प्राप्त अनाज चावल जो खजूर गेहूं कपास तर्वूज मंटर व्रासी का जुनसी दिल एवं सरस्व हैं हडपा सब्धा की सरवाधी की स्थल आके गुजरात राज में विले कहां गुजरात में पहली बार कपास उप जाने का सरे हडपा वासियों को जाता है एक कई बार कुश्चेन से बन गया है आपका कि कपास उप जाने का सरप्तम सरे किसे जाता है यानि कि किसने हो गाय तो ह जाके लोग लगडी के हलों का प्रियोग जुताई के लिए तथा पत्थर के हसीयों का प्रियोग फसल काटने के लिए करते थे इस समय के लोग हडपा से संस्किती के लोग लगडी का हल का प्रियोग जुताई के लिए करते थे और पत्थर के हसीयों का प्रियोग फसल काटने के लिए करते थे क्योंकि समय आपका लोहा नहीं उप्यों में होता था क्योंकि खोजी नहीं भी थी कि सरपितम स्वास्तिक चिन्ने के अवसिस हड़ाप्पा सब्विता से मिले हुए लोथल में मिट्टी सिने मित घोड़े की पितिमा भी पराथ हुए लेकिन इसका कोई साख्च नहीं है गेड़ा पकाल में घोड़े थे या नहीं ठीका सैंदव वासी सैंदव वासी मात देवी की पूजा करते थे यानि कि मात सत्तात्मक समाज कह लिए जैस को चाबल की वितम साक्ष लोथल एवं रंगपूर से मिली हुए हैं सिंदु चित का प्राची नाम मैं लुगा था मैं लुगा था सिंदु महरों पर एक सिंगी साड के चित सरवाधिक मिले रहे यांकि हैंगी आप कहेच रखते हैं कि साड का इस समय पिचलन अधिक था सिंदु सब इदा के लोग लोथल काली वंगा से हवनकुंड का साच भी मिली हैं यानि कि इस समय पिथाएं इस तरह की मानमिता हैं थी हवनकुंड कफ्रियों होता है अगर हम लोग पाल्थू पस्वों की बात करें तो इसमें आपका बैल भैस भेड बक्री सुगर कुत्ता ब इंट यहां आपका गाय के साक्ष नहीं मिले हैं आप एक सम बात नौर्मल सोचिए कि जब गाय के साक्ष नहीं मिले हुए है तो इसमें आपका बैल कहां से आ गया हुए भी तो उसी तरह की बातुए कर पहली मूर्गी आई window समझ में आए नहीं आए कि गाय के साथ नहीं है समय लेकिन वेल पाला याल था तो आखिर वेल आया कहां से होगा इस लिए फिर भी अपना इतियास है आप लोगों को इस पॉइंट को याद रखना पूंच सकता है ठीक है हडपा सब्विता में आपके गाय के साथ नहीं मिले है रेगवेंद में हडपा सब्विता को हर यूपिया कहा गया है बिसमें चांदी सरपितम भारत यानि कि हडपा सब्विता में पाईए सिंदू सब्विता का मुखकें हडपा था सिंदू वासी लोए से परचित नहीं थे क्या पुछ राए लोए से परचित नहीं थे लोए का एक परचित उधारन रहा है आपका उत्तरवितिका अत्रंगी खेड़ा से सरपितम फिर अपने-पने लोग बताते रहते हैं शुक लब्द मूपढ़ने वाले वहां से बता सकते हैं व्यूंगं सेंदव वासियों का मुख भोजन क्या था जो और के हो क्योंकि इनी फसलों का सबसे जाना उतफादन बहुत था हैं आप भी जाते हैं जिस्ष्छित में जो भी फसल होती है उतफादन वहां खात के रूमें भी वही औवेब की जाती है जैसे कहीं हर चाबल उतफादन हो राये तो वहां लोग चाबल जादा खाएंगे मोहन जोदरों की मुख सडक 10 मीटर चौड़ी थे हड़ापाई लोग कताई के लिए तकलियों का इस्तिमाल करते थे हड़ापाई लोग नाव बनाने का काम भी करते थे यानि कि वो नाव यात्रा भी समुद्रों में भी जाया करते होंगी सेंदाव कालीन मोहरें बनाने में सरवाधी कुप्यों सेल खड़ी का प्रियोग किया गया है यह भी आपका कई बार मुच लिए हैं कि सेंदव कानी मोहरें बनाने में सरवाधी क्यों किसका किया जाता चैनल किसलिए चिया जाता होगा तो यूद रखने मोहरें लगाई जाती थी जैसे किसी सामान का ब्यापार हो रहा है तो उसका मबंध मिली चते हों यह से मताब differentiकी थी जैख्याता हुआ कि अगर मुहर बंद मिली तो इससे पता चल जाता होगा कि इस बश्तु से यानि कि सामान से कोई छेटचार नहीं की गई इस त्री मेडे मूर्तियां मिट्टी की मूर्तियां अधिक मिलने से यह सानुमान लगाए जाता है कि सेंदव समाज मात सत्ता अत्मत था यानि कि आप आप कहि सकते हैं कि पुल्सों की जान्दा मान रहता है स्यने से अफ्टत्ता तुमलeder कर लाओड समाज करते हैं कि उन्समत्ता का जांदा सत्ता है उस समय मात सतत्ता आत्मक क्लार्व ऊबधbok कै यांदि कि मां मोहों की जांदा चलती होगी इस तरह से आप सांतस समझ सकते हैं सेंदाव म०्यान का बर बघकार आताकार और कि बर्घकार हुआ करते थे संदाव कारक़ी कज़ाय में मिले आ। वी से मैं ततकालिन ब्यापारिक आपकी मुहन जोदोरों से उस तल आपका मुहन जोदोरों, यहां से संदाव कालिन, सरवादिक मोहरें मिली होएं, लोथल एंबं काली बंगा से, योगम समाधियां मिली होएं, यानि की जोडी में, समाधियां मिली हुई है लोथल और काली बंगा से आप इस समय से इस तरह से समझ सकते हैं से कि अगर किसी का पत्ती मर गया होगा तो साहए हो सकता है उस समय उसे अपने पत्ती के साथ दपना दिया गया हो या हो सकता है किसी की औरत पत्ती मर गई हो तो आप उसे पती को पत्नी के साथ दपना दिया जाएं या दोनों एक साथ मर गए तो एगुमत समाधियां में ली हुई हैं हडपा गाली पुराज थल कुणाल ने चांदी की दुमोकट में ले हुए हडपा में सबुं को दपनाने जब कि मोहन जोड़ों में जलाने की पिथा थे हडपा सबुर्ट में मतलब हडपा जगयती वहां लोगों को सबुं को दफनाय जाता था और जो मोहन जोड़ों लोगों को जलाया जाता थ हुए हस्पनाय मुख इवक रिटम सिंधू सब्धा का बंदर गात उसी तरह से जिससे आप कह सकते हैं कि कलकत्ता बंदर गार मुंबई बंदर गात इसी तरह का बंदर गार बिसा का पत्नम लोतर से एक तराजू पाए गया इसका मतलब है कि सेंधौ यानि कि हरपा सब्धा में तौलने का काम भी किया जाता था ठीजें सेंदा जा लग जाता है सेंदा वासी मिठास के लिए सहद काक करते थे मद्ल मख़ी कि सहद काम परदya पिथा और वेस्थया विद्थी सेंदो संवता में पिछले थी संदू बासी बनतक को अत्य देक पवित मानते थे बद्दक आपका पच्छी की तरह देखने वाला सपीद आपने देखा हुगा अब तो देखते भी कम है साइदा आपने अगर आपके यहाँ अभी दोई दिखते हों तो कमेंट वोक में वोक्स में एक्सलिक हैं अगर नहीं देखते हैं तो पनो हडपा संस्किती के बिनास का ठीक कारण ग्याद नहीं हो पाया अब आप सोचिए कि जब लिखी साख्छ ना हो तो कैसे तरह कह सकते हम जो कैसे आखिर हडपा का बिनास होगा होगा अगर कोई बता के ना मरे और आज मर जाए और मालूमना ही रहे किसी को कि किस तरह से मरा है तो लोग अपने अपने अंदाज लगा लेंगे कि उसने कहीं सोसाइड किया होगा कहीं वो डूब के मर गया हो कहीं आग लगा के मर गया हो इस तरह से लगा सकते हैं तो उसी तरह इसे भी लगाती रहते हैं आगे चलते हैं हम लोग सिंदु नदी की बाड़, सिंदु नदी का मार्ग बदलना बरसा की कमी भूख कम एबं विदेशी आकमर जैसे कारण समय से मरपा बताय के हैं सिंदु यानि कि हड़ापा सब्विदा के पतन के सेंदु सब्विदा की बिनास का संबव था, सबसे प्रमार्य कारण बाड़ है बाड़ स्लीए माना गया है कि एक बार में आपने देखा उक बाड़ आती है तो पूरा गाहों का गाहों साप कर जाती है इसलिए प्रमाडिक मानन है बाल हड़पा से तामे की बनी हुई एक का गाड़ी प्राप्ठ थे हड़पा से एक दरोपन प्राप्ठ होगा यानि की दर्पन हुई देखने वाला जिसमें आप लोग अपनी सकल कूड दे रखते हैं जो तामे का बनाथ है हडपा से प्राप्त मुद्रा में गरुण कांकन किया गया मुहन चोधरों में सबसे पहले सबसे बड़ा बावन आपका विसाल अन्नागार था यह भी पूछ लेता है कि मुहन चोधरों की सबसे बड़ी इमारत कौन सी थी विसाल अन्नागार मोहन चोधरोडो से सूती बस कपड़े का साथ नर्दकी की एक कास मोर्थी मिली विए तो आप समझ सकते हैं कि इस समय भी नाचने की पिठा थी और सूती कपड़े का भी रुपयोग होता था कास की नर्दकी उसकी मोर्थी कला का सरवसेश नमूना है मोहन जोदुरों से पांच बेल लाकर मुद्राइं भी पराप्त हुएं सिंदू सब्धता की प्रमों के स्थल लोथल में बंदरगाह का अस्तित मिला जहां विदेशी जहां जलियानों का आवा कमन होता था इससे आप अंदाजा लग जाता है आपका कि इस समय विरीसों से हमारा व्यापार भी होता था तो याद रखिए कोई नई चीज नहीं अभी व्यापार हो रहा है अंतराश्टी संबंद बना जा रहे हैं यह आपकी हड़पा काल से ही मनते आए हैं लोथल गुजरात के हमदाबाद से 80 किलोमेटर दूर अरब सागत तट पर खंबाद की खाड़ी में इस्तित है 1955 इसमी में हुई खुदाई में हाँ 216 मीटर लबी 16 मीटर चोड़ी 3 मीटर गहरी ही इंटों थिने में गोदी का पता चला हुए है लोथल में महलापुर इसको एक साथ दपनाया गया है उट की हड़ियां काली बंगा से प्राप्त हुई है उट की हड़ियां कहां से काली बंगा से घोड़ी की अस्तियों का उस्सिस सुर्ख कोतदा से मिला गुए है गोड़ी की अस्तियों का उस्सिस आपका सुर्ख कोतदा से मिला चन ही दड़ों में सिद्धवात को मनके की बनाने की काल खाने भी प्राप्त हुए है अब हम लोग बात कर लेती हैं यहां कुछ धार्मिक पितिकों की बारे में चेंड़ों की बारे में दार्मिक चन्य तावीज इसके द्वारां बे बहुत तक रादियों अत्वा प्रेतात्माओं से छुटकारा पाने का प्रयास करते थे तावीज वही है जिसे आप लोग अभी भी पहनते हैं कई लोग धर्मात्माओं या किसी महराज इस तरह के बावाओं से आप लोग ता प्रेतात्माओं से छुटकारा पाने के लिए यह भी तावीज प्रयोग करते थे स्वास्तिक चन्य सुरवपासना का पितिक या चन्य संभवता रपासभवता की देन है योगी के रोम में बैठी पुरस सिभ सिभ को आज भी योगी चर की नाम से संभवधि किया जाता है त सिभ को तरी सिख सिभ से समझ देथा बैल संगार कारी देधता सिभ का बाहन था बैल यह सरवादिक धार्मिक मद्ट का पसुटां बक्राव बली ही तुप्रयुक्त होता था यह निकि बली का मतलब भगवान को या किसी देवी को चड़ाने के लिए कभी के प्रेतात्माव क भी आपको यो चड़ा देते हैं बली का मतलब यहां समझ लेए कि आपने प्रेतात्मा को दान दे दिया बहसा एक मुद्रा पर बहसा ब्यक्ति को उच्छालती हुए एक अन्न मुद्रा पर ब्यक्तियों की समुव़ों पर आकमर करती हुए दिखाए है जो किसी देवता की सत् जाँ दे लिए बैल भेड वक्री की हड्यों के धेव पशुवली का गोतक है यानि कि पशुवली समय होता था है कास नल्त की मंदीर की कलकना करने पर निद्वीधार्मी महत्त का हो सकता है लिखने याद रखिए मंदिरों की कोई व्याख्या या इनी की कोई साख्च नई में ले हुए हड़पा सब बताओं ठीक है सबों के साथ बर्तन एवं अन्य सामग्रियों का दपनाया जाना मित्यूं के बास जीवन में विश्वास करना यानि कि मलने के बाद उसके साथ बर्तन और कुछ अन्य सामन करीव दपना दी जाती थी इसका मतलब होता है कि आदमा आत्मा परभरोसा करती थे कि उसे आंगे जरूरत पर सकते सबों को उत्तरदच्छन दिसा में लिटाना धार्मिक विश्वास का गोता है कि आप लोग नहीं कहते हैं अभी कि अगर कहीं बिल्ली काट जाए तो आप रोख जाते हैं यानि कि धार्मिक मानताओं को मानते हैं लोग दो सबों का एक साथ गाड़ा जाना है पुरुष की मित्तिव के बाद संभव था इस तरी का सत्तिमा सिंदु गाटी की प्राचेन संस्किति और आज के हिंदु धरम के विग जियव सम्मन्न का प्रमार पत्थर पेट पसु की पूजा से मिलता है यानि कि आप लोग सिंदु गाटी सब्विता को हिंदु धरम मान बैठे हैं अब आपकी सिंदु सब्विता की स्थलें इनसे आपका कुश्चन्स पूच लेता है इन्हें आप लोग चार्ट की रूम में बना कर रख लें या आप जहां पढ़ रहे हैं वहां लगा लें ठीटेट यह नदी सागर हैं खुदाई बरस होगी जगय का नाम वो उत्खनन क करता है जैसे आपका हडपा स्थलें इसकी खुच किसने की दयाराम साहिनीन है यह कहां है हडपा सब्सक्राइब मांट गुमरी पंजाब पाकिस्तान में कभू इसकी खुच 1921 में किस नदी के तर परें रावी नदी के याद रखना हडपा सब बदा आपका रावी नदी के खेनारे हैं मोहन जोदुड़ू सिंद पाकिस्तान में है इसकी खुच आपकी 1922 में राखल दास बनर जी ने की है यह आपका सिंदु नदी के तर पर है तिया आमरी इसकी खुच 1929 में हुई एन जी मजूंदार ने इसकी खुच कि चन्ही देड़ू इस सिंद पाकिस्तान म है इसकी खेज 1931 में एन जी मजूंदार ने की यह आपका सिंदु नदी के तर परिष्टेत है सूत कांगे डोर बलुचिस्तान पाकिस्तान में है 1927 में इसकी खुच सर औरेल इस्टिन ने की थी आलमगीरपूर मेराट उत्तर फिदेश में है यूबी में इसकी खुच 1952 से पच्पन के बीच हुई यह अगदत सर्मान है यह आपका हिंदन नदी के तर पर है किसके हिंदन नदी के तर यह आपका रोपड यह आपका पंजाब 17 तर पर है 17 नदी के तर पर 1950 से पच्पन के बीच हुई इसके खुच करता थे बीवी बीवी लाल और यह अगदत सर्मान रंगपूर ए गुजरात मादर नदी के तटपर है 1903 में इसकी खोच हुई इसके जो खोच करता थे वो थे मादर सुरू वत्स एवं रंगनात राव काली बंगा यह आपका हनुमानगाड राजिस्थान में है इसकी खेज खोच 1953 में हुई डॉक्टर ए गोस ने इसकी खोच करता एप एक खांग थे लोथल की बात करेंगा तो आपका एहमदाबाद कुजरात में है 1955 से 63 की वीश्थ में हुई इसके खोच करता आपकी एस आर राव है और मादर सुरू बस्त भोगवा नदी के तट प्रहिए फिर आपका प्रभास स्पार्टन हो गया 1956 संदावन में इसके खोच करता आपके जेपी जोसी थे बनवाली हिसार हर्याडा में इसके खोच करता थे आपके डॉक्तर आर एस बिष्ट फिर आपका बाला कोट है इसकी खोच 1989 में होई जोर्ज एप डेल्स ने की थी अरब सागर की तट परहिए दोलावीरा भारत का सबसे बड़ा हड़ापा काली है इसके खोच करता थे जेपी जोसी कबकी उननी सो सरसाटर शुट है दोलावीरा गुजराद डॉक्तर आर एस बिष्ट उननी सनब्वे एक आनवे में की थी इसकी खोच ठीक है एते आपके हरपा गाली इस्थल पर मुख अब अगर अन्नमात्मूर इस्थलों की बात करें हम लोग तो मेहरगर आपका वलुचिस्ता पाकिस्तान में है डेरा इसमाइल खान एक पंजाब पाकिस्तान में राखी गड़ी हर्याडा में मांडा जमुकस्मी राज में रोजीडी और प्यवास पातान आपका गुजरात में कहा है गुजरात में तो चली अब हम बात करते हैं बैदिक सभिता के बारे में हड़ाबा सभिता आपकी देख चूगे है अब चलते हैं बैदिक सभिता की और तो याद रखिए आप लोग टपिक वाइड टपिक यानि की चेप्टर वाई चेप्टर पढ़ते तो यह चेप्टर जैसे ही कहत्म हो जाया करेगा कुछ टाइम रेष्ट कर लिया करेगा उसके बाद आंगे बढ़ लिया करेगा बैदिक सब्विता की बात करें तो इसका समय रहा है 1500 इसापूर्व से 600 इसापूर्व यानि की 1500 BC से 600 BC बैद बैद सब्द का अर्थ होता है ग्यान भारतीय परम्परा में बैदों को अपर रूसिय कहा जाग गया ब्रममा ने कुछ रिषियों को मन्तरों का पेरिकास दिया रिषियों ने अपने सिस्सों को बताया कलांतर में बेद ब्यास ने इस ग्यान को संक्लित कर लिया जो ब्रह्मा ने कुछ रिसीयों को मंत दिये फिर रिसीयों ने अपने सिस्सों को दिये और कलांतर में इनी मंत्रों को किसमें बेद ब्यास ने संक्लित कर लिया एक जड़े इस कारण बेदों को सुरोती भी कहा जात है रेखवेदिक काल 1500 इसापूरव से 1000 इसापूर क्खागोलिय तर जर्मन भारत बइत PIEC की रचाहें 445 से पचीष ऊपूर मैं संक्डित की गई थी मैंने बताया आप को कि आप जितने भी आपके हाँ किहाँ इतिहास कार हुए प्रो समय तो इस समय किसी और बुख से देखाए अब आप वाखी सोचिये समय आपको क्या करवा दिया जाए कोई आपको बताये की अभी आज जैसे आप लोग जी रहें वर्तमान में यह यह दुद आने वाले कल में इतिहास ही होगा तो आपने कोई बुक्स लिखी फिर आपके किसी दोस्त ने कोई बाज़े आपकी इसी बढ़ोस इन बुक्स लिखी तो आगे जो इतिहास कार हों गए वो इन बुक्स को देखेंगे आपने अबने बुक्स में कुछ और लिखा दोस्त ने कुछ और लिखा तो सब लोगों की डेट डेटिंग अलगला होती रहेगी कोई कहेगा कि इतने वर्स पहले आपका जनब हुआ था कोई अलग डेट बताएगा तो रेकिवेद ये जुर्वेद और सामवेद को वैद्टे या फिर्ट्रई कहा गए है यस मैं याद रखी आपके साम अर् रेकिवेद में कितने मंडल हैं दस मंडल दस न अठाइ शुक्त हैं दूसरे सिसाथ मंडल तक को बंस मंडल कहते हैं दूसरे सिसाथ मंडल तक के मंदल को क्या कहते हैं बंस मंदल रगवेत का आठवा मंदल रगवेत का आठवा मंदल कन और अंगीरस बंस के को समर्पित है रगवेत के नौवे मंदल को सौम मंदल भी कहा जाता है रगवेत के नौवे मंदल को सौम मंदल कहा जाता है रिसी और मंदल, रिसी और मंदल, गृत्स मद, दुतिय मंदल, विस्वामित दुतिय मंदल, वाम्दिव चतुत मंदल, अत्री पंच मंदल, भाद्वाच सस्ट मंदल, वसिष्ट सप्तन मंदल, ठीक, याद रुखियों. आरंबिक बेदिक काल में वर्ड वेवस्ता बेवसाय पर आधारी थी आरंबिक बेदिक काल में जो आपकी वर्ड वेवस्ता थी ये बेवसाय पर आधारी थी यानि कि कहने का मतलब यह है कि आप अगर दूद बैशते हैं तो आप एक जाती के हो गए आप कहीं आपने देखा होगा कि जो सफाई करते हैं उन्हें एक जाती में रख दिया जाता था तो जो जॉन साब विशाय कहते हैं उन्हें उस विशाय में रख दिया जाता था उसाइणी में ठीक है रगवेद के दसबी मंदल में पुरुष सूक्त है, जिसमें चारों बर्णों, बरमण, छतिये, बैस और सूद, सूद को सबसे नीचे माना जाता था, उत्पत्ती का साप्च है, तो याग रखना दसवे मंदल में फुरुख सूप्त में का बैडन किया गया है, रिगवेदिक काली नदियों के हम लोग बात करें, जैसे आपक नाम हो गये करनी अनके यानि कि रिगवेदिक समय में जो नाम दीपराचिन नस वो है, और जो आधोनी की यानि की बरतमान समय में इन्हें क्या बोला जाता है, यह है, जैसे क्रूमू इसे कुर्रम बोला जाता है। याद रखिए आपका पूँच लेता है कि सिंदू का बर्तमान नाम रगवेदिक काल में क्या नाम था और बर्तमान में क्या नाम है इस तरह एकसी questions पूँच सकता है। तो आपको पता होना चाहिए कि रगबेद में इस नदी को किस नाम से जानते हैं और बलत्मान में इस नदी को किस नाम से जानते हैं यजूरबेद यजूरबेद आपका यग सूप्त की पिरमुक बिसेश्ता करमकांड है यानि कि यजूर बेद आपका यग से सम्बन देते, करम कांडों से यसमें पहली बार राज सूर और वाज पीं यग का उले का हुआ है यजूर बेद पद एबं गड दोनों में है ये कोश्चे से आपका कई बार पूँच लेता है यह जोर वेद आपका बेद पद्द और गद्द दोनों में है आरियों का आगमन 1500 इसापूर के पहले है आरियों का आगमन 1500 इसापूर के पहले बताया जाता है आरे सरप्रितम सब्द सेंदों पिदिस में लाए थे आरे सब्द कारत होता है सेष्ट कुल से किलासिकल संस्कित में आरे कारत होता है एक उत्तम व्यक्ति यानि कि उच्चकोटी का व्यक्ति सुदास ने अनारियों को पराजित किया सुदास ने अनारियों को पराजित किया था दस राज यूद ये आपका परुसनी नदी रावी के तट पर सुदास और दस जनों की बीच लड़ा गया था तो याद रखना दस राजी हो तो आपका किसना दी के किनारे रागया था पर उस नहीं जिसे आप लोग अभी राभी के नाम से जाने इसमें एक तरफ आपके सुधास साहब थी और दूसरी तरफ दस राजा ठीक है जिसमें अंतिम रूप से आपके सुधास की विजय हुई थ में लिए और इस तरफ रिथम सब्ते सेंदम उपदीश में लाए थी अर सब्त कह बैटा की सबसे महत्तून नदी सिंदू ओंड़े इस तरह से आपको कुष्चेंच बनेगा कि रेगवेदिक काल की सबसे महत्तून नदी कौन सी थी? तो आप बता सकते हैं इसमें सिंधु नदी. कौन सी? सिंधु नदी. रगवेत के तीसरे मंदल में गायति मंत का उल्ले किया गया है. ये भी क्वेश्चेन से आपका कई बार पूछा जा चुका है, वो कई परिक्छाओं में, कि गायति मंत का उल्ले किस मंदल में यानि कि दसवे मंदल में नदी सूप थे रगवेद में सरवादी पवित नदी आपकी सरस्तुती को नदीयों की माता कहा गया है रगवेद के रिचाओं के पढ़ने वाले रिसी को होद कहा जाता है रगवेद के रिचाओं पढ़ने वाले रिसी को क्या कहते थे करता को अधिर्वियों कहा जाता है या जूर बेद के फाठी करता को अधिर्वियों कहा जाता है साम बेद के पाठ करता वो उद्ल उद्ला गात यानि कि उद्ल गाता कहा जाता है सबसे नया वेद अथर्वेवेद है यानि कि सबसे बात का वेद अथर्वेवेद है अथर्वेवेद में वैद्तेई में नहीं सामिल किया गया अथर्वेवेद को आपका वैद्त्रई में नहीं सामिल किया गया अथर्विवेद में आपका ज्यादा जादू टौना तंतमंत का उल्ले किया गया है तो पूछे अगर कोई की जादू टौना और तंतमंत से संब्धिक कौन सा वेद है तो आपको बता देना है अथर्विवेद वेदों की टिकाओं को ब्रह्मण गिरंद कहा जाता है फिर आपके बेद उपवेद और उनके रचनाकार दिये गए हैं देख लीजे यह आपके बेद हैं उपवेद हैं और यह रचनाकार हैं रगएद ईरवेद धनवंत्री इसके रचनाकाहें यजूर भेद धनवेद विष्वामित्ति से जमेद गंधर भीएद भरत मनी रचनाकाहें सिल्प वेद बिस्त कर्मा इसके अनूर स children स्वMe तो भया नकाख रिक बैदिक काल का समाज कभीली की रूम में संगटिता है कभीली के रूम में रहता था इस समय आर्यों का प्यारमी गीवन मुखता पसू चारक था किर्सी उनका गौण धन्दा था यानि कि कह सकते हैं कि इस समय आपका पसू पालन पसू चारक हुआ करता है किर्शी को इतना महत्व नहीं देती थे लोग भरत्पुल के पुरोहे वसिष्ट थे आरेयों ने गोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रत्थों का प्रयोग किया सरव वितम आरेयों ने गोड़ों द्वारा चलाए गए रत्थों का प्रयोग किया रेगबेद में आपकी 21 नदियों का जिक्र मिलता है आरेयों की सरवादिक प्राचीन संस्ता विदत थी त्रेश लोगों की संस्ता को सम्ती कहते थी राजा को चुनने इवं पंचीवत करने का अधिकार यानि कि हटाने का अधिकार सम्ती को हुआ करता था तो इसको आप लोगतंत की तरह ले सकते हैं यानि कि अगर राजा काम सही नहीं कर रहा है तो उसे हटाय हुई जा सकते था तो सुच सकते हैं आप लोग रगवेदिक काल से लोगतंत की वेवस्ता निव पढ़ने लगी थी रगवेदिक काल में पुलिस को उग गए तथा गुप्चर को इसपस कहते थे उनी कपड़े को सामुल कहते थे उनी कपड़े को क्या कहते थे सामुल तमबाकू का ज्यान बैदिक काल की लोगों को नहीं था यह अच्छी बात है तमबाकू का ग्यान जो आजकल आप लोग देखते हैं इसका ग्यान वेदिक काल की लोगों को नहीं था इंद रिगवेदिक काल के सबसे पितापी देवता थे जने किला तोड़ने वाला कहा जाता था जो इंद साहब थे यहानी की बहुत बलवान वेक्ती थे उस समय की देवता जने किला तोड़ने वाला देवता कहा जाता थे रिगवेद में इंद के लिए सरवाधिक 250 बार उलेक हुआ है तो रिगवेद में इंद के लिए सरवाधिक 250 बार यानी की उलेक हुआ है कुछ आपके किर्शी समन्दी सब्दा बली हैं लांगल हल को कहते थे फृरस बैल को कहते थे और बरा जोत्ते वblem सिता हल से नली बनिनालिया अवट कुगा को कहते थे परजन बादल को कहते थे करीज वोवरखात को कहते थे इस्तिवी एक अनाज जमा करने वाले कुठार को गयते थे किनांस हलवाहे को करते थे ठीक है यह आपकी किर्सी समन्नी है कुछ महत्पूर सब्द थे उत्तरवैदिक काल के सरवादिक पिता भी देवता प्रिजापती थे रेगवैदिक काल के इंद साहब थी और उत्तरवैदिक काल के सरवादिक पिता भी राजा देवता यानि की प्रिजापती साहब थे सूतों के देवता पूसन थे जो पसुओं से भी समढ़ते हैं आसरम व बन जाने की सन्यास बनने की संध्यासी बनने की घरवसाने की इन सभी का उल्लिक आस्रम का उल्लिक छंदोग उपने सद में मिलता है आपको राजा कप्रमुक सलायकार पुरोहित होता था आरियों के मनुरणजन के मुक् साधन थे संगी रतदोर घुरदोर धरतकीडा हुआ करते हैं तो आप भी अपना टाइम پास कर जाते हैं इसी तरह वो अभी अपना टाइम पास किया करते थे रिगवेन में नाई को वप्ता कहा जाता था बैदे क्यों मैं राजय अपनी जंता से जो करबसूल करते थे उसे वली कहते थे यानि कि क्या कहते थे जो कर यानि कि टेक्स लिया जाता था जैसे आज आप लोग income tax कह लेते हैं इसी तरह उस समय कर लेने की विवस्था को क्या करते थे वली सरपितम कर लगाने की विथा उत्तरवेदिक काल में शुरू हुई यानि कि सब से पहले सरपितम कर लेने की tax लगाने की विथा कप्यारम हुई उत्तरवेदिक काल में तो मगद में निवास करने वाले लोगों को अथर विवेंद में व्रात कहा जब गया है एक बात हमेशा याद रखिए कोई नई विवस्था नहीं है आपके यहां राजा चुने जा रहे हैं फिर विधायक को चुन रहे हैं आप MP को चुन रहे हैं तो यह कोई नई विवस्था नहीं है बस इतना फरक है कि उस समय आपके जो भी चुने जाते थे वह इमांदर थे वह आपकी भलाई के लिए जीते मरते थे लेकिन आज के तुम्हारे लिए छोड़ी है वह अपने बाप के लिए भी नहीं जीएंगे बैदी कारियों का मुख भोजन दूद और उसके उत्पाते यानि की दूद से बने उत्पात क्योंकि पसु पालन होता था तो दूद की इनके पास कोई कमी नहीं रहती थी जो कि सत्तु को दही में मिलाकर करव नमक्खाद बदार्थ बनाये जाता था सत्तु आप लोगों में से कितने लोगों ने खाया कमेंट बॉक्स में लिखना आए आपको कि सत्तु कितने लोगों ने खाया है बैदिक काल में जो, ग्यम, मूंग, तिल, उदर, आधी पिरमोक, अनति रेगवैदिक कार्यों को बढ़ी गरी, कोमार, बुनीकर, शरमकार, रधकार, श्तवर्डकार आदी के बारे में मालूम था परन्तु उस समय लोहार गरी की जानकारी नहीं थी परन्तु उत्तरवैदिक काल में लोहे की जानकारी आरेयों को हो गई थी तो आपका जो लोहा होता है, लोहे की खोज सरफ पितम उत्तर बैदिक काल में होती अतरंजी खेडा से, इस पॉइंट को आप लोग याद रखना में, ना तो लोहा आपका पासाण काल में मिला कही है, ना आपका सब बता हडपा सब बता पे, ना ही रेख बैदिक काल में, लो अथर विवेद में सभातता सम्तिक्यों पिज्यापती की दो पुत्रियों के समान माना गया है अथर विवेद को ब्रह्मा विद भी कहा जाता है इस तरह से आप लोग पॉइंट पकड़ना सीख लीजे कि किस तरह पूँचे जाएगे जिस तरह गुमा गुमा की कुश्चेंश पूँच सकते हैं अगर यह आपको पॉइंट पकरना आ गया और कुश्चेंश बनाना आ गया तो आप लोग कोई भी कुश्चेंश सौल करने की इस्तिती में हो जाएगी जैसे यहाँ पूँच सकता है कि अथरविवेद को दूसरे नाम से जाना जाता है तो आप लोग कह सकते हैं ब्रहमा बेद या फिर पूँच लेगी ब्रहमा बेद किस बेद को कहा जाता है तो आप अथर बेद अब कहा चूटेगा आपका कुश्चेंश यह जोरवेद पर विद्वानों ने सरबादिक भास लेखे हुए हैं अगस्त रिसी ने दच्छन भारत का आयकरन किया यानि कि अगस्त रिसी ने दच्छन भारत में आरेओं को ले गए आगे हैं आपका यह विवाद है आरेओं का मूल नवास को लेकर कई विद्वानों ने कई तरह की विचार दिये जो आपके मैक्स मूलर थे इन्होंने कहा कि मदेशिया आरेयों का मूल निवास इतान है वेक्टिया जो आपके बालगंगादर तिलक साहब थे इन्होंने कहा कि उत्री दुरू आरेयों का मूल निवास इस्थांत दयानंद सरस्ति इन्होंने का कि तिबबत से तिबबत पर आरेयों का मूल निवास इस्थांत गंगानाथ जहाने ब्रह्मरेशी देश एल डी कल ने कस्मीर तता ही बाले चित गाइल्स ने हंगिरी अत्वा डेने उग न दी गाइडन चाइल्ड मेर पीक ने दच्छडी द्रूस पैनका एवं हाड ने जर्मनी डॉक्टर अभीनाश चंद दामदास ने सब्त सेंदों के दीज कहा ठीक यह आप लोग याद रख ल अन प्राचीन सब्दावली उड़दर अनाज नापने वाली पात के लिए किसका उप्यों किया जाता सा उड़दर गोरी बहस को कहते थे गोरी होता फ्रात्ना करने वाली प्रोहित को क्या कहते थे होता उदगाता सामबेत का गयान करने वाली प्रोहित को क्या कहते थे आप प्रभ्रम्मा यग बिदी पूर्व कराने वाले अध्यक्ष को प्रोहित को कहते थी आप लोग ब्रहि चाबल को क्या कहते थी बहि तक्चल बढ़ई को कहते थी निस्क मुद्राओं के लिए उपरुक्त सब्दे निस्क वरज पती चारा गाहे का अधिकारी होता था वरज पती रिगवेद में चत्रीय के लिए राजनन सब्द का प्रयोग किया जाते यानि कि रिगवेद में आपकी चत्रीय जो हुआ करते थे मुराजा हुआ करते थे रेगवेदिक काल में पर्दा पिता नहीं थी। रिग्वेदिक काल में पर्दा पिथा नहीं थी, इस काल में इस्तरियों की दसा बहुत अच्छी थी, याद रखना सबसे इतर्पायब का मद्द कालो, फिर चाहे आधोनी कालो, फिर चाहे आपका प्राचीन कालो, सब में इस्तिती इस्तरियों की अच्छी रही है रिग्वे काल में रिगवैद काल में सतिपिथा नहीं थी परदा पिता भी नहीं थी परदा पिता का उल्लेग बैदि काल में नहीं मिलता है कहीं भी याद रखिए तो रिखबैदी देवताओं की बात करें तो आकास की देवता थे सूर गोस मित पूसन विश्नुवुसा अस्वन सावित आदित आदि अंतरिक्ष की देवता थे इंद मारूत रोध बायू परजन आदि पितवी के देवता थे अगनी सौम पितवी बरस्पती सरसुती यह आपके पितवी के देवता थे बैदिक काल में नेवक पिता पिछली थे क्या थी नेवक पिता पिछली थे इस नेवक पिता का मतलब यह था कि किसी औरत का पती मर जाता है तो वो एक बच्चा होने तक किसी अपने निकट संबंदी से बिभाय रचा सकती थे एक तरह से संबंद बना सकती थे इसे नियुक पिता कहा जाता था सत्पत ब्रह्मर में पत्नी को अर्दागनी कहा गया है रिगवैदिक काल में दास पिता का पिचलन था गाई को अगन्या यानि की ना मारने योग माना जाता था तो रिगवैदिक काल में आप गाई को सबसे पवित्य पसू माना जाता था गाई के लिए इस समय योद भी होते थे किसी की हैसियत अगर देखनी होती थी तो गायों की संक्या से उसकी हैसियत ना पी जाती थी समझ सकते हैं और आज किसे देखकर करते हैं आज तुम्हारे बास कितनी गाड़ी हैं कितने गोड़े हैं गूरे मतला समझ सकते हैं आप वह भी लग बड़ी जाड़ी हैं। इस से आपकी ओक्ता चलती हैं। किस तरह से आप लोग कपड़े बहंते हैं। दो रिग्वेदी काल में सैवत परिवार की पिता थी। यानि कि एक परिवार में रहना। और आप आप लोग क्या करते हैं कि साधी होती हो दूसरे दिन तिसरे दिन अलग होने की विचार आने लगते हैं यानि कि परिवार खुले कर नहीं चल सकते थे उस समय सेयूख परिवार में रहते थे लोग ओम सब्द का सरफितम उलेक बेहदारन अपने सद में मिलता है एक क् कई वार पूंचा गया वो सामान जानकारी के लिए भी आपको यादोना चाहिए ओम सब्द का प्रयुक सरपितम वेहधारन उपने सद में मिलता है सत्य में उजयते एव कुश्चन से भी आपका कई बार पूंचा जा चुक है सत्य में उजयते सब्दका उलेक मुंडुक उप जयके बेद में मिलता है लेकिन इनसान इन बातों को कभी समझ ही नहीं सका है कि पाप क्या होता है सुररब तक नर्व क्या होता है मैं कहीं देख रहा था तक वही बढ़ी बहुत्वांत ही सायथल बता रहे है थे कि हम ब्तला से मानते ही नहीं बस दिवाखावे लिए मानते हैं जब कहीं यग चल आओ या कहीं कुछ हो रहा हो तो वहां बड़ी भक्ति दिखाएं जिसे इवार्ण निकलेंगे अपनी देश दुनिया की मोई भाया ने लग जाएगे। तो महा भारत काल में अनारह जातियों को पनी या फिर दास कहा जाता था। रकबेद में रकबेध में बेद या फिर चिकरसक को भेश चिफ्षक कहा जाता। तृत कुन्यतिक विवस्था का नियामक कहा जाता है अगनी देवता मानों के बीच मद्धेस्थ की भूमिका निभाने बाला देवता अगनी देवता और मानों के बीच का मद्धेस्थ यानि की विच्वलिया की तरह हुआ करते थे मरूत को तूफान का देवता कहा जाता था प्राचीन वारत के दो महाकापद थे एक रामाइड दूसरा महाबाद अगर इसको आप लोगों ने जान लिया तो आपको किसी के सामने उच्छ हाथ पहलाने की जरूरत नहीं हो रहे पहला आपका रामाइड रामाइड आपको इंसान किस तरह से जिंदगी होती है उसे जीने की कला सिकाती है वैदिक लोगों द्वारा ताभा का प्रियोग पहले किया गया था ये आपका ताभा साण काल में प्रियोग होने लगा था अब बात करते हैं लोग रिगवेद में सब्दों का उलिक यानि की बारंबार था तो ओम ओम का उप्ययोग आपका दस्सोटाइस बार किया गया जन दोसोपचत्तर वर्ण तेईस राष्ट दस बार गड़ छ्यालिस पूसन आठ बार ग्रे नब्बे माता दोसोचोंतीस राजन एक वरुन तीस वरुन तीस सूर दस और रुद तीन ग्राम तेरे चत्रिये नो बार सभा आठ बार अकनी दोसो बार गंगा जो आपकी नदी है इसका एक बार की बार बुले किया गया विस एक सो एकत्तर बार ब्रमड चोदे बार सोना या सोरी सेना वीस बार इन्द दोसो पचास इन्द का दोसो पचास गो का एक सो छेत्त अस्त्त का तीन सो पंद्र बार समुद्द का एक बार पिता का तीन सो पैंतिस सूद एक बार बिद्दत एक सो बाईज विशनू छे बार मिध एक बार का 120 वार यमना तीन बार किर्सी आपका 24 वार 24 तो यह था आपका रगवैदिक काल अब चलते हैं लोग उत्तरवैदिक काल की तरफ यह इसका समय काल रहा है आपका 10 एकजार इसा पूर्प से 600 इसा फूरुक के विज़ यानि कि एकजार बीसी से चैसो बीसी फुरात अद्विक स्रोथ की बात करें यानि कि चित्त थूसर मेदभांट इससमय प्रेयोग किये जाते थे लोगा का भी प्रेयोग होने लगा था इस्थाई निवास हो गये थे साहितिक स्रोथ की बात करें तो सामबेद याजुरवेद अथर्विबेद अरण्यक ओपनेशन लोहे की प्रेयोग की बात करें हम लोग तो अतरंजी खेड़ा सबसे पहले कहां मिला अतरंजी खेड़ा में 1050 इसापूर गंधार छेत में 1000 इसापूर में और गंगा यमना द्वाब में 820 में ठीक है चार पुराता द्विक इस्तनों की कुदाई हुए जखेड़ा हस्तिनापूर नोहे अतरंजी केड़ा में सरबादिक लोहस्त में ले हुए साथ सो इसापूर की लगबग लोहे का फिरसाथ उत्तर विदेह में हुआ था उत्तर वैदिक काल में लोहे को किस किस नाम से जानती थे स्याम एस किष्ण एस पैरप में उनकी राध्धानी आसंद नित वात थी कलांतर में हस्तिनापूर उनकी ही राध्धानी थी महत्कूर राजावा हुए जो उनके बारे में बात करें तो बालिक प्रितिपी राजा परिक्षित जन्मे जय अथरवेवेद में परिक्षित का उलिक मिलता है जर्मे जय ने एक नाग यग दो आपकी अस्सु में यग करवाई थे सुमे अंतिम कुरू बंसी सासक निच छूने बाड से विनश्ट होने के कारण हस्तिता पूर्की जबे कौसाम्भी को अपनी राध्धानी बनाया था देखे महावारत कुरू कुल का यूद नौसो पचास इसापूर में हुआ जिसके बारे में आप लोग पढ़ते हैं महावारत के गरह यूद के बारे में महावारत कुरू कुल के तो यह आपका नौसो पचास इसापूर के बारे में हुआ था इस काल में कबीलों ने जनपत रोग गेंड किया था जैसे भरत और पुरू ने मिलकर कुरू जनपत की स्थापना की तुर्बस एवं किरवी ने मिलकर पंचाल जनपत की रचन इस्थापना की मदद्वाप आधुनिक बरेली बदायू फरू का बाद पंचाल दासनेक राजाओं के लिए जाना जाता था मत्पोर सासक प्रवाहन जवाली थे अरुनी सोईत केतु इसी चेत से सम्मंदित थे क्या है गंगा यमना गंगा यमना द्वाप से आरेयों का विस्तार सरियों नदी तक हुए जिसके किनारे कौसल राजस्तित था आरेयों का विस्तार सरस्थी नदी से वडवती नदी के किनारी हुए और कासी की स्थापना हुई सदा नीरा जिसे गंड़क किनारे कहा जाता है इसके किनारे बिदेह मादों ने बिदेह की निव लाली थी बिदेहे मादों ने अपने गुरू राहुलकड की साहता से अगनी के द्वारा इस छेत का सफाया किया यह सत्पत ब्रह्मण में वाड़े थे एक आनी सत्पत ब्रह्मण में महाजनी पिथा की पहली बार जिक्र हुआ तथा सूतकूर को कुशी दिन कहा गह समय फुरोसार्थ मनुस के बहुतिक सुक एवं अध्यात्मिक सुक के बारे में किमद समंजसे तू धर्म नियाय सदगोड नेतिक्ता कर्दब्यपालन अर्थ अर्थ धन की प्राप्ति और मर्यादा से ओ काम धर्माचनर एवं सरिष्की की विकासे तू संतान पत्ति मोक्च जीवन चक से मुक्ति धर्म अर्थ काम मोक्च सत्पत ब्रह्मण में बारे पिरकार की राणियों का विवरन मिलता है कितने बारे पिरकार की रतनियों का पोनर जनम का सिध्धान्त सरपितम सत्पत ब्रह्मण गरंथ में दिकाई दिता है रगबेद में राजा के देवी अधिकारों की पुरू द्वारा गोशना मैं इंद हूं मैं बरून हूं तैत्रिये उपने सत्मे प्रजापती द्वारा इंद को राजा निपत की जाने की चर्चा मिलती है सुने योजित रूप में एत्रे बिरहमण में राजन का सिध्धान्त मिलता है सुनियोजित रूप से एत्रे ब्रहमण में आपका राजित्त का सिंधान्त मिलता है देवताओं द्वारा निरंतर पराजय के पश्चाद सौम को राजा निवत कर और उसके नेतित में जीतना राजा की सक्ती में बिद्धी एवं राजपत बन सानुगत हुआ सत्पत ब्रहमण में राजा की निर्वाचन की चर्चा निर्वाचन राजा बिस्पती कहला थे सत्पत ब्रहमण में आपका राजा की निर्वाचन की चर्चा मिलती हो इस निर्वाचित राजा को क्या कहते थे बिस्पती क्या कहते थे बिस्पती सद्वत ब्रह्मण में अत्याचारी सासक को तुरुष्ट हितु फुसायन के कुछ सेजन द्वारा सिंगासंचियो किये जाने की जानकारी यानि की जो आपके दुष्टकारी राजा हुगा करता था उसे हठाने का द्वरण दिया गया है तान्ड ब्रमण में प्रजाद्वारा राजा के बिनास के लिए एक विशिश्यग किये जाने का उलेख है सत्पत ब्रमण में अब राजा को राष्टिक कहा जाने लगा तुन निरंकुस्ता पूर्वग प्रजा की संपत्ति का उखो कलता था सद्पत ब्रहमण में राजा को बेसमता यानि की जनता का भग्चक कहा गया एत्रे ब्रहमण में राजा को उत्तर में बिराट कहा जाता था दच्छन में इसे भोज कहा जाता था फूर्म में इसे समराट और पश्चन में इसे सौराट उत्तरवेदिकाल में तीन आस्रम थी ब्रह्मचय, गिरस्त और बानपरस्त जो आपका सन्यास था एकलांतर में सन्यास नाम से चौथरा आस्रम भी इस अवस्ता कांग बन गया तो इस तरह आपका ब्रह्मचय, गिरस्त, बानपरस्त उसके बाद सन्यास चार अस्रम विवस्था बौधिकाल एवं सूतकाल में स्तापित हुए यम और नची केता और उसके बीच तीन वर प्राप्त करने की कहानी कठोप निसद में वरडित पिलती है चंदोक उपनिसद में इतिहास पुराण को इस्पस्ट रूप से पंचमवेद कहा गया है अथर विवेद में मवेसियों की विद्धी के लिए परातना की गई है उस्तर विदिकाल में गौत्पिता इस्तावित हुए उस्तर विदिकाल में ही मूर्ती पूजा का आरब हुए यानि कि मंदिरों का अस्तित आना सुरू हुए अथर विवेद में सभा तथा समती को प्रिजापती की दो पुत्तियां कहा गया था जवाल उन पिर नसद में पित्थमबार चार आस्रम के चर्चा हुई है एतरे बिरमण द्वार ववु विवाय के पिचलन का संकेत मिलता है विद्भा विवाय को पूत्त को देधी पत्त कहा जाता है सत्पत ब्रहमण में किरसी की समस्त विक्रिया का बरड़न मिलता है आपका काटक साहिता में 24 बैलों द्वारा खींचे जाने में हलों का प्रियोग किया गया यानि कि उलेख मिलता है यानि कि 24 बैलों की द्वारा इस समय हल खींचा जाता था और खेती की जाती थी उत्तरवेदिकाल में बेद विरोधी ब्रहमण बिरोधी धार्मिक अध्याप को सरयमण नाम से जाना जाता था अथरविवेद के अनुसार राजा को आयका सूले बाभाग मिलता था सत्पत ब्रहमण में एक स्थान पर चत्रियों को ब्रहमणों से सेश्ट बताए गया अथरविवेद में सिचाई की साधन की रोम में वैडापूप नहर कोल्या का उल्ले मिलता है अथरविवेद में परिच्चित कुमित्ति उलो का दियुता बताया गया है चंदोक उपनसद में एक दुर्भी का उल्ले मिलता है यहां आपका सिंदू सब्वता और बैदिक सब्वता में अंतर दिया गया है तो यह आपकी बैदिक सब्वता हो जाती है यह आपके सिंदू सब्वता तो याद रखिए जो बैदिक सब्वता थी यह गिरामीड सब्वता थी आपकी और जो सिंदू सब्विता थी नग्रिय सब्विता थी और बैदिक सब्विता में लोहे से बने उपकरण प्राप्त हुई सिंदू सब्विता में लोहे से बने उपकरण प्राप्त नहीं हुए यानि कि सिंदू सब्विता में लोहे की खोज नहीं हुई थी लोहे की कोज आपकी उत्तर बैदिक सब्विता में हुई गोडा एक मत्पूर पसू था बैदिक काल में और सिंदू सब्विता में आपको पता होगा कि गोडे की निश्चे साक्ष नहीं मिले थे समय बैदिक सब्विता में गाय को विसे सिस्थान दिया गया और सिंदू सब्विता में मुद्राओं पर गाय कांकन नहीं है यानि कि इस समय गाय का साक्ष नहीं मिले बैदिक सब्विता में मूर्ति पूजा की निश्चे साक्ष नहीं मिले और सिंदू सब्विता में मेड मूर्तियों और पासान मूर्तियों से पता चलता है कि मूर्ति पूजा होती थी सिंधू सब्विता में बैदिक सब्विता में आरे अस्त सस्त कबच जैसे उक्रण बनाना जानते थी सिंधू सब्विता में रक्षा उक्रण जैसी बस्तु में प्राप्त नहीं हुई बैदिक सब्विता में ब्राग का उलेक नहीं मिलता है हाथी का उलेक भी कमही मिलता है आपका बैदिक सब्विता में और हडपा सब्विता में मोहरों पर ब्राग या फिर हाथी का अंकन परियाप्त मात्रा में मिलता है समय बैदिक धर्म पुरुष दिवता पिदान था और जो आपका सिंदू सब्विता दिए अनिकी हडपा सब्विता तो यह मात्य देवी की पुजा का पिछलन जानदा था समय कह सकते हैं आप लोग एक तरह से कि बैदिक सब्विता पित्तात्मक सत्ता से सम्मंदी थी और सिं सोले संसकार यह आपको देख लिया करिए जो आपके फरीवार में बात चलती है न रहती है न हर जगे सोले संसकार यह हैं आपके सोले संसकार जनम से लेकर मित्ति तक के ब्यक्ति के सोले मत्पूर्ण संसकार सबसे पहले आपका गरवाधान संतान की प्राप्ति के लिए होत जात करम बच्चे के उत्पन होने पर किया जाने वाला संस्कार, नाम करन नाम रखा जाने वाला संस्कार, निस्त क्रमड, यापका पहली बार घर से निकलने पर बच्चे के, अन्य प्रासन नवजासिसों को गोजन के रूप में अन देने का बैरम किया जाता है, चूडा करम मुंदन संस्कार है, करड़ चेदन कान में चेद करना, विध्यारम सिक्षा प्यारम उपनेन यगो वीत धारन, बेदारम बेदकाद्यन प्यारम, केसांथ केसकांथ अर्थात मुंदन, समावर्तन सिक्षा की समाप्ति पर, विवाह साधी के समाई संसकार, अंतश्टी दाह संसकार, इसपिकार यह हैं आपके सूले संसकार, पदादिकारी देखते हैं आप, रत्निक निन, राजा, सैनापति, पुरोहेत मंत्री, यह वराज, राजा का बड़ा बेटा, महसी, पटरानी, सूत, सालती, ग्रामीडी, गाउं का मुख्या, चत्र, पितिहारी, संगीता को सद्यक्ष, यानि क्या जान्ची, भागदुद, कर संग रह करता, अर्थमंत्री, अप्छवाप, पांसिस के खेल में राजा का सहे होगी, पाला गल, राजा का मित्र, विदू सक, का पूरवज, तेंड पिकार के रेड, कौन कौन से हैं रेड, प्राचीन ग्यान, बिग्यान, साहति के पिती कर्तब पित्रेड, पूर्वजों के पिती कर्तब देवरेड, देवताओं येवं बहुती सक्तियों के पिती दायत फिर आपके हैं या पंच्यग पंच्यग, ये आपके यग हैं और जिस उद्देश से किये जाते थे ये उद्देश हैं भूत यग, जीवधारियों का पालन के लिए अथितियग या फिर नियग, अथितियों की सेवा के लिए व्रह्मा यग या फिर रिसी यग, स्वाध्याय के लिए दियो यग, अगनी में हावन के द्वारां दियुता को पिसन करने के लिए पित्यग, फित्रों का तरपन या फिर संतान उत्पत्ति के निमित के लिए पित्यग होता था राजाओं द्वारां जो यग करवाय जाते तो उनकी बात करें हम लोग तो इसमें आपका राज सोय यग, राजजावी सेख के समय यह यगिक अनुष्ठान किया जाता था जिससे प्रिजा में विश्वास सुत्पन होता था कि उसके राजा को दिब सकती तरापत है अस्सुमेक यग राजविस्तारेतु घोडे छोड़कर दिगवजई होने का पित्ति एक तरह से आप लोग दादागिरी कह लीजे से वाजपे यग रत्थों की दोड़का आयवजन राजा को सिष्टा का पित्ति होता है अगनी स्ट्रोम यग इसमें सरसात्वीक जीवन बित्त करते हुए जनकल्याड हेतु अगनी को पसुवली दी जाती थी ठीक है फिर आपका एतरे ब्रमड में वडित सासन पढ़ा ली पूर में समराज यहां की राजा को क्या कहती थी समराट पस्चि में सौराट यहां की सासक को क्या कहती थी सौराट उत्तर में वेराज बिराट दच्छिन में भोज भोज और मद्दीस में राज को राज कहती थी यहां की सासक को राजा अगर हम लोग विवाय की बात करें तो वेदिक काल में आपकी विवाय कितने पिकार की होती थे ब्रह्मा विवाय लड़की का पिता अपनी एक्षा से अपनी प्युत्री को किसी उपयुकत पत्ती को बिना कुछ पिती फल दे लिये देने का पिस्ताव करता था यह आपका ब्रह्मा बिवाय कहलाता थो यानि कि कोई दहेज महेज ना तो दिया जाएगा और ना ही लिया जाएगा दूसरा था आपका देव विवार पितापनी पुत्री पुरोहित को वेहाद दिती परे आपका आरे विवार बिवाय करने वाला पुरुस कन्या के पिता के पिती समान पिदर्शित करने के लिए नाकी पितीफल के रूम में उसे बैलों की एक जोड़ी देता था यानि कि बैलों का इस समय कुछ जाना ही महता था फ्रयापका प्रियापत्य बिवाय विवाय का पिस्ताव विवाहरतियों की ओर से आता था असुर विवाय विवाहरतियों पुरुष की ओर से लड़की के पिता को नगद या बस्तूं के रूम में पितिफल दिया जाता था यह पितिफल विवाय के बाद पती को लोटा दिया जाता था इसे आप लोग आज के विभाय की तरह खेलिजे असुर विभाय, गंदर विभाय, यह वर वुरी हालत है, प्रेम विभाय, माता पिता की अनुवति के नहीं, जो अधिकतर आप लोग देखते हैं, ठीर, यह वही है, यह कुछ आपके सही नहीं होते थे, यानि की नहीं माननता नहीं थी, लेकिन फिर भी कहां आप लोग माननता मानते हैं, मानता दू बहुत कुछ करने की नहीं है, लेकिन आप उसे मानती कहां हैं, फिर आपका राक्षस विभाय, कन्या का पहट कर विभाय करना राक्षस विभाय था, पिसाच विभाय, कन्या से व गंदर व विभाय केवल चत्रियों में होती थे राक्षस विभाय चत्रियों के लिए विए थे राक्षस और पिशाच विभाय निदनिये थे ब्रह्मणों के लिए सरे पिथम चार विभाय ही बेद थे यानि कि पिथम चार विभाय ही ब्रह्मणों में पिछले थे तरहें आपके बेदों के ब्रह्मड, अरन्यक, ओपनिसद, पुरोहित और अपवेद, यह आपके बेद हो गए, यह ब्रह्मड, यह अरन्यक, ओपनिसद, पुरोहित और अपवेद, रेक बेद, ब्रह्मड इसमें एतरे, कोसित की, अरन्यक एतरे, कोसित की, ओपनिसद, एतरे कोसित की प्रोहित होत और उपदवेद आयवेद सामबेद की बात करें तो तंड सडबिन्स अरण्यक चंदोक जेमनिय और उपनिसद चंदोक उपनिसद जेमनिय उपनिसद और प्रोहित इसमें उदगाता अपवेद गंधर उपवेद या जो अपनिसद बेहदारन उपनिसद और इसमें पुरोहित था अधरियो और उपवेद था धन उपनिसद तर आपका अथर विवेद इसे ब्रह्मडवेद गोपत इसमें अरनेक कोई नहीं और उपनिसद मुंडोक निसद पुरोहित ब्रह्मा और उपवेद सिल्पवेद थे ठीक है तो यह आपका हो गया बैदिकाल अब चलते हम लोग महाजनपत महाजनपतों का उदय है याद रखिए आपको गेप देदे कर पढ़ना है जब आप 15-20 मेंट पढ़ लेते हैं उसके बाद 5 मेंट के लिए आख बंद कर एक दिमाग ठंडा कर लिए यानि कि दिमाग को सांथ करकर 5 मेंट के लिए बैठ जाये करिए उसके बाद आप लोग फिर पढ़ेंगे तो आपको याद रह सकेगा कुछ ठीक है अगर चमता है तो 40-45 मेंट बैठ ठीए पढ़ते रहिए उसके बाद 10-15 मिनट आप लोग आराम कर सकते हैं फिर पढ़ाई कर सकते हैं इस तरह से आपको बाट लेना है एक पेज बना लीजिए पेज लीजिए उस पर आप टाइम टेवाल डाल लीजिए और अपने इस लेक आपके 16 महाजनपदों में बटा हुँआ था जो आपका भाहरत वर्स था यह 16 महाजनपदों में बटा हुआ था इन महाजनपदों का उलेक बॉध गरंत अगुंतर निकाय और जैनगरंध भगवती सूत तो याद रखना बॉध गरंत आपका अगुंतर निकाए और जैन ग्रन्त भगवति सूथ में महा जन्मपदों का उलेख मिलता है आको सबसे पहले बात करते हैं अगुंतर निकाए में उलेख आपकी जन्मपद तो इने में आपका यह जन्मपद हो गए यह आपकी राजधानिया हो गए यह च्छेत हो गया, तो यह पूछ लेता है कौन सा जनपद इसकी रादधानी क्या थी, तो आप लोग एक नॉर्मन ज्यानकरी यह रखिए, जनपद है अंग, इसकी रादधानी थी चमपा, च्छेत कौन था, भागलपूर, मोंगेर, बिहार, इस तरह से ले सकते हैं आप लो जैसे राज्य कौन हो गया, उत्तरपिदेश, इसकी रादधानी क्या होगी, उत्तरपिदेश, उत्तरपिदेश की रादधानी लखनव सोरे, उसके बाद च्छेत क्या होगा, पूरा उत्तरपिदेश, मतलब सभी जे मिला कर, तो यह उसी तरह हुआ करता था, प्रयापका अर्जनवत मगत। इसकी राधधानी थी गरे विज, राज गरे। इसका छेत था पतना एवं गया बिहार। कासी, इसकी राधधानी थी बराणडसी, बराणडसी के आस फास का छेत। इसमें सामलता कॉसल इसकी राध्धानी साकेत तरावस्ती पूर्वी उत्तरपिदेश इसमें संभिलित था वज्जी यह आपका गर्द तंतात्मक जर्बत था इसकी राध्धानी थी बैसाली यह आपका मुझहपुर की आसपास बिहार के छित था मल कुशिनारा पाबा इसकी राध्धानी थी देव अरियाओं उत्तरपिदेश इसके च्छित में सामिलते हैं चैदी, सुक्तमती, एमा, बुंदेलखंड, जहासी वाला एरिया, कुछ एमबी में पड़ता है, कुछ एमपी में पड़ता है, तो अपना अंगला जनपद है, वात्स, इसकी राधधानी थी कौसामबी, इलावाद उत्तरपिश, कुरू, इसकी राधधानी थी इंदपरिस् चेत, पंचाल, इसकी राधधानी थी अहचर्थ, कंपिल, आधुनिक पश्ची में पश्चम उत्तरपिश, चेत सामिल था, तरयापका सूरिसेंट, मत्रा इसकी राधधानी थी, मत्रा उत्तरपिश, इस चेत में सामिल था, गंधार, तप्चिला, पेसावद था कस्मीर, इ तक उत्तरपिदेश सीमा प्रांति इसमें साम्ल थे असमक दच्चन वारत का एकमात जनपत था इस तरह की आपका कुश्यन पूच लेगा अपसे मालवा और मद्धिपदेश इसमें सामिल था मत्स इसकी राधानी थी बिराट नगर जैपुर के आसपास का छित इसमें सामिल था आपका चीक है आँगे चलते हैं हम लोग कंबोज राज स्रेष्ट गोडों के लिए पिसे दे था जो आपका कंबोज राज था इस्रेष्ट गोडों के ससे देता चंपा का प्राची नाम मालनी था बजजी संग आठ कोलों का एक संग था पंचाल को वेदिक सब्विता का सरुफसेष्ट पितिनी धी कहा गया है वज्जी आठ राज्यों का एक संग था रामाईड से पता चलता है में कि तक्छिला तक्छिला की स्थापना भरत की पुद्ध तक्छ ने की थी भरत कौन राम की पुद्ध गौतम बुद्ध की समय अवंती का राजा प्रगोध था गौतम बुद्ध साहब की समय अवंती का राजा कौन था प्रगोध बुद्ध की समय कौसल का राजा कौन था पैसेंट जीत मगद का राजी विस्तार राज बिम्मी सार गौतम बुद्ध का मित्ध तथा सरक्चर था जो मगद राजी का राजा था बिम्मी सार एक गौतम बुद्ध साब का मित्ध था वस सरक्चर था बुद्यकालीन सरवादिक बड़ा एवं सक्तिसाली गरतंत, बैसाली का लिष्च भी गरतंत था, बुद्यकालीन 4 सक्तिसाली राच्तंत, कौसल, मगे दुवस्त, वत्स, अवंति, एक राच्तंत का एक सीधा सा मतल्व निकाल लेज़ेगा, कि राच्तंत में आपको पता रहत कि आंगला राजा कौन बनेगा? यानि कि जो राजा गद्धी पर बैठा हुए, वही चुन लेता है, गरतंत में यानि कि यहां जंता की भागेदारी रहती है, जंता जिसे चुनेगी वही राजा होगा, जंता की भागेदारी गंधार गंधार येवं कंबोज के छत्रियों को वार्ता सत्तेव जीवना कहा गया उत्तरापत मार्ग उत्तरपश्चिम से पुस्क लावती तक्छला से पाटली पूत तामलिपी तक जाता थे दूसरा पिसिद्व व्यापारिक मार्ग पश्चिम में पाटल से पूर में कौसम में तक जाता था तदुपरांत उत्तरापत मार्ग से समध्ध हो जाता था यानि कि मिल जाता था तीसरा मार्ग दच्चिण में पितिष्ठान से उत्तर में सरावस्ती तक जाता था चितूर्थ मार्ग ब्रेगु कच्चे से मत्वरा तक यानि कि उज्जेन उज्जेनी होकर जाता था दच्चिण मार्ग पितिष्ठान से सरावस्ती बहुत मत्कूर था यह इस ब्यापारीक म मार्ग पर ब्याबार की वह मूल बस्तुएं मुक्ता मड़ी हीरा सोना संग आधी के कारवाद चलते थे पूरवी तठपर तामिली पी एवं पश्चमी तठपर म्रगू कच्छ महत्पून पतन थे ठीक है अब चलते हम लोग प्राचीन का लीन धर्म देखते हैं इसमें आपका जैन हो गया बहुत बेश्चनाव सहभी इसाई इसलाम धर्म तो आप सभी आज सभी धर्मों को जान लेंगे तो सुरूं करते हैं हम लोग जैन धर्म से जैन परंबारा के अंसार इस धर्म में आपके 24 यानि 24 तीर्थ कर हुए जैन धर्म के पहले तीर्थ कर एवं संस्थापक रेशब देव थे तो आपको सबसे पहले क्या पॉइंट याद रखनाए इसके 24 तीर्थ करते हैं और सबसे पहले कौन थे जो संस्थापक ते वय रेशब देव अंतिम के महावीश्वामी कीन वाई निरगरंध कहला दिते तो अंतिम स्दे कर कों हैं महावीश्वामी पहले रेशब देव अगर हम लोग महावीर स्वामी साहब के जन्म की बात करें तो ये भी कुश्चेंस बन जाता है इनका जन्म पास्तो चालीस इसापूर में हुआ कहा हुआ बैसाली के कुंड गराम में हुआ या बिहार राज में अभी इस्ते थे फिर भी राज आपका बिहार पिछड़ा हुआ है बताई भगवान महावीर का जन्म होगा है वहीं आपका पिछड़ जाता है बिहार उनकी माता तिसला बैसाली के लिचवी गड़ राज के तर्मुक चेटक की बहनती मावी स्वामी को जंब ग्राम की निकट तर्जू रिजू पाली का नदी है कि तड़ पर ग्यान प्राप्ती हुई है याद रुखिए महावीर की पत्नीन का नाम यसोदा था महावीर साहब की पत्नीन का नाम यसोदा यसोदा से जन्म लेने वाली महावीर की पुत्री का नाम प्रियर दरसना था जिश्का विवाय जमाली नामक छत्रिये से हुगा था यह महाभीर स्वामी के पितम से से थे कौन जमाली यह दरका जैन दर्ब में पूर ग्यान को केवल ग्यान कहा गया है जैन दर्ब में पूर ग्यान को क्या कहते हैं केवल ग्यान पिता सिद्धार्थ ग्यातक चत्रियों के संग के पिदान थे उनके बड़े भाई नंदी वर्धन थे महाभीर स्वामी की मित्यू पावापुरी से में 468 इसापूर में हुई थी जनम होता है 540 इसापूर में और मित्य होती है 468 इसापूर में बॉद्धिसायत में महाभीर को निगंट नादपुत कहा गया है यह आपके महाभीर स्वामी से संबंदित कुछ मात्र उटतर थे सिद्धार्थ महाभीर स्वामी की पिता का नाम तुरसला महाभीर स्वामी की माता का नाम यसोदा महाभीर स्वामी की पत्नी का नाम प्रेये दर्षना महाभीर स्वामी की पुत्री का नाम जमाली महवी स्वामी के दमान पितं सिसका नाम जेन बिख्चुन को नगर नहीने की सिक्षा महवी स्वामी ने दी थी पार्फनात के साच चार बिट एहंसा नहीं करना अमेसा यानी की जूट ना बोलना आचोर यानि की चोरी ना करना आपरीगर यानि की संपत्ती ग्रहन ना करना और पांचवा चार आपकी रिसब देव ने जोड़ी और पांचवा जो ब्रह्म चर्था पांचवा बिरत ब्रह्म चै इंद्रिय निर्ग रहे इसे आपके महावी स्वामी ने जोड़ा था याद र जैंधरम का सबसे मात्पोर सिध्धान्त है यही बाद में आपके गांदी जी का सिध्धान्त बना लेकिन अभी देखो आप कि हिंसा ही हिंसा देख रही है जहां देखो जैंसायत को अंग कहते हैं जैंसायत को क्या कहते हैं अंग जैंधरम के मौलिक गरंथ 14 पूर्व कहलाते हैं जैंधरम के अनुसार निर्माट पराप्ति के लिए तरी रतन का अनुसीलन आवस्तक हैं जैंधरम का सबसे बड़ा केंद आपका चंपग नगरी है बात करते हैं हम लोग जैंधरम के 24 तीर्थ करों को देख लेते हैं आपको इन में कौन-कौन याद रखना है पहला रिसब्दिव इन्हें याद रखना है पहले तीर्थ कर कौन थे रिसब्दिव अजीत नात दूसरे संभावनात अभी नंदन स्वामी सुम्ति नात पदम प्रभू सुपारसुन चंद प्रभू सुबिधिनात सीतलनात सरयांस सुनात वासु पूजनात बीमलनात अनंतनात धरमनात सांतिनात कुन्थुनात अननात यठर्वि मल्लीनात मुनी सुब्रतनात नेमीनात अरिष्टनेमी पार्षनात महभी स्वामी, तो आपको फर्श्र याद रखी, और फिर लाष्ट याद रखी, पर आपको अगर याद रख सकते हैं, तो पूरे रख सकते हैं अप लोगों,इसमें कोई दोहरा नहीं से, थोड़ा आइडिया रखे, लेकिन अच्छे से याद रखना है इन दोह को, क्योंकि लाश्ट और पहला पूछ लेता है कई बार, तो वैसे तो आपको छोड़ना कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा फॉकस बढ़ा देना है इन पर, सुरुमें जैनियों द्वारा प्राकृत भासा को अपनाया गया था, बहाभű स्वामी ने अपना पिथम उपदेश राजगीर में पाली भासा में दिया था, तो इस तरह से लाइन में आपके दो कुश्चन्स बन जाते हैं मावी स्वार्मी ने अपना पिथा मुब्देश कहा दिया था राजगिर में किस भासा में दिया था पाली भासा में करनाटक करनाटक में जैन धरम को चंदगुप्त मौल ले गया था अब देख लिजे जैन सिध्धों की पाँच सेड़ियां तीर्थ कर जिसने मोक्ष प्राप्त किया हूँ अरहत जो निर्मार्ण प्राप्ति की ओर अग्गसर हो आच्यारे जोर जहन बिक्चू समू का प्रिमुक हो उपाध्याय जहन सिक्चक साधू सभी जहन बिक्चू बिक्चू आगे आपकी बात करते हैं सरवन बेल गोला में गौमतेसर की मूर्ती चामुन राय ने बनवाई थी तो याद रखना सेवन बेल गोला में जो गौमतेसर की मूर्ती है यह आपके चामुन राय ने बनवाई थी कलेंग राजा खारवेल तथा अजा सत्तू का पुत ओदायन जैन दरम की अनुवाई थी माभी स्वामी ने प्राकृत भासा को प्रिचार का माध्यम बनाए सुइत्तामबर उर्दीगंबर में बट गया था कि जैन दरम का पिसिद्ध सिद्धान्त स्यादवाद यानि की सब्त भंगी ज्यान या फिर अनेकांत वाद है जैनियों द्वारा सरी को भूंका रखकर प्रान त्यागने को सलेकना भी दी कहा जाता है जैनियों द्वारा सरीर को भूंका रखकर प्रान त्यागने को सलेकना भी दी कहा जाता है जैन मठों को वस्दी कहा जाता है महावीर की मित्यु के बाद सुधर्मन जो गंदर्व था जैन धरम गुरू पना जैन धरम में इसर इवं आत्मा की माननता नहीं याद रखे जैन में जैन धरम में इसर और आत्मा की माननता नहीं है यानि कि इस्वर और आत्मा को नहीं मानते हैं जैन्धरम जैन्धरम में रिसब देव और अरिश्ट नैमी का उल्लेक रिगवीद में मिलता है आपका विश्णु पुरान तथा भागवत पुरान में रिसब देव का उल्लेक नारायन के अउतार की रूम में मिलता है बद्दवाहू और उनके अनुवाईयों को दिगंबर कहा जाता है यह दच्छडी जनी कहे जाते हैं बद्दवाहू जो दिगंबर हैं इन्हें आप लोग दच्छडी जनी कहते हैं इस्तूल बद्द और उसके अनुवाईयों को स्वेतामबर कहा जाता है जो सपेद कपड़ उसे स्वितामबर जो नगल रहते हैं आपकी देगमबर जैन अनुसरुतियों के अनुसार पारसुनात को सौवर्स की आयू में संभीत परवर पर निर्माड पराप्थ हो जैन धर्मानुसार ज्यान के तीन सुरुत पित्यक्ष अनुमान और तीत करों के बचन हैं महा बीर के जीवनकाल में इद्दस गड़धर की मित्ति हो गई महावीवाग के बाद केवल सुधर्मन जीवित रहा था कारवेल की हाती गुफा की गुफाओं में परामिक जैन की आउसेश मिलते हैं जैन धर्म की पुनर जनम यम करमबाद में विश्वास करता था जैन धर्म इस दर्म आत्मा में विश्वास नहीं करता था लेकिन पुनर जनम और करमबाद में विश्वास करता था उनके अनुसार करमपल ही जनम तथा मित्तिव का करन है यानि कि जो जैसा करम करेगा उसी का फल में लिए राजिस्थार में माउंट आभू पर दिलवाड का मंदिर काफी पिसिद रहता है आप लोग भी चर्चा में सुनते रहते हैं जैन परंपरा के अनुसार अरिष्ट नैमी किष्णे के समकालीन थे चंपा के सासक ददी वाहन की पुत्री चंदना महावीर की पहली महला भिक छोड़ी थी अब इसकी बात कर लेते हैं संगीती एवी कुश्चन्स पूच लेता है पिथम जैन संगीती कब हुई है तेन सो इसा पूर में कहां हुई थी पाठली पुत्त में इसके अध्यक्ष कौन थी इस्थूल भद्ध किस किस समय हुए थी कौन सा सक था इस समय चंदगुप्त मौ इसमें क्या क्या कार हुए थी बारोंग बारेंगों का प्यडन जैन धरम के दो भागों ह mich Dark छिटांबर और दिगंबर तो याद रखना पहली जैंसल संगिती हुई आपकी पाटली पुर्थ में दूसरी बल्लेवी में अब हम बात करते हैं बौध धरम के बारे में बौध धरम की इस्तापना गौतम बुद्धने की थी किसने गौतम बुद्धने गौतम बुद्धने का जनम नेपाल की तराई में इस्तित कपिल वस्तु कि लुम्मिनी के राम में साक्ष कुल में 563 इसापूर में हुआ था तो इस लाइन में आपको कितने कुश्चेंस बन जाते हैं देखिए गौतम बॉध्ध कहा जनम कहा हुआ नैपाल की तराई में कफिल वस्तू कि लंबिनी गाउं में किस कुल में साक्कुल में कब 563 इसापूर में यानि की बीसी में बॉध्ध की माता का नाम महमाया जो कौसल राज तंत कौलिय बंस की करने आती बॉध्ध का अर्थ ज्यान होता है बॉध्ध का अर्थ क्या होता है ग्यान गॉत्व बॉध्ध को बॉध गया मैं फल्गू नदी के किनारे पीपल बैक्च के नीचे ज्यान पराप्त हुआ बॉध्ध का पालन पोसन उनकी मौस में मौसी प्रजापती महा प्रजापती गौती भी ने किया थो क्या हुआ का इनकी कुछ जनम के कुछ दिन बाद इनकी माँ चल वसें तो इनका जो जन पालन पोसन इनकी मौसी न किया था बॉध्ध के प्यारमिक गुरू अलार कलाम थे तथा उसके बाद राजगरे के रुध्ध कराम पुत्र ने पुत्र पुत्र से सिप्छा पिराप्त की नोने भगवान बुध्ध से सम्मंदित कुछ आपके तत्य दिये गए हैं ने ने भी देख लीजिए आप लोग अच्छे से महा माया गौतम बुध्ध की मा राहुल गौतम बुध्ध का पुत्ध चन्ना बुध्ध का सार्थी चोंद सुनार जिसका दिया हुए सुवर का मास खाने से बुध्ध साहब की मित्धी हुई थी यह वही है कंथक यह आपका बुध्ध का फ्री एक होड़ा है समझ रहे हैं इनके बारे में अगर आप कुछ जानदा ही जारना चाहते हैं फिर आपकी महावीर हों चाहे बगवान बहुत दूम तो NCEIT हम लोग बात कर रहे हैं उनके बारे में तो आप हिस्ट्री की NCEIT देख लें ठीक है उसमें आपका बड़े कहानी का रूप दे दिया गया है इनकी उसमें सब कुछ समझाए गया है सुजाता करुसक वाला बाला जिसकी दी खीर बुद्ध ने खाई थी प्रजापती मौसमी बुद्ध की मौसी पिथम बुद्ध भिक्चुड़ी थी अलार कलाम जिसे बुद् बुद्ध का चचेरा भाई थाए अस्वत वह पीपल व्यक्च जिसके नीचे बुद्ध को ज्यान पराप्त हुई थी इस्तूब महापरिनिर्माण के पितिक बैसाली यहां बुद्ध का अंतिमबर्सा काल बीता था साल व्यक्च जिसके नीचे बुद्ध की मित्ती हुई थी सुद्धो धन बुद्ध के पित्ता एवं साक कुल के मुख्य यह सोधरा बुद्ध की पत्नी थी राहुल बुद्ध की पुत्ते थे ठीक है अब बात करते हैं बहुत गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े कुछ महत्मूर पितिक हाती बुद्ध की गरब में आने का पितिक, कमल जनम का पितिक, साड यवन का पितिक, घोड़ा ग्रह तराक तुर्याक का पितिक, घर त्यागने का पितिक, पीपल ग्यान का पितिक, सेर समरिद्धी का पितिक, पदचन निरवाड का पितिक, इस्तू मित्तिव का पितिक बुद्ध धर्म ने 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 ब गौतम बुद्ध ने 29 बर्ष की अवस्था में क्रह त्याग दिया था है। बुद्ध के ग्रह त्रयाक की घटना को महा विहनी स्क्रमड कहा जाता है। बुद्ध साथ बर्ष तक विज्ञान की खुज में इधर उधर वठकने के बाद, सरपितम बैसाली के समीब, अलार कलाम, तता उदक, रामपुत, नावगदो गुरुओं से सिख्चाली थे। अलार कलाम सांक समदाई की अनवाई थे। महतमाबौद के जीवन से जुड़े चार द्रस, जिनने देखकर उन्हें वैराग की भावना प्रवल हुए। क्या है कि इनकी एक कहानी है कि इन्हें बच्पन से इनका जब जनम हुआ तो आपने देखा होगा जो महराजा होते थे राजा होते थे वो अपने बच्चों का भविस्त देखवाते थे जो तिसों से तो उनमें कई राजाओं ने बुला ये राजय बनेंगे, कई ने बुला ये संत बनेंगे, सादू बनेंगे, ठीक है, तो उसमें क्या होगा कि उन्हें बताये गया कि इस तरह की जो भी घटनाय देखें, उसके बाद ही संत बनेंगे, यानि कि भिक्चू बनेंगे, तो इनके इन्हें एक नई दुनिया में रखा गया था जिससे इन्हें लगे कि कोई मोई माया नहीं है यानि कि छोड़के ना जाए गर सीधी सीवास इन सभी से परिचेस नहों लेकिन क्या हुआ कि एक दिन कहीं ऐसा कोई उत्सव हुआ करता था जहां राजकुमार को जाना उचित यानि कि जरूरी होता था तो उन्होंने रास्ते में देखा प्रिथम दिरश बिर्द्ध को यानि कि इन्हें एक बिर्द्ध को देखा तो इनका जो सार्ती था रास्ट चलाने वाला तो इन्होंने पूछा तो उन्होंने कहा कि सबको बिर्द्ध होना है यानि कि बूड़ा सबको होना है तो गोतमबोत्ध बोले कि मुझे भी तो बोले हाँ फिर दूतिये दिरस्त इनने देखा एक ग्रोग ग्रस्त बैक्ति को यानि की रोगी को तो उन्होंने पूंचा कि ये क्या है तो कहा कि इस तरह आदमी रोगी होता है तितिये दिरस्त मिर्टक बैक्ति यानि की मरा हुआ बैक्ति आप लोग इने एकसर देखा होगा जब आप कहीं सन्यासी को देखते हैं या फिर मितिक बेक्ति को यानि कि मित्यू जिसकी हो जाती है उसे देखते हैं आप लोग तो आपके दिमाग में बड़े विचार आने लगते हैं आप देखते हैं कि यार सब मुएम आया है इसक दिन मुझे भी इस तरह से चला जाना है तो इनके भी मन में यहीं आया और यहीं चले गए निकल गए चैबर्स तक अथक परिसम एवं घोर तपस्या के बाद बैसाक पूरिमा की रात फल्गू निरंजना या पुनपुन नदी के किनारे पीपल के व्यक्षन नीचे सिद्धार्थ को ग्यान प्राप्त हुआ इसी दिन से भी तत्थागत हो गए याद रखी इसी दिन से वह बौध कहलाए इससे पहले उनका नाम क्या था सिद्धार्थ सहाब आगी चलते हैं उरोवेला से उरोवेला से बुद्ध सार्नात रिसी पत्नम एवं मर्ग दाव गए यहाँ पर उन्होंने पांच व्रमड सन्याजियों भद्री बप्पा असोजीत असागी महानाम तथा कॉंडे को अपना पितम उपदेश दिया जिसे बौध गरंथों में धरम चक विवर्तन नाम से जाना जाता है मात्मा बौध ने तपस एवन काल्पिक नामक दो सुद्रों को दो बौध धरम का सरपितम अन्वयाई बनाया बौध ने सरवादी कुपदेश सरावस्ती में दिये थे याद रखे बौध साहाब ने सरवादी कुपदेश सरावस्ती में दिये थे बुद्ध दर्म का सरवादी प्रिचार कौसर लाज्ज में हुआ था बुद्ध के पाँच पिरिये सेस्थे थे कौन-कौन से अनिरुद्ध, आनन्द, उपाली, सारीपुत, उमोगद, लियायान बुद्ध के पिसिद अन्वयाई सासकते विमिसार, पिसैनजीत और देन बुद्ध अपना पिड़िचार करते हुए बेव मल्लों की राधानी पावा पहुँचे जहां बेचुंद नामक लुहार की आमवाटका में ठेरे उसने बुद्ध को सूकर मच्छव खाने का कुद दिया इससे उन्हें रक्ता तीसार हो गया और भायानक पीड़ा उत्पन होई इसी के बाद इस बेदना के बाद भी कुसी नारा यानि की मल्ल गड़राज की राधानी पहुँचे यहाँ पर 483 इसापूर में 80 वर्ष की अवस्था में उन्होंने स्टरीर त्याग दिया इसे बुद्ध गरंतों में महा परी निर्मार कहा गया महा परी निर्मार कहा गया अगर हम लोग बुद्ध धरम के त्री रतनों की बात करें तो इसमें आपका बुद्ध धम और संग याद रखिए बौद बिक्षूओं के निवास के स्थान को क्या कहते हैं बिहार इनके पूजा इस्थल को चैति कहा जाता है बुद्ध ये चार आर सत्यते कौन कौन से दुख संसार में सर्वत दुख है तथा जीवन दुखों येवं कश्णों से पूर है दुख समुदाए पितेक वस्तू का कोई ना कोई कारण अवस्थ होता है जो दुख का भी कारण है दुख निरोद दुख का अंत संभव है दुख निरोद गामनी पिती पदा दुख के मूल अविद्धा अविद्धा के बिनास का उपाए अस्टांगिक मारव है ये आपके आरिके बुद्धि के चार आरिसत्थ है अगर इन बुद्धि के अस्टांगिक मारवों की बात करें हम लो समयक दिर्ष्टी समयक संकल्प समयक वाणी समयक कर्मांत समयक अजीव समयक व्यायम समयक श्मिति समयक समाधी है बौद दर्शन में केंदरी सिधान्थ पर चार आरिसत्थ एवं पितित समुत्पाद है चतोर्थ बौद संकती के बाद बौद धर्म को दो भागों में यानि कि हीनन है और महायान में विभाजित कर दिया गया था गौत्पाद्ध के जीवन की गटनाओं की बात करें तो महा बीनिस्कर्माड ग्रह त्रयाग की गटना यानि कि गह छोड़ने की गटना समबौद्धी ग्यान पराप्त होने की गर्णा, धरम चक पवर्तन, उपदेश देने की गर्णा, महा परिनिर्माड, निर्माड, यानि की धर्दी छोड़ने की फिक्रिया, मलने की फिक्रिया बुद्ध साहित के तीन पिटक हैं, कौन को से? स्तूत पिटक, इसमें आपके बुद्ध के धार्मिक बिचार और वचनों का संगरे किया गया, बीनाय पिटक, बुद्ध दर्शन की बिविचना और नियम दिये गया, अभी धम में पिटक, बुद्ध के दार्शने की बिचार, समझ सकते हैं आप लोग, ये आपके बुद्ध के जीवन की चार स्थल, कौनकों से लुम्बिनी जनम हुगा था यहां, बौद गया, यहां ज्ञान पिराप्ती हुई, सारनात यहां पितम धर्मों तेज दिया थे इनोंने, कुसी नारा यहां इनकी मित्ती हुई थी बुद्ध का जनम ज्ञान पराप्ती और महा पड़ि निर्माड वैसाग पूर्णी मागो हुआ था, कब वैसाग पूर्णी मागो अपने फिरियस इस आनंद के आग्रह पर, बुद्ध ने वैसाली संग में इस्तरियों के प्रिवेश को अनमती दी, अल्फ वैस्क चोर हत्यारे, रडी राजा के सेवक, दासी और रोगी बुद्ध संग में प्रिवेश से बन चिते अजीवक संपदाई की स्तापना मकली गोसाले की थी, किसने मकली गोसाले, यह संपदाई बुद्ध के समकाली था, पाँच बुद्ध, कौन कुछ से, कुकुच्छानंद, करक भंजन, करक भंजन के बाद आपका, कस्याप, साकमुनी यानिकि गौतम बुद्ध, मैते यानि की भावी बुद्ध अंतिम बुद्ध सामंत भद्ध होंगे संगे सभा का परिष्टाव पाठ अनुसावन संगे में पिरवेश ओप संपदा बौध धर्म की पवित दिशा है दच्चन बौध धर्म की पवित दिशा कुन सी है दच्चन बौध धर्म का पिर्चार पाली भासा में किया गया था बौध गिरंतों में संस्कृत का प्रियो आवी धम पिटक से प्यारम हुआ है ही नियान के दो भाग है वेवासिक और सोत्रांतिक बहुत धर्म के अनुसार इक्छा सब कष्टों का कारण है यह तो आप भी समझते होंगे यानि कि आपको भी ग्यान की परापती हो चुकी है बहुत धर्म के अनुसार इक्छा सब कष्टों का कारण है वह आप इक्छा ही तो रखते हैं कि हमारे पा हो ठीक है तो अगर एक चाय ना हो तो आपको कोई कश्ट नहीं होगा ना दुख होगा तो आप भी ज्यान प्राप्ति कर सकते हैं निर्मार बहुत धर्म का परम लक्ष है जिसका अरत है कि दीपक का बुझ जाना यानि कि छिवण मरन की चक से मुक्त हो जाना मिलिंद पनिहो पुस्तक मिलिंद के पिसन सो इसा पूर को एक बुद काब है जिसमें बारती यूनारी राजा मिनेंडर पिथम के पिसनों पर काउत्तर बुदं बिद्वान नांग सेंग का संबाद है बुद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्मूर प्रवाहो छोड़ा ये बर्ग थी इस्तरिया और सुद्ध बुद्ध को तधागत एवं साक्मुनी नामों से भी जाना जाता है जो आपके गौतम बुद्ध साहवें इन्हें तधागत और साक्मुनी नामों से भी जाना जाता है बुद्ध अनात्रमादी थे पर पुनर जनम में विस्वास करते थे यानि कि ये आत्मा को नहीं मानते थे फिर भी पुनर जनम में भरोसा करते थे कलांतर में महायान संपदाय को दो भागों में बाटा गया सूनिवाद, माद्मिक और विग्यानबाद, यूगाचार सूनवाद के पिवर्थक नागारजुन थे सूनवाद के पिवर्थक कौन थे? नागारजुन बिज्ञानवाद इसके प्रिबार तक थे मैत्रे नात बुद्ध वर्साकाल में वेलवन तथा जेदवन में निवास करते थे मांतुमा बुद्धने सरपिथम उरुवेला में तपेस्या की थी बुद्ध की अश्टांगीक मार्क का स्रोत तेत्रिय उपनिसत्या निर्वाण कु सरवब वनाने का लिए बुद्ध के दस्तील अहिंसा सत असत यानि की चोड़ी ना करना आप परी रह यानि की किसी पिकार की संपत्ति ना रखना मद्ध, पान यानि कि नसा न करना आसमय भोजन ना करना सुखदाई, विस्तरपन नहीं सुना धन संग्रे नहीं करना इस्त्रियों से दूर रहना नित्य संगी से दूर रहना और आप एक भी कमी नहीं बचा सकते हैं पता है? आज के इंसान में सभी कमी पूरी होंगे इनसे कोई छूटा नहीं होगा यही तो जिन्दगी बना लिया है लोगों ने इस टाइम में, बरतमान में इनी इसको लोगों ने अपने जिन्दगी यानि कि सब कुछ समझ लिया है समझ रहे? अब आप जबान होते हैं आपको समझ में नहीं आता है कि आप जवानी में यही भूल जाते हैं कि हम कभी मरेंगे आपने देखा होगा अकसर 24 गंटा है अपने दिमाग में कभी नहीं आता है कि आप मरेंगे साथ हम लोग समझ लिते हैं कि हमारे लिए इस्थाई हो गई है दर्ती लेकिन ऐसा नहीं है याद रखे सूत पितक को प्यारंबीक बौत धर्म का इन साइक्लोपीडिया कहा जाता है सूत पितक को प्यारंबीक बौत धर्म का इन साइक्लोपीडिया कहा जाता है बुद्ध्य के पूर्व जन्म की कथाएं, जातक कथाएं सूत पितक में बड़न थे बुद्ध्य के पांचे सीर सिध्धान का बड़न छंदोग उपनेसद में मिलता है तिबब्ब में बौध धर्म का पिर्चार करने वाले बौध भीक्चू पदम संभवते दिबवादना, दोहाखोसा, वजबेदिका तथा वाम साथ पाकसीनी मैंसे एक भारत में उत्पन सबसे बादवाला बौध धर्म का गिरंद वाम साथ पाकसीनी है इसके बाद आप देख सकते हैं यह आपका अगर कहीं पूच ले हीनयान और महायान में अंतर यह आपका हीनयान संपताय है जैसा कि आपको पता होगा कि बाद धर्म को दो भागों में बढ़ गया था हीनयान संपताय और महायान संपताय हीनयान महत्मा बाद द्वारा इस्थापित मूल धर्म है हीनयान महत्मा बाद द्वारा इस्थापित मूल धर्म है जबकि महायान इसका संसोधित रूप था ये महात्मा बुद्ध को एक महापुरस के रूप में मानते हैं और महायान वाले ये महात्मा बुद्ध को देवतुल उपासना करते हैं हीनयान वाले बुद्धी सत्त में विस्वास नहीं करते हैं लेकिन महायान वाले बुद्धी सत्त में विस्वास करते हैं। हिन्यान वाले इनकी धार में ग्रंत पाली भासा में हैं। जबकि आक्वे महायान इनकी धार में ग्रंत संस्कित भासा में हैं। हेनयान यह सन्यासी जीवन पर बल देते हैं बलकि महायान है जो गरस्त जीवन पर बल देते हैं यह लोग मूर्ति पूझा में विस्वास नहीं करते हैं लेकिन महायान वाले महायान साखा के अंतरगत बौद्ध की पहली मूर्ती बनी और इस सुर की रूम में पूजने की परंपरा यही से सुरू होती है आपकी हेन यान संपदाए प्रधानता दार्शनेक है महायान संपदाए सुद्धता धार्मिक संपदाए है आप एक बात समझ सकते हैं अभी क्या समझ सकते हैं कि अभी भी भगवान बना जा सकता है अब गौतम बुध्य को देख लिजे महाभी स्वामी साथ को देख लिजे एक कोई बच्पन से भगवान नहीं बन गए थे चलिए बगवान राम तो आपने देख लिए आगी बच्पन से चलिए राम है लेकिन ये तो अपने कर्मों की वज़े से भगवान बनी कि नहीं बनी आज लोग इने भी पूछते हैं इनकी मूर्तियां लगाते हैं तो आप अपने कर्मों की वज़े से राम बन सकते हैं बगवान बन सकते हैं आप भी अपनी वासना करते थे इसमें तारा आधी देवियों को महत प्राप्ता इसके सिद्धान्द मंजू स्री मोलकल्प गुहा समाजक नामग्रंतों में नेहित है असोक मिलांडर कनिस्क हर्थबरदन ने बहुत धरम के परसार में विशिष्ट युकदान दिया था बिहार एवं बंगाल के पालसास को ने बहुत धरम के प्रचार प्रशार में अधूतिय युकदान दिया था aye नालंदा तथा विक्रम सिलाविस विध्याले बौध सिक्षा के पिधान कहने थे हैं करमापा लामा लामा तिब्बत के बौध संपदाय के कंग यूपा बरग से संबंदि थे आपके अगर हम लोग चार बौध संगितीयों के देशों की बात करें जैसा कि आपको पता हुआ कि चार बौध संगितियां हुए पिधम में आपका बौध के देशों को दो पिठकों बिदय और सूथ पिटक में संकलीत किया गया दुतिये बौध्य संगीती में आपका अनुसासन को लिकर मदवीत की कारण बौध्धरम इस्थरवीड और महासंदीक में बट गया तितिये बौध्य संगीती में तीसरा पिटक अभी धम जोड़ा गया और चतुर्थ समिति की अगर हम लोग बात करें किसकी चतुर्थ इसमें बहुत धर्म का दो संपदा है हिनयान और महायान में बिवक्त कर दिया गया था ठीक है अगर बहुत इनकी डेट याद रख लेना अगर कहीं पूछ ले आपसे क्योंकि कभी भी कुछ भी पूछ सकता है पेपरों का कोई निये में सिलेवस थोड़ी है तुमारा की मतलब यही कोश्चन आएगा जो पितम आपकी संगिती हुई थी यह आपकी 483 इस्तभी में हुई थी यह हुई थी आपकी राजग्रह में इसके जो अध्यक्च थे वो थे महाकस्यप दुतिया संगिती हुई थी 383 इसापूर में कहां हुई थी बैसाली में इसके जो अध्यक्च थे वो थे आपके सावक मीर तितिया जो बहुत समिती हुई थी 251 इसापूर में यह आपकी पाटली पुत्त में हुई थी इसके जो अध्यक्च थे वो थे आपके मौक्र पुत्त तिस्स चत्थ बहुत संगिती हुई थी आ पाब की कस्मीर में कुंडलबन में इसके अध्यक्ष थे बसुमित एवं असुगोस ठीक है याद रखिए आगी चलते हैं बुद्ध ने मध्यमार्ग का उपदेश दिया बुद्ध पाबाग से कुसी नगर चले गए और यहीं पर सुभक्ष को अपना अंतिम उपदेश दिया बुद्ध अपनी मित्तिव के उपरां बुद्ध संग के नितित के लिए किसी को नामेत नहीं किया था बल्गी अपने उपदेशों धरम एवं बिनय को ही मारक दर्शन बताया अब यह आपकी जैसे कि हम लोगोंने बात कर ली है बुद्ध संग थी पिथम बुद्ध संग आपकी 388 इस्वापूर में हुई यह आपकी 22 साली में हुई थी साबाकामी इसकी अध्यक्ष थी काला सुख की समय हुई तिथियव बुद्ध संग थी 255 इसापूर में हुई पाथ ली पुत्त में हुई ये मौगली पुतिस इसके अद्यक्ष थी असो के समय हुए चत्थोर्त बौद्द संगिती आपकी इस्वी की पितम सताब्दी में ही ये आपकी कुंडलबन कस्मीर में हुई थी इसके अद्यक्ष थी वसुमित और उपाद्यक्ष थी आपके असोगोज किसके सभाए हुई थी कनिस्क की याद रखना है अपको ठीक है बुद्ध के अउसेसों की हम लोग बात करेंगर तो बुद्ध के अउसेस कुंडलब्यक्तियों ने आपस में पांटकर आठ इस्टूप बनाए थी अब बात करते हैं लोग आस्तिक सड़दर्सन का संचिप्त एक परिचाए दीख लेते हैं यह आपके दर्सन हो गए यह पिवर्तक हो गए यह अन बिद्ध्वान ब्याक्याकार पूड मेमानसा पिवर्तक जैमनी मेमानसा सूत अगर अन बिद्ध्वानों की बात करें तो सावर स्वामी प्रभाकर कुमारिल इत्यादी उत्तर मेमानसा बेदान्त इसके विवर्तक आपके बादरायन ब्रमा सूत संकराचार वाच इसप्रती रामानुज मादवाचार इत्यादी नियाय गौतम नियाय सूत अन बिद्ध्वान की बात करें तो वात्सयान उद्धयानार्चार जैन्दभट इत्यादी वैसे सिट काणाद या उल्लोक उलोक अन बिद्ध्वान इसमें पिसस्त पाद केसव मिस एवं बिस्वनात सांक कपिल सांक सूत इसोर किष्ण वाच इ इत्यादी योग पतंजली योगसूत ब्यास ठीक है यहाँ लोग देख सकते हैं यह आपके अन्य धरम मातेवं उनके संस्थापकें यह आपके संपदाय हो गया इस संस्थापक उनिके जैसे पसुपात पत पासूपत इसके जो संस्थापक थे वो उनका नाम था लकूलीस प्रयापके प्रत्य भिज्या इसके जो संस्तापक थे वो थे आपके वसु गुप्त, इस्पंद स्तार इसके जो संस्तापक थे वो थे आपकी कलत और स्वमानन्द, लिंगायत इसके जो संस्तापक थे बासव, आद्वेत, संकराचार एवं बादरायन, प्रयापका बिशिष तद्वेत एवं स्री संपदाय इसके संथा पक रामानुडचा चार थे ब्रह्मा संपदाय मादवाचार सनक संपदाय निमारका चार अजीबग मखाली भुसाल नित्तवादी पकुग कच्चायान अनिश्चववदी संजय विठलीपुत घोर अक्रियवादी पुरन कस्य भा अधिश्चा वाद ठीक है यह थे आपके धरममत उनकी सस्थाप तो यह आपका बहुत धरम हो जाता है फिर आपका बैश्णुद्रम जिसे आप लोग भागवत धरम भी बुद्द्ध है बैश्णुद्ध का उद्भाव गुप्तकाल में भागवत धरम को अधिगेट तथ अपने अंदर बिलीन करने का कार प्यारम किया गया विश्णु बहुत से स्थानिये देवताओं को देवताओं का सम्मिर्श्ण है विश्णु आपके बहुत से स्थानिये देवताओं का सम्मिर्श्ण है आवतारबाद की सिध्धान्त को वैश्णुद्ध के अंदर लोग देवताओं को सयोजित कर लोग करिये बनाये गये इसमया है बैशनव धरम के विशय में प्यारंभीक जानकारिये में ओपनिस्तियों से मिलती है जिसका विखास आपका भागवत धरम से हुगा है भागवत संपदाइका सर्वोची देवता वसू देव किश्ण है जिनकी आद जिनकी बाद में पहचान विश्णू के साथ की गई दच्छन भारत यानि की तमिल भूमी में भागवत अंदुलन का फिरसार बारे अलवारों द्वारां किया गया था भागवत संपदाय के प्रमुक्तत बात्ती और एहनसा है यानि कि अहनसा को अभी भी बहुत महत दिया जा रहा है अब आप ही लोग भूल चुके हैं अहनसा को अहनसा में बदल गए नत बरना बहुत पहले तक अहनसा चलती रही विचारे गांदी जी भी अहनसा पर चलते रहे लेकिन आपने उन्हें भी बोला दिया बक्ति का अर्थ होता है प्रैमाय निष्टा निवेदन अहिंसा का अर्थ होता है किसी जीव का बदनाकर्म बैशनावद्राम के प्रवर्तक किष्ण थे जो विश्णी कभीली के थे और उनका निवास इस्थान मत राथ किष्ण का उलेक सरप्तम चंदो गोपन सद मैं देव की पुत और अंगीरस के सिस्थ की रूम में होता है बिश्णु के दस अवतारों का उलेक जो विश्णु भगवान है आपके इनके दस अवतारों का उलेक मत्स पुरान में मिलता है अब आप पूछोगे कि विश्णों के दसावतार कौन-कौन से हैं तो आप यहाँ देख लिए सकते हैं अब आप पूछोगे कि विश्णों दर्म में इस्वर को प्राप्त करने के लिए सरवादिक माक्त बत्ती को दिया जाता था यानि कि विश्णों दर्म में इस्वर को प्राप्त करने के लिए आपको भक्ती पर द्यान देना पड़ता था विश्णों दर्म का सरवादिक विकास गुप्त काल में हुए ठीक है यह था आपका विश्णों धर्म सेव धर्म सेब धरम की उत्पत्ती वेश्णों धरम से भिन पिकार की अत्ती प्राची नतीत में नहित थी फूर बैदिक धरम अर्थात सिंदु धरम का मत्पून अबयव पसुपती महादेव की पूजा करना था इस देता दिवता को आदिम शिव कहे कर वैडित किया गया है और बैदिक धरम में पिसेश कर उत्तर बैदिक धरक में रुद्दिक को पसुपती महादेव का बैदिक पिती रूप माना गया है आपका सेव मत्थ उत्तर अपने सद्काल में उस समय सुइस्पस्ट तोर पर पिगट हुआ जब सिव की पहचान आतांकीत करने वाले बैदिक धिवता रुद्दि के साथ की गई शिव का अभी फिराय होता है मंगल में होना समझ रहे हैं लेंगी के रूम में सिव की ब्यापक स्थर पर पूजा होती है और यह पूजापकी अरपा सब्वता के समय से ही होने लगी थी सिपकी याद रखिए यह अभी वेक्ती तथा जीवन का स्रोत है और जिसके अंदर स्वभाविक रोब से बिखंडन एवं मित्यू के बीज बिद्दमान है इसत्री का पुजिनन अवयव यानि कियोनी सिपकी सकती का पिती निदित करता है और यह उसकी लॉकिक उड़्या का मान भी यह गोडे जब योनी तथा लिंग का एक साथ पिती ने धित किया जाता है तब यह स्रिष्टी के महान पिजनर सिधान्त की महत्त को दरसाता है कुछ पुरानों ने संपूर्ण स्रिष्टी की पहचान सिभ के साथ उसके पांच रूपों ततपुरुस, नामदियू, अगोरिस, साधोजात और ईसान के अधारना के माद्यम से किया है सिभ के पांच रूपों को पांच दिशाओं का सासक बताए गया है जिसमें आपका पाताल और आकास के चार बिंदू सामिल है इसमें और यह इस्तलिये बिस्ताड़ की पूर्टा को निश्चित करता है आपका आगे चलते हम लोग सिभ के ग्यारे रुद्ध अवतार कौनकों से कपिल पिगल भीम बिरुपाक्च बिलोपित बिलोहित सास्त अजिपाद अहीर बुन्दर अहीर बुधन संभू चांद और भाव सिभ के निमले के ताउतार है अरदनारी सुर नंदी सरव ग्रहपती नेलकंट साहव रसी दुरवसा महे सनमाल बिर्शव पिपलाद बैजनाद यतिननाद कृष्णदर्शन आउदे सुर विक्षु अरया यानिकि विस्विस्वर सुरे सुर ब्रहमाचारी सुनात तनाल टक सादू, बीवू, असुथामा, किराट, वीरवद, बहरो, अलमा, खांदावा, आदी सैमत के भावनात्मक पक्ष का प्रिचार नाय नारों द्वारा किया गये थो जबकि उसके सिध्धानतिक पक्ष को सैव बुद्धी जीवियों यानिकि आचारेओं ने पूर किया याचार अग मनत, सुद्ध तथा वीर सैव, जैब जैसे सैव, आंदुलोनों के स्रूपों से संब्दित थे अगहोर सिवाचार उनका सबसी यूग सिध्धान्दकार था सुद्ध सेवादियों ने रामानुज की सिख्छाओं को अपनाया और स्रीकांथ सिवाचार उनका महान ब्याक्याकार था मत्स पुराण में लिंग पूजा के पहला इस पर्ष्ट वर्डन मिलता है आपका याद रखना सिव धर्म की विकास की पिक्रिया में कुछ संपताय जैसे पसूपति कपालिक काला मुख लिंग आयत भादी कभी स्कास हुए है इसका वर्डन वावन पुराण में मिलता है आपका कपालिक संपताय की इश्ट देव भैरहोती जिसका प्रमुक कैंद स्रीसेल नामकिस्थान था काला मुख संपताय के लोगों को महा बिर्थधर कहा जाता है लिंगायत को जंगम या फिर श्रेव संपताय भी कहा जाता है यदि हम लोग दच्छन भारत में पिछए था इस संपताय की पेवर्थक थे आपके अलव तिर्गु साब इसके सिस्थे थे वासव बीर श्रेववादियों का नितित वासव द्वारा किया गया था पासूपत संपताय का संस्थापक लपू लीज थे पासूपत संपताय की संस्थापक कों थे लपू लीज जिसको सिपका अवदार माना जाता है इसके द्वारा रचित मुख गरन थे आपका पासूपत सूत्र पसु पासु पत संपदाय का मुख संबन्द अनुष्ठान एवं अनुसासन से है इसका अंतिम लक्ष सिप के साथ अंतरविलीन होना है जिससे सभी पेकार की दुख और परिर्ष्यानियों से मुक्ति पराप्त होना है यानि कि जब तक आपकी एक्षाय है तभी तक तो आपकी दुख रहते हैं जैसे यही आपका काम खतम दुख भी साथ में खतम आगे बढ़ते हैं हम लोग अथर्व वेद में सिप को सर्व भाव पसुपति तथा भूपति भी कहा गया है नात संपदाई की स्थापनास मत सैंध नात ने की थे इसके पिरमुक पिचारक बाबा गोरक नात साहब है काला मुक संपदाई के अनुईयायों को सिप पुरान में माःबिद्धर कहा गया इस संपदाय की लोग नर कपाल में ही भोजन, जल तथा सुरापान करते हैं और साथ ही अपने सरीर पर चितागी भसम मलते हैं आपके दच्चन भारत में की बात की जाए तो सेवदरम, चालोक, राष्टपूट पल्लाव और चोलों के समय लोग फिरिये रहा कुसान, सासकों की मुद्राओं पर भी सिव एवं नंदी का एक अंकन, एक साथ अंकन प्राप्त है यानि कि एक ही जगए अंकन किया गया है, सिव और नंदी का तमिल सेवमत की सिक्छाओं को पिथमबार बेकर स्थित करने वाला में एक आंतर था सकती संपदाय सेवमत की साथ काफी नजदिक है, लेकिन फिर भी इसके बिशिट है सकती संपदाय या पिर देवी की पूजा कवले महाभारस से प्राप्त होता है कहां से? महाभारस से जिस समय सकती के चित को सेवके साथ उनकी पत्नी की रूम में चित्तित किया जाता है तव है उसका लाप वहां बाला वक्ष है और इसकी पारवती देवी या उमा या फिर महादेवी कहा जाता है से सकती के बहुत से नामों सित्म है सिगमंसा, सीतला, चंडी तथा दुर्गा काली है बंगाल में उसका संपताय गहरी सिधा, पवित्तिता, भै सहित, प्राचीन जन जाती है संपताय से ग्रहण किया गया विद्रोहात्मक, निर्दई, रक्तन उष्ठानों का एक मिस्रण भी है आपका अगर हम लोग तांतिक तत्त की बात करें तो इसमें आपका जैनमत, महायान बौद्धमत, सेवमत, बैशनमत सकती संपताय में भी बिद्रमाद लहते हैं तांत्रीक संपताय का विकास अफगानिस्तान, सीमा के साथ उत्तरवश्चिम भारत तत्त पश्चिमंगाल और असम में या फ़र उप महादीप के मामूली हिंदुबासी हिंदुबादी चित्रों में हुगा इसलिए इसके अंदर बहुत सी केर आर्विसेस्ताय भी सामिल हो गई थी इसके सिब तता सकती की एकता के अनुसरण में योन एकता की नर्मलता को भी आपका सामिल किया गया है इथाप का सैब धरम चलते हैं अब आप लोग अंगले धरम पर चौन सा धरम है ईसाई धरम ईसाई धरम के संस्था बक्त थे आपके ईसाब मसी हैं याद रखना इसाई धरम के संस्था पक्त कौन थे इसा मसी है इसा मसी का जनम जेरूसिलम की निकट वैथ लेहम नामकिस्थान पर हुआ इसा मसी के माता का नाम मैरी और पिता का नाम जोसिप था इसा मसी के माता का नाम क्या था? मैरी और पिता का नाम जोसिप इसा ने अपने जीवन की पित्थम 30 बर्स एक बड़ई की रूम में वेत लेहम की निकट नाजरेत में बिताए इसा मसीह के पित्थम दोसिस, एंडूज और फीटर थे इसा मसीह को 33 ईसवी में सूली पर चड़ाया गया इनको सूली पर रॉमन गवर्नर पॉंटियंस ने चड़ाया था इस नाम को याद रखिये कि कई बार पूंच लेता है कि इसा मसीह साबको किस ने सूली पर चड़ाया था, किस गवर्नर ने तो पॉंटियंस इसाई धरम का सबसे पवित्थ चिन्नेहाप का क्रोस इसाई त्री तत्तो में विश्वास रखती थे ये इसुर पिता, इसुर पुद्ध और इसुर पवित्थ आत्म इसाई धरम का स्थर प्रमोक है, गरंद कौन सा है, बाइविल इसा मसीह के जनम दिपस को किस मस्की रूम में मना जाता है इसाई धरम का प्रमोक गरंद, बाइविल और इसा मसीह के जनम दिपस को किस मस्की रूम में मना जाता है एक आप लोग समझ में आया हुआ कि इनसान को ज्ञान की प्राप्ति तभी होती है जब सब भुगत लेता है अब आप गौतम बुद्ध को देखें मावी स्वामी को देखें साधी कर ली बच्चे प्यदा हो गये उसके बाद उनका दिमाग खुला कि यह सब मोई माया है यान एक चली आंगी चलते हम लोग इसलामधरम पर चलते हैं हम आप कि सुच्पिए जब तक आप खुए में नहीं गरेंगे आपको कैसे पता चलेगा कि कुगा भी यह तना भी घह नहीं होता है क्या है इसलाम धरवे हजर्ट 하기 मंजब हजरत मुहम्मद साहब का जनम 570 ईस्वी में कहां हुआ था मक्का में हजरत मुहम्मद की पिता का नाम अब्दुल्ला और माता का नाम अमीना था हजरत मुहम्मद को 610 ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ग्यान की प्राप्ति हुई इसलाम धरम के संस्तापक हजरत मुहम्मद थे हजरत मुहम्मद की साथी 25 बर्ष की अवस्था में खदीचा नामग बिद्भा की साथ हुई थी समझ रहे हैं? इनकी पुत्री का नाम फातिमा था क्या था? फातिमा और इनके जो दमान थे वो थे अलि हजरत हुसें 24 सेठमबर 19 24 सेठमबर 622 इस भी को पेगंबर मुहम्मत के मक्का से मदीना की आत्रा याद रखे मक्का से मदीना की आत्रा इसलाम जगत में मुसलिम संबत यानि की हिज़ी संबत की नाम से जानी जाती है मक्का से मदीना की आत्रा देव दूत ग्रबियल ने पेगम्बर मुहम्मद को कुरान अर्वी भासा में संपितित की थी तो आप समझ सकते हैं कि इसा इसलाम धरम का पवित गरंद क्या है कुरान कहीं ये सब आप पढ़के आप भी धरम की इसको होजी में मत निकल जाना साधिमादी कर ले ना उसके बार निकलना तो बहतर रहेगा ठीक है नवाज के नवाज के आउसर पर मक्का की ओर दिसाव को क्या कहते हैं किबला किबला पेगंबर मुहमद ने कुरान की सिक्षाओं का उदेश दिया पेगंबर मुहमद के उत्रादिकारी हुए खलीपा एक अब तक चला आपका 1924 में खतम कर दिया गया था इसे खलीपा पत को खिलाप अतांदूलन आपने सुना होगा इसे संबंदित था आपका कहा गया मदीना में हजरत मुहमद की मित्यू के बाद इसलाम दर्म में सुन्नी और सिया नामक दोगर पंथो में भी वक्त हो गया सुन्नी उसे कहते हैं जो सुन्ना में विस्वास करता है सुन्नी किसे कहते हैं जो सुन्ना में विस्वास करता है सुनना पिगंबर मुहमेत के कत्नों और कार्यों का विवरान गिरते सिया अली की सिक्षाओं में बिश्वास करते हैux तथा उन्हें मुहमेत का नियाय सम्मत उत्तिर आधीगारी भी माद दे अली की 661 इस्वी में हत्या करती गी थी हजरत इनके दमान की अली हजरत हुसेन की अली के पुत्थ हुसेन की हत्या 680 इस्वी में करवला इराल नामकिस्तान पर कर दी गए एनों दोनों हत्याओं ने सियास को निश्चितमत का रूप दे दिया ठीक है सरफितम पैगंबर साहब का जीवन चरित इबन इसाक ने लिखाता मौमद पैगंबर के जनम दिन पर इद ए मिलाद उन नभी परम मनाया जाता है इसलाम जगत में खलीपा पद आपका 1924 तक रहा क्योंकि उसी बरसे से तुर्की सासक मुस्थपा कमालपासा ने समाप्त कर दिया था तो यह आपका इसलाम धरम हो भया अब है आपका पार्शी धरम इसे भी आप लोग देख लीजे पार्शी धरम इन धरमों के अत्रिक्त पार्शी धरम के पैगंबर जर्थोष्ट इरानी थे जिनके सिक्छाओं का संकलन जेंदा अविस्था नामक गरंत में जो पार्शीओं का धर्मlaim गरंत है पार्शी धरम के अनवयाई एकिस्तर अहुर को बानते थैं पार्शी धरम के अनवयाईयों को अग्णी पूचक कहा जाता है जेंदा अविस्थानामक गरंत को मुल सिक्छा का सूत सद बिचार, सद बचन, सदिकार है अब आप ही समझे आपके सर में सभी धर्मों में अच्छे फिर चाहे आप हिंदो हो, इसलाम हो, पालसी हो, ईसाई हो सब में कितने अच्छे बिचार लिखे गए लेकिन हम बिचारों पर राजनीती तो करते हैं लेकिन अपने अदर उन विचारों को समायत नहीं करते हैं चलिए अंगले टॉपिक पर हम लोग अंगला चेप्टर है आपका मगद राजी का उदय याद रखी आपको टॉपिक बाई टॉपिक पढ़ना है ठीक है जिससे क्या होगा आपको जादा परेशानी भी नहीं होगी और अच्छे से याद भी हो जाएगा मगद मगद राजी की बात करें हम लोग तो इसमें तीन बंस कौन-कौन से हैं ये हर्याग बंस सिसुनाग बंस और नंद बंस इपरमुक बंस थे इस समय के ठीक है तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हर्याग बंस के बारे में मगद की प्यारंबी करादधानी ग्रीवर्ज ग्रीवर्ज थी मगद राजी की आरंबी कितियास की जानकारी हमें महाभारत से मिलती है किस से? महाभारक से मगद का सबसे प्राचीन बंस किस न स्थापती ब्रहदित और जरासंद जो इसका अंगला सासिक था जरासंद ब्रहदद का पुत्ध था थरया आपका बीमिशार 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 ने हर एक बंस की स्थापना की थी और पांस्तो चवालीस इसापूर में मगद की गद्धी पर बैठा था जो बीमिशार था इसने हर एक बंस की स्थापना की और पांस्तो चवालीस इसापूर में मगद की गद्धी पर बैठा बीमिशार को Ushadael srenic नाम से भी जाना जाता है बिम्मी सार्स को srenic नाम से भी जाना जाता है इसकी तीन पतनिया महकैusala चेलना मद нашे नरिस की पुत्री छह माधी यह जितना अपनी सक्ती से अपने राज्य का कविस्तार करते थे उसी तरह अपना विवाहिक संब्ध बना कर अब आप सोचिए कि आपने दो-चार साधियां कर ले तो दो-चार गाउं जहां आपकी साधी हुई तो वो तो आपके कब्जे में आ जाएगी क्योंकि आप दमाद लगते हैं तो इसी तरह यह भी किया करते थे थे ठेक है विवाहिक संब्ध बनाकर अपने चित का विश्तार कर लिया करते थे मैं बह्मी शार ने अंग राजा ब्रहमादत को हराय था बेमी सार ने अंग राजा का जो ब्रह्मा दत्य थे उन्हें भी हराये था बेमी सार बोध्धरम का यान की गौतम बोध्ध का समकालिन और अनुवयाई था बेमी सार ने राजगरह राध्धानी बनी नगर का निर्माड भी कराये था वेमी सार ने राजगिराय का निरमार भी कराया था इस नगए का ये उजनाकार जो वास्तुकार महागोवने साहब थे कौन थे महागोवने सार वेमी सार ने जीवक को अबंती नरेश प्रगोद के इलाज के लिए बह जा था विमिशार की हत्या उसके पुत्त अजाद सत्त्रू ने 493 इसापूर में की थी जो विमिशार का पुत्त था अजाद सत्त्तू इसने ही अपने भाब की हत्या करकर 493 इसमी में बुद्गोस के अनुसार विमिशार की समराज में 80,000 गाओं थी कितने 80,000 गाओं थी उसका विश्तार 300 लीग यानि की लगवावावकत 900 मिल था 80,000 गाओं का आँगे देखते हैं लोग विमिशार ने बेलुवन नामक उद्धान बोध्य तथा संगे की निर्मे के लिए ने में बिदान किया त्रय आते हैं अबाक के अजासत्त्रू अपने बाक की हत्या करके अजासत्त्रू 492 इसापूर में मगत की गद्धी बर बैठता है पित हंता अजासत्त्रू का दूसरा नाम कोडिक था पित हंता यानि की पिता की हत्या की खारण इसका दूसरा नाम क्या था पित हत्या हूँ एक दूसरा नाम था इसका कुणिक अजासत्त्रू ने गौतम बुध्य के चचेरे भाई देओदत के कहिने पर अपने पिता की हत्या की थी अजासत्तू का विवाय कोशल नरेस पिसायनजीत की पुत्री वाजीरा की साथ हुआ था अजासत्त्त्रू का स्वयोग मंत्री वस्सकाल था लिच्वी गणराज को अजासत्रू ने मगद में मिला लिया था वज्जी संग में फोड अजासत्रू के मंत्री वस्कार ने डाली थी अजासत्रू पहले जेन धर्म से पिरभावित था परंतु बार में वो बौध धर्म को मानने लगा था अजासत्रू ने राजग्रह में विसाल इस्तूप का निर्माड करवाए अजासत्रू ने लिच्वियों के बिरोध दियुत में महास सिला कंटक तथा रत मूसल नामदो सत्रों का पिथम बार पिरियू किया पर अजासत्रू की हत्या उसके बुद्ध उदायन ने 461 इसाफूर में कर दी यहाँ वही होता है कि आप अगर किसी के साथ गलत करते हैं तो आपके सर साथ भी गलत होगा तयार हो कर बैठिए यह तो प्रक्किती का नियम है कि जो दोगे आप वही वदले में मिलेगा ठीक है तो वे मिशार की हत्या अजासत्रू ने की और अजासत्रू की हत्या उदायन ने की तो चलिए उदाइन के बारे में हम लोग जान लिते हैं उदाइन जैन धरम का अनुवाई था उदाइन ने गंगा और सौन अधियों की संगम परपाटली पुत नामक नगर की स्थापना की बहुत गिरंथों में उदाइन को पित्थ हंता कहा गया यारी की पिता हत्या करने वादा जैन धरम जैन गिरंथों में उदाइन को पित्थ भक्त बताए गया हर एक बंस का अंतिप्सासर नांग दर सकता देखिए जन्धरम में उदायट को पित्य भक्त बताये गया प्रभी पिता की हत्या कर दी राज गत्ती कुछ भी करवा सकती है हर एक बंस का अंति में सासक नांग दसक था याद रखी से फिर आता है आपका सिसु बंस, सिसु नांग बंस नांग दसक की हत्या उसकी अमाद सिसु नांग ने की थी सिसु नांग बंस की स्थापना सिसु नांग ने चारसो बारे इसापूर में की थी कव चारसो बारे इसापूर में सिसु नांग ने अवंती राज को मगन में मिलाये सिसु नाग ने अपनी राध्धानी बैसाली बनाई कहां बनाई? बैसाली सिसु नाग बंसका परवर्ती सासक कालासू 394 इसापूर में गवा कालासू ने अपनी राध्धानी पाठली पुत में बनाई काला सुख की सासनकाल में बैसाली में दुतिय बोध संधिती हायोजीत की गई तेन सो तैरा पचासी की करेव 84-85 की आसपास सिसुनागबंस का अंतिमराजा नंदी वर्धन का कौन वा नंदी वर्धन परचलते हैं एक मध्वून बंस के बारे में जाती है नंद्बंस ये भी मंगात की गदी पर बैठा नंद्बंस का संस्तापक महा पदमनन्द था पुराण एवं जन साइत के अमसार ये पहला गेर चत्रिय राजा था नाई जातिका था महापदम नंद नंद आपका नाई जाती का था महापदम नंद ने एक राट सर्व चत्रांत यानि की चत्रियों का नास करने बाला दुतिय परुसराम की उबादीधारन की थी इसने कलिंग को जीता और विद्रोही कौसल राज का डवन भी किया नंद बंस का अंतिम सास कौन वा गहनानन्द आप जानते हैं कि चंद गुप्त मौर ने इसे हराया कि इस चाड़क गुप की चाड़क की मदस से कोटले की मदस से भाट्टे साल गहनानन्द की का सैनपती और सक्टार और राक्चस किरमसा उसकी अमात थे मंत्री थे नंद बंस सर्वातिक धनी राज एवं विसाल सेना के लिए पिक्यात थे सिकंदर का समकाली सासक्ता गहनन्द और नंद बंस का बिनास यानि कि घहना दंद का बिनास किसने किया चंद गुप्त मौर एवं चाड़क नहां गुरू का मद्द बढ़ जाता है देखिए कहा नंद बंस से पहले के कुछे गैर चत्री राजबंसों में से एक था नंदों को भारत की पहले समराज निर्माताओं की संग्या भी मिली हुई है तो यह हो गया आपका मगद राज कि तीन प्रमुप सासक्त अब बात करते हैं हम लोग प्राचीन काल में पार्सिक एवं युनानी आखमण भारत पर पिथम बिदेशी आखमण इरानी के हाकमणी बंस के राजाओं ने किया था एक कई बार पूछ लेता है अपका कि भारत पर पिथम बिदेशी आखमण किस ने किया था तो इरान के हाकमणी बंस के राजा थे डेरियस पिथम को भारत पर आखमण करने का में पिथम सफल ता मिली थी डेरियस पिथम ने भारतिय वुभाग को जीतने के बाद इसे अपने समराज का बीशवा प्राम्थ मना रहे प्रेंटी वर्फरा सायरस सायरस 588 से 529 सीशा पूल तब पिथम बिदेशी था जिसने भारत पर चड़ाई करने का प्रयास किया थो डेरियस पिथम के पुत जरेकसस ने अपने भारतिय प्राम्थों पर पूर्ण उपयोग सेनिक जथा बनाने के लिए किया था जरेकसस ने भारतिय सेनिकों को लड़ने के लिए ग्रीस में भी बेजा था इरानी आकमर के चलते ही पश्मुत्तर भारत में खरोष्टी लिपी का ठिचार हुआ यानि कि इरान के आकमर्ग के बात से ही आके हम खरोष्टी लिपी उपेव में पश्मुत्व भारत में उपेव में आने लगी क्या होता है कि जब कोई भी हो किसी से हमारी दोस्ती होती है तुम्हें बहुत कुछ सीखने को देता है वो भी हमसे कुछ सीखता है और हम भी उससे सीखते हैं इसी तरह अंग्वे जोने भी भारत को बहुत कुछ दिया उससे जाना ले गए ठीक है तो दे भी तो गे तो है रेल नाथ गाड़ियां ठीक टेलिफॉन इरानी आकमण ने आर मेएक लिपी का परचार भी हुआ अब लेक उत्कीन करने की बिथा इरानियों द्वारां पैरम की गई थी जो अब लेक उत्कीन करने की बिथा किसके द्वारां इरानियों की बिथा । चत्रप परणाली का विस्ताद इरानी आकमण की कारण हुआ था। दारा पितम के तीन अबलेख वहिस्टोन पार्शी पुलिस नकसे रुष्तम से सिज़्ट होता है कि उसी ने सरपितम सिंधू नदी की तड़वर्ती भारतम भुव हागों को अधिकर किया था। यानि कि कपजा किया था दारा तितिये को यह 19 सासक सिकंदर द्वारा परास्त कर दी जाने पर भारत पर पार्सीक यानि कि इरानी अधिपत्त समाप्त हो गया असोग ने मौर बंच के सासक असोग ने चट्टानों पर अवलेख खुद बाने की पिता एक मेनेट सासकों से ली थी पार्सीक चत्त पेणाली का प्रेयोग भारत में सक तथा कुसान सासकों ने किया था पार्सीक राजाओंने महराजा धीराच परम देवत तथा परम भागवत जैसी भादी उपादियां भी धारन की थे डैरियस दित्य है यह उपादिया इसलिए धारन कर ले थे ते क्योंकि आप सोचे आब इस समय एक महाराजा धीराच उपादी धारन कर लेजे तो लोगों को आपके नाम से ही डड़ लगने लगेगा ठीक है? डेरियस तितिये बारती सेनिकों को सूची बद्ध करके उन्हें सिकंदर से लड़ने के लिए बेजाता इसने इरानी सासकों ने हिन सिंध और गंधार इस देशों पर आधिकार किया हकमानी सासक द्वारा तितिये कों हकमानी सासक जो दारा तितिये था इसे सिकंदर ने हराया था किसने सिकंदर है? सिकंदर सिकंदर का नाम फिलिप दुतिये था याद रखे सिकंदर के पिता का नाम क्या था? फिलिप दुतिये उसका जनम 356 इसापूर में हुगा था सिकंदर के पिता का नाम फिलिब्दुतिय था सिकंदर का जनम 356 इसापूर में हुगा था सिकंदर के गुरूर युनानी दार्श से नहीं अरस्तू थे यह नाम आप सुनते रहते हूंगे अरस्तू सिकंदर की प्रिये घोडा का नाव बुके फेलस था सिकंदर की अंतिम बिजय पाटल थी सिकंदर की अंतिम बिजय पाटल थी सिकंदर का पिधाल सेनापती सेलूकस निकेटर था सिकंदर का पिधाल सेनापती सेलूकस निकेटर था सिकंदर की सेना ने ब्यास नदी के आंगे जाने से मना कर दिया था भारत बिजय अभियान के दर्गत सिकंदर ने 326 इसापूर में बल्क बैक्टिया को जीतने के बाद कावल होता हुआ हिंदु कुस्त परवद को पाई किया 326 इसापूर में सिकंदर ने सिंदु पार जो सिंदु नदिये इसले पार करके भारत की दर्धी पर करदम रखा उसके सबसे पिसेद यूद जेलम नदी के तटपन पौरब राज पुरू यानि कि पौरस के साथ हुआ जो बितस्ता का यूद या फिर हाई डिश्पीन का यूद के नाप से जाना जाता है इन लाइन आपके लिए बहुत ही भात हो रहे हैं उसके सबसे पिसेद यूद में भारत में कौन सा था जहलम नदी के तटपा, पुरू पोरस राजा के साथ, इस योद्दों को क्या कहते हैं, वितस्ता का योद्ध, या फिर हाईडिस्पीन का योद्ध, या हाईडिस्पीजर का योद्ध, ठीक है, सिकंदर ने दो नगरों के स्थापना की, पहला आपका निकेया था, अर्थात बिजय नगर, बिजय पर आप्त करने के उपलंच में की थी, और दूसरा नगर था आपका, बुके फेलस, या अपने पर ये गोडी के नाम पर इसका नाम, बुके फेलस रखा था, ठीक है, सिकंदर इस्था मार्ट से, यानि की 325 इसापूर में, भारस से लोटा, सिकंदर क कि मित्यू 323, इसापूर में, बैबीलोन में, ज्वार से होगी, यानि की बुकार से हो गई, यहां की सिकंदर खत्व, कभी आप अपने आपको सोचिए, कि आप कोई धर्दी के इस्थाई फ्राणी नहीं है, आप से पहले भी कई महान हुए, बस उन्होंने महान काम किये, और आप अपने आपको महान समझते हैं, इसलिए यह हो, लोगों की सोच कहा जाती है, मुझे लगता है, 90 से 95 परसेंट इसी गलत फ़हमी में जीते रहते हैं, कि उनके विना कुछ नहीं है, भाई यह बाजार है, ना तो तुम्हारे मरने से रुकेगा, और ना ही मेरे मरने स अगर हम घमन डरकें, हम किसी से बात ना करें, हम किसी की मदद ना करें, तो क्या उखाड लेंगे, कुछ पापाई में, कभी नहीं है, यह हमारी गलत फ़हमी है, तो इसलिए मानों का इंसानियत रखिए, इसलिए भगवान ने तुम्हें सायद बेजा, दूसरी की मदद कर है, अपने परिबार की तो पेट हर कोई भर रहा है, वो मजबूरी रहती है, अब अपने वीवी बच्चों को नहीं छोड़ सकते हैं, लेकिन यह कोई धरम भी नहीं है, याद रखिए, जब आपकी किसी से लालच ना हो, फिर आप मदद करें, और वो मदद बापस लोटने कि संभाव ना हो, ना हो, संभाव ना हो बिल्पूर, फिर भी आप मदद करते जाए, उसे ही इंसानियत फर्च करते हैं, ठीक है, याद रखिए, बच्चे तो वरना जैसे ही गुड़ापा आता है, तो बोलने लगते हैं कि तुमने मेरे लिए क्या किया था, उनके अगर द दूसरे वे भी थोड़ा दिहान देते जाए हैं, वरना ऐसे तो 1135 करोड जन संख्या जी रही है, अपने लिए तो, उन्हें से दोचारी के नाम ही आप लोग याद रखवाते हैं, और उसके बाद आपके जाने के बाद दोचारी लोगों के नाम इतिहास में याद रखिए परना लाखों लोग मर रहे हैं, देली के, क्या प्रख पड़ा हैं? तक्षिसला के राजा आमधी ने सिंकंदर की सामने गोडने टेक दिए जो, सिंकंदर की सेना जल सेनापती नियाकर, नियारकस की नितित में समुद्ध के रास्ते वापस कई, सिंकंदर की जीत्ते हुए भारतिय चित को तीन पिदेशों में गठित किया है, सिंकंदर भारत में 19 महीने रहा, कितने 19 महीने रहा, भारतिय पिदेशों को सेनापती फिलिप को सौंप कर वापस लोड गया, सिंकंदर की अभियान से भारतियों को चार इस्थल, चार जलिये मारगों का पता चला है, अब सेकंदर के आकमड के प्रभाव देखते हैं आप लोग कभी किले जाते हैं महल गूमने जाते हैं राजा होंगे पुराने पुराने दिल्ली का लाल किला हो गया है तो आज महल हो गया इस तरह कि आपकी यहां भी आसपास होंगी तो आपको कभी समझ में नहीं आता है कि आज वहाँ दिया जलाने वाला भी नहीं है कोई तो घमंड को हटाईए इंसानियत को लाईए मैं देखता हूँ कहीं रास्ते में अगर कोई बूड़ा गिर भी जाता है तो उसे उठाने के लिए कोई इकाद हाँ देख गिना चुना हाँ थी उठेगा उठाने के लिए बगल से निकलते जाएंगे फिर चाहिए लड़की हो या लड़का उसमें फरक नहीं है ठीक है तो यह मानोता बनती है यार आज तुम आज उनकी है हलत है कल तुम्हारी भी हलत होगी हमारी भी होगी ठीक है थोड़ी मानोता तो बनाय रखिए बनाना क्या मतलब है तुम्हारे जीने अगर हम लोग सिकंदर के आकमड की प्रभाव की बात करें तो सिकंदर के आकमड से यहां के राजाओं की आपसी बैमर्स्ता पिदर्सित हो गई कोई भी राज एकजोट होकर सिकंदर के आकमड का सामना नहीं कर सका बलकि कुछ है एक राजा ने तो सिकंदर की मद्द की यानि कि सिकंदर के आकमर से यह पता चल गया कि यहां की राजा यानि की भारत की राजा सासक एक नहीं है इनमें फूट डली भी है इस आकमर के बाद इतियास में तिथी बार जानकारी प्राप्त होने लगी क्योंकि आपको पता हुगा सिकंदर के साथ कई इद्यास का राय हुए थे आकमान के बश्चा अनेक छोटे-छोटे राज का बिला गारव हो गया था क्योंकि जब ठोकाई हो जाती है तब आपको समझ में आता है कि आपको एक होकर रहना चाहिए अलग-अलग आपको कुछ नहीं को खाड़ पाएंगे जही से ही सिकंदर से हार मिली तो भारती राज्यों का ये खोना प्यारम हो गए पश्चिमी भारत के कई राज्यों में यूनानी सासर की स्थापना की गए हो गई इस समय आकमर के कारण नए व्यापार मारगों का पता चला जिसे वहाडिजी व्यापार को यानि की व्यापार को बढ़ावा मिला यूनानी मुद्रा का पिचलन महारत में प्यालम होगा जिसे भारती मुद्रा पर भी यूनानी पिरवाव नजर आहिला यूनानी कला का भारती अगलाम के साथ समनबा इस्थापित हुआ जिसके परड़ाम सरूप आपकी कन्धार कला अस्तित में आई यूनानी ही मुद्रा की तरह भारत में भी उलोग सैली के सिक्के पिछले थो सिकंदर भारतिय दार्शनिक काला नास को अपने साथ ले गया तो यह कहानी थी सिकंदर की अब चलते हम लोग आगे और एक बहुत ही मात्पूं संभराज्य यानि की बंस के बारे में बात करते हैं यह आपका मौर संभराज मौरे संभराज तो सबसे पहले देख लेते हैं निमें कौन कों से राजा हुए यह है आपका मौर बंस सबसे पहले इसमें चंदगुप्त मौर आया यह आपका 322 से 21 इसापूर्व में गद्धी पर बेटा और 298 इसापूर्व तक गद्धी पर रहा चंदगुप्त मौर के बाद आया आपका विंदू सार इसे आपका अमित गात की बोलते हैं यह आपका 298 से 272 इसापूर वियानी की बीसी तक रहा फर आपका 20 विंदू साप के बाद विभर में सासाथ हूए शुसियक जैसे सुमन बोलते हैं असोग वर्धन परिये दर्शन बोलते रिगत शोग भी तो इनमें आपका महान चाब स्क्ता असोग अभी तो इन समय आपका असोग बर्धन एक महान सा सथा तागद बोलदंते अब अपने आपका थे के यह आपका अगजा उनक्तर से 232 पूर तकरा तो असोग के बाद आपके हुए फिर महेंद संगमिता, चारुमती, कुडाल, धरम, बेवर्धन, सुयस, इसे कुडाल को ही बोला जाए, जालो कस्मीर का तेवा, इन सब में आपका कुडाल सबसे थोड़ा तागत बर राजा हुआ, ये 232 से 224 ही सापूर्ट तक रहा, फिर आपका कुणान के बाल, बन्दवपालित, दसरत, संप्रित्ती, संप्रित्ती हुए, दसरत का समाई 224 से, 216 इसा पूर्ट तक रहा, ठीक है, इनमें आपका संप्रित्ती ही आँगे अपना समराज बढ़ा सका, 216 से 232, सोरी, 232 से, ये आपका 216 से होगा, 207, इसके बाद आपका साली सुका है, 207 से 206 इसा पूर्ट, फिर आपका देवबर्धन बर्मन आए, देवबर्मारी से आप लोग बूलते हैं, 206 से आपका 199 इसा पूर्ट, फिर इसके बाद आपका सत धनोस आया, ये आपका 199 से 191 इसा पूर्व रहा, और लाश्ट आपका ब्रह दत, 191 से 187 इसा पूर्ट तक रहा, तो आप सोचेंगे कि इतने सा सक हैं, इन्हें याद थोड़ी रखा जा सकता हैं, तो बिल्कुल आप सही सोचते हैं, क्योंकि इन्हें याद रखना किसी के बीली भी मुंकिन नहीं हैं, तो आप सबसे पहरे किने किने, चंद गुप्त मौरी को, उसके बाद बिंदू सार को, असोग को, और फिर लाश्ट में ये काप लोग ब्रह दत को याद रखें, बस आपको इतना याद रखना हैं, बाकी को आप पढ़ लीजे, जिसे कभी अगर इनसे भी कुश्चेंस आ जाता है, तो आप सॉल्व करने की स्तिती में हों, ठीक है, चलते हैं हम लोग चंद कुप्त मौरी की तरफ, चंद कुप्त मौर रहा आपका 322 इसा पूर्व से 298 इसा पूर्व तरफ, चंद कुप्त मौर ने नंद बंस की अंतिम सासर, घना नंद, घन नंद को हराकर मौर विबंस की स्थापना, 322 इसाव पूर्व में की, हमेशा आपको कई बार बोल चुगा हूँ, कि किसी विबंस के बार में 3 पॉइंट तो आपको निश्चे त्याद रखा करिएगा, उसका, उसकी स्थापना किसने की, और कब की, उसके बार तीसरा पॉइंट है, आपका, ल सिकंदर के लोट जाने, उसकी अकाल मेत्यू के कारण, पंजाब में फैली अराजकता का चंदगुप्त ने ला उठाया, और अपने स्वयोग परामर्श दाता, मंतरी चाड़क की मदद से, वह पंजाब का समराथ बन बैठा, तक्छिला धनुप्रिद्या, तुथा बेदक की सिक्षा के लिए पूरे विस्व में फैसिद्य था, चंदगुप्त मौर ने अपनी सैनिक सिक्षा यही पर गहन की थे, कौसल के राजा पिसेंजीत, मगत का राजवेद, जीवक, सोपिसिद्य राचनितिक चाड़क, बौद बिद्वान, वसुबंदु, आधी ने भी य यही सिक्षा पराप्द की थे, उसके बाद आपके मौर पिसासन की बाद पर हैं लोग, तो मौर पिसासन में आपके कैंद्री अधिकारी तंथ, सबसे उपर आपका अधिकारी तीर्थ कहला आते थे, जो सबसे उपर अधिकारी हुगा करते थे, उन्हें तीर्थ कहले थे, जितरा आपने देखा होगा पिधार मंत्री के मंत्री में जो सबसे ऊपर की मंत्री होते होने आप लोग केविनेट मंत्री कहते हैं इसी तरह इने में सबसे उचे अधिकारीकों को तीर्थ कहते थे अठारे तीर्थ थे जो निमलेके थे आमात ये पिधार मंत्री था पुरोहित पिधार मंत्री और पिरमुक धरमाद कारी हैं पुरोहित क्या होता था पिधार मंत्री तथा पिरमुक धरमाद कारी हैं समाहर्ता ये आपका राजिस विभाग का पिधार अधिकारी शुगा करता सन्नी धाता ये आपका पुसाद्यक्ष था प्रदिष्ठा ये आपका पहुचदारी न्याले का न्यादी सुगा करता था फिर आपका नायक नायक आपका सेना का संचालन करता था कर्मांतिक ये आपका उद्दुख धन्दों का पिदान निरीक्चा होता था कि विभारिक दीवानी न्याले का न्यायजीस होता था दंडपाल सेना की समग्णियों को जुटाने वाला पिदान अधिकारी था तूसी तरह बार सकते हैं आप लोग जैसे विदेश मंत्री हो गए बित्त मंत्री हो गए प्रक्षा मंत्री हो गए हो मिनिस्टर हो गए यानि क कि ग्रह मंत्री हो गए इसी तरह से उस समय भी बटे रहती थे हैं फिर अंगला है आपका आटवीक यह आपका बन विभाग का पिदान था अंतपाल यह आपका सीमाबत्ती दुर्गों का रक्चक हुआ करता है दुआरिक यह आपका राजमहिल की देख़ाल करने वाला द्धान हुआ करता है नागरक यानि की पोर भी बूला जाता थे सी नगर का प्रमुक अदिकारी यह पर नगर कोदवाल हुआ करता है दुर्ग पाल यह आपका राज की दुर्ग रक्चकों का अध्यक्च हुआ करता है यह आपका राजा का उत्तरा अधिकारी हुआ करता है सेनापती ये आपका यूद बिवाग का मंत्री था मंत्री परिशाद ध्यक्ष ये आपका परिशाद का अध्यक्ष हुआ करता था इस पॉइंट को याद रखां क्योंगी कई बार पूँच लेता है चाड़क ने अर्थ सास्त नामक पोस्तक लिखे मौर काल की इतिहास को जानने के लिए सबसे मात्वूण सरोथ आपका अर्थ सास्त तो इसमें आप से कुश्चेंस बन सकता है क्या क्या कुश्चेंस बनेगा कि अर्थ सास्त किसकी किर्थी है यानि कि किसकी पुस्तक है तो ये आपकी चाड़की कि मौर काल की इतिहास को जानने के लिए सबसे मतमूर सिरोत कौन सा है अर्ध सास्थ ब्रमण साहित चंदकुप्त मौर को सूद्ध कुल का और जैन और बहुत साहित उसे च्छत्रिय कुल का मानते थे जो ब्रमण साहित था चंदकुप्त मौर को सूद्ध यानि कि नेचली जा जाती का मानते थे और जो जैन और बहुत साहित थे इसे च्छत्रिय मानते थे यानि कि उच्छ जातीगा कि अगर हम लोग चंदगुप्त मौर के नामों की बात करें तो इसके नाम थे सेंडो कोटस इस्टेवो एरियन जस्टन ने नाम दिया था एंडो कोटस ये आपका पिलूटार्क ननाम दिया था चंदगुप्त ये आपका जूनागर अभिलेक से मिलता है देखने को चंदगुप्त नाम चंदगुक्त मौर की संग्या का प्राचिंतम अविलेक साक्ष रोध्य दामन की जूनाकर अविलेक से में मिलता है जूनाकर अविलेक ब्रह्मी लिपी में लिखा गया है जूनाकर अविलेक अपका ब्रह्मी लिपी में लिखा गया है चंदगुप्त मौर एवं सेलुकस के बीच योद्धूगा 305 इसापूर में, जिसमें आपका सेलुकस पराजित हुआ था, फल्थोरुक चंदगुप्त मौर और सेलुकस के बीच संधी हुई, सेलुकस ने अपनी पुत्री का विवाय चंदगुप्त से किसाथ कर दिया, युनानियों को भार से बाहर निकालती है। सेलुकस ने अपने राजदूथ मैगस्तनीच को चंदगुप्त की दरवार में भेजा था। जो सेलुकस्त की हार हुई थी उसके बाद उचने अपने राज दूद्ध मैगस्तिनीच को चंदगुप्त की दर्बार में बेजा था मैगस्तिनीच ने इंडिका की रचना की यह भी आपका पूँच लेता है आगे चलते हैं हम लोग चंदगुप्त ने सेलुकस की को पांस चेज़ा सो कितने 500 हाती उपहार में दिए फिलुटार्ग की अनुसार यानि कि चंदगुप्त ने सेलुकस को पांस सो हाती गिप्ट में दिए चंदगुप्त को युणानियों ने सेंडो कोटस कहा चंदगुप्त को युणानियों ने क्या कहा सेंडो कोटस अपने जीवन के इंतेम समय में चंदगुप्त ने जैंदरम स्विकार किया शेलीकस ने चंदगुप्त को एरिया यानि की कावुल, अराकोसिया यानि की कंथार, गर्रदेसिया यानि की तरान प्राव्ण प्रान्त दिये थे चंदगुप्त मौर की पदनी हेलेना कार्नेलिया सेलूगस की पुत्री थी चंदगुप्त मौर की दच्छन विजय की जानकारी तमिल गिरंद अहना नूरू एवं पोड़ना नूरू से हमें मिलती है कि चंदगुप्त मौर ने दच्छन में भी विजय की थी समय चंदगुप्त मौर की सेना के च्छे अंगती अस्व सेना इसमें हस्ट सेना भी सामिलती पैदल सेना भी सामिलती नो सेना भी सामिलती रत सेना भी सामिलती और सेन साहता उतू विभाग भी आपका इसमें सामिलता ठीक है? विभागों के अध्यक्ष को आमत कहा जाता था चंदगुप्त का जैन गुरु भद्ध बाहु था चंदगुप्त मौरी की मित्यु करनाटक के सेवन बेल गुला मेश्टित चंदागिरी पहाडी पर 298 इसापूर में हुई थी जो चंदगुप्त मौरी था इसके मित्यु कब हुई 298 इसापूर में कहां हुई थी करनाटक के सेवन बेल गुला मेश्टित चंदगरी पहाडी पर चंदगुप्त मौर ने सलेखना विधी यानि कि भूब के प्यासराय कर सरीड का त्याज किया यानि कि उसने अपनी इसे सुसाइड कह लेजी एक तरह से ठीक है जैंदर में इसे अच्छा माना जाता है सलेखना विधी से भूब प्यासे रहकर सरीगा त्याज किया बिलियम जॉन्स पहले विद्वान थी जिन्नोंने सेंडो कोटस की बहचान बारतिय गरंत में गरंतों में चंदगुप्त से किसे चंदगुप्त से पिलूटार्ग के अनुसार चंदगुप्त ने 6 लाग सेना लेकर समुचे भारत पर अधीफत इस्तापित किया था चंदगुप्त मौर के राजपाल पुस्त से गुप्त बैसने सुदरसन नामक जील का निर्माण करवायत है याद रखना सुदरसन नामक जील का निर्माण किस ने किया था उससे गुप्त बैसने जो चंदगुप्त मौर का राजपाल पुया गरता था मैगस्तनीच के अनुसार भारत में दासपित़ा नहीं थी समयी चंदगुप्त मौर की समयी मैगस्तनी भारा समाज को साथ बर्गों यानि कि साथ जातियों में विभक्त करता है यह साथ जातियां कौन कौन से दार्सनिक, किसान, अहीर, कारीगर जने आप लोग से लिपी भी बोलते हैं सैनिक, निरीक्छक, सभासद और अन्य साथ जातियां थी मैगस्तनी ने पाटली पुत को पाली बोथा ब्रोथा नाम दिया था तो यह थी आपके चंदगुप्त मौरी की कहाने अब मौरी बन समय अंगला साथ जाता है आपका बिंदो साथ इसका समय काल रहता है 298 इसापूर्प से 272 इसापूर 298 इसापूर्प से 272 इसापूर चंदगुप्त मौरी का पुत बिंदो सार 298 इसापूर्प में गद्दी पर बैठता है बाप की मर जाने के बाद या आपका 298 इसापूर्प में गद्दी पर बैठता है बाग की गद्धी छोड़ने के बाद यूनानी लेखक बिंदू सार को अमित्रो किट्टस या फिर अमित्गात के नाम से जानते हैं बिंदू सार की समय तक्छला में बिंदूरो हुआ था तक्छला बिंदूरो दबाने के लिए असोग उसुसीम को बेज़ा था असो उससीम को बेजा था बिंदु सार के दरबार में युनानी राजदूत डाइमेकस आया था बिंदु सार के दरबार में युनानी राजदूत कौन था डाइमेकस अगर हम लोग बिंदु सार के अननामों की बात परें इसके नाम थे बद्ध सार, वायू फुरान के अंसार, अमित केटस या फिर अमित गाद, या आपका युनानी लेककों के अंसार, सिंग सेन, जैन गरंद के अंसार, अली डोकिट ड्रश, इस्टेवो के अंसार, बिंदुपाल, या आपका चीनी वेवरण के अंसार, इसका ना एक दार्सनिक मागा था, एंटी योकस्न दार्सनिक यानि की युनानी कानून में इसकी अनुमती नहीं थी, तो बेजने से मना कर दिया था, बाकी तीन चीज़ें दे दी थी, बिंदु सार अजीवक संपताय का अनुवयाई था, बिंदु सार अजीवक संपताय का अन्वयाई था पिंग वलत पिंगल वस नामक अजीवक बिद्वान बिंदु सार के दरबार में रहता है असोक के राजा बनने की भविस्वाड़ी पिंगल वस से नहीं की थी बिंदु सार की मित्यूगे समय असोख उज्जन में राजवाल था उज्जन बिंदु सार ने दो समुद्रों के बीच भूमी समीद 16 राज्यों को जीता था अजीवक बनने के सिपूर बिंदु सार ब्रमण धरम को मानता था चाड़क ने तीन मोर राजाओं के राजिका संचारन की जाता तक्ष सिला विदुरों का मुख कारण अधिकारियों का दुर्बेवा था चाड़क के या फिर कोटिल या विष्णुगुप्त इसे एक ही नाम है इसके फिर चाहे आप लोग चाड़क के लिजी कोटिल के लिजी या फिर विष्णुगुप्त तो इसका बचपन का नाम विष्णुगुप्त था क्या था बचपन का नाम विष्णुगुप्त था तो यह आपकी जानक साहाफ अब चलते हैं मौबवन्स की एक महान सासक की तरफ असुक जट्ना अपना युद्णों के लिए नहीं जाना जाता था जाना जाता है इसके दार्में कामों के कारण असोग का समय क्या लेता है 200 69 इसापूर से 232 किसापूर मौरे समराजी का महंतम सासक असोग था सेंगली अनुसुरूती के अनुसार असोग ने अपने 99 भाजियों की हत्या की थी अब लेखों में असोग को देवा नाम प्रिय या फिर देवा नाम प्रिय दर्शी के नाम से भी संभूदित किया गया है पुराणों में असोग को असोग बर्धन नाम से जाना जाता है पुराणों में इसे असोग को असोग बर्धन के नाम से भी जानते है असोग उन्हें कसमीन में आपका जो स्री नगर है, इसे बसाया था असोग के अन्य नामों की बात करें तो असोग मोरे, यह आपका गिरनार अविलेक से मिलता है असोग वर्धन, पुरान के अनुसार पीए दस्ती यह भाबगुरुख सिला लेक के अनुसार और असोग, मास्की की जिन्दगी में सबसे भाड़ा और भयानक यह उद्धुगा कलिंग कलिंग आपका 261 इसापूर में, यह इंकी 261 BC में हुआ था इसे याद रखना इस डेट को क्योंकि कई बार पूँच लेता है, कलिंग यह उद्ध कब हुआ था 261 इसापूर में कई गिरंथों के नुशार इसके यहाँ कौन सासत था इसके बारें में पता नहीं चिलाए कई गिरंथों ने यहसे नंद राज सासत नाम दिया यानि कि जब योद्धुगा तो इस कलिंग का राजा कौन था नंद राज कलिंग आपका हातियों के लिए बिसे देखा कलिंग जो राज था ये आपका हातियों के लिए बिसे देखा असोक के तेरहवे सिलालिक से ज्यात होता है कि असोक ने 261 ईसापूर में कलिंग बिजय की थे तो याद रखना तेरहवे सिलालिक से हमें जानकारी मिलती है कि असोक ने कलिंग में कलिंग विजय की थे कलिंग की राधानी तोसली थे असोक ने नैपाल में ललित पत्तन नगर बसाया असोक चक धरम चक का बड़न करता है जिसमें आपकी 24 तिलिया है आप लोग अभी भी देखते हैं असोक चक को इसे एक सोक चक किसलिए कहते हैं क्योंकि लोयन, कैपिटल, सारनाथ, सहित, समराट असोक द्वाराजारी असोक के फर्मानों पर चक उद्ग्रेन किये गए थे कलिंग ये उद्द के बाद असोक ने भैरी घोस त्याग कर धम घोस अपनाया कलिंग योग्दि के बाद असोग ने भेरी घोस त्याग कर धम घोस अपनाया था धम घोस को कई लोग असोग कर रहा धरम भी बोचते हैं यानि कि हिंसा चोड़कर अहिंसा को अपनाना कहते हैं वह इसी यही कारण मौरवन्स के अन्द विक्टन का यानि की समाप्त होने का कारण बना असोग की करनीती की जानकारी रुम्मन देई अविलेक सिप मिलती है बहुत धरम अपनाजने से पहले हुआ भागवान सिप की पूजा किया करता था असोग अगर असोग के समय के प्रांतिय विसासन की बात करें तो उत्रापत में तप्चिसला, अवंती राष्ट उच्यानी, कलिंग, तोसली, दच्षिडापर्त, सुभडगिरी, प्राजी, पाटलीगपर्त असोग को उपगुप्त ने बहुत धरम में दीख्चित किया था अगर आपसे पूँचे कि असोग को बहुत धरम में दीख्चित किस ने किया था, तो उपगुप्त ने बराबर पहाडी पर अजीब को के लिए, असोग ने करन, चौपार, सुदामा, विस जोपडी, गुभाओं का निर्माण कराया था असोग ने लुम्मिनी को धार्विक करोंजे मुक्त भी कर दिया था, असोग की माता का नाव सुबद्रांगी था, सुबद्रांगी चंपा की एक ब्रहमण की उत्री थी आसंदी मित्रह एवं कारूबा की असोग की पत्निया थे, इस समय राजा एक से दो दो तिन दिन पत्निया रखा करते थे, समझ रहे हैं आप, और हमें पढ़ना पढ़ रहा है उनकी पत्नियों के बाएंगा, आप लोग कौसे से पहसी कीजिए, कि दो चार आप भी कीजिए वो पढ़ना पढ़े आपके आने वाली फीड़ी को, इतना नाम मेतियास में लिख जाई है, करूबागी के पत्री का नाम तीवर, इनकी जो दूसरी पत्नी थे, इसके बेटे का नाम क्या था, तीवर, असोगी एक अन पत्नी, नांग देवी, सिवपन पत्री, महंद और सं संगमिता था, यानि कि तीन पत्निया हो जाती है, देखिए, असोगी, जो विदीशा के थ्रेश्टी की पुत्री थे, विदीशा के ब्यापारी के, असोग ने बहुत धरम के प्रचार के लिए, अपने पुत्त, महंद को, और पुत्री संगमिता को स्रेलंका में जाता है, इस सभी अधिकारी पिती पाचवे पर्त, राज निरिक्षा निरिक्षाटन के लिए, यानि कि राज का निरिक्षण करने के लिए जाया करते थे, फिर आपका असोग के धरम के मुख सिद्धान, कलिंग ये उद्ध के भीसन रक्तपात को लेकर असोग का हैदय काम उटा, इसके बाद असोग का हैदय काम उठा, उसने एंसा की जगे, हिंसा की जज, एंसा निती को अपनाने की भूशना की, यानि कि मार काट की जगे, अब सीधा सा राज्ता चुनने की ठानी उसने, उसने बहुत धरम से दीख्षा ली और एक नए मत का संस्थाफक बन जाया है, आस्तिर असोग के समय, कितनी अच्छे बात हैं कहीं हैं, जिर भी आज हम लोग नहीं मानते हैं, एक तो पता है हम लोग, या तो हमें बच्पन में याद अपनी पुरी उखात पता चलती है, या फिर बोड़ा पिर उसके बीच का योगी रास्ता है, इसे भी हम लोग भूल इमान करना हम लोग चलते हैं, तो देखिए समय, बड़ों का आदर करना, छोटे किपती उचित बेवार करना, सत्थ भासन बोलना, एहनसा, दान, पवित जीवन, सत्थ, सुबकरब, धारफ में, सहिं सीलता हाती, अब इन्हें कौन अपना राय, ना के पराबर 11% अगर इन्हें के गारान उसे जाना जाता है, अब बात करते हैं असोग के राज्यादेश के बारे में, असोग ने अपनी प्रजा के पत्प्रदर्शन, और ने धार्मिक सिध्धान्तों से परिशित कराने के लिए, चट्टानों इस्तम्मों गुफाओं पर राज्यादेश इस असोग ने चट्टानों इस्तम्मों गुफाओं के उपर लिखवाए, इस असोग आदेश असोग की समराज में की तीस भिन भिन इस्तानों पर मिले हैं, सिला लेक, इसमें असोग की धार्मिक यात्राएं, धर्म की नेवों, एंसा की निती के बज़े में लिखा हुए, आपके इसमें 14 सिलालेक, 2 लगू सिलालेक वालेक, राजजदेश, 2 कलेंग राजजदेश, भाबरू राजजदेश, और इस्तमलेक की अगर हम लोग बात करें, तो 3 पिकार की थे, 7 इस्तमलेक, लगू सिलालेक, राजजदेश, तराई की इस्तमलेक, गुफालेकों की अग जैसा कि आपको पता होगा असोग किसमें आपकी बहुत तीदी बहुत संगीती हुई थी इसके बाद असोग द्वारा भीजे गए धरम पिचारकों के बाद इससे आपका कुश्चेंज कई बार बन जाता है तो याद रखिए बहुत धरम का पिशार करने के लिए स्री लंका में किसी भीजा इसने असोग ने अपने पुत महंद और संगमिता को उत्री कनावना में उत्री कनारा म में रक्चित को मैसूर में आपका महादिव को और कस्मीर गंधार में मच्छंति को । पश्च्मी भारत में धर्म रक्चित को अब हम लोग बात कर लेति हैं अर्थ सास्त में बीट निर्दिष्ट पिरमु का देख्च, लचना देख्च, मुद्रा दधा टकसाल का देख्च होता था, पूद्वा देख्च, इमापतौल का देख्च होगा करता था, सीता देख्च, राजकी किरसी विभाग का देख्च होगा करता था, आकरा देख्च ये खानों का अध्यक्ष हुआ करता है गड़ी का अध्यक्ष ये आपका वैस्याओं का अध्यक्ष हुआ करता है नवा अध्यक्ष ये आपका जहाद रानी बेवाग का अध्यक्ष हुआ करता है फत्ना अध्यक्ष यह आपका बंदरगाहों का अध्यक्ष हुआ करता है। देवनाध्ध्ष यह आपका धार्मिक संस्थानों का अध्यक्ष हुआ करता है। ठीक है? अच्छे से पढ़िए, आपको सब कुछ समझ में आता जाएगा। ठीक है? बढ़ बढ़ा कर नहीं बढ़ना है आपको। मुद्रात देख्ष यह पासपोर्ट का बिभाग का ध्यक्ष चुगा करता है। लुआत देख्ष यह धातु बिभाग का ध्यक्ष चुगा करता है। तोड़ाद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध ये आपका चारोगाहों का ड्यक्ष हुआ करता था वू ड्यक्ष भूचर खाने फंडडठ भैब का भीकार रघ्यestra था है हुआततो Kara Kathaway ये का लिए तहाओ की नाहिकने लिपि erst साह वाजगड़ी 1836 में Kolja गया by खरोष्टी लिपी में लिखा गया थे मांसहरा ये आपका 189 सी में ये भी आपका खरोष्टी लिपी में था गिर्णाल अबली सिलाली के कप का 1822 में ब्रह्मी लिपी में था दोली अबली सिलाली 1837 में ब्रह्मी लिपी में था कालसी अबली सिलाली 1837 में ब्रह्मी लिपी में जोनगड जोगड यापका 1850 में ब्रह्मी लिपी में सभारा अठारे सोब्यासी ब्रह्मी लिपी में एरागुडी ये आपका 1916 में ब्रह्मी लिपी में लिखा गया था ठीक है असोक के अगर इस्थम लेखों के हम लोग बात करें तो यह आपकी इस्थम लेखें प्रेस्थान प्रयाग इस्थम लेख इलाबाद में दिल्ली टोपरा इस्थम लेख आपका दिल्ली में दिल्ली मेरा इस्थम लेख दिल्ली में रामपुरबाबली चंपारन बिहार में लो सरफितम अपना अंदुलन चलाया था चंपारण अंदुलन 1970 में चला था न उसके बारे में भी आम लोग आगे पढ़ेंगे अगर आम लोग असोक के लेखों से सम्मधित तथ्यों की बात करें तो असोक का उलेक मासकी नेतूर गुडजरा उदे गोलन अभी लेक में मिलता है असोक नामगा याद रखें असोक की अभी लेकों को 1837 में जेम्स प्रेंसेब ने सरफितम पढ़ा यह आपका कुर्श्टन बहुत बार पूंच लिया असोक की अभी लेकों को पढ़ने में सब सिर्फ पहली सफन्ता किसे मिली जेम्स प्रेंसेब को कव 1837 में टोपरा और मेरट की इस्तम्हों को फिरोज साय्थ तोगलग ने दिल्ली मंगबाया था जो असोक की टोपरा और मेरट की अभी इस्तम्हलेक थी इन्हें दिल्ली की किसने मंगबाया था फिरोज साय्थ तोग हम कलकता लाया याद रखिए। अगर असोक के सिलालेखों उनके विषय की बात करें लोग तो हिने भी देख लीतें। पहला सिलालेख पसूवली निसेद किया गया, यानि कि पसूवली को रोख दिया गया। दूसरे सिलालेख में मनुस एवंपसू चिकिस्सा बिवस्ता और बिदेसों में धम प्रिचार का वल्लेख किया यानि कि जो उसने धर्म अपना लिया था धर्म ये एक तरह से कह लीजी ़ा अन्सा का उसे उसने बिदेसों में भी प्रिचार करवाए और मनस और पसू के लिए चेकिस्सा बेबस्ता भी करवाई यह आपके दूसरे सिलालेक में मिलता है तीसरे सिलालेक में जानकारी मिलती है कि राज्युक इवं युक्त की नियुक्ती तथा राज की अधिकारियों को हर पांच बर्स पर राज भिर्मण करने का अगरें दिया गया यानि की राज में क्या चलना है इसके बारे में राज्यो को रेपत की नियुक्ति की जाती थी चौता सिलाले बहरी गोस की जगे धम गोस की गोशना की गे जिसमें पाचवा सिलाले धम महामात्रों की नियुक्ति की गे चटा सिलालेक, पिसासनिक सुधारों एवं आत्म नेंतन की सिच्छा का उल्लेक मिलता है साथवा सिलालेक, असोक की सभी धार्मेक मतों की पिती, निश्प अप्चिता की जानकारी मिलती है आठवा सिलालेक, बोदगया की यात्रा का उलेक मिलता है, बिहार यात्रा की स्थान पर, धम्म यात्रा का पिती पादन भी मिलता है, आठवा की सिलालेक में तराव का नवा सिलालेक है इसमें सच्ची वेंट तथा सच्ची सिश्टाकार का उलिख मिलता है दसवा सिलालेक में आपका राजा तथा उच्चादिकारी हमेशा पर जाके हमें सोचें इसकी जानकारी मिलती है ग्यारेवा सिलालेख धम की व्याक्या करता है बारेवा सिलालेख धार्मिक सहष्टूता पर जोर एवं इस्तरी महामात्रों की रुकती करता है तेरेवा सिलालेख कलेंगी युद्ध काबार्डन असुक की हिदय परिवर्तन की बात करता है और धम में विजाई की गोशना करता है बेदेसों में धम पर चार यानि कि पाँच बेदेसी राज्यों की चर्चा करता है कवलेख चौदाइबाद सिलालेख है जो इसमें पहले तेरे सिलालेखों का पुनार उलकन किया गया है जनता को धार्मिक जीवन बिताने के लिए पेरिद भी किया गया है याक के असोक के सिलालेखों है असोक के सिलालेखों के में लोग बात करें तो इसमें चौदर बेहद सिलालेख फिर लगू सिलालेख पितक सिलालेख बेहद इस्थमलेख लगु इस्तमलेक थे असो के अधिकांस जो अवलेक थे ब्रह्मी लिपी में लिखे गए थे दो वियाद सिरालेक मालसेरा और साह बाजगड़ी या आपके खरोश्टी लिपी में लिखे गए थे जो इरान से आई वही थी खरोश्टी लिपी उसी से लिखे गए थे कंदार अविलेक दो भासाओं याने की गरीफ और आर्मेक भासा में लिखे गए थे असो के अविलेकों में कंदार को छोड़ कर से सभी प्राक्रत भासा में लिखे गए गए लेम पार्क में खंडे तवस्ता में एक अभिलेख पाए गया जो आपके आपके आर्मेख आर्मेख भाहसा में लिखा गया था इलाबाद इस्तमकु क्वसंभी से लाए गया इस पर समुद्ध गुप्त और जहांगीर के भी लेख लेके हुए है बाद में जो समुद्धुप्त और जहांगीर आए आपके एक मद्दकाने एक आपका प्राचीन ही समुद्धुप्त आपका प्राचीन कालका ही सासकता जहांगीर आपका मद्दकाने ही सासकता इसके भी अबले इसी पर मिलते हैं 12 सिला लेकों की संख्या 14 ती जो हम लोग देख चुके हैं इस्थम्ब लेकों की कुल संख्या 13 ती जो 10 इस्थम्बों पर अंगित थी चार लगु इस्थम्ब लेकों मेंसे एक को रानी का लेक कहा जाता है जो आपका इलावाद में है बिभाजित लेख इलावा साची और सारनाथ इस्तम पर पाई गए है असोग के इस्तम लेकों परोतकीर पसुँओं की बात करें तो अब लेख और पसुँओं लोरिया नंदनगड या आपका एक सिंग इस पर बना हुआ है लामपुरवा पर भी एक सिंग बना हुआ है सारनाथ पर आपके चार सिंग बने हुए है साची पर आपके चार सिंग बने हुए है ठीक है असोग के इस्तम लेकास्म अर्थात एक ही पत्तर से तरास कर बनाए गए इनकी निर्माण में चुनार की वलुवा पुत्थर का उपयोगी हुआ है साची का इस्तूप बिदीशा मद्दिश यानि कीमपी में भरूत का इस्थमलिक आपका सतना मद्दिश तसा सारनात इस्थित धरम राजी का इस्तूप का निर्माण असोप ने करवाय था याद रखना साची का इस्तूप भरूत का इस्तूप यापकी दोनों मद्दिश में आंगे चलते हम लोग मोरबंस का राज की चन्न क्या था मयूर मोर मयूर मोर रुम्मन देई और निगाली सागर दोनों नेपाल में इस महारेक इस्तम में लेखें आपके नेपाल में पिधान सिलालेकों में सबसे बड़ा तेरहवा सिलालेक मिलता है साथवा इस्तमलेक सभी लेखों में सबसे बड़ा है पिधान सिलालेकों में सबसे बढ़ा कुन सा है? 13 बार सिलालेक और 7 बार इस्तमलेक आपका सभी लेकों में सबसे बढ़ा है असोक की सिलालेकों की कुछ सब्त्रे सो पचास में प्रागदेटी फेंदेलने की थी याद रखना पागदेटी फेंतर ने फेंतिला ने की थी सत्रे सो पचास में राज जब इसे एक सी संबंदित मास की कि लगू सिलालेकों में असोक ने स्वयम को बुद्ध साथ कहा है सोहे गोरा और माहस्थान अभिलेक में दुर्वी के अउसर पर राज द्वारा कोश्टागार से अनाज वित्रन का बिवरन मिलता है यानि कि जब किसी तरह की आबदा आती थी तो असोक की समय अनाज वित्रन का भी वो लेक मिलता है किस से सोहे गोरा और माहस्थान अभिलेक से पता चलता है बाबुरू अबलेग असोक का सबसे लंबा इस्तम लेख है बौद परामपरा असोक को 84,000 इस्तोक के निर्माण कसरे पिदान करती है असोक का पिदान मंद्री कौन था? राधा गुत फिलेट असोक के धम को राजदरम मांदे रौमिला थापन के अमसार धम असोक का अपना अविस्काल था बात कर लेती हैं मौर पिसासन के बारे में सत्ता का केंदी करण राज़ा में होते हुए भी पन्निरंकुस नहीं होता था कौन्टल ने राज़ी के साथ अंग बेने देश्ट किये कौन-कौन से राज़ा, अमात, जनपर, दुर्ग, कोश, सैना और मित राज़ा द्वारा मुकमंत्री एवं पुरोहेतों की नियुक्ति उसके चरित की भली भाती जाज की बात की जाती थी इसकी रिया को उबदा परीक्षन कहा जाता था देख लीचे उस समय कम से कम जो भी मंद्री बनता था उसके जाच परताल होती थी उसके चरित की वाज आप देखिए संसद में आदे से जाना आपके दागी यानि के दाला गिरी भरे मंद्री बने बैठे हुए हैं जो जेतना मडर करेगा इस समय उतना ही बड़ा नेता कहलायेगा स नहीं सकते हैं आप लोगए यहीं तो अपरादी करण का राजनीत्ति करण है पहले कि या क्या हुआ करता था कि यह जो दादक होते थे अपने अपने चित के यह नेताओं को चुनते थे पिर रहनों नहीं सोचा कि क्योंना हम ही नेतावन कर बेटे हैं जब हम ही नेतियां बनाएगे और अपने लिए यह ही बनाएगे तो हम उसमें अपना यह उदा और अपने हित्में बनाएंगे तो यह जाकर बैट गए वहाँ राजनीती में ठीक है अफरादी करण का राजनीती करण राजनीती करण का अफरादी करण जैसे भी कहते हैं आगे चलते हैं अर्थ सास्त में 18 विवागों का उल्लेक मिलता है जिसे आप लोग तीर्थ कहा करते हैं तीर्थ के अध्यक्चों को महमात कहा गया है प्रांतों का सासन राच्पंसी है कुमार या पर आरिपुत नामक पदादिकारियों दारा होता है पिसाय जिला पिसाय पति के अधिन होता है जिले का पिसासन के अधिकारी इस्थानिक या फिर था जो समाहर्ता के अधिन था पिसासन की सबसे चोटी इकाई होती थी गोब जो दस गाउं के का सासन समालती थी पिसासन की सबसे छोटी आपकी काई गोप थी जो दस गाओं का सासन संभालती थी समाहर्ता की अधीम प्रेदिश ट्री नावक अधिकारी भी होता था जो इस्थानिक गोप एवं ग्राम अधिकारीयों के कारियों की जाज भी करता था मैंकेस्तनीच के अंसा नगर का पिसाससन तीज सदस्वों का एक मंदल करता जो चह समतियों में वेवगते था पθ Hmgala प्रेंग संति में आपका पांस सदस होती थे कोँआ कर यूद्छ संति देख सकते हैं अगत फ़ेगट संति वद्यवक सिलपों का निर्क छन करती थी लेखा की चतोर्त सम्थी वियाबार और्ढ़िच का खाम करती थी 5 समति निर्म्धम 그걸 बस्तूव के बिक्रय का नेरिक चण करती everyone और 6 समति बिक्रय मूल का 10 आशाल दसबाब बिक्रय करकी है रहना करों इनका सासन हजारों साल तक चलता रहता था देखा आपने कोई 400 साल सासन कर रहा है क्योंकि इन में अच्छाइया थी महुत कुछ पूरे अपने सासन पर नेंतर नरहें में काम्याप रहती थी आजकल तो आप देखते हैं दस ते पांस साल कोई सरकार चलती है उसकी बाद बदल जाती है कोई 5 साल चलती है उसके बाद बदल जाती है। ये कितना भी काम गलत करते हों लेकिन जंता का भी ख्याल रखा करते थी। सैनिक विबंद की देख्रेट करने बाला तथा सेमाद चेत्रों का ब्यवास थात्मक अंतरपाल होता था अंधपाल मौरिकाल में दो पिकार के न्याले थी एक कंटक सोधन या फोचदारी न्याले था धरम इस्तिय या दीवानी न्याले था नगर पेसा नगर न्यादीस को बेवारिक महापात और जनपर न्यादीसों को राज्यों कहते थे आपि चाड़क्य की अनुसार कानून के चार मुख आंगे थे धरम बेभार चरित और सासन धरम बेभार चरित और सासन मौरकाल दोपेगार के गुप्त चर गुर्ण पूरस थे संस्था एक जगे इस्तिरों कर गुप्त चरी कर दी थे संस्था फिर आपकी संचाल यहां का घुम घुम कर गुप्त चरी करती थी इस्तिरी गुप्त चर भी इस समय हुआ करते जिन्हें ब्रेसली भिग चुकी परीब राज्यक कहा जाता था राज्यकी अर्धव्योस्ता किरसी पसुपालन और वडिच पराधारित थी जिन्हें समलेत रूप से वारता कहा गया है आदेव मात्रक मुक्र किरसी भूमी ऐसी भूमी जिसमें बिना बर्सा के भी अच्छी खेती हो सके आपकी आदेव मात्रक मौरकाल में चांदी की आहत मुद्राएं चलती थी जिस पर मैयूर फर्वत और अरुद्चंद की मौर अंकित होगा करती थी निजी खेती करने पर राजा कोपच का एक बटिच्छे भाग दिया जाता था बली एक पकार का भूराजस सुता हिरंड कर अनाज की रूम में नाहो कर नगर लिया जाता था राजकिय भूमी से होने वाला आयको सीता कही जाती थी एक नो मई एक ग्रो नो मई मार्ग निर्माण के विश्य सदिकारी कहा जाता था दूसरी माप की काई को दस इस्टेडिया कहा जाता था कॉटलिकेंसा दच्छें से बहुमूल बस्तूय मुकता मनी ही रा सोना संक इत्याधी आने के कारण दच्छें से व्यापार अधिक लापदाएग था हमारे लिए बारत का व्यापार रॉम फारसीरिया मिस आदिस देशों से भी होता था आंत्रिक व्यापार तो होता ही था, साथ में आपका उंतराष्टी ये व्यापार भी होता था पूर्वी तट पर तामली पी तथा पश्चमी तट पर सोपारा भडूच ब्रगु कच्छ पिरमुक पंदरगा थे ब्याज को रुपी का या फिर फरीक्षन कहा जाता था ब्यापारियों के सैनी की प्यधान को शार्थ हो आया कहा जाता था इस समय अब बात करते हैं मौर तमराज के पतन के कारण अब जिसका ओदै होगा तो वो पतन तो होगा यह तो निश्चर है अगर हमारा जनम होगा तो मरना कोई नहीं रोख सकता है यानि कि जाना तो है लिए इसमें आपके मौरवंस के पतन के कारण में सामेहें असोग के दुर्वल अधिकारी असोग के जो अधिकारी थे वो कम्जोर थे उत्त्राधिकारी के निश्चिद नियम का आवाँ ब्रम्वानों द्वारा विद्रो राजपाल के राजपालों के अध्याच्यार आंत्रिक विद्रो विदेशी आख्मन विसाल समराज धनका अवाव गुप्चर विभाग का अवाव सैंडिक सक्ति का छेणोना यह सभी कारक मिलकर मौ समराज के पतन के कारण बने तो यह समराज बस आपको एड़ेश्ट करना है इसमें से आपका कोई भी कुश्चन से बाहर नहीं जाने वाला है बस आपको धेर की साथ पढ़ना है ठीक है तो चलिए अब हम बात करते हैं सुंग कन्न इम साथ बहन राजबंस के बारे में जैसा कि आपको बता होगा मौरबंस के बाद आपका सुंग बंस ने राजबित की उससे मित्त सुंग मौरेओं का सेनापती था इससे आप लोग किस तरह से ले सकते हैं? किस तरह से? कई आपने मुवीज देखी होगी उसमें क्या होता है? एक डॉन होता है, पहले कोई दादा होता है डॉन टाइप का उसके नीचे छोटे आदमी काम करते रहते हैं कई आपने लेखा हो मौरवंस के अंतिम सासक जो बहदर्थ था इसकी हत्या पुसमित सुंगने कर दी तो इस दादा की हत्या किस ने करती? इन छोटे छोटे लोगों ने इनके नीचे जो काम करते रहते थे उसके बाद बोटॉन बन जाते हैं उस डॉन की जगे तो पुसमित सुंग ने यही किया क्या किया? मौरेयों के लिए यह काम करते थे फिर उसके बाद मौरवंस का अंतिम सासन व्रह दित की हत्या करके एक पुसमित सुंग राजा बन गया और सुंग बनस का संस्थापक कौन बना? पुसमित सुंग एकसो पचासी इसा पुरो है किसी वी तरह से आपको पुएंट कुछ भी बनाई यह कहानी वस आपको याद रखना है उसके लिए आप कुछ भी कर सकते हैं पुसमित सुंग ब्रह्मड धरम का उपासक एवं सरक्षता यह ब्रह्मड धरम को मानते थे और उनका सरक्षन करते थे उन्हें सुरक्षा देते थे वस समें ते सुंग के दो वार अस एक मेग यग करने की पुष्टी पतंजली के महाभास से होती थी अब क्या होने लगा था कि इस समय कि जो भी राजा बंदा था वो अपनी सक्ती का बिदल सुन करने के लिए आसुम एक यग यानि कि इस तरह की यग करने लगे थे जिससे जन्ता अब भरुसा हो जाए यह बड़ा सक्ती सालिय है ठीक है आजकल आप लोग देखते हैं कि कोई दो-चार मडर कर देता है उससे लोग डरने लगते हैं सुष्टी यही बड़ा सक्ती सालिय है तो इस समय यग का साहरा लिया जाता था आज आपके मडर का ठीक है सुंग बंस का चौथा पितापी राजा वसु मित हुआ इसने यबोनों को हराया था सुंग सासकों की राध्धानी विदी साथी सुंग काल में संस्कित भासा एवं ब्रह्मण विवस्था का पुनरोद्दान हुआ इसी काल में पहली बार इसमिती गरन्त जो आपकी मनुई स्मर्ती है इसकी रचन की गई कालिदास की माल भी कागिनी मित्र नाटक का नायट अगनी मित्र था इसी वन्द से था पुस्से मित्र सुंग को कलिंग नरेश खारबिल्ज ने पराजित किया था पढ़नी की अश्टध्याई परपतंजली ने महाभास लिखा था भारभूत और साची के स्थूपों कर पुनर निर्माड पुन्दार निर्माड का सीधा समतलब होता है एक बार निर्माड हो गया इसके पुरान उसमें कुछ सुधार करके बनाना याँ पुन्दार निर्माड हो जाता याँ की भरवूत और साची दोनों एमपी में है मद्वदेश में याद रखे सुंग बन्स के अंतिम सासक देव भूती को उसके अमाद वासू देव ने तेहत तक इसापूर में हत्या करके कर्ण बन्स की स्थापना की जिस तरह से सुंग बन्स की स्थापना होई थी उसी तरह से कर्ण बन्स की स्थापना भी सो सारमा करन वंस का अंतिम सा सकता जिसकी हत्या साथ बहन नरेश सिमोख ने कर दी और साथ बहन बंस की स्थापना सिमोख ने की तीस वी सीवन तो साथ बहान बंस का है संस्थापक कौन है सिमुक आंगे चलते हम लोग साथ करनी पिथम के बारे में नागानी का कि नाना घाट अविलिक से जानकारी हमें मिलती है साथ करनी पिथम ने अपनी राद्धानी पिति ठान को बनाया गता सब्त सती की रच्रा साथ बहान नरेश फालने की हाल कभी साहितकार भी था यह प्राक्रट भासा का गरंथ है साथ बहान बंस का महांतम सासक गौत्मी पूत साथ करनी था साथ वाहन बग्स में महांतम सासक आपका गौत्मी पुत्र साथ करनी था गौत्मी पुत्र नहें बेंकटर्क स्वामी की उपादी दारेंगे सून नवाद के संस्थापक नागारजुन थे सुन बाद के संस्थापप नागारजुन गौत्मी पुत्त साथ करनी के समकाली थे सक महाचत्रप रुधिदामन की पुत्री का विवाज वसिष्टी पुत्त पुलुवामी से हुआ थे पुलुवामी ने दक छणा पत्थे सुर की उपादी दारण के साथ बादोंने अधिकास था सीसे के सिक्के चलाई याद रखें साथ बाद काल में चांदी और दामे के सिक्षों कफरियों होता था जिसे कल्षापन कहा जाता था ब्रह्मनों को सरपितम भूमियत दान और जागियत दने की पिता का आरम साध्वाहनों ने किया था साध्वाहनों की राज्किय भासा आपकी प्राकर्थ थी जो आपकी ब्रह्मी लिपी में थी अजन्ता एलोरा की गुफाओं का निर्माण अमरावत्ती एवं नागारुज्वन कुंडा की इस्तूपों का निर्माण एवं काले की चैत्तियो सदबहानों ने करवाये था यह सबी घटना दो सादबहान सासकों ने कि आट क violating ने करवाई आगे साथ करणी के शिक्कों पर जल्पोत कि चेंड मिलते हैं ँग गौत्मी पुत्तों साथ करनी नि बैंकर तक नामकनगर की इंफेन की छी मात करी का उत्य कहा जाता है कि सर्व मान सर्व मान तौर्पा साथ बहान साथ बहानों का मूल इस्थान महराष्ट की पितिश्थान को माना जाता है साथ बहान बंस के सासकों को दर्चिडापती तथा इसकी द्वारा सासित पितिश को दर्चिडापत कहा जाता है साथ बहानों में मात्त सत्तात्मक सामाजिक विवस्ता थी यानि कि मात्त सत्तात्मक विवस्ता का मतलब सीधासा यह ले सकती है कि अभी राजा के बाद कौन बैठता था उसका फुद्र राजगत्ती पर बैठता था लेकिन इस समय उसकी बेटी भी राजगत्ती पर बैठ सकती थी, या महलाओं का कारभार रहता था, वो भी पैसले लेने में सक्चमती, साथ बहानों के उप्तरादिक्यारियों की बात करने हम लो, तुन्दासिक, आभीर, बरारका, वकाटक, वकाटक, उत्री कनारा, कौंतल, दक्षडपूर, मलव, पलव, ठीक, अब हम चलते हैं, विदेसी आखमण कारियों का भारत में, जो आखमण होगा, उन्हें देखते हैं, ठीक, बैक्टियाई सासकों का इतिहास, उनके सिक्कों की आधार पर लिखा गया है, बैक्टियाई यानि की यूनानी बंस की दो साख हैं थी, यूथे डैमस और यूकेट टाइडस, ठीक, यूथे डैमस बंस की राध्धानी स्याल कोट थी, यानि की साकल, यानि की पहला जो साखा थी, इसकी राध्धानी थी स्याल कोट या साकल, यूकेट टाइडर बंस की राध्धानी थी, तक्ष सिला, कहां थी, तक्ष स बारत के भीत्री भाग में प्रिवेश करने वाला पहला यूनानी सासक डेमेटीयस था डेमेटीयस ने अपने पिता की इसमिती में यूध्थी डेमिया नामक नगर वसाया मिलिंद मिनांडर की बौधमत की पिती बहुत सिद्धा थी मिलिंद पनेहो नामक गरंथ में मिनांडर एवं बौध विक्चू नांगसेन की बीच संभाद का संकलन मिलता है कई वार ये भी questions पूँच लिए गये है मिलेंद पनोहो नामा ग्रंथ में किस-किस की चर्चा मिलती है मिनांडर और बहुत विक्चू डांग से इनके वीच बात की ठीक है इनके बाद संभाद याने की बात हुई थी यूके टाइडिस को यूनानी सुरोतों में एसिया का सरक्षक कहा गया बारत में सबसे पहले सोने की सिक्के यूनानी ओने जारी किये बारत में सबसे पहले सोने की सिक्के किसने जारी किये तो आपको याद रखना यूनानी ओना सिक्कों पर राजाओं की चित और तिथी लेखन की परिबाटी यूनानियों ने ही सुरूंगी चित तिथी किसने सुरूंगी यूनानियों ने ही यूनानियों ने ही भारतियों को हैलनेश्टिक कला से परचित कराए जिसने बाद में गंधार सली का रोग ले लिया बारत का पहला पार्टियान या पहला हो सासक माउस था यह वो लैप्टॉप चलाने बाला माउस मत लीजिए इन्पूट इसके बारे में पिर हम लोगोंने बड़े विश्तार से चल्चा की हुई है पूरा कंप्यूटर सामान गया नापके कवर किया हुए इन्पूट क्या होता है आउट्पूट क्या होता है तो उसे भी जाकर देख लें उसमें आप लोगोंने बहुत मौक टेस्ट भी लगाए है आपके 25 के करीब साथ 25 से प्लास ही हो गए और उसके बाद आपके 15 के करीब चैप्टर देखी हुए है यतना मुझे लगता है कि कोई भी कुश्चा इस गलत नहीं होगा अगर आप लोग चैप्टर को कवर करेंगे तो आप लिखेत आंसर भी दे पाएंगे और जो मौक टेस्ट लगाए हैं उन्हें अगर आप लोग कवर करेंगे तो एससी हो गया बैंक हो गया रेलवे इस तरह के वह अंडेक जो भी हो हैं मेरे पास था कि बैटकर आपको बड़ी आराम से कथा सुनाते रहें थोड़ा जल्दी पढ़ाए गया है लेकर बढ़िया पढ़ाए गया है उसके बाहर कोई भी पुश्चन से नहीं जाएगा पर चाहे आपका कोई भी हो ठीक है एक जाओ गौंडो पहलाओं का मूल इस्थान क्या था इरान गौंडो फर्णीस पहलाओं बंस का सबसे सकती साली सासर था इसके सासनकाल का एक अविलेक तक्तिय वही पेसावल से बराब हुआ गौंडो फर्णीस के समय इसाई धर्म विचारक सैंट थोमस भारग आया पहलाओं की सिकों का बंदारण तक्च सिला में सिर्कप की पास खुदाई में मिला कुसाडों ने पहलाओं का समराज बीजित कर लिया भारत में सकों की दो साखाएं थी जो पश्चिमी भारत में केंदित थी चैराद कर्द मग भारत में सकों की दो साखाएं थी कौन-कौन से चैराद और कार्द मग चैराद सक महराष्ट के नासिक में केंदि थी कर्दमक्प सौराष्ट चेत की उज्जेन में केंदि थी चैराद पंस का पहला सासक माउस या फिर मोग था नहपान ने चत्रप और महाचत्रप दोनों की वादियां दारण जी है जो नहपान सासक था इसने चत्रप और महाचत्रप दोनों उपादियां धारण गी नहपान ने महराष्ट का एक बड़ा भाग साथबानों से चीना था पिसित दिव्यापारी केंद भडोच पर छहरातों का कपच्छा था कार्धमक सक साखा का संस्तापक यसो में तिक था कार्धमक साखा का सबसे पिसे दिशासक हुआ रोध्यदामन 130 से 150 ECV में यानि कि अब AD में आ चुके हैं आप लोड ठीक है रोध्यदामन के संस्कित भासा में लिखा गया पहला बड़ा सिला लिख है रोध्यदामन ने सुदर संजील के बांध का पुनर निर्मार करवाय था कार्धमक बंस का अंतिमसा सक रोध्यदी सींग दूतियद और कौन था रोध्यदी सींग दूतियद चलते हैं हम लोग कुसाण बंस की तरोग एक बहुत ही मत्पून बंस है कुसाण बंस बारत में कुसाण बंस की स्थापना कुजुल कड़ फीसिस ने 15 इसमी में यानि कि 15 एड़ी में की थी तो याद रखना कुसाण बंस का संस्थापना कुजुल कड़ फीसिस चीनी सरोतों के अनुसार कुसार चीन के पशिमुत्रचित के योची कभीले के थे कुजिल कट फीसिस ने काबुल और कस्मीर में हर मुएस को हरा कर अपना राज इस्थाफित किया कुजिल कट फीसिस ने केवल तामे के सिक्के चलवाए किसके केवल तामे के सिक्के चलवाए कुजोल कड़ पीसिस के बाद विम कड़ पीसिस पैंसट इसभी में राजा बना विम कड़ पैसिस ने सोने और तामे के सिक्के जारी किये यग भी उसके ताम और रजत यानि की चांदे के सिक्के भी मिलते हैं तथा स्वर्ड सिक्के की संख्या इस समय अधिक मिलती है। सौने के सिक्के जारी किस ने किये थे सरपितम यूनानियों ने याद रखना। बारत में सरपितम यूनानियों नहीं सौने के सिक्के जारी किये जिनकी मात्रा कुसानों के सासनकाल में बढ़े। कोसान सासकों ने स्वड एवं तामा दोनुवी पिकार के सिक्कों को पिछली किया था बिम कड़फीसिस ने महराज राजादी राज महेसुर सर्विले को लोकेसुर की उपादी दारण की याद रखे अब आप ही सोचिए कि इतनी साधी उपादिया इसने दारण की अब जनता इसके बारे में सुनती होगी तो क्या समझती होगी कोई बड़ा बहुत बहेंकर आजा होगा तो इसलिए तो ये लोग उपादियां धर्टे थे इस तरह के बिम कड़फीसिस के सिक्कों पर सिव नंदी और तेसोल की आक्ति खुदी हुई थी बिम कड़फीसिस ने सेव धर कनिस्क 78 इसवी में राजा बना और कनिस्क ने 78 इसवी में सक संबत की सुरुआद की यही आजकल भारत का राठ्टिय पंचांग ने यही कुश्चेंट साब का कई बार बन चुका है नियाद रखने जो आजक ने 78 इसवी में सक संबत सुरुँ की थी यही आजकल भारत राठ्टिय पंचांग की रूमें मांता है कनिस्क की राध्दानी पुरुस्पुर्त यानि के पेशाबल थी कनिस्क की दुतिय राध्दानी मत धुड़ा थी कनिस्क ने पाटली पुत के सासक को अराकर वहां से बिद्वान अस्वोस बुद्ध का विच्छापाद और एक अनौखा मुर्गा साथ लाया था कनिस्क ने कस्मी ब्रजयर बिजय की बाद कनिस्क पूर नगर बसाया कनिस्क की सबसे मत्पूर बिजय चेन के यारकन खोतान तथा कासगर की बिजय थी कुसान राजा देवपुत क्यूपादी धारंट की इसने जिसे चीनियों से ली थी चलते हम लोग आगे देखते हैं कनिस्क बौध धर्म की महायान साखा का अनुवयाई था चौती बौध संगती में बौध धर्म हीनयान और महायान नामक साखा दो साखाओं में बट गया था एक ही नहांसा का दूसरी महायाई चौती बौत संगिती में विवासा सास्त पुस्तक लिखी वे कनिस्की सिपकी युनानी और एरानी वासा में थी मत्रास इतराक्त कनिस्की की मूर्ती सैनिक वेज गूसा में बौत्य के वोसस्तों पर कनिस्क ने फैसाबर में एक इस्तु और एक मठ का निर्माण करवाए कनिस्की की दर्बार में महां दार्षनिक अस गोस तरहता था अस गोस कनिस्की के राजकवी थे कौंते राजकवी और और अस्वगोस ने बोद्दिचरित सुत्रालंकार की रचना की अगर कभी पूंच लेता है सबसे जाना यह पूंचा है बोद्दिचरित का बोद्दिचरित की किसने रचना की तो अस्वगोस नहीं सुत्रालंकार की याद रखे यह भी आपके अस्वगोस नहीं इसकी रचना कि कुसान सा सक कनिस्के के संकालीन नागारजुन और असगोस और वसू मित्व थे इसी के समय यह समय कला की दो सेलियां थे कौँ सी मत्रा सेली और दूसरी थी आपकी गंधार सेली मत्रा सेली में अनेक इस्तो विहारों तथा मोर्तियों का निर्माण किया गया गंधार सेली को यूनानी बौध इंडोगीक रोमन कला भी कहा जाता है पिशिद्ध द्यारसनेक एवं विज्ञानिक तथा सुनबाद का पितिपादक नागर्जुन कनस्की के दरवार में रहते थे पिशेद दर्शने विज्यानिक तता सूनिवाद का पितिपादक जिसे माना जाता है नागारजुन साप को यह आपके कनिस्की के दरवार में रहती थी कि नागारजुर ने मादमिक सूत ग्रंत भी लिखा था विभासा सास्त की रचना वसूमित ने की थी कनिस्की का दरवारी चिकिस्तक चरक था और चरक द्वारान लिखी गई रचना है चरक सहिता बौत धरम का विश्कोस विभासा सास्त को कहा जाता है कनिस्की का फुरुवित था संग राच कनिस्की को बौत धरम में अस्गोस ने देख्चित किया था भारत का आइंस्टीन नागारजुन को कहा जाता है यह भी आपका questions कई बार बन दे रहा है पूछ लेता है कि भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है तो आपको याद रखना है नागारजुन को कुसान बन्सका अंतिमसासक वसूदियो था वसूदियो सेव मतनुआई था उसकी मुद्राओं पर सिव तथा नंदी की आकर्टियां उपकीन मिलती है तक्चसिला में सिर्कपनगर की स्थापना कनिस्क ने की थी सिर्कपनगर की स्थापना किस ने की थी गंद्सक ने सरवादिक सुद्ध सोने के सिक्के कोसानोंने चलाएं याद रखी सोने के सिक्षे सबसे पहले किसने जारी किये थी यूनानी ओने और सरभादिक सुद्ध सोने के सिक्षे किसने चलाए कोसानों ने कोसानों में मिर्ट सासकों की मूर्तियों को मंदिरों में रखा जाता था सेना में गुरसवारी की दक्षिता, सैनिक फेजबूसा एवं बिवुरचना के छेत में कोसानों ने भारत को नई जानकरियां दिन मत्वरा से कनिस की एक सिर्व रहित मूर्ती मिली है जिस पर महराज राजादी राज देवपुत्रो कनिस को अंकित है देखिए कितना बड़ा नाम है आदिसासक तो नाम देखकर ही डर जाते होंगे से अस्त घोस कि रचनाओं की पांडू इपियां मत्देशिया की तुर्फान से मिली है चीन से ब्यापार करने के लिए रॉम को कुसानों से मधूर संब्ध बनाने पड़े या ब्यापार महान रेसम मार्ट जिससे सिल्क रोड भी वोलते हैं लोग इससे संपन होता था इसके कुसानों को बहुत अधिक आय होती थी सरबादिक बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण गंधार कला के अंतरगत हुआ किसके गंधार कला के फतंजली ने मत्वरा से सटका नामगवस्त बनाय पाय जाने का उलिख किया है भारत में इथूपिया सेहाती दात एवं सोना आता था कहां से इथूपिया से यानि कि अंतराश्टी व्यापार भी इस समय होता था तक्षिला विवेन दिशाओं से आने वाले माल के संग्राय स्थल की रूप में पिसे देता यानि कि तक्षला को आपको एक गोदाम कहें लिजिए जहां से भी माल आता था यहां संग्रै यानि कि रखा जाता था तो यह कहानी थी आपकी कुसान सासकों की अब आता है आपका संगम योग इससे भी कुश्चन से बनते रहते हैं संगम योग संगम का साब्दी करत होता है साहितकारों की सभा या मंदली जो साहितकार होते हैं यह जो सभा बनाते हैं और सभा करते हैं मंदली करते हैं इसे ही आप लोग संगम कहते हैं भारत में तीन संगम पिथम मदरई दूसरा कपाटपुरम तीसरा पुनहा मदरई में हुगा यानि कि पिथम और लाष्ट यानि कि तीसरा मदरई में हुगा और दूसरा आपका कपाट पुरम में हुगा ठीक है? पिथम राजवन्स की अगर इसमें हम लोग बात करें तो संगम साहिद से हमें सुदूर दच्छन की तीन पिनमुख राज्यों यानि की पांड, चोल और चैर की उद्भाव और विकास का विवरण द्राप्त होता है पांड, चोल, चैर की बारे में हमें पता चलता है संगम साहित तीन संगम हुए इसमें कौन-कौन से पिथम संगम था मदुरई इसमें 89 पांडव राजाओं का सरक्षन भाग लेने वाली खुल 599 संस्थान थे, 7 कभी थे और 4,499 बे लेखक थे इसमें और यह आपका 4,400 बर्स तक चला है यानि की 4400 बर्स तक चला है इसकी अध्यक्षिता की बात करें हम लोग तो रिसी अगस्त थे अगत्य वार थे रिसी अगस्त पिर मुख उपस ते देवताओं की बात करें तो अगस्त तिरू पुरा मेरी था सिव कुमार मेरिंडा मुरूगन या फिर सुमामन्यम कहते हैं से मुरांजी यूर यसे आदिसेश भी कहा जाता है अगर हम लोग माना ग परिपदल मुदू नरे मुद्ध कोगर कलिरिया विरूई आदी थे समय और उपलब्द गरंद की बात के नहीं तो कोई नहीं था ठीक है बात करते हैं हम लोग आगे इस संगम के आचार थे अगत्ति आर या फिर अगसत जोकी उत्तर भारा से आरे संस्किती को लेकर दच्छण भारा आये थे पीछे हम लोग पढ़ भी चुके हैं कि आरे संस्किती को दच्छण में कौन ले गया था आपकी अगस्त सहाव फिर वो थी आपकी दुति है संगम सम्ति यह हुई आपकी कपाट पूरम में वर्तमार में अलवे समुद्ध में बिलीन हो गया है इसमें आपकी 69 पांडर राजाओं को सनक्षण मिलाए से बाग लेने वाले 49 अकादमी सिदस थी 3700 कभी थी और आपका 3700 वो अर्ष तक चलाई कितने 3700 सालों तक इस संगम की आचारी थी आपकी अगतियार या फिर तोल का पियर कारकारी अध्यप्च मारक गरंद की बात करें तो अक्कितियम अगस्त कित तोल कप्पियम मपूरानम इसे नुनुकम भूत पुरानम केली कुरुकु वेंदाली ब्याल मलय आदि तोल कप्पियम लेकत थे इसके तोल कप्पियार अपलब्द गरंदों की बात करें तो तूल कप्पियम यह तमिल भासा का प्राचिंतम व्याकरन गरंत है इसके तीन भागे इलूथू बर्ग विचार सोल वाक्ट विचार फोरूल वस्तू अगर हम लोग तितिये संगम की बात करनें तो यह आपका मदरई में हुए था इसमें आपके 59 संस्थान आपके सामिल थी और 449 कभी संबले थी इसमें यह आपका 1850 बर्ष तक चला कितने 1850 बर्ष प्रमुक उपस्तित व्यक्तियों की बात करनें तो नक्कीरर यह आपके अध सिर्च थे पांडर राजा ओद्ध सीतली सितनार कपीलर और परनर आदी इस संगम की आचारते नक्कीरर मानग्रंथ पदी पदीत्तु पृत्तु परिपादल वरी वरी से आदी यह आखी मानग्रंथ है दुतिये सताब्दी तमिल साहित का स्वडियों है अगस्तियों इसे दुतिये सताब्दी को आपका तमिल साहित का स्वडियों भी बोला जाता है और अगस्तियों भी बोला जाता है तितिये संगम में जैन बहुत भी हिंदू तीनों संपदाय की लोगों ने भाग लिया था पांच महाकाब्द सिलप द्दीकारम नुपूर की कहाने लेखक एल तक कितिये और यह भी आपका जैन था वलैपली और कुंडल केसी यह आपके पांच महाकाब्द हैं पांच काब्देयों की आगर हम लोग बात करें यह सोद्रा काब्ब्रम काब्द संस्कित गिरंत पर आधारी थे चोला मड़ी यह सबसे बड़ा और सबसे अच्छा है उद यह आपने पड़े ही लिया है दच्छन भारत में आरिसंस्किती अगस्त रिसी ने फ्यलाई थे संगम यूग का समय लगबक्त तीनसो इसा पूर्व से तीनसो इसवी तक चला यानि कि संगम काल जो रहा यह आपका तीनसो बीसी से तीनसो एडी तक रहा दच्छन भारी की प्राचीनत भासा आपकी तमिल थी जो आपका दच्छन भारत है उसकी भासा थी तमिल संगम सब्द का प्रियोग बिदीवद परिशत के लिए होता था बिद्वद परिशत मद्रवई एवं कभाटपुरम में आयोजित होती थी पांड़ सास्कों की राद्धानी करी थी तोल कप्यम की रजना तोल कप्यर ने की थी जैसे तमिल भासा का ब्याकरन कहा जाता है तो ठीक है पूंच लेता है कि तमिल का ब्याकरन किसे तो आपको याद रखना है हुआ है तो आथनी बात करते हमको क्या किस्लिप पादी कारम की रजना इलांगोंउड़ी गल्रोम ने की थी यह एक प्रेम कथाथ क्या है प्रेम कथाय यह तमिल काब tentang कहिता कहिए है मडी मेख्ले सीतले सित्तार नार ने लेका था है इसे तमिल काबर का उडिसी कहा जाता है इसमें संगम यूगीन ललित कला की विकास का हुलेग भी आपको मिलता है शैर राज की राजधानी क्या थी वाज जी या फिर करू यूर करू यूर चोलों की राजधानी क्या थी औरे यूर ठीक है यह आपका कई बार पूछिए चोलों का राजधानी क्या था बाग संगम यूग में सती पिता का उलेग मडी मेकले अभी लेग से हमें मिलता है मेगस्तिनी इच ने सरपितम पांड़ों का उलेग किया था चैर देश गोल मेरिच एबं हंदली के लिए पिसे दिता चैर देश था जो यह आपका गोल मेरिच और हल्दी के लिए पिसे दिता चैरों का राजधानी चन धनुस था चोलों का राजधानी चन बाग चैरों का राजधानी चन धनुस पुरे यूर सूती वस्त के लिए पिसिद था बड़े किर्षक सासकवर को बिलाल कहा जाता था सिकारियों को एनियार कहा जाता थे समय पांड देश मोधियों के लिए पिसिद था पांडवों का राज कीचिन मचली था बैंगी नदी पांड राज्जी के जीवन रेखा थे यवन ब्यापारियों की बस्तियां मुझरिस पुहार तथा तौंडी में थे रतों को बेलाओं से खींचा जाता था जो रत थे इन्हें आपका बेलों से खींचा जाता थे गोड़ों की बज़े बेलों से संगम काल के प्रमुक निर्यात मौती, मसाले, केमिती पत्थर, हाती दात से बनी बस्तु में थे एक बात आप लोग हमेशा याद रखें, कि वच्चे पूछते हैं, निर्यात आयात क्या कहलाता है आयात का मतलब आप कुछ चीज दूसरे से खरीद रहें, उसे आप आयात कहेंगे आपके लिए जो आप बैच रहें, उसे आप लोग निर्यात कहेंगे, कि आप दूसरे को दे रहें, वो निर्यात है, दूसरे से जो ले रहें, वो आयात है संगमकालीन समाज की बात करें तो अरसर, सासक, अडनर, ब्रमर, वेनिगर, वनिक, विलाल, किर्शत संगमकालीन लोगों का प्रिय भोजन चावल था क्या था चावल संगमयुक के पितिनिदियों की सभा मररम कहलाती थी क्या कहलाती थी? मनरम अरीक मेडू अरीक मेडू व्यापर एक केंध की रूम में पिसे दिता है संगमकाल में बिश्णु पुराम का उल्लेख मडी मेखले अऑलेक में मिलता है सिंदू से कन्याकुमारी तक 24 बंदरगाहों काउले Pari-Pilasawdda Arithiyan C नामक आज्यात लेखा की पुस्तक में मिलता है सबसे सकती साली चोल सासक था करीकाल सबसे सकती साली चोल सासक था करीकाल था भारत एभम रॉम के बीच ब्यापार का पता में Pari-Pilasawdda Arithiyan C से चलता है भारत जो रॉम देश है इसके साथ ब्यापार का पता हमें Peripolis of the Erythian C से पता चलता है मौनसोन की खोच हिपोलस ने की थी पूँच सकता है मौनसोन की खोच हिपोलस ने की थी रॉमनों ने मुजरेस इस्थल पर अगश्टस का मंदिर बनवाय थो सासक बर्ग को संगमकाल में असरार जाता था पत्नी पूर्जा चेहर सासक सेंड गुट्टु वन के सासनकाल से प्यारम हुआ चोज सासक करीकाल ने काविरी नदी पनलंबा बनवाय थो भूमी कर को करे सीवा सलुक को उल्गू तथा अत्रिक्त कर को इखे कहा जाता था तमिलचित में चोटे गाओं को सिकर तटीये सहर को पत्तीनम पिरमुख सड़कों को साली और नगर की मुख गली को तेरू कहा जाता था संगम युख का सरबादिक लोग पिरिये देवता कौन था मुरूगन संगम युग का सरबादी के लोग के लिए देवता थे आखी मुरूगन इन्ने मुरूगन से विष्णू किष्णे बलराम कुछ सयुक्त रूप से देव ब्रन्द कहा जाता था इन सभी देताओं को मिलेकर क्या कहते थे देवगन संगम युग में मंदिर को नागर कहा जाता था संगम युग की संस्किती तमिल और आर्ज संस्किती का समनवेट बात करते हैं सभा के लिए संगम साहित में प्रयोग सब मनरम इसका मनरम का साबदी करत होता था यवन पोडियाल इसका साब्दी करत होता है सारुजन जनिक इस्थल मनरम की अर्थ में आवे सब्दी भी मिला है राजा अपनी सभा नालवे में प्रिजा की कटनाईयों पर विचार करता था सर्वोच नियाल है मनरम राजा मन्नम बेधन कौसबन इरेवन राजा का जनम दिंग वहरूनल कहला था ठीक है क्या क्या पड़ना पड़ रहा है आप लोगों को बता एक परीच्छा पास करने के लिए कुरल मारम या पर कादी मारम राजमहिल में पिछली एक बिसेश परिष्था थी जिसके अंतरगत पिते एक सासक अपनी सकती के पितिक की रूमे अपने राजमहिल में एक महान बेच रखते थे पुरू ना नुरू से चकवर्ती राजा की यवधारना कौले हमें मिलता है गायकों के गायरेन के साथ नर्दकिया नाश्ती थी जिने पानर या पर बेड़ेली यर कहा जाता था राजा की साहता ही तु नियुक्त अधिकारियों का समोग पांच परिशदों में विवाजित था कितने पांच परिशदों में अमईचार या कमंत्री होता था सेना पत्तियार पुरोहितार पुरोहित दुपतार और आर गुपत चर होता था राच मंदलों में, मंदल नाडू में या फिर जिला में और नाडू उर में या फिर गाउं में विभाजित थे यह आपकी सासन पिडाली होगी इस समय की पत्तिनम समुद्री समुद्त तटिये कस्वा होता था पेरूर बड़े गाओं, सिरूर छोटे गाओं, मुडूर पुराने गाओं को कहा जाता था अब बात करते हैं इस समय की भुभु राजस पिसासन की बारे हैं किर्सी राजकी याय का मुख स्रोथ था यानि किर्सी का पिछलंग इस समय बड़े इस्तर होता आबूर किलार की अनुसार हाथी के लेटने में जितनी जमीन गिर्ती थी, उतनी जमीन में साथ लोगों के खाने के लिए नाच पैदा होता था यानि कि आप कर सकते हैं इस समय उपज अधिक होता था किर्सी से एक हाथी जितने जगे में लेटने का काम करता था उतने जमीन में साथ लोगों की खाने की बेवस्ता हो जाती थी एक अनक अभी की अनुसार एक विली भूमी में एक सहज यानि की कलम चावल बैदा होता था इस समय के मत्कूर बंधरगाहों की बात करें हम लोग पुहार, चोल, सालीपुर, पांड, बंदर ये आपका चेर की समय रहा है ठीक है पुहार आपका चोल के समय, सालीपुर आपका पांड के समय और बंदर आपका चिर सासों की समय चेरों की प्राचींतम राधनी, कुरूर, सिरीम, रोमन, सामगरी पराप्त हुई है मैं विरुख का कामपलिया चौल, चैर, पांड, तीनों राज्यों का संगम इस्थल था। रॉम के अतरिक्त मिस, अरब, चीन और मालदीब के साथ व्यापार होता था। मासा त्रवा इस्थलिये साथवार थे। त्रुक कुरल गरंत को तमिल वाइबिल के नाम से भी जाना जाता है। मड़ी मेखले में कपालिक सेयो सन्यासियों की चर्चा भी मिलती है। तोल कप्यम में आठ पेकार की विवाहों का उल्लेख है जो धरम सास्तों में बीवस्तित हैं। आगे आपका नडूमान अंजी चेर नदच्चन में गन्ने की खेती की परंपरा का भी सुभारम किया। संकम जातियां एनाडी सेनालाइक को दी जाने वाली उपादी थी आपकी एनाडी। वल्लाल धनी किसान चोलेवं पांड राज्ज में इनकी निकती सैनिक और आसैनिक पतपर की जाती थी। आरसर ये आपका सासक बढ़गुगा करता था। कड़े सियर ये निचल वर्ण के खित मजदूर होते थी। अट्टी और बिन्नी वल्लार ये आपके खित मजदूर होते थी। पहगोलिक छित आर्ठित गतिविदी और जाती समदार कुरुण जी परवत्त आकेत और संग्रक कुरुवर बैंतर जाती समदायर था। आर्थिक गतिवी थी इस नमाई आकेट और संग्रे मुले जंगल यहां कि आर्थिक गतिवी थी पसुपालन जूम केती जूम केती को आप लोग पीछे भी बता चुका हूं इसे इस्थानांति लिए केती भी कहते हैं यानि कि एक जगए खेती करने के बाद उस जगए को छोड़ दिना, फिर दूसरी जगाए खेती करना, फिर तीसरी जगए इस तरह से जूम केती कह लाती है इसमें जाती थे चरवाहा और एठेयर, पले नर्जनिस्थल, यहां होती थी आकेट और डकेंती, यहां की जाती थी एनियर और मलवर, मरू दम किर्शी यो गूमी, आर्थिक गपिति विदी थी किर्शी, और जाती थी और समधाय उस्वर, विल्लाल, नेतल समुधितल, यहां यहां की जो आर्थिक करती विदी थी, मचली पकड़ना, मौती नकालना, नमक बनाना, मचवारे, परदवार, यहां की जाती थी, तो यह था आकका संग्यमकाल, अब हम बात करते हैं, गुप्त समराज के भारे में, तो इसमें सबसे पहले आता है गुप्त वर्ण्स में, आ आई आपका संस्था पके, फिर इसके बाद आता है आपका घटूदक्च, यह आपका 319ऐसवी, यानि कि 300ऐसवी से 319ऐसवी से 319ऐसवी तक रहता है, इसके बाद आपका आता है चंद गुप्त पिधम, 319ऐcon Sie almightyन तक रहता है, गुप्त सम्राज की बास्त्विक संस्था पर चंद गुप्त पिथम को माना जाता है ठीक है फिर चंद गुप्त पिथम के बाद आता है आपका समुद्ध गुप्त यह आपका 330 से पंद्रए इस भी तक रहता है। चंदगुप्त दुतिये के बाद आपके सासक आते हैं गोविंदगुप्त, तिरोत, कुमारगुप्त, पिथम, इसे महंदादित भी बोलते हैं, प्रभावति ये बकाटकों की रानी थी, ठीक है? तुझे इन में महान सासक बोता है कुमारग पिथम, जिसे महंदादित भी कहते हैं, ये आपका 415 से 455 इस भी तक रहता है। कुमारगुप्त, गुप्त पिथम के बाद, आपके सासक आते हैं इसकंदगुप्त, जिसे विक्मादित भी बोलते हैं, ये आपका 455 से 400, 468 इस भी तक रहता है, फिर आपका पुरुप्त, श्री विक्रम, यह आपका 468 से 499 भी तक रहता है, यहीं आपका गटोध, गटोध किछ गुप्त डमेन, इसे डमेन भी बहुते हैं, यह रहता है, फुरू गुप्त, यानि कि श्री विक्रम इन सभी में महानसासक होता है, इसके बाद आते हैं नरसिंग गुप्त, जिसे वाल महानसासक होता है, इसके बाद कुमार गुप्त, विक्रमादेती भी बोलते हैं कुमार गुप्त को, लाष्ट में आपका विश्नुगुप्त, अब आप समझ सकते हैं कि इतने राजाओं को याद कैसे रखा जा सकता है, तो सबसे लाष्ट का आपको याद रखना है, विश सांबुर्ध गुफ्थ को याद रखना है चَंदुफ्थ दुधियों को याद रखना है, क्योंकि ये 2 बहा न सा सक्ति, ठीक है बागी के बारे में जो point रहेंगे उन्हें याद रखेएगा हैं चलते हांगे गुप्त समराज का उधत Fahrenheit 3 सदी के अंत में फ्रयार के निकट कौसाप्भी में हुआया ये कहा कौसाप्भी में इस बंसका संसथापत था स्री गुप्तक कौन था सम्त कौन ता स्रीगुपत गुप्तề Island का बास्थ का ये संस्थापत चंद चंदगुप्त पिथम को 399 से 330 इसवी तक माना जाता है यहां आपको कई बार नुच्छत लेता है यह कुश्चन और आप लोग कई बार गलत कर वेखते हैं गुप्त समराजी का संस्थाबक किसे माना जाता है सरी गुप्त को लेकिन बास्तविक संस्थाबक चंदगुप्त पिथम को चंदगुप्त पिथम ने ओस समय के पिसिद्ध लिच्वी कुल की कुमार देवी से विवार किया था है किसे कुमार देवी से आंगे चलते हम लोग गुप्त सासकों की उपादिया यह भी आपका किई वार पूच लेता है 21 सासक ने कौन सी उपादी दारन की थी स्रीगुप्त स्रीगुप्त ने आधिराज महाराज की उपादी दारन की गटोत कच इसने महाराज की उपादी दारन की चन्दगुप्त पिथम महाराज राजा धीराज की उपादी दारन की समुद्गुप्त इसे पराग क्रमांग कहा जाता है चन्दगुप्त दुदिये इसे आप लोग विक्रमादित के नाम से जानते हैं कुमार गुप्त इसे आप लोग महेंदाधित्ति के नाम से भी जानते हैं सक्त क्रायदित्ति के नाम से भी जानते हैं इसकंद गुप्त इसे आप लोग क्रमादित्ति के नाम से भी जानते हैं ठीक है याद रखना है 319 से 20 इसवी में ॹजन्द्गुप्त पिथम ने गुप्त संबत चलाया है सरब्पितम चन्दुप्त पिथम ने महराया दी justify कि उपादी दारण कि किसकी महराया दीराज की उपादी दारण कि समुद्धु गुप्त को अपना उत्रा देकारी बनाने के बाद चंदु गुप्त ने सन्यास गुरहन कर लिया जैसा कि आप लोग जानते हैं कि चंदु गुप्त के बाद आपका आया समुद्धु गुप्त अनेक विद्वान समुद्धु गुप्त की तिथी 335 से 380 इस भी मानते हैं समुद्ध गुप्त 330 इस भी मैं राजगंती पर बैठा अनेक बद्धवान समुद्ध गुप्त कीते थी 335 से 380 मानते हैं अब आप जानते हैं की इतिहास में कई इतिहास कार होते हैं जो अलग-अलग थी मानते रहते हैं तो आपको याद रखना है 330 से 380 समुद्ध गुप्त आक्मरकारी वो समराज जुवादी सा सकता समुद्ध गुप्त का दरवारी कभी था हरी सेंग इलाबाद में प्रयाग पिसस्ति की रचना हरी सेंग ने की थे यह आपका कुश्चन्स कई बार पूछ लेता है क्या पूछ पूछ लेगा कि हरी सेंग किसके राजदरवारी में रहता था तो आप कहेंगी समुद्ध को फिर पूछ सकता है कि इलाबाद में इस्तित प्रयाग पिसस्ति की रचना किसने की थी तो अब इसे भी बता सकते हैं हरी सेंग हरी सेंग ने फिर पिसस्ति से समुद्ध गुप्त के बिशर में जानकारी हमें मिलती है उसने अस्सु में गिया किया धरड़ी बन पितवी को बांधना अपना लक्ष बनाया ये आपके समुद्ध गुप्त की पदाधिकारी थे, संदी बिक्रहक ये आपका संदी एवं इरुद्ध का मंद्री हुआ करता था, कुमारा मात ये गुप्त समराज की सबसे बड़ा अधिकारी हुआ करता था, खाद्यायक की का यापका राच्किय भोजनाले का अध्यक्च हुगा करता था महादंड नायक यापका नियाईदीस हुगा करता था समुद्ध गुप्त ने गरुण, ब्राग हंता, धनुर्थर, परसु, असुमेक समुद्ध गुप्त ने समुद्ध गुप्त को भारत का नैपूलियन कहा था तो कई बार गुच लेता है कि भारत का नैपूलियन किसी कहा जाता है समुद्ध गुप्त को, किसने कहा था, विनसेंट इसमेत्र गुप्त सासक एवं अभिलेखों की बात करें हम लोग तो समुद्ध गुप्त, फिर्याग पिसस्ती अभिलेख से संब्दी थे कुमार गुप्त ये आपका बिलसर इस्तमले किनसे समदी थे इसकंद गुप्त भीतरी इस्तमले ठीक है समुद्ध गुप्त विजेता के सासाथ कभी संगी तक बिद्ध्या का संरक्चक भी था उसके सिक्कों पर किसके समुद्ध गुप्त के सिक्कों पर उसे बीड़ा बजाते हुए चित्तित किया गया है तथा कभी राज की उपादी विधारन की थी इसमें स्रिलंका के सासक ये मेग बर्मन ने समुद्ध गुप्त से गया में एक बौध बिहार मंदिर बनाने की अनुबंती मागी थी समुद्ध गुप्त के बाद राजगद्धी पर आपका कौन आता है? चंद गुप्त दुद्धी है ये आपका 380 से 415 इसी भी तक रहता है ठीक है? 380 से 415 सकों को पराज़ित करने की इस मिट्धी में चंद गुप्त दुद्धी ने बिसेश चांदी के सिक्के जारी किये तथा साकारी उपादी धही धारन की चंद गुप्त दुद्धी ने अपनी पुत्री प्रभावती गुप्त का विबार वकाटक नरेश रोद्धेसेन से किया था रोद्धेसेन की मिट्धी उपे बाद चंद गुप्त दुद्धी ने अपनी दूसरी रात दानी उच्यन को बनाई चंदगुप्त दुदिये का अननाम की बात करें तो इसका अननाम था देवगुप्त, देवराज, देवसरी इसकी उपादियां थी विक्रमांक, विक्रमादित, परमभागवत याद रखिया चंदगुप्त दुदिये की सासनकाल में चीनी यात्री चंदगुप्त दुतिये की सासनकाल में चीनी यात्री फायान भारत आया था कई बार पूँच लिया ये कुश्चन चीनी यात्री फायान किसके सासनकाल में भारत आया था चंदगुप्त दुतिये के चंदगुप्त दुतिये के नो रतनों में कौनगोन सा मिलती कालिदास, अमर सींग, संकू, धन्वंत्री, छपनक, बेतालवट, बरुची, घटक, पर्व, और वराहे, मिहे, यह आपके नौ रतन थे चंदगुप्त दुदिया का संदी विग्रहिक बीरसेंद था, कौन बीरसेंद? चंदगुप्त दुदिया की बाद आपका गुप्त संभराजिगा सा सकाता है, कुमार गुप्त महेंदा देता है, यह आपका चंद 415 से 455 तक राजगद्धी पर रहता है कुमार गुप्त, कुमार गुप्त की 663 मुद्राएं बयाना मेडभांड से मिली हुई है कुमार गुप्त की मयूर मुद्रा बिसे सैली की थी कुमार गुप्त के सिक्कों से पता चलता है में, कि उसने अस्सो मेग यग किया था कौन सा? अस्सो मेग यग कुमार गुप्त ने स्री महंद, विक्रमादित तथा अस्सो मेग यग महंद की उपादियां धारण की तो याद रखना कुमार गुप्त ने कौन-कौन से उपादियां धारण की थी? स्री महंद, महंदादित और अस्सो मेग महंद हैंस्तांग के अनुसार नालंदा बोध विहार का निर्माद सक्रादित ने करवाय था चंदकूत दुत्य के पतादिकारी की बात करने हमलो KP तो इसके पतादिकारी Kerryों में सामलती है उप्राण परांथका राजिपाल करता थे , कुमारा मात यापक विशासनिक करता Past दंड पासीप यापका पुलिस बिभाग का पिधान होगा करता था महा गंड नाइक ये आपका मुख ने आज़ी सुगा करता था बाला धीकिर्ट ये आपका सैन कोस का दिकारी हुआ करता था महा पितिहार ये आपका मुख दुवारिक हुआ करता था ठीक? चलते हैं आगे हम लोग पोस्मित्य जातियों के विद्रो की जानकारी इसकंद गुप्त के भीतरी स्तमले यानि की एगाजी पुर में यहां से मिलती है मैं नालंदव इस विद्याले की स्थापना कुमार गुप्त ने की थी बहुत मत्वून पुईंट कई बार मुझ लेता है नालंदव इस विद्याले की स्थापना किस ने की थी तो आप क्या कहेंगे कुमार गुप्त ने इस बिद्याले को आप लोग ऑक्सपोर्ड और महायान बौध कहा जाता है कुमार गुपत के बाद इसकंद गुपत आपका राजगद्धी पर बैठता है इसकंद गुपत आपका सामना करना पड़ा जूनागर अबलेक में हुणों को मिलेक्च कहा जात गया है गिनार परपत परिष्थित सुदर्संजील का पुनर निर्माड इसकंद गुपत ने करवाये था किसने इसकंद गुपत है इसकंद गुपत को सक्रापम देवराय और श्रीप परिष्षिप्त विक्षा नाम की संबुधनों से संबुधित किया जाता है एक तरह से इसकंद गुपत की दूसरे नाम है ठीक है कहों अभलेक से विदित होता है कि इसकंद गुपत की उपादी सक्रादित थी क्या थी सक्रादित इसकंद गुपत की सौल मुद्राओं पर क्रमादित उपादी मिलती है इसकंद गुपत इसकंद गुपत ने सुदर्शन जील के पुणर निर्माड का कार गवर्नर पंडदत के पुद्ध चक्पालित को संपा था सुदर्शन जील के किनारे विश्नुमंदिर चक्पालित ने बनवाय था हुणों का मत्पूर्ण सासक तोर्माड था हुणों का मत्पूर्ण सासक काउन था तोर्माड तोर्माड का पुद्ध मेहिर कुल था मेहिर कुल को यसो धर्मन ने 532 इसपी में पराजित किया था कब 532 में इस पेकर हम लोग चलते हैं गुप्त का अंतिम गुप्त बंस का अंतिम सासक देखते हैं विश्नुम गुप्त था फ्रयाग पिसस्ती में संब्धु गुप्त को पितवी पर सासन करने वाले इस सुर का पिती निदी कहा गया तो याद रखिए गुप्त बंस का अंतिम सासक कौन था मिश्नु गुप्त अब हम लोग बात कर लेते हैं गुप्त कालीन कुछ आर्थिक सब्दा वली हैं उनकी बारे में जान लेते हैं भाग राजा को भूमी उत्पादन से प्राक्त होने वाला हिस्सा भाग कहलाता है भोग, राजा को हार सरूप मिलने वाला कर आपका भोग कलारतर उद्रंग, इस्थाई कास्तकारों के लिए कर ओफरी कर, ये आपका इस्थाई किर्शकों के लिए कर हिरन्य, ये दिब या नगद रूप से किया जाने वाला कर वरिष्टी या आपका निसूल्क या फिर वेगार सरम, दीनार, सवर्ण मुद्राएं, अग्यहार या आपका मंदिरों एवं ब्रह्मनों को दान दी जाने वाली भूमी हुआ करती थी पदादिकारियों के सरफशिष्ट बर्ग को कुमारामात कहा जाता था इस समय बेतन की अदाएगी आपकी भूमी अनदान की रूम में होती थी जो बेतन हुआ करता था इनका इनने भूमी अनदान की रूम में दी जाती थी गुप्त काल में भूराजस एकवटे चार से एकवटे छे भाग लिया जाता था नगर का मुख जो अदिकारी होता था उससे क्या कहते थे पुरपाल नगर के मुख अदिकारी को पुरपाल कहा जाता था मंदसोर अभिलियिक से रह्समबुनकरों की सेड़ी द्वारा विसाल सूर निर्माड का मिलता है यह आपका बता है MPPSC में पिछली बार साय्द मुझे लगता है, पिछली बार यह आप दो-तीन बार पहुँच लिया है रेसं बुनकरों की स्यैनि का ओले किस अफिलेक में मिलता है तो याद रखना मंदसों अफिलेक में सभी व्यापारिक मार्ग उज्जैन में आकर मिलते थे आपके सरवादिक स्वर्ण सिक्के गुप्तों नहीं जानी किये इन सिक्कों को दीनार कहा जाता था गुप्तकाल में वस्तुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् कायात कहां से करते थे बेक्टिया से गुप्त काल में आयबे लेखन कार करने बालों को कायस्त कहा गया जिसका सरब पिथम उल्ले याग्वलक से याग्वलक ने किया था पिथम सत्ती होने का प्रमार आपका 510 कि ईरन अभलेक से मिलता मैं पिथम सति होने का प्रमार 510 के द्रन अभलेक से मिलता है घ्र गुप्ति साजकों का व्टिगत धरम बैषना था कि क्या था रस्त्ता था गुप्त बन्सका राज्किय चिंड में गरोंड था गुप्त बन्सका राज की ये चिन्न क्या था गरोन बैशना वयवं सैब धरम की मद्द समनबय गुप्त काल में इस्थापित हुआ था गुप्त राजाओं ने परम भागवत धारमे उपादी धारन की थी इसकंद गुप्त का चुनागड अविलेग एवं बुद्ध गुप्त का एरन अविलेग विश्नु इस्तुती से सुरूम हुआ है चंद गुप्त दुदिये ने विश्नु परबत पत विश्नु द्वज की इस्थापिना की थी बैश्न धारम का पिधान अंग अवतारवाद था बैश्नु द्वज की मूर्तियां गुप्त काल में ही बनाई गए गए इंतरत ब्रम्मा पिष्णों महेश की पूजा आरम हुई गुप्तकालीन मंदिर कला का सरवत्तम उधारन देवगण का तसावत्तार मंदिर ये आपका जासी के पास है सरवत्तम सिखर का प्रियोग इसी मंदिर में किया गया था अजन्ता की गुफाएं आपकी गुप्तकालीन गुप्तकाल की है गुप्तकाल को संस्कित साहित का स्वडियू गुप्तकाल को संस्कित साहित का स्वडिकाल कहा जात क्योंकि इसी काल में कालीदा सेवं अन्न संस्कित विद्वानों ने अधीकाल संस्कित साहित की रचना की थी आंगे चलते हैं हम लो आरे भट्ट आरे भट्ट गुप्तकाल के सबसे बड़े गड़ी तक थी इसले में की रचना का नाम है अर्भट्ट आंगे आपका कही बहारत पूँची लेते हैं और रचना हैं तो याद रखे आरब्ट किस की रचना कांसी है आरभट्ट आया फिर इस तरह ऐसे yogh li मतफ़ सकता है कि आरवट्टें किश की रच्ना है तो आपको उदा दिना है आरवट्टी की कि सरबाधिक भूमिय अदनी गुब्तकाल में लुपत काल में यह घाया कि गुब्तकाल ब्रहमत धरम के पुनरूधान का काल माना जाता है रामाईड तता महावारत के अंतिम रोप का संपादन गुप्त काल में ही हुगा है आपका गुप्त काल में दासविथा विद्धिमान थी आपकी नारद ने नारद ने 15 पिकार की दासों का उलेक किया है जबकि मनु ने आपके 7 पिकार की दासों का मंद्दसोंर अभिलेक से कुमार गुप्थ फष्ट के शासन का पढ़न प्राप्त होता है तुमुन अभिलेक में कुमार गुप्थ फष्ट को सरद कालीन सूर कहा गया सबसे अधिक अभिलेक 18 कुमार गुप्थ के ही मिले है में गुप्त काल में इसकंद गुप्त का भीतरी अविलेक यह आपका गाजी पुर में हूडों द्वारा अकमण की जानिकारी से मिलती है किसे इसकंद गुप्त को इन आपको रचनाओं को याद रखना है और रचनाकारों को क्योंकि इन से आपका कुष्टन बहुत भार उंचे जा चुक है यह आपके रचनाकार हें यह इनकी रचना셔서 की और कि अगरण कि युद्धास कियाना मुलूख बात करें तो मालवी कागनी मित्रम बीक प्रूमंवल्शियम मेग दूद अभी ग्यान सकुंतलम दुस्यंतेवं सकुंतला की प्रेम कता है इसमें कुमार सम्मव रित्व संगार रगू गंस्थ और महाकाव यह आपके कालिदास जी की रचना है भॉमिक इसकी यह रावा रावा जुनियम विसाकादत की है मुद्राराक्चल देवीचंद गुपतम भारवी की है कीरतार जुनियम वत्स बट्टी की है रावडवद भास की है सुपन वास वदित्तम चारूदक्तम अमर सिंग की है अमर कुस किसकी रचना है अम अर्जिंगे सूद्रक किसकी है सूद्रक की कौन-कौन सी रचना है म्रेच कटीकम इसे मिट्टी की खिलोना गाड़ी भी वोते है वराह महीर की रचना है बेहत सैता और पंचिद्धान दिका आरवेट की है सूरसिद्धान और आरभट्टी ब्रह्मा गुप्त की है ब्रभवा सिद्धान राष सेकर की है काप्य मिवान साथ वाड़वट्ट की है अष्टांग इदाई चिकिस्था से संबंदित है आपकी वाड़वट्ट की है हरिष्चर्ट और धर्मनत्री की है सल्ल्य सास्त ये भी आपकी चिकरसा से ही संबंदित है गुप्त कालीन मंदिरों की बात करें हम लोग ये आपकी मंदिर हैं ये स्थान है विश्णु मंदिर कहा है आपका तिगवा जवलपूर मद्विदेश में विश्णु मंदिर आपका तिगवा जवलपूर में है सिव मंदिर ये आपका भूमरा नागोद मद्य परवती मंदिर नचनाप उठार ये भी आपका मद्य परवती मंदिर नचनाप उठार ये भी आपका मद्य परवती परवती मंदिर नचनाप उठार ये भी आपका मद्य परवती परवती मंदिर नचनाप उठार ये भी आपक अगर हम लोग इस तमय के अधिकारीयों की बात करें और इनके बिभागों की बात करें तो हरी सेन यह संद्धुप्त का संधी विग्रेक तथा महा दंडनायक था। इसी ने प्रयाक पिसस्ती की रचना की थी। पति हुआ करता था, ठीक है, गुख्तकाल की प्रमुक, भूख्तियां यानी की प्रांतों की बात करें, यह आपकी प्रांत हैं, एच्छे थे, आबंती, पश्चिमी मालवा इसमें आता था, एरन, इसमें पूर्वी मालवा आता था आपका, तीर भूख्ती, इसमें आपका उ गुप्त्री बंगाल आता था मगद यह जिसमें आपका पश्चिम बिहार आता था तो यह था आपका गुप्त काल्व इसके बाद है आपका पुष्च से भूती बंग्स में सबसे पहले आता है नर वर्धन इसे थाने सूर भी कहते हैं यह आपको 505 से 530 इसवी यानि की AD तक रहता है ठीक है फिर नर्वर्धन के बाद आता है आपका राजवर्धन पित्रम ये आपका 530 से 555 इस भी तक रहता है फिर आता है आपका आदित्या वर्धन पित्रम ये आपका 555 से 583 इस भी तक रहता है इसके बाद आपका प्रिभाकर वर्धन आता है यह आपका पास्वस्ती से 605 इसी भी तक रहता है प्रभाकर बर्धन के बाद तीन साथ सकते हैं राज बर्धन दूतिये 605 में हर्ष बर्धन 606 से 647 तक और राज श्री इनमें लेकिन सबसे महान साथ सकता हर्ष बर्धन थानेसवर और कन्योज खा था फिर उसके बाद उत्तरीस की धरुबसेंदुतिय की फिर धरुबभट बालादित बल्लिवी आया फिर आया धरसेंद चतुर्थ वल्लिवी तो याद रखा करिएगा हमेशा आप लोग कोई भी बंसो कोई भी समराज चोई एक्स वाई जर आपक क्या कि इसके संस्थापक को अ कि पुस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष ठीक है जिसने संस्थापक था इस बंस का उसे याद रखा करिये वो अंतिम सासक को क्योंकि इसी में से पूंच लेता है आपको क्वेश्चन बहुत बार फिर जो पॉइंट है उन्हें देख लेते हैं हम लोग बरना आप ही सोचिए कितने बंस हैं कितने सासक हुआ करते हैं इन्हें सब को याद थोड़ी रखा जा सकता है मैन मैन को याद रखते हैं पुष्य भूती बंस की स्थापना पुष्य भूती ने हर्याना के अंबाला जिले के थाने सुन नामक इस्थान पर की थी पुस्से भूती बंस की स्थाबना पुस्से भूती ने हर्याना के अंबेला जिले कि थाने सुर नामगिस्थान पर की थी पुस्से भूती बंस हुनों से हुए संकर्ष के कारण पेशेते था प्रगभाकर वर्धन इस बंस का चौथा सासक था उसके दो पुत्य थे राजवर्धन और हर्षवर्धन प्रभाकर वर्धन की पुत्री का नाम राजश्री था प्रभाकर वर्धन की दो बेटे थे एक आपका राजवर्धन दूसरा हर्षवर्धन इसकी एक पुत्री भी थी राजश्री राज्जी श्री का विवाय मोखरी बंस के ग्रह वर्वण से हुए थे प्यभाकर वर्धन की मित्यु के बाद उनकी पत्नी यह सोमती उनकी चेता में कूंडकर आतम दाहे कर दी थी इस से ही तो सती पिथा कहते हैं पत्ति के बाद स्वैम को खतम कर देना या उसी चिता में उनिला पहले आपका जवर्जस्तिवी सत्वी इस तरह से महलागों खुना दिया जाता था आप लोगों ने देखा होगा 1857 के पहले बहुत कुछ चलता था इस तरह की घटना है लेकिन काफियत तक 1857 तक काबू कर देगी थी प्रभाकर वर्धन के बाद राजवर्धन राजा बना मालवा अभियान से लोटते समय मार्ग में गौण सासक ससांक ने राजवर्धन की हत्या कर दी राजवर्धन का पिदार मंत्री उसका ममेरा भाई बंडी था हर्ष बर्धन 606 ईश्वी में राजगत्ती पर बैठता है इस बंस में आपके इसी से कुष्चन सदिक तर पूँचे गए पता है हर्ष के बिज़े में हमें ब्यापक जानकारी बार्भट द्वारा लिखित हरिच हरिष चरिद से मिलती है जो बार्भट द्वारा लिखित रचना है हर चरिद इससे हमें हर्ष के बारे में जानकारी मिलती है हर्ष का दरबारी कभी कौन था वार्भट याद रखिए 639 से 645 सीचवी के बीच भारत में रहा ठीक है इसी के समय हर्स के समय अब पूच लेगा आप से कि चीनी यात्री हैंसंग किसके समय भारत आये तो आप बता देंगे तुरन्त हर्स के हैंसंग को यात्रियों में राज कुमार नीती का पंडे और वर्दमान साक्मुणी नाम से जाना जाता है चीनी यात्री को हर्ष ने अपनी रात्दानी कर्णोज में बनाई थी हर्ष को सिलादित नाम से भी जाना जाता है हर्ष को सिलादित नाम से भी जानते हैं हर्ष ने परमभट्टारक और उत्रापत स्वामी के उपादी धारन की थी हर्ष एक पितिष्टित कभी और नाटक खार भी थे उसने नागानंद प्रिये दर्ष्टी का रतना बली नामक नाटकों की रचना की किसने हर्ष्ट ने नागानंद प्रिये दर्ष्टी का रतना बली बाडवट की रजनाओं की बात करें तो बाडवट की रजनाओं थी हरस्चरित, कादंबरी, पारवत्ती, पढ़ने हर्ष बोध्य धरम की महायान साखा का समर्थक होने के लवा विश्णु और सिप को भी मानदा था विश्णु और सिप हर्ष ने विशाल धार्मिक सभाओं का आयोजन कन्नोज और प्रियाग में किया हर्ष द्वारा आयोजित कन्नोज सभा हैंसान के सम्मान में की गई थी जिस तरह से आप लोग देखते हैं कि आपके पिदान मंत्री रहें अभी नमस्ति ट्रम्प किया तो ट्रम्प के आने की डॉनल्ड ट्रम्प के आने की खुसी में सम्मान में तो इसी तरह उस समय भी होता रहता था इस सभा में विश्ण धर्मों एवं संपदायों के आचारियों को बुलाया गया था इस सभा को अध्यक्षता इस सभा जो हुई थी इसकी अध्यक्षता हैंसाग नहीं की थी हर्ष ने इस आउसर परमोतियों तथा बहु मूल बस्तुओं का खोब बितरन किया था हर्ष के दिन का प्यत्यम भाग सरकारी कार दूसरा तीसरा भाग तहार में कार्योंस्तू होता था हर्ष के दर्बार में चीनी दूफ मंदल 649 इसबी एवं 646 इसबी में आया था आप भी अभी सुनते उना पर श्णीन दूफ मंदल जानारा है अमेरिका जा रहा है आपका दूठ मंदल तो इस समय भी भारत में दूठ मंदल आया करते थे जाय करते थे हर्ष ने 641 एजबी में अपने दूठ चीन भेजे थे हर्ष द्वारा प्रयाग में पितिवर्स आयोजे सभा कुमोक्छ परिशद कहा जाते थे हर्ष का यूद्दैबं तो सांती का मंतरी आवंति था हर्ष का महान सेनापती महासेनापती कौन था सिंग न्याथ केुएह हर्ष की समय मत्फूर्ण अधिकारियों की बात हम लोग कर लें बिभी संग न्याथ यह आपका मुक्ष ने नपती हुगा करता था इस Сमय आमात्त ये मंत्री परशत के मंत्री थे। अबंती आपका सांती इपम योतिका मंत्री हुआ करता था चीनी यात्री है अंसांग के अनसाल अधिकारियों को बेतन भूमी अंगदान की रूम में दिया जाता था हर्ष के समय भूमी कर किर्सी उत्पादन का छटा भाग बसूले जाता था कुल किर्सी उत्पादन होता था उनसे चटा भाग हर्ष भूमी कर की रूम में लेता था मालबा की राजा देवद गुप्त को राजवर्धन ने परहजित किया था हर्ष 16 वर्ष की उम्मे में गद्धी पर बैठा था कितने सोले आप समझ सकते हैं आजकल तो 25 से 30 साल तक बच्चे ही बने रहते हैं लोग उन्हें ऐसली जिन्दगी का मायना की पता नहीं चलता है तो यहां 16 साल में राजा बन जाते थे समझ सकते हैं पुराने लोग हमसे इंटलीजेंट थे समझ रहे हैं हम तो आदी जिन्दगी तो टिक टॉक और फेस्बुक पर ही गुजार देते हैं हर्ष की प्राचिय राजेसुर प्राचिय राध्धानी क्या थी थालेसुर हर्ष की 641 इस भी में हर्ष बर्थन ने मद राज्य की उपादी धारण की थी पता है यहार मुझे तो तब हसी आई जब एक बुरी दादी होगी उसकी कोई लड़का है कई लड़कियों को मैंने देखा है उसमें तो उसे भी उन्हें भी डांस करवा रहे हैं टिक टॉक पर वीडि किस किस तरह की क्या है कि कुछ मिलता भी है इसमें क्या अगर आपको किसी को पता हो तो इसमें नीचे बताएं कमेंट बॉक्स में कुछ फाइदा भी होता है इससे मुझे बता नहीं यार इसलिए पूँच रहा हो हर्ष बर्धन की सासनकाल का आरंभी कितियास वाणवट बाणवट से ज्यात होता है है सांग ने सूद्धों को क्रिशक कहा हर्ष बर्धन सूर से बुद्ध का उपासक था हर्ष बर्धन आपका सूर से एवं बुद्ध का हर्ष चरिद में हर्ष बर्धन को सभी देवताओं का समलित अवतार कहा गया हर्ष काली ने तामवट पत्रों में केवल तीन करों का वो लिख मिलता है भागे भूमी करूँआ करता हिरन और बली हर्ष चरिद की अनुसार थानेसोर के पितेग दम घर में सिव की पूजा होती थी यानि कि सिव इस समय पूजे जाते थे हैंसांग मगत के महायान संपताई के दस अजार विज्जू का उलेग करता है हैंसांग 637 इस भी में नालंदा विस्विद्ध दहलाए गया था यहां कुलपती आचार सीलवद्धे थे हैंसांग के समय हैंसांग ने अपनी यात्रावितांत लिखा जिसका नाम सी यू की है यह भी पूछ लेता है कि हैंसांग का यात्रावितांत किस नाम से हैं कि तरह के नाम होते हैं है और स्कुद अच्छिड के चालुक सासर पुल्केशन दूतिये ने आंगे बढ़ने से रोग दिया पुल्केशन दूतिये की रातानी वतापी थी सेना का सरवोच अध्यक्ष कोण कोगा करता था इस समय महा बलादी किर्थ सेना का सरवोच अध्यक्ष हुगा करता था चली अब हम बात करते हैं आगे हर्स के बाद होता है त्री पक्ची संगर्ष इसमें आपका तिरी पक्षिय संस्कल्स में पाल पितिहार और राष्टकूर्स सामिल थी ठीक है पाल पितिहार और राष्टकूर्ट आपको क्या करना है कि टॉपिक बाई टॉपिक पड़ते जाना है आपको जैसे आपने मौर बंस पड़ा उसके बाद कुछ गयब दे दिया करिएगा फ़र अंगला बंस आया आपका फिर उसके बाद अंगला आया यह सब कुछ टाइम देकर पढ़ता रहेगा क्योंकि बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा एक साथ पढ़ने में आपको परेशानी तो खरीद ले मेरी राय तो यहीं क्योंकि ऑनलाइन पढ़ने से अच्छा थोड़ा ओपलाइन पर ध्यान दिया करिएगा क्योंकि ऑनलाइन से दिमाग कमजोर होता है मुझे ऐसा लगता है कि यह जाना ओनलाइन मत पढ़ा करिएगा न बस आपको हिकताम से पढ़ा कड़ी है ठीक है नूर्स बcall यह एगर नहीं किताब मिल रही है तो नूर्स बना लीजिए एक बार लेक्не नूटसे ऊपकर पढ़ते रहें अपने नूर्स से इसमें पितिहार राजवन्स के बारे में पहले हम लोग बात करते हैं चंद वरदाई के पितवी राज रासो के अनुसार परमार पितिहार चालुक तथा चोहान अगनी कुंड से उत्पन्ध हुए थे जिने आगू परवत पर वसिष्ट मुणी ने यग से उत्पन्ध किया थे तो पितवी राज रासो किसकी राजना है चंद वरदाई की इससे हमें मालु चलता है कि परमार पितिहार चालुक तथा अगनी कुंण से उत्पन्ध हुए थे आवु परवत परव वसिष्ट मुनी साहब ने या किसे इने उत्पन्न किया था अगनी कुंडि में सरवाधिक पिसे थे राजबंस था पितिहार गुर्जर पितिहार बंस की स्थापना हरीचन्द ने की थी गुर्जर पिदिहार बंज का बास्तविक संस्थापक था नांगबट पितम गौलियर अबलेग। गुर्जर पिदिहार बंज का बास्तविक संस्थापक कौन था नांगबट। वद्स राज की गद्दी बर कब बैठता है सास्वस्ती इसपी में। पाल नरेस धरमपाल को वद्सराज ने पराजिक किया था। नागवट दुतिये वद्सराज का पुत्त था। नागवट दुतिये ने चक्का यूत को हराकर कन्योज कोपनी राधानी मनाया था। मुंगेर के समीप धरमपाल को नागवाट्ट दूतिये ने पराजित किया था नागवाट्ट दूतिये को ने गोवनितितिये राष्टकूट सासक को नरेश को पराजित किया था पितिहार वन्स का सरवादिक पितावी एवं महान सासकुगा महरवोज महरवोज को पाल नरेश धरमपाल एवं राष्टकूट नरेश धोर शे पराजित होना पढ़ा था अरवी यात्री सुलेमान महरवोज के सासनकाल में बाहर आताया अगर पूछे आप से कि अरव यात्री सुलेमान किसके सासनकाल में बाहरत आया था पितिहार वन्स के सासक्ता महर वोज इसके समय में सुलेमान बाहरत आया महर वोज ने आदी वराह की उपादी धारन की थे पितिहार समराज का बिष्टार मगत एवं उत्री बंगाल तक महंदपाल ने किया था महंदपाल की गुरू संस्कित में के पिसिद बित्वान राज सेखर थे राज सेखर की पिसिद कृती काब विम्यमान सा और करपूर मंजरी थी महंदपाल के बाद महीपाल नौसो सोले में भारत आया था महीपाल की समय राश्टकूट नरिस्थ इंदितितिय ने कनोच पर आकमण कर नगर को ओजाड दिया था पिर आता है आपका राश्टकूट बंस देखिए जैसे राश्टकूट बंस राश्टकूट बंस में सबसे पहले आता है दंतिवार बर्मन पिथम फिर उसके बाद इंदिपिथम फिर गोपिंदिपिथम फिर आता है करक या कक्ठ पिथम इसके बाद तीन सासक होते हैं कक्की के बाद या करक के बाद इंदे दूतिये चालुक राजकुमारी से विवाहत करता है किष्णे पिथम अकालवर्स सुवतोंग ये आपका 762 से 772 तक रहता है पत्थर काटकर बेरूल में कैलास मंदिर आपका किष्णे पिथम ने बनवाय था आगे हम लोग इसके बारे में बात करेंगे किष्णे पिथम सबसे सकती साली राजा हुआ कि इसके बाद किष्णे पिथम के बाद गोविंदुति ये आता है दुरूब आता है इसमें आपका दुरूब सकती साली था दुरूब के बाद आते हैं कम यानि इस तम रनाव लोग गोविंदुति ये और इन्द लाटा साखा इनमें आपका गोबन्ध तितिय्य सक्ति साली था साथ सो तेरानवे से आट सो चौदध इस भी तक रहता है गोबन्ध तितिय्य की बाद आता है निर्व तुम अमोग वर्स पितम यैसे सर्व भी बोलती है यह आपका 834 से 870 इस भी तर रहता है स्तरब की बाद आता है आपका किष्ण दुतिये और इसकी पुत्री संखा पल्लाव राजा नंदी बर्दन तितिये से विवाः हुआ इसका किष्ण दुतिये महांसासक रहता है इसके बाद चैदी या कल्चूरी राजा कुपकल की पुत्री से विवाः हुआ हुआ इसका जंग तोंग कल्चूरी राजकुमारी लच्छमी से विवाः हुआ इसका कितने विवाः किया करते थे लोग इसके बाद आता है आपका इंदितिती है कि 915 से 927 कल्चुरी आजकुमारी बिजम्मा से यह भी विवार करता है इसके बाद आपकी दो सासर को दिते हैं अमोग बर्स सेकेंड और गोविंद्च चतुर्थ सह सांग यह आपका 988 से 934 तक रहता है लेकिन किष्ण दुद्दिय के बाद एक दूसरा सासर था वह अच्छ कुंदका से विवाय किया था इसका सासर रहता है 934 से 949 तक इसके बाद अमोग बर्स तितिय के बाद आता है आपका पुत्रीश की रेव का गंगराजा बुतोग सेकेंड से विवाय करती है किष्ण तितिय यह आपका 949 से 968 तक रहता है खेतिन 968 से 962 तक 962 है सॉरी यह आपका 972 होगा ठीक है क्योंकि पीछे थोड़ी जाएगा यह जिसापूर थोड़ी चल ला है यह इस भी चल ला है 668 से 672 सॉरी 968 से 968 से 962 तर ठीक है फिर निरूपम आता है इसे आपको निरूपम निरूपम के बाप आपका ककल या फिर करक दुतिय या फिर अमोग बर्स फोर यह आपका 972 से 973 तक रहता है किष्ण तितिय के बाद होता है इंद चत्वर्ट इसकी मित्तियों नौसो ब्यासी सीवी में हो जाती है तो इस तरह है आपका राष्ट कूट बंस रहता है एक चाट के रूम में हम लोगों ने देख लिया है अब इनके बारे में जो प्रमुक तर्थ हैं आपके उन्हें भी हम लोग जानते हैं कि राष्ट कूट बंस की स्थापना दन्ती दोरुग किसने दन्ती दोरुग ने अपनी राध्दानी मान खेत माल खंड को बनाई दंती दुरुग ने उज्जेनी में हिरन गरब दान किया था दंती दुरुग ने महराजादी राज, परमेशुर, परमभटाग, भटडारा कुपादियां दारेटी दंती दुरुग का उत्तरादीकारी हुगा किष्ण पित्थम ठीक, किष्ण पित्थम ने बादामी की चालुकों का अस्तित्य समाप्त कर गंगों की राद्धानी मानने पुरुपर कपजा कर लिया ये भी आपका कई वार पूछा जा चुका है क्या एलोरा का बिख्याद कहलास मंदिर किष्ण पित्थम ने बनवाय था तो याद रगना एलोरा का कहलास मंदिर किष्ण पित्थम यानि की राष्टकूर्ट सासक ने बनवाय था दौरुपर ने राष्टकूर्ट सासक कन्योज पर अधिकार करने ही तो वद्सराज एवं धरमपाल को पराजित किया इसने दौरुप सेन को दौरुप को धारावर्ष के नाम से भी जानते हैं प्लों दौरब को धारावस के नाम से भी जानते हैं आप लोग दौरब का पुत्त एबं उत्तराजिकारी हुआ गोवंध्य तितिये ने चक करा यूद एबं उसके सरक्चक धरमपाल एबं पितिहार नरेस्थ नागवट्ट दुतिये को पराजित कर कन्नोश पर अधिकार कर लिया कि इसने गोविन्द तितिये ने अपने बिरूद खड़ी पल्लव पांडव केरल एबं गंगों के सम्लित संग को पराजित किया था यानिकि गोविन्द तितिये बड़ा सक्ति साली था गोविन्द तितिये के बाद राजगत्दी पर बैठता है अमोग बर्स 814 इस्वी में अमोग बर्स आपका जेंधरम का अनुवयाई था अनुवयाई इसने कंड़ में कभी राज मार्ग की रचना की थी किसने अमोग बर्स ने कंड़ में कभी राज मार्ग की रचना की आदी पुरान, आदी पुरान के रजनाकार जिन सैन, गडित सार संग्राई के लेकक महावीज बीराचार तथा अमोग बिट्ती के लेकक सक्तायाना अमोग वर्ष के दर्बार में रहते थे किसके अमोग वर्ष के अमोग वर्ष तुम भध्दा नदी में जल समाधी लेकर अपने जीवन का अंत किया था अलमसूदी इन्द तितिय के समय भारत आया अलमसुदे ने तद कालीन भारत का सरव श्रिश सासर इंदय तितिये को कहा है किसी इंद तितिये को किषिण तितिये ने चोलों को परास्त कर कांची एवं तंजावर पर अधिकार कर लिय तो किसने किष्ण तितिये किष्ण पितम ने कैलास मंदीर बनवाय था याद रगना किष्ण पितम ने तंजाबर में बिजय स्थम में भी बनवाय था एलोरा गुफा का सरफितम बर्डन थेवी नेट फ्रांसी सी याक्त्री ने सत्रहेवी सताब्दी में किया था बहुत गुफाओं में सबसे पिसिद्ध विस्व कर्मा गुफा संख्या दसेश की कितनी है दस एलोरा की गुफा पंद्रे में बिश्व को नरसिंग अर्थाग पुरस सींग की रूम में दिख लाए गया एलोरा एवं एलीवर फेंटा गुहा मंदिरों का निर्माड राष्टकूटों के समय हुआ है राष्टकूट सेब बैशनो सक्त संपदाय के साथ साथ जन्धरम के भी उपासक थे राष्टकूटों ने अपने राज में मुसल्बान ब्यापारियों को बसने इसलाम के प्रचार की सुईकिती भी दी ती यानिकि ये सभी धर्मों का के साथ अच्छा विवार करते थे सियक परमार ने राष्टकूटों की राधानी मान खित पर आकमण कर इसे पूरता धुरस्ट कर दिया सियक परमार में तो यह था आपका राष्टकूट बंस ठीक है अब है आपका पालबंस पालबंस का संस्थापक कौन था गोपाल इसने कब इस्थापना की पालबंस की 750 इसबी में और ये आपका 750 से 770 इसबी तक सासन में रहता है तो याद रखना पालबंस का संस्थापक कौन था गोपाल गोपाल को कुछ पिरमुक ब्यक्तियों ने राजा चुना था गोपाल जो था ये बौध धरम का अनुयाई था ओधन्त पूरी में मठ का निर्माड आपके गोपाल पाल ने करवाय था ओधन्त पूरी में मठ का निर्माड किस ने करवाय था आपके गोपाल पाल ने गोपाल का पुत्त एवं उत्तरादिकारी धरमपाल था इसे ही तो राश्टन्त कहते हैं आप लोग ठीक है इसे ही कि पुत्त के बाप के बाद पुत्त राजगत्ती पर बैठे तो गोपाल के बाद आपका धरमपाल आता है धरमपाल ने कन्योज के सासक इंदराईूद को पराष्ट कर चक्राईूद को कन्योज की गत्ति पर बैठाया सोड डल कभी ने धरमपाल को उत्रापत स्वामी कहा धरमपाल को नागवट दुतिये एवं राष्टकूट नरिस्त धोरोग ने फराजित किया धरमपाल बोधधरम का अन्वाई था, बिक्कारम सिला विस्विध्याले की स्थापना धरमपाल ने करवाई थे, याद रख रहा है पहले भी हम बात कर चुके हैं कि विक्रम सिला की विस्त्विध्याले की स्थापना किसमें करवाई धरमपाल में कई बार पूंच लेतें क्योंकि बहुत पुराने यह विस्त्विध्याले हैं आपके धरमपाल ने नालंदव इस विद्ध्याले के खर छेतू 200 कितने 200 गाउं दान में दिये थे धरमपाल धरमपाल का पुद्ट एवं उत्तरादिकारी होता है देवपाल यह आपका 810 से 850 इसपी तक रहता है कब 810 से ठीक है तो यह आपका देवपाला गया असमूरीसा एवं नेपाल के कुछ भागों पर देवपाल ने अधिकार किया आरव यात्री सुलेमान ने देवपाल को भारत पसब से सकती साली सासक बताए देवपाल ने अपनी राधदानी मुंगेर में बनाई थी देवपाल अपने बंसका महात्म सासक हुआ यानि की पालवंस का सेलेंद सासक ने नालंदा मैं बहुत मट की इस्तापना ये तु देवपाल से अनमती ली थी देवपाल ने खर्च ये तु पाच गाउं दान में भी दिये थे मही पाल पिथम ने पालवंस की खोई हुई सक्ति को कोनर जीवित किया मही पाल ने पालवंस की खोई हुई सक्ति को बनाहा प्राप्त किया पालवंस का दुतियक संस्थापक कौन था मही पाल पिथम याद रखिए पालवंस का दुतियक संस्थापक मही पाल पिथम कुमाना जाता है पालबंस की पतन की बाद सैंडबंस स snippy बंगाल का प्राची नाम क्या था गॉंड संध्या का नदीद्वारा रांचरित तो रामपाल की पिसंचा में लिखा गया था बंगाल में केवर्ड़ की विद्डरो रामपाल की साजन के बंगालotta अरवयात्त्री सुलेमान ने पाल सासन को रहिमा अर्था धरम भेष्ट कहा था त्री पक्ची संग्रस में भाग लेने वाले राजाओं को देख लीती हैं किन किनों ने भाग लिया था गुर्जर पितिहार बंस और ये राष्ट कूठ है ये पाल बंस है ठीक है वत्स राज ये आपका 783 से ये राष्ट कूठ में पितम था धरो राष्ट कूठ में पितम था धरो गुर्जर पितिहार बंस में नांगभठ आता है ये आपका 795 से 833 फर गोविंद राष्ट कूठ में गोविंधिति है ये आपका 793 से 814 पाल बंस में देवपाल आता है 819 से 855 रामभठ गुर्जर पितिहार बंस में ये आपका 833 से 836 रहता है अमोग बर्स ये आपका राष्ट कूठ सा सकता 814 से 878 तक रहता है विग्रेवाल ये आ 885 से 860 से लहीं से 890 पाल ये आपका 836 से 885 ये आपका 8 ref that कूट में राष्ट कूठ में आता है habr सो ये आपका पाल बंस में नारायन पाल ये आपका 860 से गोड़जर पितिहार में महेंधपाल लाष्ट रहता है 885 से 900 इस इस भीत है तो यह था आपका पाल वंस राष्ट कूट वंस और गोड़जर पितिहार वंस अब चलते हैं हम लोग एक नए वंस की तरफ एवंस है आपका सेंड वंस सैंड बंस की स्थापना सामंत सैंड ने की राण में की थी कहां राण में तो याद रखना कहीं पूँचेगा आपसे सैंड बंस की स्थापना किस ने की थी तो सामंत सैंड ने सामंत सैंड का पुत एवं उत्तरादिकारी विजय सैंड हुए सामंत सेन की बाद राजगत्दी पर कौन बैठा बिजय सेन सेन बंस की राधानी नदिया लखनोती थी बिजय सेन का उत्रा दीकारी बल्लाल सेन हुए सामंत सेन की बाद बिजय सेन बिजय सेन की बाद बल्लाल सेन बल्लाल सैन ने दान सागर और अदभुद सागर नामक गरंथ लिए दान सागर और अदभुद सागर किसके गरंथ हैं तो आप बता देंगे बल्लाल सैन के ठीक है बल्लाल सैन बल्लाल सैन ने जाती पिथा और कुलीन पिथा को बड़ावा दिया लच्मन सेन याका 1138 इस भी में गद्धी पर बैठता है बल्लाल सेन ने गुंडे सोर और नी संकर क्यों भादी धारी धारन की लच्मन सेन के सासनकाल में सामन्तों ने बिद्रो कर अनेक सुतंतराज गठी कल लिए लच्मन सेन बंस का सरवादिक सकती साली राजा हुआ जो लच्मन सेन था याका सेन बंस का सबसी सकती साली राजा हुआ बिजय सेन बिजय सेन जो था आपका यह सेब धरम का अनवाई था यानि कि सिभ धरम को सेब धरम को मानने वाला था देव पाड़ा में जील इवं सिभका मंदिर विजय ज्याइन नहीं वनवाय था आपके। हलायोत पॉसी हलायोत लचमरसعेन का नियादीस इवं मंदरी हुय करता था। लश्मन सेन अपने का दरवारी कभी था जयदेव जयदेव की रचना की बात करें तो इनकी रचना थी गीत गोवंद तो अगर आप से पूछे कि गीत गोवंद किसकी रचना है तो आपको बता सकते हैं जयदेव की सेन मंसका संस्थाफक सामन्त शेन को ब्रह्मा चत्तिय नाम से भी जाना जाता है विजाय सेन के आपके दो उपराज़धानिया थी एक आपकी विजायपुरी दूसरी थी बिक्रम पूरी पबंदूत धोई ने लिखी थी जो पबंदूत है किसकी रचना है धोई की कि आर्या सब्त सती कि रचना आपकी गौबर्धन ने की थी याद रखिए है कि फिर आता है आपका एक नया वंस कि राजपूत वंस तो राजपूत वंस में आप बात करते हैं गहडवाल वंस के बारे मैं सबसे पहले दस्सो असी से दस्सो असी सबी से दस्सो पचासी में चन्द देव ने राष्ट कूट सासक गोविंद को अरा कर गहडवाल बंस की स्थापना की गहडवाल सासकों को अननाम जैसी काशी नरेश नाम से भी याशना जाता है गहडवालों की राद्धानी थी कन्नोज गहनवालों की रादधानी कौन थी? कन्नौज चंद देयों ने मुसलिमों को तुरुस की दंड नामक कर बसूल किया मुसलिमों से इनों ने तुरुस दंड नामक कर की बसूली की यानि की टेप्स गहडवाल बंस का महांतम सासक आपका होता है गोवंद चंद गोवंद चंद का मंतरी था लच्मीदर लच्मीदर ने किर्टग कल्बतव नामक ग्रंथ की रचना भी की गहडवाल का बंस का अंतिम सासक होता है आपका जैचंद कौन? जैचंद जैचंद आपका 1170 भी में गद्दी पर बैठता है जैचंद की पुत्री सहयोगिता का अफ़रन पितवीराज चोहान ने किया था किसने? पितवीराज चोहान ने 1193-94 में चंदावर की युद में मुहम्मद गोरी ने जैचंद को फराजित कर उसकी हत्या कर दी थी संस्कित का पिसिद कभी लच्मी था जैचंद की दरबार में रहता था स्री हरस नैसद चरित की चरित गिरंती की रचनाकी नोने जैचंद का पुत्र हरस चंद मुहम्मद गोरी की अधीन सासन करता था याद रखिए पानिपद सुरी पानिपद नहीं तरह इनका फस्ट योद तरह इनका सेकेंड योद और कभी-कभी आपका चंदावर की योद एक करम में लगाने के लिए आ जाता है कई वार सिविल सर्विस में भी पूंच लिया गया है और वंडे एकजाम में तो इन में से आते रहते हैं एक नाई questions तो याद रखना 1193-94 में जो आपका चंदावर योद दुगा यह आपका जैचन और गौरी की वीचुगा था मोहमद गौरी इसमें आपका जैचन की हारवी थी और मारा गया था और जो तरह इनके यह उनके बारे में हम लोग आंगे देख रहे है फिर आता है आपका चोहानबंस चोहानबंस की स्थापना वासुदेव ने छटी सदी केंद में अजवेर की नेकट साथ कंबरी में की थी तो याद रखना चोहानबंस की स्थापना किस ने की थी वासुदेव ने वासुदेव ने अपनी राध्धानी अही चत में स्थापि संसासव कौन वाखमतिराज fitt καं राजिस्थान की अजमीर नगर में की स्थापना अजय राज में गरवाई थि जाब का राजिस्थान का अजय जमीराज में है स्थापना किसना के रववराई थि अजयराजने सुल्तान मेहमुध की Thanh echo अर्णो राज ने अजमीर की निकट हराय था सुल्तान महिभूत की सैना को अर्णो राज ने अजमीर की निकट हराय था रहा आपका आगे अर्णो राज की हत्या उसके पुत्त स्यकदेव ने की थी अजय राज जेन धरम का विरोधी था अजय राज जो सा सकता यह आपका जेंदरम का विलोधी था विग्रह राज तितिय की रचना का नाम है हरी केली विग्रह राज तितिय की रचना का क्या नाम है हरी केली विग्रह राज तितिय का दरवारी कभी था सौम देव 94 बंस का सबसे 37 साली राजा हुगा विग्रय राज चतोर्ट यह आपका 1153 से 63 तक रहा इसने तौमर राजाओं कुहरा कर दिल्ली पर अधिकार भी किया था राई दिन का जोपड़ा नामक मश्चित सुरू में विग्रय राज चतोर्ट द्वारा निर्मित एक विध्याले था राई दिन का जोपड़ा नामक मश्चित सुरू में विग्रय राज चतोर्ट द्वारा निर्मित एक विध्याले हुगा करता था सौमदेव ने ललित विग्रय गरंद की रचना की सौम देव ने ललित बिग्रे गरंद की राचना की चौहान बंसक का अंतिम सासक पितिवी राज तितिये हुआ चौहान बंसका अंतिम सासक कुन था पितिवी राज तितिये चंदेल सासक परमार्दी देव को पितिवी राज तितिये ने हराय था जिसमें आपके आला उदल मारेगे यह आपका बुंदेल खंड में कुछ जानाई आला पिछलित रहता है लोग यहां देखते रहते हैं आला खंड को ठीक है तो यह आपका 1191 की करीब की घठना है ठीक है 1191 इसीवी में पिथिवी राज दितिये एवं जो मुहमद गौरी था इसके बीच तरायन का पिथम यह उद्ध होता है जिसमें मुहमद गौरी की हार होती है किसकी मुहम्मद गौरी की हार होती है उसके बाद 1192 में आपका पिथिवी राज एबं मुहम्मद गौरी के बीच तराइन का दूतिय यूत होता है यानि कि दूसरी बार इनके बीच रड़ाई होती है जिसमें आपका पिथिवी राज चोहान की हार होती है तरायन के फश्ट यूद में मुहम्मद गोरी की हार होती है लेकिन दूतिय यूद में पितिवी राज चोहन की हार होती है मुहम्मद गोरी ने पितिवी राज चोहन की पुत गोविंद को अपनी अधीनता में अजमेर का सासक बनाया पितिवी राज चोहान का दरवारी कभी चंद वर्दाई था जिसने पितिवी राज रासो लिखे चंद वर्दाई ने पितिवी रासो नमक ग्रंथ की रचना की थे प्राचीन भारत का पितम हिंदी कभी चंद वर्दाई को कहा जाता है पुराचीन बारत का पित्थम इंदी कभी किसे का जाता है चंद वर्दाई को इंदी वासा का पित्थम मां का पित्वी राज रासो को कहा जाता है राज कभी जयानक द्वारा पित्वी राज विजय की रचना की थे रण थम्मोर की जैन मंदिर का सिखर पितिवीरा चोहन ने पनवाय था तरिताप का चोहन बंस फिर आता है अब कब परमार बंस परमार बंस की सासकों की बात करें तो इसमें उपेंद आता है फिर सियक, मुंज, सिंधू, राज और लाश्ट में बोज परमार बंस का संस्थापक होता है उपेंद जिसे आप लोग किष्ण राज से राज के नाम से भी जाते हैं तो अगर आप से पूँचे की परमार बंस का संस्थापक होता है उपेंद या फिर किष्ण राज इसे ही बोलते हैं परमार और परमारों की पैरंबी के राध्धानी उज्जन थी जो मद्विदेश में अभी बढ़ती है छिप्परा नदी के किनारे वसी यह आपका MPPSC में और MPState में जो भी एक्जाम होते हैं उसमें कई बार बूच लिया गए है उज्जन किस नदी के किनारे वसा हुए तो रियाद रगना चिप्परा नदी के जबकि वारत में परमारों की राध्धानी धारा या फिर धार बन लेए परमार वंच का पिथम सुतंत एबं पितापी राचा यानि कि सासक हुआ सिया प्यारम भी परमार राष्ट कूटों की सामन्थ थे प्यारम में यह क्या थे परमा राष्ट कूटों की सामन्थ थे प्यापकवरों को परमार सासक मुझ ने उर्म कि कि जो मूंन का आखमण हुअत था इन्हें पxis्पार वंच मुझ ने हराया थे मुझ ने कल्याड़ी के चालुक सासक्त तेल दोतीय को चैवार कितना सिक्स टैम पराजीत किया मुझी की राजसभा में नव सांग चरित की लेखक पदम गुप्त परीमल दस रूपक की लेखक धनंजे और यसूर पावलो के लिए रचेता धनिक विद्धिमान थे मुझी का चोटा भाई सिंधू राज नौसो बंचानवे इस भी में गद्धी पर वेटता हैं सिंधू राज ने कुमार नारायन और साह सांकी की अबादी दारन की मुझी ने स्री वल्लवी, स्री बल्लव, पित्वी बल्लव और अमोग वर्स उबादी भी दारन की थे किसने मुझी ने स्री बल्लव, पित्वी बल्लव और अमोग वर्स की उबादी दारन नगरी को भोज परमार ने इस्थापित किया उससे अपनी राध्धनी भी बनाई भोज पूर सहे तथा भोज सागर तालाव भोज परमार ने बनवाय था कई बार पूंच लिया गया है बोजपूर सहर और भोज सागर तालाव किसने बनवाय था परमार सासक भोज ने बोज परमार ने कैदारी सुर्व, सौमिसुर्व, सौमनात, रामिसुर्व, सुन्दार्थ, आदी मंदिरों का निर्मार भी कराया था बोजज को कभी राज उपनाम से भी जानते हैं बोज जो परमार सासक भोज इसे हम लोग कभी राज की नाम से भी जानते हैं भोज ने अपनी राध्धानी में सरसुती मंदिर का निर्माण करवाय था। पूछेगा आपसे कि सरसुती मंदिर का निर्माण अपनी राध्धानी में या सरसुती मंदिर का निर्माण किसने करवाय था। तो आपको वता जीना है भोज लें। अगर हम लोग भोज, राजा भोज की रचनाओं की बात करें तो इसमें आपका सामिल है समारण सूत्तराधार सरसुती कंठावरन सिधान संग्रे और आहुवेद सर्वस ये सबी आपकी भोज की रचना है परमाराजा भोज की भोज की समय में साहित का मक्का धारा को कहा जाता था भोज की समय साहित का मक्का इसे कहा जाता था धारा को तो इस था आपका परमारबंस अब चलते हम लोग एक नए बंस की तरफ जिजाक बुक्ती की चंदेरबंस यानि की चंदेरबंस इसमें आपका साथ सक होता है नन्नुक, येसु वर्मन, धंग दियो, गंड दियो, बिध्यादर, परमार्दी दियो और बीर वर्मन दोती है इस बंग से समंधी था आपका questions अधिक तरवार MP योगी है एक जाम होता है उसमें जरूर कुछा जाता है पर चाहिए आपका MP PSC हो या कोई व्यापम इद्जाम हो तो थोड़ा MP बाले इस पर focus देलें चंदेल बंस के अवलेक हमें बादा, उत्तरपिदेश, कलिंजर, खजराओ, महोगा और अजैगर से मिलते हैं चंदेल बंस का संस्थापक था नन्नोक चंदेल जो बंस था इसका संस्थापक कौन था नन्नोक चंदेलों की रादधानी थी खज़राओ, जो आज की मद्विदेश में पढ़ती है चतरपुर जिले में, ठीके? प्यारम भई की रादधानी कलिंजर यानि की महुबा थी खज़राओ के पिसेद चत्रपुर्ध मंदिर, चत्रपुर्ध मंदिर का निर्माण यासो बर्मन ने करवाय था इनसे समंदित आपके कुश्चन्स पूच लेता है खज़राओ के पिसेद चत्रपुर्ध मंदिर का निर्माण किस ने करवाय था? यासो बर्मन यसो बर्मन ने अपनी राधनानी महुवा बनाई थी पितिहार राजा देवपाल को यसो बर्मन ने हराया और विश्णो पितिमा को छीन कर लाया था चंदेल बंस का सबसे पिसिद राजा होता है धंग देव धंग देव धंग देव ने प्रयाग संगम में जल समाधी ले ली थी धंग देव ने विश्वनाद, बैदनाद, जिन्नाद मंदिरों का निर्माड करवाए तो आप से questions बनेगा कि विश्वनाद हो या फिर बैदनाद हो या फिर जिन्नाद इन मंदिरों का निर्माड किस ने करवाए था तो आप कह सकते हैं धंग देव या फिर कभी या बपी पीस्ट में तीन नंबर में पूछ लेता है कि धंग देव ने कौन-कौन से मंदिरों का या धंग देव के बारे में पूछे तो आप इने उधारन में दे सकते हैं मंदिरो चंदेज सासकों द्वारा बनवाए गे मंदिर खजुराहों में थे साही बंस की साहता के लिए महमूद गजनवी के विरुद गंड देव ने सेना बेजी थे साही बंस की साहता के लिए महमूद गजनवी के विरुद किसने सेना बेजी थी? गंड़ देव ने अपने लड़के विद्ध्याधर को इतिहार सासक राजवाल को दंडित करने ही तू भी जा था विद्ध्याधर ने तिलोचन पाल को कन्योज का सासक मनाया था आला उधल नमक युद्रा युद्धा की परमार्दी देव की दर्वार में रहती थे और वहोववा है अपने सुना होगा खली तो ये इसी समर्ण के हैं जंदेर्वण elastic का अंतिम सासक होता है वीर मर्बर्मन-व्रोथ चंदेल्व Veterans का अंतिम सासक होथा है वीर बर्मन-व्रोथि अं Chapter 1309 में लाउद्दीन खिलजी ने चंदेलराजे को को अपने समराज में मिला लिया था ठीक किसने अलाउद्दीन खिल जी गए चंदेलों द्वारा निमेद कंदरिया महादेव मंदिर सरबातिक पिसित है जिसका निम्राण आपका धंग दीव ने करवाए था चंदेल राजाओने ही सरपिथम देवनागरी लिपी का प्रियूग अपने लिकों में करवाए था पूंच लेगा कि चंदेल सरपिथम देवन के सोलंकी यानि की चालुक वन्स कि इस्थापना मुख याज़ß में 942 में बिजिय में की पर गुज्राथ के सॉलंकी वन्स की स्थापना किस नें की चान्यज़ इंहे चालुक्यों की राध दानी अनि दंपट्र रृड माहिं थी मुझलॉड ज़ekkяд सेब्धरम को मालता था महमूद गजनवी की आकमट की समय गुजरात का सासक भीम पितम था जब आपके महमूद गजनवी का आकमट गुजरात पर होता है इस समय गुजरात का सासक कुन था भीम पितम भीम पितम ने आभू परवत को परवारों से परवार सासकों से चीना था प्यूंद का बनवत Państwo यह आपका पूँछ लिता है लिए लugal अवपर वे किस ने बनवाया था कि भीम सेंड भीम के सामंद बीमन मैं एहमदाबाद की स्थापना करण ने की थी एहमदाबाद की इस्थापना करण ने की थी जो आपका गुजरात का ये बड़ा सहर अभी जैसींग 1094 इसीवी में गद्धी पर बैठता है जैसीं जैसींग ने सिद्धराज की उपादी धारण की पिसिद्ध जैन आचार हैंचंद सूरी जैसीं सिद्धराज की दरबार में रहते थे सिद्धपूर के पिसिद्ध रोद्ध महाकाल मंदिर का निर्माज आपका जैसींग सिद्धराज ने कराया था जो सिद्धपूर के पिसिद्ध मंदिर है रोद्ध महाकाल इसका निर्माज की दरबाय था जैसींग सिद्धराज में है हैंचंद सूरी हैंचंद सूरी ने कुम निर्मारबाल ने जैने वं ब्रमर धर्मों के मंदिरों का निर्मार करवाय था। सभी चालुक सासक सिव के उपासक थे। सिव भगवान की। 1178 इसवी में आवू प्रवत के निकट मुहम्मद गौरी को मुलाज दुधियने हराय था। गुजरात का अंते मिंदु सासक होता है करण। करण की राध्धानी कमला देवी और बेटी थी देवल देवी को अलावदिन के जी ने अफरंट करवाय था। वस्तुपाल एवं तेजपाल भीमदुतिय के मंत्री थी। माउंट आवू पर भीमल का जैन मंदिर वस्तुपाल एवं तेजपाल ने ही मनवाय था। जैसें सिद्राज ने माउंट आवू परवत पर एक मंदब का निर्माड कर अपने सातों पूर्वजों की गजारोही मूर्तियों का की स्थापना की थी। तो ये थे आपके गुजरात के सोलंकी यानि की चालुक बंस। एक पॉइंट देख लीचे गुजरात के सोलंकी चालुक बंस के बादे है। मुडेरा का सूर मंदिर चालुक सोलंकी राजाओं ने ही बनवाय था। इसके बाद आपके आते हैं के तिप्पुरी के कल्चूरी बंस। जिसे आप लोग चेदी बंस के नाम से भी जाते हैं। कल्चूरी बंस को अननाम हे है से भी जाना जाता है। कल्चूरी राजाओं की प्यानमविक पे सास किये सक्तिकर केंद नर्वदा की पिनारे। महिसमती थी जिसकी राद्दानी तिप्पुरी थी। कल्चूरी के चेदी राजाओं कुड़ाहल मंडल के नाम के रूम में भी जानते हैं। कल्चूरी बंस का संस्थापक था कुपकल पिथम। कुपकल पिथम ने चंदेल तथा राज़कूट सास किये। बंसों में बेवाहिक संसमद्ध इस्तापित किया। राजसेखर कल्चूरी नरेश इवराज की दर्बार में रहा था। राज्यसेखर condition सेखर में कावविम्यवान appliesा की रजणा भी की थे। रास्तिकर्ण ने बिद्धत साल भंजी का इवराज की पिथम गुर्गान में लिखा था कल्चूरी बंस का सासक बिजय सिंग भी था बिजय सिंग चंदेर राज़त तिलोक बर्मन ने कल्चूरीयों को पराजित कर डाहल मंदल पर अधिकार कर लिया था कल्चूरीयों की दूसरी साखा की राध्धानी थी रतनपूर त्रिक लिंगा दीपाती की उपादी करन देव ने धारन की थी गंगे देव ने विक्रमादित की उपादी धारण की थी गंगे देव जो था इसमें ने ब्रह्मा विक्रमादित की उपादी धारण की कल्चुरी मंस का महांज तमसासक गंगे देव था गंगे देव ने 1019 से 1041 इस भी तर राजी किया कर्ण देव सेव मता नुयाई था उसन किस ने बनार्स में करन मेरी नमक सर्मने भी बनवाये था किसने करन देव ले ठीक है उसके बाद आता ही आपका toma अकोनार बन्स का संस्थाबक था अनंंग पालँ तोंले की थि जूंगी चल कर सासन का मुख़ केंदः बना टृ şur या हुई राजया हुआ सबसे पहले उसने कोशिस की कि दिल्ली पर कपज़ा किया जाए और आज भी इसी की लगाई चलती रहती है कौन सबसे पहले दिल्ली पर कपज़ा करता है तॉमरों की राधधानी दिल्ली का दिल्ली की थी तॉमरों की राधधानी दिल्ली थी राजा जोला तॉमर बंस का सामन्ती सर्दार था और तॉमर बैष्णा उतर हमकी अनुवयाई हुआ रहते हैं ठीक है फिर आता है आपका सेसौधिया बंस सिसौधियावंस का सासन मेवाड पर था जो सिसौधियावंस था इसका सासन आपका मेवाड पर था इस वंस के राश्पूत सुर्वंसी खुल से अपना संभन्द बताते थे हम्मीर देव ने सिसौधियावंस की इस्थापना की थे हमीर देव ने से सौधिया बंस की स्थापना की से सौधिया बंस को मेवाड राध्धानी चित्तोर थी से सौधिया बंस की राध्धानी क्या थी? चित्तोर राणा कुम्मा ने बिजय इस्थम का निर्माट अपनी बिजय के उपलक्ष में कराये था जो राना कुम्मा थे इन्होंने अपनी विजय इस्थम का निर्माड अपनी विजय के उपलक्ष में यानि की जीतने की कुशी में करवाय था विजय इस्थम आपका चित्तोर गड में इस्थे थे विजय इस्थम आपका कहा है चित्तोर गड में राना कुम्मा संगीत का सरव बोलते हैं ति राना सांगा ओ इब्राहिम लोदी के भी 1527 में राणा सांगा और बाबर की वीच खानवा का यूद भी हुए था याद रखिए ठीक है खतौली की लड़ाई का मुख कारण राड़ा सांगा द्वारा हिब्राहिम लोधी का साथ ना देना था से सौधियावंज का सबसे पितापी सासक महाराना पितापी था महाराना पिताप का प्रक्रमी सेनापती जाला सर्दार था महाराना पिताप की गोड़ी का नाम चेतक था ठीक है महाराना पिताप की गोड़ी का नाम क्या था चेतक तो यह था आपका से सौधियावंज अब बात करते हैं हम लोग दच्छन भारत के राजबंस इसमें पल्लववंस सबसे पहले देखते हैं हम लोग पल्लववंस के बारे में पल्लाव राजबन्स के सासक होते हैं वब्ब देव, सिंग विष्णू, महेंद वर्वन पिथम, नर्सिंग वर्वन पिथम, परमेशो वर्मन पिथम ठीक है? पल्लाव राजबन्स की स्थावना उस समय हुई है जब साथ बहन सक्ति का पतन हो रहा था और पल्लाव राजबन्स की संस्थावक की अगर हम लोग बात करें तो इसका संस्थावक था बफदेव, यह आपका तीसरी चौतिर सदी में हुए बफदेव ने आंध्पदेश्त एवं तॉंडे मंडलम परसासन भी किया है सेंग विश्नू यह आपका दूसरा साथ सकता इस बन्सका पल्लोबन्स का 500-55 typ tablets से 620 के बीच रहता है इसे पल्लोबन्स का बस्तिविक संस्थावक माना जाता है याद रखना पल्लावबन्स की संस्थावक कौन था वबबब देव और बास्तिविक संस्तापक पल्लाव बंसका सिंग विष्णू ठीक है आगे चलते हैं लो सेंग विष्णू को अन्न आवनी सींग तथा सेंग विष्णू पोद रेंड की नाम से भी आप लोग जानते हैं सिंग विष्णू द्वारा चोलों को की पराजय का वैडन बेलूर पालियम ताम पपत से हमें मिलता है कि सिंग विष्णू ने चोलों को पराजित किया था महंद बरबन पिथम की समय चैसो से चैसोतीस इसवी में पल्लाव चालुक संगस आरम हुआ महंद बरबन पिथम एक महान निर्माता कभी और संगीतक था उसने मत बिलास प्रहसन की रचना की थी किसने महंद बरबन पिथम ने महंद बरबन पिथम ने बिचित चित मत बिलास एवं गुड भर उपादियां दारन की थी महंद बरबन पिथम पिसित संगीतक रुद्रचार से संगीत की सिक्षा ली थी महंद बरबन ने सेवधरम या सेवधरम संथ अपार की पिरभाव से जेनदरम scripts कल जहम सेव मत गहंड कर लिया था यानि कि यह पहले आपका महंद बर्मन था यह आपका जैन धरम को मानता था लेकिन इसने सैब संथ अपर के पिरभाव के यानि के कहने की कारण इनके पिरभाव में आने की कारण सैब धरम यानि की सैब मत गरहन अपना लिया था ठीक है? महंद बर्मन ने महंद बाड़ी एवं चित्त में तालाबों का निर्माड़ भी कराया था आपके महंद बर्मन को पुलकेसिंदुतिये से पराजित होना पड़ा था महंद बर्मन को पुलकेसिंदुतिये से पराजित होना पड़ा पल्लो बंस का सरवादिक सक्ति साली जो सासक था बुतर नर्सिंग वर्मन पिथम याखा 630 से 668 इसवी के बीच रहता है 630 से 668 इसवी के पुलकेसिंदुतिये कूर नर्सिंग बर्मन पिथम ने कुर्रम अभिलेक के अमसार तीन एवद्धों में पराजित किया था नर्सिंग पर्मन ने पुलकेसिंदुतिये की पीट पर बिजयाक्चा रंकीत किया और बिजय इस्थम्म का निर्मार वतापी में करवाय था किसने? नर्सिंग पर्मन ने वतापी कुंड और महामल की उपादियां भी धारण की अगर कभी पूछे आप से questions कि वतापी कुंड और महामल किसकी उपादियां थी? नर्सिंग पर्मन की? नर्सिंग पर्मन का प्राक्रमी सेनापती सी तोंड न था महाबली पुरम के कुछ एकास्म रथों का निर्माड कर नर्सिंग बर्मन पिथम के काल में सुरूँ हुआ था नर्सिंग बर्मन के काल में चीनी यात्री हैंसांग कांची गया था नर्सिंग बर्मन की लंका विजय काल में कासक कूडी तामपत में तथा महाबंस में मिलता हैं किसने नर्सिंग बर्मन ने लंका को भी विजय किया था आगे बात करते हैं चालुक नरेश बिक्रमादित को परमेशोर बर्मन ने पराजित किया था जो आपका चालुक नरेश बिक्रमादित था इसे परमेशोर बर्मन पितम ने पराजित किया था परमेशोर बर्मन सेवधरम का अनुवयाई ख्या यानि कि सेवधरम को मानता था परमेशोर बर्मन ने रणजय, लोकादित, अत्येंद काम, उगदन, गुडभाजन, एबं विद्ध्या विनीत क्यूपाधियां धारण की थे आगे है, मामल पुरम में परमेशोर बर्मन पिथम ने गड़ेश मंदीर बनवाये था याद रखिए, जो मामल पुरम का परमेशोर बर्मन द्वारा बनाएगे कौन सा मंदीर है, गड़ेश मंदीर कांची का क्यलास मंदीर तथा महावली पुरम कितट पर मंदीर करने बाद नर्सिंग बर्मन दूतिय ने करवाये था याद रखिए, एलोरा का कैलास मंदीर आपका बिष्णू किष्ण फर्ष्ट ने बनवाये था और एक कांची का कैलास मंदीर नर्सिंग बर्मन है नर्सिंग बर्मन दूतिय ने रासीन, संकर भक्त तथा आगम प्रिये के उपादी धारन की थी संस्कित के पिसिद्ध बिद्ध्वान दंडी नर्सिंग परमन दुधिये के राज सभा में रहते थे बैशनव परमपरा का अंतिम पल्लो सासक परमेशुर परमन दुधिये था कांची का मुक्तेस और मंदिर तथा बैकपुंठ पेरुमाल मंदिर का निर्मान नंदी वरमन दुधिये ने करवाय था पिसिद्ध बैशनव संथ तिरू मंड गई अलवार नंदी वर्धन दुधिये का समकालीन था पिसे दिदार्जनेक संकराचार दंती बर्मन पल्लो सासक के समकालीन थे पल्लो समराज को चोल सासकों ने बिज़ित करके अपने राज में मिला लिया था पल्लो बंस का अंतिम सासक कंप वर्मा था 948 से 980 के बीच यह रहता है कंप बर्मा याद नटना कंप बर्मा पल्लव बंस का अंतिम सासक होता है पल्लव नरेश ब्रम्मड धरम की अनुवाई थे दसकुमार चरित तथा काब्या दर्स की लेकक दंडी थे पल्लव सासकों की अधिकांस लेक बिसुद्ध संस्कित भासा में लिखे गए कंदरा सेली की भवन निर्वाण कला को महिंद बर्मन ने पिछलित किया था सब्त पेगोड़ा पल्लव सासकों द्वारा बनभाई गए रतमंदिरों को कहा जाता है सब्त पेगोड़ा जो पल्लव सासकों द्वारा बनभाई गए मंदिर थे जुरत मंदिरों को कहा जाता है कांची का केलास मंदिर राज सिंग सैली में बना था कांची का जो केलास मंदिर था केलास नाथ मंदिर राज सिंग सैली का बना गए एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि अगर कहीं गलती हो जाती है अभी कि इसकी बात नहीं करें एतियास में कहीं वी तो आप लोग जब आपको पता रहता है कि गलती हो गई है तो आप लोग किरपया करके कमेंड वॉक्स में लिख दिया करिएगा सही गए अब उसमें बोलने का क्या कोई उच्छत लगता है आपको कि यह गलत है हाँ गलत बोल दी गलत है लेकिन उसके नीचे सही अंसर ही तो लिख दिया करिएगा इसमें आपको कुछ नहीं बगड जाएगा लेकिन जो दूसरा आता है कभी और उस लेक्चिरस को देखता है तो उससे तो सही आंसर पता चलना चाहिए लेकिन आप लोग इतना नहीं करेंगी आप लोग र जरूर लख देंगे कि सब्सक्राइब गल्ती है उसके अरे वाई उसका आंसर अगर आप लोग लिख दें तो क्या भी गड़ जाएगा कि मैं हमेशा बोलता हूं कि एक दूसरे की मदद करते रही है ठीक है थोड़ा लाल्ची हटाईए अपने इंसानियत लाईए ठीक है कि दूसरे को सही आंसर पता चल जाएगा मैं नहीं लिखूंगा तो यह तो गलत है न पल्लव पल्लव कला एवं बास्तु कला द्रेमिंड सेली इसमें आपके मकॉनडा मंदीर और अनन तेशुर मंदीर सामिल है फिर हैं आपका नर्सिंग सेली जिसे आप लोग मामल सेली भी बोलते है इस सेली का विकास नर्सिंग वर्वन पिथम मामल की काल में हुआ इसमें रत तथा एक सिलाखंड़ी है एक कास्म मंदिर है जो मामल पूरम में पाए जाते हैं ये सब त्पिगोडा के नाम से जाने जाते हैं किन्तु बास्ताओं में आठ हैं धरमराज, अर्जुन, भीम, सहदेव, दुरुपदी, गडेश, पिदारी, एवं बलायान, कुट्टी है ये सब ही आपके नर्सिंग सेली के अंतरगत आते हैं फिर आती है आपकी रासिंग सेली रासिंग सेली की बात करें तो इसके अंतरगत गवाह मंदिरों की स्थान पर पासाण, एट की सहायता से हिमारती, मंदिरों का निर्मार किया गया इस सेली का प्रियोंग नर्सिंग बर्मन सेकंड ने किया महां बलीपरम का तट्व इस्वर तथा मुकुंध मंदिर कांची का कैलास मंदिर एवं एरावतेसोर मंदिर इसमें सामिल आपका नंदी बर्वन सेली इस सेली के इंतरक आप पेख्शा के चोटे मंदिर निर्मेत हुए इसका प्रियोग नंदी वर्वन सेकंड ने किया जैसे कांची की मुक्तेस और मंदिर बैकवंट पेरूमल मंदिर यानि कि इन सैली जो भी सैली है इनका नाम उनके सासकों के नाम पर ही रख दिया गया है तो यह था आपका पल्लोवन्स अब हम बात करते हैं बादामी या वातापी का चालुक बंस बादामी के चालुक बंस की स्थापना पुलकेसिन पिथम ने की थी बादामी के चालुक बंस की स्थापना किस ने की थी पुलकेसिन पिथम ने महा कूंद अभलेक में पुलकेसिन फश्ट से पूरू दो सासकों जैसिंग एवं रनराम के नाम मिलते हैं पुलके सिंग एक ने असुम एक यग किया था केती बर्मन पिथम ने गवा को जीत कर उसका नाम खेत द्वी रखा था केर्टी वर्मन-पितम ने बहुम, सब्य सबर्ण एवं अगनी तोव मिन्हस्तं मों को सम्बन करवाया पुल्किसिन्दुतिय का सरक्षक, चाचा मंगलिस था ठीक है, फुल्किसिन्दुतिय का सरक्षक, चाचाउक्स आप मंगलिस था पुलके सिंग दूतिये 610 इसभी में चाचा मंगली स्कुहरा कर सासक बना था पश्चमी समुद्गी लच्छमी पूरी हातियों का दिवपी से कहते जो कौंकर तट पर था को कहा जाता है पश्चमी समुद्गी लच्छमी पूरी कौंकर तट को कहा जाता है हरश ने पुलके सिंग दूतिये के खुद दच्छिन का स्वामी स्वीकार किया था पुलके सिंग दूतिये को पल्लाव और सासक नर्सिंग बर्मन पिथम नहरा कर मार डाला था पुलकेशिन दूतिय को किसने मारा था? किसने हराय था? पल्लोव सासक नरसिंग बरमन पितम्ने पारस के सासक खुसरो दूतिय के दरबार में, पुलकेशिन दूतिय के समएं हैंसांग चीनी यात्परी दचिन वाहरत आया था पोलिकेसिन दुतिया ने सत्या से एवं स्री पित्वी वल्लाव बहराज की उपादी धारन की थी पोलिकेसिन दुतिया ने हर्स को पड़ा जीत कर परमेशुर की उपादी धारन की थी ठीक? पुल्केसिंघी दुतिये को मानने बाद की बाद नरसिंग बर्मन ने वतापी कुंड की उपादी धारन की थी पॉलकेसिन दुतिय को मालने के बाद नरुसिंग वर्बन ने वतापी कुंड की उपादी धारन की थी बिनेयादित दुतिय ने संकलो तरपतनात की उपादी धारन की थी विक्रमादित दुतिय ने कांची कुंड की उपावीदी भी धारन की थी पांडों, चोलों, केरों एवं कल ब्रों को विक्रमादी दुतिय ने पराजित किया थे तिलोक केसोर मंदीर का निर्माण तिलोक महादेवी ने करवाय था पटद कल के बिरूपाक्च महादेव मंदीर का निर्माण लोक महादेवी ने करवाय था याद रखें ठीव कि आंद या बेंगी या आंद के पूर्वी चालुक एक लाको एक बात आप लो हमेशा याद रखा करिए लो किसी के नोट्स पढ़ने का मतलब अपने पेरों पर कुलाड़ी पटकने जैसा होता है हर आदमी नोट्स बनाता है आपने देखा हो वो नोट्स अपने हसाब से बन दो-चार-दस पेज में समेट के रख देना ठीक अगर आप सोचो कि सभी चापना है तो फिर उससे सही तो बहतर किताब ही अच्छी है उसी से पढ़िए आप लोग तो इसलिए हमेशा याद रखिए वही पॉइंट नोट्स में कवर किया करिएगा यानि कि नोट किया यानि कि जब आप पेपर देने जाते हैं तो उससे पहले रिवीजन हो सकी जो आपको याद ना हो जो याद हो नॉर्मल से हो उन्हें छोड़ दिया करिएगा क्योंकि वह आपके दिमाग में हमेशा याद बनी रहेंगी ठीक है लाश्ट में हमें कौन से ज़रूयत वड़त करो भागवत धरम का अनुयाई ही था है विजय वाड़ा में जैन मंदीर का निर्माठ। विश्णू बन की पत्नी अहना महा दीवी ने करवाया था विजय वड़ा में जैन मंदीर का निर्माठ किसने करवाया था है ? बिश्नु वर्धन की पतनी आयना महादीवीने। बैंगी के चालुक बैंगी के चालुक बंस की राधानी थी बैंगी यानि की आंद्विदेश। इस बंस का सबसे पिताबी साथ से कोगा आपका बिजयादित तितिये। यह आपका 848 से 892 तक रहता है। बिजयादित तितिये ने स्वयम को दच्चिनापत का महांतमसासा घोसित किया। रáष्ट कूटों पल्वों इभंपन्डवों को बिजयादित नहीं पराजित किया था। इसके बाद है आपका कलल्याणी के चालुक। कल्यानी के चालुक वंस का संस्थाफक था आपका तेलब दुतिये 933 से आपका 997 तक रहता है तेलब दुतिये ने 800 मल और भूमने कम्मल की उबादी दारन की थी मेरूतुं कित प्रवंद चिंतामडी से ग्यात होता है कि तेलब दुतिये ने मोंच के उपर 6 बार आकमर किया था किन्तु पित एक बार वो पराजित भी हुआ था सोमेसुर पिथम 143 सोमेसुर पिथम 143 इस भी में सासक बनता है उसने अपनी रागदानी मानखेट से कल्याडी मरिस्थानांति की थी किसने सोमेसुर पिथम ने चोलों से पराजित होने के कारण सोमेसुर पिथम ने करूँ अती के पास तुमभद्धा नदी में दोकर आत्मत्या कल्याडी थी यानि कि विज्जिती सहें नहीं कर पाया तो इसने तोंग बद्धा नदी में दोकर आत्मत्या कर ली करल्याडी के चालुक बंस का महांतम सासक कौन हुआ विक्रमादित स्थ यह आपका 1076 से 1126 तक रहता है विक्रमांग देवचरित की लेखक विलहड थी विलहड और मित्ताक्षरा की लेखक विज्ञानी सूर विक्रमादित सष्थ की दरवार में रहते थी चालुक बिक्रम संबत विक्रमादित सष्थ ने 1076 इसवी में पहरम की थी मान सुलास और अभीलाड लासीतार्थ चिंतामडी की रचना सोमेसुर तितिय ने की थी चालुक का परिवारिक चिन वराय था चालुक क्यों का परिवारिक चिन वराय था बिक्रमादित सष्थ के दबाद सोमेसुर तितिय यानि की यह आपका सोमेसुर तितिय ग्यारे सो चपविश से ग्यारे सो अर्थीश तक रहा वह सोयम बड़ा बिद्वान भी था सोमेसुर तितिय ने भूलोक मल तथा त्रू भवन मल जैसी उपादियां भी धारण की किसने सोमेसुर तितिय ने इस बंस का अंतिम सासक कौन होता है तेलब तितिय ये तितिय ये का पूत्त सौमेसुर चतुरत तिक है आंगे चलते हैं हम लोग अब बात करते हैं चोल राजबंस के बारे में एक बहुत ही मातफून टॉपिक है चोल राजबंस चोल बंस के बारे में बात करें तो सबसे पहले आता है इसमें विजिया ले यापका 846 से 871 इस भ 907 तक रहता है परांतक पिथम ये आपका 900 से 907 से 903 तक रहता है फिर आपका आता है राजादित्य परांतक पिथम के बाद कि राजादित्य पिथम होता है ये आपका 947 से 949 तक रहता है परांतक के बाद एक दूसरा सासक होता है गंडरादित ये आपका 949 से 997 तक रहता ह संताओं तक फिर परांतक पिथम के बाद ही तीसरा सासक होता है अरिंजय यह आपका 956 से 957 तक रहता है लेकिन इन्वे सम्हें आपका अरिंजय यह सबसे महान सासक था गड़रादित था इसके बाद एक सासक और होता है इस साखा में मदुरां तक उत्तम और यह सासक आपकी यहीं ख्यतम हो जाती है जो अरिंजय साखा बढ़ती है आंगे सासक इसमें होता है परांतक दुतिये यह आपका 956 से 973 तक रहता है 956 से 973 परांतक दुतिये के बाद होता है दो सासक पहला आपका आदित दुतिये या कारीकाल दुतिये 956 से 979 तक रहता है दूसरा सासक हो राज राज राम पिथम यह आपका 985 से 1016 तक रहता है इन में राज राम पिथम महान सा सकता तो यही अपना बन सांगी बढ़ा पाता है तो राज राम के बाद होता है पहला राज इंद पिथम और दूसरा इसकी पुत्री कुंद अब्बा पूर्वी चालुक राजविक्रम से ओंद सरमाधित से विवाव हुए तक राजन पिथम के बाद राजन पिथम कप तक रहता है दससओ बारे से दसतो चवाय संद तक राजन पिथम, होते हैं, सासक इसकी पूत्री अमंग देवी पूर्वी चालुक राजराज से बिवाय हुई थी दूसरा इसासक होता है राजादीराज योगराज यह आपका दस्तो ठारे से दस्तो चबालिस तक रहता है राजा रहता है यह आपका दस्तो चबालिस से 1063 तक राजन्द दियुक तितिय होता है यह आपका 1052 से 1064 तक रहता है और फिर बीर राजन्द होता है यह आपका 1063 से 1069 तक रहता है जिसमें आपका जो आपकी इसकी बेटी थी अमंग देवी इसमें राजन्द दियुक राजन्द दियुक वाली साखा में आपका राज राज बैंगी का राजा पितिनिदी होता है मुहमदी चोल बैंगी का राज पितिनिदी होता है बीर चोल बैंगी का राज पितिनिदी सामिल होता है बिक्रम चोल इसमें सामिल होता है बिक्रम चोल लहता है 1100 से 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 1100 यह आपका इसमें यह रहता है 1146 से 1176 इसके बाद इसका चचेरा भाई आता है राजा धी राज दूती है यह आपका 1163 से 1171 तक होता है इसका उत्तरा दीजारी होता है कुलो तूंग तिति है 1178 से 1100 1178 से 1288 इसके बाद राजिन्द चतोर्थ होता है यह आपका 1288 से 1246 और 1246 से 1289 तक ठीक है इसके बाद यह साखा थी आपकी जो राजिन्द दिव दूती है की तो इसमें राजा महिंद होता है जो ग्याद 1060 से 1064 तक रखती है और इसकी एक पुत्री होती है पुर्वी चालोक राजिन्द तितिये खुलो तूमगर पितंसे विभाय करती है और बीर राजिन्द वाली साखा में होती है आपके अधी राजिन्द यह दस्यों सरसर से 1070 तक रहता है इसकी एक पुत्री होती है कल्याड की बिक्रमादित सर्ष्ठ से यह विभाय करती है किसी को इतने सासकों को कौन याद रख सकता है आप ही सोची आधे तो देखते ही देखते बूल जाएंगे हम लोग तो आपको जानदा दिमाग नहीं लगाना इसमें अच्छे से पढ़ना है इसके संस्थाबक को याद रखा करिए और इसमें जो महान सासक होता है उसे भी या याद रखा करिए दो-चार पॉइंट जरूरी याद रख लिया करिएगा चोलों का सरपिथम बैडन असोक के ते रहवे सिलालेक में मिलता है देखने को प्यारंबिक चोलों की रादधानी तंजोर थी जो प्यारंबिक चोल थे इनकी रादधानी थी तंजोर परवर्टी ये चोलवंस का संस्थापक विजयाले था आठ सो पचास इसवी में विजयाले पर लोगों का सामन था विजयाले ने नरकेशरी की उपादी भी नारन की विजयाले चोल ने तंजोर में दुरगादेवी का मंदिर तथा नक्ता मलाई में विजय चोलिस और मंदिर बनबाई थे परांतक पिथम ने पांड सासक राजसीम कुहरा कर मदूरे कौंड की उपादी भी तहरण की थे परांतक पिथम को तक्को लंब के यूद में राश्टकूट सासक किषने तितियने हराये था चोल सासकों के पिथासने के काहियों की बात करें तो मंदलम इसमें गरांथ होता था कुटम इसमें कमीशनेरी होती थी नाडू इसमें जिला होता था को इटम इसमें ग्रामों का संग होता था ही ठीक राज-राज पिथम का वास्तविक नाम क्या था? अर्मोली अर्मोली बर्मन राज-राज पिथम की पिर्मुक बिजय केरल, पांड, स्री लंका और माद्दीक थी राज-राज पिथम ने कांडलूर, सालिकल मरूत, सिब पादसेकर की उपादवीजी दहरन की थी राज-राज पिथम ने स्री लंका की महिंद पंचम को हराये था राज-राज पिथम ने स्री लंका की सासक महिंद पंचम को हराये था राज राज ने उत्तरी स्रीलंका में चोल समराज का एक नया पिरांथ बनाए था इसका नाम था मुंडी चोल मंडलम राज राज ने अनुराधा पूर्किस्थान पर पोलो नारू कुराधनी बनाए था इसका नाम जगनात मंगलम रखा गया चोलों की नोसेना सरवादिक मजबूत थी समय अपने राज की समस्त मूमी कमाप राज-राज पिथम ने करवाये था जिस तरह से आप लोग करवाती तंजोर के राज सेकर मंदी का निर्माण राज-राज पिथम ने करवाये था तन्जोर के राज राजी सोर मंदीर का निर्मान किसे ने करवाय था राज राज पिथम ने ही राज राज पिथम ने ही स्री बिजय की सैनन्द सासर स्री मार बिजय टुंग बर्मन को नांग पत्टीनम में एक बौद मठ बराने की अनमती भी दी थी श्री लंका के सासक महिंद पंचम को राजेंद पिथम तस्चोदे सि दस्चोचबालीस ने बंदी बनाका लाय था स्रीलंका में बढ़ भीहारों को राजयंत पिफम ने नुकसान पहुचाया था गंगा घााटी की बिजय के उपलक्ष में राजयंत पिफम ने गंगई कोंड चोल की उपादी भी धारन की थी गंगा भाटी की बज़ह के उपलक्ष में, राजेंद पिफम ने गंगे कोंड, चोल की उपादी धारन की थी राजेंद पिफम ने अपनी नई राज़धानी गंगे कोंड, कोंड चोल्पुरम में बनाई थी दच्छनपूर्ग एसिया मलेपरागी जावाद समात्रा की विजय राजिन पिथम ने की थी किसने राजिन पिथम राजिन पिथम की समय स्री विजय समराज जी का सासक संगराम विजय उतुंग बर्मन था स्री विजय समराज का अन्दमान निकुवार अराकान तथप पेगू को राजिन पिथम नहीं विजित किया था चोल समराज का सरवादिक विस्तार राजिन पिथम के सासनकाल में हुआ था चोल समराज का सरवादीक बिस्तार यानि की सबसे जान्दा बिस्तार राजन पितम के सासनकाल में हुआ थे राजन पितम ने 1016 और 1033 इस भी में राजदूद मंडल चीन भेजे थे राजन पितम ने बंगाल विजय के उपरांद सोले मील लंबा चोल गम गंगम नामक तालाव का निर्मार करवाये था स्री लंगा के सासक महिंद पंचम ने सिक इंद का निर्मलाद राजन पितम ने ही चीना था राजा दी राज पितम ने कल्याडी विजय की बाद विजय राजनत की उपादी धारन की थी किसने राजा दी राज ने एदगिरी में विजय इस्थम राजा दी राज पितम ने बनवाये था विजय कुंड की उपादी राजा दी राज पितम ने ही धारन की थी राजन दुतिये ने सोमेशर को पर्याजित कर अपना विजय इस्थम कोलापुर में इस्थापित किया थी कहां कोलापुर में, ठीक है, बीर राजन्द, बीर राजन्द ने चालुकों कोहरा कर, तुंग भद्धा नदी कितर पर विजय इस्थम्द, इस्थापित किया था, 1060 इस्थमी में सोमेशुर पिथम ने तुंग भद्धा में डोकर आतमत्या कर दी थी, यानि कि सुसाइड कर बैठे थी, सुमेशुर पिथम, कुलोतुंग पिथम ने बहत्तर सौधागरों का तूट मंडल 1077 इस्थमी में चीन भीजा था, कलिंगी के बिद्रों को कुलोतुंग ने दवाया था, कुलोतुंग पिथम को अन्य सुडगम तरबीत करोंगो हटाने बाले के बाला की नाम से भी जाना जाता है, जिसने करोंगो हटाया था, चिदंबरम की मंदिर, स्री रंगम की समाधी कुलोतुंग पिथम ने बनवाई थी, जै गुंदार कुलोतुंग पिथम का राज कभी था, कलिंग तुपर्णी की रचना जै गुंदार नहीं की थी, कम्मन द्वारा तमिल लामाईट की रचना कुलोतुंग दुदिय के सासनकाल में ही की लिए थी, आदित पिथम ने कुन्नूर का बाल सुबय मन्दिर तथा कुम्म कुन्नम का नागे सुर मन्दिर भी बनवाई था, किसने आदित पिथम ने, दारा सुरम के रावतिस्वर मन्दिर का निर्वार राज राज दुदिय ने करवाई था, बिक्रम चोल की उपादी क्या थी, त्रियाग समुद्य, त्रियाग समुद्य, चोल बंस का अंतिम सासक होता है आखा, राजित तितिय, राजिन्द तितिय, चोल बंस का अंतिम सासक होता है, चोल समराज का अंतित, बारे सो उन्ने आसी में, पांड नरिस कुल सेकर ने किया था, सदेव राजा के पास रहने वाले उच्चादीकारियों को ओडन कुटम कहा जाता है, बिसाल चोल समराज 6 परांतों में बेवाजित था, कितने, 6 छै परांतों में, समतियों को वारियम कहा जाता था, इस समय, समतियों को क्या गयते थे, वारियम, मडी ग्रामम तथा वलिंजर ब्याबारिक संगठन हुआ करते थे, राजदोरों को भरंकर अपराद माना जाता था, राजदोरों, समराज की रक्चा के लिए प्रांड निच्चावर करने वाले सैनकों को वलिक कारर कहा जाता था, सैब धरम सरवाधिक लोग फिरी था इस समय, सैब धरम के भक्ति गीत, नम्बी अंडार नम्बी ने लिखे थे, राजद चोल के गुरू थे, इसान सिप, एवं सरव सिप थे, विशिष्टा द्वेत की प्रवर्दक रामानुज्याचार थे, यह राजद पिथम की समकालीन थे, विशिष्टा द्वेत की प्रवर्दक कों थे, रामानुज्याचार, यह आपके राजद पिथम की समकालीन थे, राज राज पिथम की बहें कुंदवे ने एक ही स्थान पर सेव बेटनों जैम मंदिरों का निर्मान भी कराया था चोल काल में बेटनों लेक को ने अपने गरंद संस्क्रत में भी लिखे थे अमरस सागर तथा बुद्ध जैसे जन्द एवं बुद्ध बिक्चूओं को चोल सासकों ने संरक्चन दिया था चोल काल में मन्दिरों के प्रवेस द्वार, गोपुरम कहलाते थे चोल सासक समुद्री सकति के लिए बिठ्ख्यात थे यानि कि इनका समोध पर अधिकार था चोलकालग की पिरमुक भासा क्या थी संस्कित और तमिल लिंगाय संपताय की स्थापना व्वासा उने की थी नैनार संथ सिव के उपासक थे अलवार संथ विश्नु के उपासक थे नयनार संथ सिवजी के उपा सकते और अलवार संथ विष्णुजी के उपा सकते अन्य का मान एक कलम यानि की तीन मन था सोने के सिक्के कुकासू कहा जाता था इस समय बेली भूमी माप की का युगा करती थी जैसे आप लोग बीगा कहे लेते हैं इस तरह की एक भूमी माप की काई क्या होती थी बिली राजय सुभिबाग का प्रमुक अधिकारी वरित तो पुत्तारक कहला था वरित त्रोपो पुत्तारक कहला सेना की चावनियों को कडगम कहा जाता था सेना की टुकडियों को के प्रमुक नायक और सेना ध्यच या प्रपिधान सेनापती को महा दंड नायक या प्र सेनापती कहा जाता था समय चोल समराज में सेना के मुक अंग धनोधर को बिल्ली गल गजारोही को कुजिरमलर कुजिरमलर गोड़सवार को कुड़ी रिच्चे वगर और पैदल सेना को बढ़पेई के कोलर आदी कहा जाता था किस तरह ऐसे नाम है इसके लिए चोल अभी लेकों में उलिखित करों की नाम देख ली थे हैं चोल समय में कौन-कौन से कर थे यह आपका कर का नाम हो गया सम्मधिछित आयाम आयम राजस कडी में लगान मर मत जाड़ी यह आपका ब्यक्च करता की डाक कासू यह नर्वसू पर लगने वाला कर भूगा करता था चोल सासकों के समय पाड़ी कावल यह आपका गाउं की रक्चा के लिए लिया जाने वाला कर था वाल लित्तिमम यह आपका द्वार करता मने इरे यह आपका भावन कर या ग्रह कर हुगा करता कडे इरे यह आपका दुकानों पर लगने वाला करता आगी वक्च वकासू यह आपका अजीबकों पर लगने वाला करता पेवरी यह आपका तेलियों से लिया जाने बाला करता अब बात करते हैं चोल सासकोंदवारा बनाए गए मंदिर इनसे भी आपके कुश्चेंस बहुत पूछते हैं यह वो राजा है जिसने मंदिर बनवाए थी यह इस्थान हो गया जहां मंदिर बनवाए गया है और यह आपके मंदिर के नाव हो गया। चोलेश और मंदिर ये आपका नार्ता मलाई में हैं किसने बनवाय था विज्याले नागेश और मंदिर ये आपका कुम कोडम में हैं ये आपका आदित पितम ने बनवाय था बालसुबमन्य मंदिर ये आपका कंडूर में हैं आदित पितम ने बनवाय था सुंदरे सुर मंदिर ये आपका तिरुक टेली में है आधित पिथम ने बनवाय था सरी नवास नलूर ये आपका कोरंग नात मंदिर कोरंग नात मंदिर कहा है सरी नवास नलूर ये आपका परांतक पिथम ने बनवाय था राज-राजी सुरम मंदिर आपका तंजोर में है यह आपका राज-राज पितम ने बनवाय था विरुवाली सुरम मंदिर यह आपका तन्यवेली में है यह आपका राज-राज पितम ने बनवाय था एरावतिसोर मंदिर यह आपका दारसुरम में हैं यह भी आपका राज-राज दुतिये ने बनवाय था कितने राज-राज दुतिये ने कम भरेशोर मंदिर यह आपका तिरू भवन मंदिर है कुलो तुंग तितिये ने बनवाय था ये आपके चोल राजाओं के समय के मंद्र हो गए अब बात कर लेते हैं चोल सासकों की उपादियां जो सासकों ने उपादियां धारण की थे हैं परांतक पितम इसने मदूरे कौंड की उपादी धारण की थे हैं राजराज पितम, राजकेशरी, अरूमोली, मुबाडी, चोल देव, चोल मरतंड, जैगोंड, कांडलूर, साले, लम, रूत, ये सब ये आपकी राजिन्द पितम की उपादियों हैं. राजिन्द पितम की उपादियों की बात करें, तो गंगई खोंड, चोल, मुडी गोंड, चोल, कंदारन गोंड, पंडि चोल, कुलोतुंग पितम की उपादियों की बात करें, तो सुडगम, तर्वी चोल, कटे खोंड चोलम, मने, मले नडू, खोंड चोलम, किस तरह से यार ठीक है तो यह आपकी राजाओं की उपादियां देखी जा रहें थी तो यह थे आपके चोल सासक कौन थे चोल सासक उसके बाद है आपके मदूरे के पांड सासक परवर्ती पांड बंस की स्थापना कुंडू गौन ने की थी कब पांसो नब्य से छेसो बीस इस वी तक रहता है आपका सासन करता है मल्यादी कुरिची में चटान काटकर जयन्त बर्मन गुफा मंदिर बनवाई स्रीमार स्रीबल्लो एक प्राक्रमी तथा समराजवादी सासक था स्रीमार स्रीबलो कब तक रहता है 815 से 862 इसपी तक इस आसन में रहता है अंतिता पांड समराजव को पल्लो सासक निर्प तुंग ने बिजित किया था तेरे सो दस इसपी में अलावदीन के सैनापती मलिक कफूर ने पांड राजव पर आप मढ़कर मदूर्वा को लूटा और ध्रस्त कर दिया यानि कि इसे हानी पहुंचाई ठीक है तर आँगे चलते हैं देवगरी के यादब ये भी आपके महत्पूर्ण सासक है ये तो आपका UPVCS में पूच लिया था देवगरी के यादब देवगरी के यादब बंच का संस्थापक विल्लम था बिल्लम चालुक सासक सौमिसुर्चतूर्थ का सामन्त था बिल्लम ने अपनी राध्धानी देवगरी में बनाई उसने 1187 से 1191 इस वी केत तक सासन भी किया बिल्लम के बाद उसका बेटा जेतूंगी राजा बनता है महान खागोल सास्त्री भासकराचार कपुत लच्मी धर जैतुंगी का दरबारी कभी था यादावण्स का सक्ति साली राजा सिंगन था उसने 1210 इसभी से 1247 इसभी तक सासन किया सारंग देव का संगीत रतनाकार संगन की दरबार में लिखा गया सारंग देव का संगीत रतनाकार सिंगन के दरबार में लिखा गया वराहे मिहिर के व्रह जातक की अनंद देव ने टिपड़ी भी लिखी थी व्रत खंदा का लेकत हिमाद्री महादेव की दरबार में रहता था देवगिरी को 1309 इच्वी में अलाव दिल खिल्जी द्वारा विजित यानि की जीत लिया गया यादवन्स का अंतिम सुतंद सा सक था रामचंद यादवन्स का अंतिम सुतंद सक कौन था रामचंद सिद्धांत सिरोमडी एवं करण कोतुहल की रचना भासकराचार ने की थी सिद्धांत सिरोमडी करण कोतुहल की रचना किस ने की थी वासकराचार ने फिर आते हैं आपके द्वार समुद्ध के होईसल बंस होईसलों का मूल चेत मैसूर में गंगवाडी के पहाडी चेत में था होईसल लाजी का बस्तिविक संस्थापक किसे माना जाता है विश्ण वर्धन को contextual भरण का वइसल यादोबंस से संबंदित थे अपने कोछ रैसलेसलों के मंदिर का निर्माड विश्णु वर्धन के सासनकाल में हुआ था वल्यूर में चिन्ना के सो मंदिर का निर्माद विश्नु बर्दर ने करवाय था होईसल बंस का अंतिम सासक होता है वीर बललाल तितिये 1310 से 1311 इस्वी में अलाउदीन किल जीके सेनापती मलिक कफूर ने होईसल बंस के सासक वलल तितिये को पराजित भी किया था वलल तितिये ने अलाउदीन को वासिक कर देना सुईकार कर लिया था आपने पदमावत मुबी तो देखी ही होगी तो ये वही मलिक कफूर है ठीक है उसने 1349 जबी तक अलाउद्दीन के करत के रोब में सासन करता रहा है वो इसलों की राधानी द्वार समुद्ध का आधुनिक नाम हेलेवेड था क्या था हेलेवेड ठीक है सिराता है आपका कदम राजबंस कौन सा कदम राजबंस कदम राजबंस की इस्थापना मयूर सर्मन ने की थी मयूर सर्मन ने लगभग 345 ईसबी से 360 ईसबी तक सासनी भी किया कदम सासकों की राधानी बनवासी थी इसकी दूसरी राधानी के नाम था वला सिका वला सिका मयूर सर्मन का उत्तरादिकारी मिरगेश बर्मन था कौन था? मिरगेश बर्मन वला सीका में मिरगेश बर्मन द्वारा एक मंदी का निर्माठ मयूर सर्मन की रिश्मिती में कराए गया मैयूस तर्मन को अठारे असुमेग यग का अनुष्ठान कराने बाला कहा गया है कदम बंसी सासकों की बंसाबली हमें एक मात ताल कुन गुंड इस्तमलेक से ग्यात होती है कदम बंसी सासकों की बंसाबली में हमें कैसे पता चलता है ताल गुंड इस्तमलेक से पर आपका गंग बंस गंग बंस की स्थापना किसने की कौंकडी बर्माने कौंकनी बर्माने कौंकनी बर्मा का समय लगवक 420 भी माना जाता है एडी माना जाता है गंग बंस का सासन आद्वनीक मैसूर की दच्चिड गंग वाडी छेत में था मादाव पितम ने दतक सूत पर टीका भी लिखी ती इसी समय गंग शासक श्रीपुरुस ने अपनी राध्धानी माननपुर में बनाई थी कहां मानपुरु सुरीपुरुस सुरीपुरस गंग सासको में हुया जो 728 से 788 तक साजन किया इनके बाद आती है आपके वारंगल के काक्तिय बंस वारंगल के काक्तिय बंस का संस्थापक था बेथ-पिथम, काक्तियаты, बंस का संस्थापक कौन था, बेथ-पिथम, काक्तिय सासक पश्चमी चालुकों की साबंत थी फ्रोल दुत्तिय काक्तिय सासक ने अपने को चालुकों से सुदंध गोसीद किया था अनु मा कॉंडा कि हजार इस्तमों बाले मंदिर का निर्मार रोध्य देव ने करवाय था किसने रोध्य देव ने इसकी इनकी राध्धानी अम औरू गाल्लू आधुनिक बारंगल नामक नया सहर रोध्य देव नहीं बसाय था काक्तिय बंस का सबसे सकती साली राजा हुआ गडपति देव गडपति देव ने अपने राजधानी बारंगल में इस्तापित की थी रोध्य रामबा देवी गडपति देव की पुत्री थी तथा गडपति की बाद रोध्य रोध्य रामबा काक्ति राज़ को सास का सासी का बनी 1323 इसमी में मुहमद दोगलक ने फिर्ताप रोध्य देव के राज़ पर आकमड किया था फिर्ताप रोध्य देव पराजित हुआ था इसे आकमड में और बंदी बना लिया गया था इसे काक्तिय राज दिल्ली सल्तनत में समलित सल लिया गया था कब 1323 में नेति सास्त मुक्तावली वादिन्ना ने लिखी थी नीर्व वच्नोत्तर रामाईड तिक काना ने लिखी थी काक्तिय राज में काला मुख पासूपत धरम पिचलित था इस समय अप्पाचार ने पिती इस्थापार इस्थासार लिखी थी पिसिद बिद्वानों की बात करें उनके सरक्चनों की दच्चन भारत की तो यह आपके बिद्वाने सरक्चक है ठीक है? उदैराज गुजरात का महमूद बेगडा हैमचन कुमारपाल अनहिलबाड की चालुक सासकता है नागारुजुन कनिस्क अमरसी चंद गोप्त विक्रवान यह आपके इस तरफ याद रखिए बिद्वान है और जिनोंने संग सर्दक्चक दिया जिन राजाओंने उनके नाम है ठीक है? रभी कीर्ती पॉलिकेशन दूती है चालुक वादामी वाकपती राज कन्नोच का यसु बर्मन भावभूती कन्नोच का यसु बर्मन हरी सेन समुद गुप्त राज सेखर महिंदपाल एबं महीपाल गुर्जर पितिहार सौमदियो पितिवीराज तितिय चन्दवरदाई पितिवीराज चोहां तितिय वाडबट हर्स दंडी नर्सिंग बर्मन पल्लो इसमें आपके सभी जो भी प्राचिन भारत में जिनने भी सनरक्षड दिया गया उन सभी को समलित किया गया बाडबट्ट को किस ने दिया था हर्सने दंडी इसे नर्सिंग बर्मन ने पल्लो साथ सकने दिया था सरक्षड भैरवी सिंग विष्णू गुनान ने हाल साथ बहन साथ सकने इसे दिया महवीराचार इसे अमोग बर्स राष्ट कूट साथ सकने दिया था सरक्षड जिनसेन साख टायन अमोक बस राष्ट कूठ ने से सरक चड़ दिया जैदेव लचमर सेन पंगाल गीद गोविन ने से साथ दिया बिलहड विक्रमाधिथ सश्टम कल्याडी का चालुक साथ को साथ कने से सरक चड़ दिया था बिज्ञाने सुर्व ए विक्रमादित सस्टम ने कल्याडी चालुक थे इनों ने दिया था लच्मी धर गोविन देचंद कन्योज किसा सकने स्री हरस्थ जैचंद कन्योज तो इसे उठा के देख रहे हैं आप लोग मतलब मद्दकालिन भारत को भी समलित कर दिया है अब बात करते हम लोग राजाओं की उपादियों की वैसे देख तो चुके हम लोग पीछे पर भी एक चार्ट के रूब में आप लोग देख सकते हैं राजाओं की उपादियों की बात करें तो यह आपके राजा हो जाते हैं यह आपकी उपादी हर्स राजपुत सिलादित हर्स के दूसरा नाम कह सकते हैं आप लोग इसे उपादी भी कह सकते हैं आप लोग हर्स की उपादी क्या थी? राजपुत सिलादित महन बर्मन पिथम पल्लाव सासक को बिचित चित कहते थे से नरसिंग बर्मन दुतिये पल्लाव सासक की क्या थी उपादी राश्ती भोच पितिहार सासक की आदिवराय महिर भोच यह आपकी भोच की उपादी आ थी दिवराय दुतिये गजवटेस कर इमादी ये आपका विजय नगर समराज का था इसकी देवराय भी प्रोंड देवराय भी इसकी उपादी थी किष्णे देवराय ये विजय नगर का था आंध भोज आंध पितामाय यवन राज इस था पनाचार अभीनव भोज यह आपकी किष्न देवराय पिथम की उपादीया थी आदित पिथम चोल मदुरई कॉंड इसकी उपादी थी राजयन देटुतिये कुलो तुंग चोल इसकी उपादी थी विक्रम चोल तर्याग समुद और अहलंका इसकी उपादी थी झाल झाल